Hello friends, Shanu here. दोस्तों, आज मैं आपको सुनाऊंगी थ्रिलर मिस्ट्री सस्पेंस से भरपूर कहानी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें सो that जैसे ही चैनल पर न्यू स्टोरी अपलोड हो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए, क्योंकि मैं आपके लिए लाती हूँ एक ही बार में कंप्लीट स्टोरी, ताकि आप इंजॉय कर सके without interruption, seamless listening experience. चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी।
रविवार 15 फरवरी, मुंबई। कॉल बेल के जवाब में शोभना ने अपने फ्लैट का दरवाजा खोला। सामने एक नितांत अजनबी व्यक्ति मौजूद था। शोभना ने संशक भाव से सिर से पांव तक उस पर निगाह दौड़ाई। वो कोई चालीस साल का व्यक्ति था जो हौले हौले हाँफ रहा था और बहुत बौखलाया सा लग रहा था। आंखों पर वो मोटे लेंसों वाला निगाह का चश्मा लगाए था और जिस्म पर एक चेक की पूरी बांह की कमीज और डेनिम की नीली जीन्स पहने था। शोभना की पैनी निगाह के नीचे उसने नर्वस भाव से पहलू बदला और होंठों पर जुबान फेरी। फरमाइए, शोभना बोली। क्या आपका नाम शोभना शेट्टी है? उस व्यक्ति ने पूछा। हाँ। क्या ये फ्लैट आपका है? मेरा नहीं है भाई, शोभना धीरज से बोली, किराए का है। लेकिन आप यहां रहती हैं। जाहिर है, तुम्हारे कॉल बेल बजाने पर अभी दरवाजा नहीं खोला क्या मैंने भीतर से? ऐसा तो कोई मेहमान भी कर सकता है। मैं मेहमान नहीं हूं, मैं मैं हूं, शोभना शेट्टी। यहां मेरे सिवाय और कोई नहीं है। यानी कि मैं सही मुकाम पर पहुंचा हूं। पहेलियां मत बुझाओ मिस्टर, जो कहना है साफ कहो। वो वो क्या है कि पहले अपना नाम बोलो। ममा, मेरा नाम मोडक है। क्या चाहते हो? मैं कुछ नहीं चाहता। वो क्या है कि मेरे पास आपके लिए एक चिट्ठी है जो मैं आपको सौंपना चाहता हूं। चिट्ठी? हाँ, जो मैं दस्ती लेकर आया हूं। किससे? कहां से? गोवा से, जामवंत राव पाटिल से। शोभना सक पकाई। उसने एक बार फिर गौर से उस व्यक्ति की ओर देखा और फिर चौखट से एक तरफ हटती हुई बोली, भीतर आओ। नहीं नहीं, मोडक हड़बड़ाया सा बोला, मैं चलूंगा।
तुम इतने घबराए हुए क्यों हो? वो क्या है कि मुझे लगता है कि कोई मेरी ताक में है। कौन कोई? पता नहीं, लेकिन मुझे लगता है। क्यों होगा भला कोई तुम्हारी ताक में? महज इसलिए क्योंकि तुम मेरे लिए पाटिल साहब की चिट्ठी लाई हो। हाँ। नॉनसेंस, तुम वहम के शिकार हो। हो सकता है, लेकिन आप चिट्ठी संभालिए। उसने यूं एक बंद लिफाफा शोभना के हाथ में जबरन थमाया, जैसे किसी अवांछनीय वस्तु से निजात पा रहा हो। मैं चला, नमस्ते। अरे अरे रुको। जाने को तत्पर वो व्यक्ति वहीं ठिठका। एक मिनट रुको प्लीज। ऑल राइट, एक मिनट। भीतर आओ। ऐसे ही बोलो और जो कहना है जल्दी कहो। हाँ, कहाँ मिले वो तुम्हें? गोवा में, बताया तो। मैंने सुना, लेकिन गोवा में कहाँ? फिगारो आइलैंड पर। वो कहाँ है? पणजी से पचास किलोमीटर दूर है। कलंगुट बीच से वहां के लिए स्टीमर चलते हैं। मैंने तो कभी नाम तक नहीं सुना। बहरहाल, पाटिल साहब तुम्हें उस आइलैंड पर मिले थे क्या? हाँ। वो वहां क्या कर रहे थे? पता नहीं, मेरी तो इत्तेफाकन पायर पर उनसे तब मुलाकात हो गई थी जबकि मैं पणजी का स्टीमर पकड़ने के लिए वहां मौजूद था। मैंने उन्हें बताया कि मैं आगे मुंबई जा रहा था, तो उन्होंने मुझे ये चिट्ठी दे दी। क्या वो अभी भी वही है? हो सकता है, मेरे स्टीमर पर रवाना होने तक तो वहीं थे। वो वहां क्या कर रहे थे? बोला ना, पता नहीं। तुम वहां क्या कर रहे थे? मैं तो किसी से मिलने वहां गया था, मिलकर लौट रहा था, तो इत्तेफाक से वो मिल गए थे। ये चिट्ठी उन्होंने तुम्हारे से मुलाकात होने के बाद तैयार की थी या पहले से ही उनके पास मौजूद थी? मेरे से मुलाकात होने के बाद तैयार की थी। आनन फानन मेरे सामने लिखी थी और मेरे सामने एक लिफाफे में बंद करके आपका नाम और यहाँ का पता लिखा था। क्या लिखा है चिट्ठी में? मुझे क्या मालूम। आप क्या समझती हैं कि मैंने रास्ते में चिट्ठी खोल के पढ़ ली होगी? अरे नहीं, मैंने सोचा कि क्योंकि चिट्ठी पाटिल साहब ने तुम्हारे सामने लिखी थी इसलिए।
मेरे सामने लिखी थी, लेकिन मैं नहीं जानता कि उन्होंने क्या लिखा था। जानने की कोशिश भी नहीं की थी। ओ, मैं अब चला। तत्काल वो वापस घूमा और सीढ़ियों की तरफ बढ़ चला। कुछ क्षण बाद वो दृष्टि से ओझल हो गया। फिर सीढ़ियों पर नीचे को उतरते कदमों की आहट शोभना को मिली। हाथ में चिट्ठी उलटती पलटती शोभना अनिश्चित सी चौखट पर खड़ी रही। तभी मोडक लगभग दौड़ता हुआ वापस लौटा। इस बार वो पहले से कहीं ज्यादा बौखलाया हुआ लग रहा था। क्या हुआ? शोभना सक पकाई सी बोली। नीचे दो आदमी हैं, वो हाफता हुआ बोला। सड़क के पार बिजली के खंभे के नीचे खड़े हैं। वो जरूर मेरी ही ताक में है। तुम तो हद से ज्यादा वहमी आदमी मालूम होते हो। क्यों होंगे भला वो तुम्हारी ताक में? क्या किया है तुमने? पराए शहर में सिर्फ अपने एक दोस्त के कहने पर तुमने एक चिट्ठी यहां डिलीवर की है, बस इतने से कोई तुम्हारी ताक में हो गया? मैडम, मेरा दिल गवाही दे रहा है कि ऐसा ही है। तुम तो हद से ज्यादा डरपोक आदमी हो। यही समझ लीजिए। इस इमारत का पिछवाड़े से भी कोई रास्ता है क्या? हाँ है तो सही। किधर से है? आओ दिखाती हूं। शुक्रिया। वो शोभना के पीछे फ्लैट में दाखिल हुआ तो शोभना ने फ्लैट का दरवाजा भीतर से बंद कर लिया। बैठक लांग कर वो किचन में पहुंची, जिसकी परली तरफ का दरवाजा एक बालकनी पर खुलता था और उस बालकनी के एक बाजू में नीचे ऊपर जाती लोहे की गोल सीढ़ियां थीं। शोभना ने सीढ़ियों की तरफ इशारा किया और बोली, इनसे पिछली गली में पहुंच जाओगे, ओके? मोडक ने सहमति में सिर हिलाया और सीढ़ियों की तरफ लपका। अगले ही क्षण वो वो जा ये जा। शोभना वापस फ्लैट के प्रवेश द्वार पर पहुंची। बाहर निकलकर वो सीढ़ियों के करीब तक गई और वहां से उसने दो मंजिल नीचे सामने सड़क पर झांका। वहां बिजली के एक खंबे के नीचे दो आदमी तो मौजूद थे, लेकिन वो सिगरेट के कश लगाते महज आपस में बतिया रहे थे। उनमें से एक के सिर पर कंधों तक आने वाले लंबे बाल थे, जबकि दूसरे की अधगंजी खोपड़ी सूरज की रोशनी में शीशे की तरह चमक रही थी। साला चूहा खामखा डरता था। फिर उसके देखते देखते वो वहां से हिले और एक तरफ चल दिए। वो अपने फ्लैट में वापस लौटी। वो एक सोफे पर ढेर हो गई और फिर लिफाफे को उलटने पलटने लगी।
हैंडराइटिंग से क्या जान सकती थी वो? जामवंत राव पाटिल का हैंडराइटिंग तो वो पहचानती नहीं थी। पहले तो कभी उसने यूं उसे चिट्ठी नहीं लिखी थी। कुल जमा छह महीने से उसकी पाटिल से घनिष्ठता थी। उस दौरान वो बंबई से बाहर तो कई बार गया था, लेकिन बंबई से बाहर वो कहाँ जाता था ये ना तो उसने कभी पूछा था और ना ही पाटिल ने कभी बताया था। वो महज इतना जानती थी कि ऐसे किसी दौरे से वो जब भी लौट के आता था उसकी बांछें खिली होती थी और जेबें नोटों से भरी होती थी, जो कि शोभना के लिए निहायत तसल्ली बख्श सिलसिला था। उसे और क्या चाहिए था? लेकिन चिट्ठी, चिट्ठी क्यों लिखी? न सिर्फ लिखी बल्कि ऐसे खुफिया, ऐसे गैर मामूली तरीके से उस तक पहुंचवाई। बड़े सस्पेंस भरे अंदाज से उसने लिफाफे को खोला और उसमें से तय की हुई चिट्ठी निकाली। उसने चिट्ठी को खोलकर पढ़ना आरंभ किया। ज्यों-ज्यों वो चिट्ठी पढ़ती गई उसका चेहरा संजीदा होता गया। चिट्ठी खत्म हुई तो उसने उसे फिर पढ़ा, फिर पढ़ा। आखिरकार उसने चिट्ठी को तय करके अपने गिरेबान में खोस लिया और लिफाफा फाड़ के फेंक दिया। अब क्या करे वो? अकेले पणजी के लिए रवाना हो जाए? लेकिन उसके दिल ने गवाही नहीं दी। अजनबी शहर में लेने के देने पड़ सकते थे। कोई मुहाफिज, कोई मददगार साथ होना चाहिए था। उसके जहन में अपने उन वाकिफकारों की सूरतें घूमने लगी जो बवक्त जरूरत उसके काम आ सकते थे, उसके मुहाफिज और मददगार बन सकते थे। ऐसी एक सूरत धर्मेश ठाकुर की थी। छह महीने पहले हुई आखिरी मुलाकात तक धर्मेश ठाकुर सायन में स्थित एक चौल के एक कमरे में रहता था। शोभना वहां पहुंची तो उसे मालूम हुआ कि तीन महीने पहले वो अपना वो ठिकाना छोड़ गया था। छोड़कर कहां गया था किसी को मालूम नहीं था। शाम तक उसने कुछ और ऐसे स्थानों के चक्कर लगाए जहां की धर्मेश के पाए जाने की संभावना थी, लेकिन वो कहीं नहीं मिला। अब उसकी तलाश का एक ही तरीका मुमकिन था। वो एक रेस्टोरेंट में पहुंची जहां की पब्लिक टेलीफोन था। वहां से उसने बोरी बंदर के इलाके में स्थित सेलर्स क्लब के नाम से जाने वाले बार में फोन लगाया और बार के मालिक खड़वड़े से बात करने की इच्छा व्यक्त की। खड़वड़े लाइन पर आया तो वो चहकी। बिग बॉस को शोभना का सलाम पहुंचे। शोभना, खड़वड़े की सक पकाई सी आवाज आई। क्या बात है, पहचाना नहीं अपनी बंदी को?
कैसी बातें करती है शोभना, तू भी कोई भूलने वाली चीज है। जानकर खुशी हुई। जिस दिन कद्रदान ही भूलने लगे उस दिन तो बैराग ही धारण करना पड़ेगा। अरे बैराग धारण करें तेरे दुश्मन, कहाँ है इस वक्त? तुम्हारे कदमों में ही हूं, जरा टटोलोगे तो खबर लग जाएगी। फैंसी बातें करना तो कोई तेरे से सीखे। कैसे फोन किया? अब झूठ क्या बोलूं, मतलब से ही किया। क्या मतलब? कभी तुमने अपनी क्लब में कैबरे के लिए मुझे पेशकश की थी। की थी, लेकिन वो तुझे कबूल कहाँ हुई थी? तू तो तब सातवें आसमान पर उड़ रही थी, किसी पाटिल नाम के उड़न खटोले पर सवार। बॉस, यूं समझो कि सातवें आसमान की हवा तुम्हारी बंदी को रास नहीं आई। ऐसा क्या? हाँ, कहने का मतलब यह है कि अगर वो पेशकश अभी भी बरकरार हो तो उसे मैं कबूल कर सकती हूं। ऐसा क्या? हाँ, बोलो क्या कहते हो? अरे कहना क्या है, खरवड़े तुम्हारा, क्लब तुम्हारा, कहना क्या है? Good, I am glad. अब बोल, कब से आ रही है? जब से बिग बॉस का हुक्म हो। शोभना, अगर मेरे हुक्म की बात है तो आज ही आ जा, बल्कि अभी आ जा। ये वो खड़वड़े की जुबानी सुनना चाहती थी। टेलीफोन की तार से बंदी तो नहीं आ सकती बॉस, इसलिए थोड़ा इंतजार तो करना पड़ेगा, लेकिन पहुंचूंगी मैं आज ही। आठ बजे से पहले पहुंचना, ताकि आज ही से नया सिलसिला शुरू हो जाए। आज ही से होगा बॉस। बढ़िया, मैं इंतजार करूंगा। शोभना ने संबंध विच्छेद कर दिया। वो वापस दादर पहुंची। तब तक सूरज ढल चुका था और वातावरण पर रात का अंधेरा काबिज होने लगा था। उसने दो मंजिल सीढ़ियां तय की और अपने फ्लैट के दरवाजे पर पहुंची। उसने पर्स से चाबी निकालकर उसे दरवाजे के बिल्ट इन लॉक के की होल की तरफ बढ़ाया तो एकाएक ठिठकी। दरवाजा चौखट से मिला हुआ नहीं था। क्या वही अनजाने में दरवाजे को ठीक से ताला लगाना भूल गई थी? नहीं, तत्काल उसकी अक्ल ने विरोध किया। ऐसा नहीं हो सकता था। वो ताला लगाना भूल सकती थी, लेकिन दरवाजा भी ठीक से बंद ना कर पाई हो, ये नहीं हो सकता था। तो फिर क्या कोई भीतर था? उसकी आंखों के आगे मोडक का आशंकित चेहरा और सिगरेट पीते उन दो सायों का अक्स उभरा, जिन्हें कि उसने सड़क पार लैंप पोस्ट के नीचे खड़े देखा था। आखिर क्या माजरा था? उसने हौले से दरवाजे को धक्का दिया। भीतर अंधेरा था, सन्नाटा था।
कौन है भीतर? वो हिम्मत करके बोली, लेकिन कोई जवाब नहीं मिला। उसने हाथ बढ़ाकर बिजली का स्विच बोर्ड टटोला और एक स्विच ऑन कर दिया। जलने की तैयारी में एक ट्यूबलाइट झिलमिलाई, लेकिन मुकम्मल रोशनी होने से पहले ही एकाएक एक साया दरवाजे के पीछे के सामने कूदा। अपने विशाल कंधे से उसने जोर से शोभना को धक्का दिया और फिर खुले दरवाजे से बाहर छलांग लगा दी। शोभना भर भराकर एक तरफ गिरी। जब तक वो उठकर सीधी हुई तब तक साया कब का वहां से कूच कर चुका था। ट्यूबलाइट तब तक ठीक से जल चुकी थी। शोभना अपने आक्रमणकारी की सूरत तो नहीं देख पाई थी, लेकिन उसकी अधगंजी खोपड़ी की एक झलक उसे फिर भी मिली थी। तब उसकी निगाह ड्राइंग रूम पर पड़ी। ये देखकर वो भौचक्की रह गई कि वहां की हर चीज तहस नहस हालत में थी। वैसा ही बुरा हाल उसने बेडरूम और किचन का पाया। जरूर वो शख्स बहुत देर से वहां घुसा बैठा था, क्योंकि वैसे विस्तृत तलाशी चंद मिनटों में तो नहीं हो सकती थी। लेकिन तलाशी किस चीज की थी? उसका ध्यान उस चिट्ठी की तरफ गया जो अभी भी उसके ब्लाउज में उसके कलेजे के करीब सुरक्षित थी। एक चिट्ठी के लिए इतना हड़कंप, उसे यकीन नहीं आया, लेकिन इतना अगले पांच मिनट में स्थापित हो गया कि वो कोई मामूली चोर नहीं था, क्योंकि वहां की हर कीमती चीज सुरक्षित थी। वैसे ही सस्पेंस के आलम में उसने सेलर्स क्लब पहुंचने की तैयारी आरंभ की। सोमवार 16 फरवरी, मुंबई। अगले रोज दोपहर के करीब शोभना सोकर उठी। रात एक बजे वो सेलर्स क्लब से वापस लौटी थी। इस लिहाज से दोपहर तक सोती रहना तो उससे वैसे ही अपेक्षित था। वैसे भी दस साढ़े दस से पहले वो शायद ही कभी सोकर उठती थी। नित्य कर्म से निर्वृत्त होकर वो किचन में पहुंची, जहां उसने अपने लिए चाय बनाई। उसने प्रवेश द्वार के नीचे से भीतर सरकाया गया उस रोज का अखबार उठाया और वापस बेडरूम में पहुंच गई। चाय की चुस्कियों के साथ उसने अखबार पर निगाह डालना शुरू किया। एकाएक वो चौंकी। मोडक की तस्वीर उसे मुख्य पृष्ठ पर छपी दिखाई दी। साथ में हेडलाइन थी, खड़ा पारसा में निर्मम हत्या। उसने जल्दी जल्दी हेडलाइन के नीचे छपी खबर पढ़ी। खबर के मुताबिक शांताराम मोडक की लाश आधी रात के करीब उसके एक पड़ोसी ने खड़ा पारसा में स्थित उसके घर से तब बरामद की थी, जबकि टेलीफोन करने के इरादे से वो वहां पहुंचा था।
तत्काल उसने पुलिस को फोन किया था। मोडक वैसे फैमिली मैन था, लेकिन उन दिनों उसकी बीवी बच्चों को लेकर नासिक में स्थित अपने मायके गई हुई थी, क्योंकि खुद मोडक भी पिछले कुछ दिनों से घर पर नहीं था। अड़ोस पड़ोस में उसकी बाबत कहा जाता था कि वो किसी कंपनी में ट्रैवलिंग सेल्समैन था, जबकि पुलिस के एक प्रवक्ता का कहना था कि वो एक ढका छुपा स्मगलर था और अंडरवर्ल्ड के कुछ लोगों के साथ उसके गहरे ताल्लुकात थे। पुलिस की तफ्तीश बताती थी कि मौत से पहले मोडक को काफी टॉर्चर किया गया था। अड़ोस पड़ोस में उसकी आवाज सुनी जा सके, इसलिए उसके मुंह पर एक कपड़ा ठूस दिया गया था। वो कपड़ा ही वस्तुतः उसकी मौत का कारण बना था, क्योंकि टॉर्चर के दौरान वो उसके हलक में उतर गया था और दम घुटने से उसकी मौत हो गई थी। पुलिस ने उसकी मौत का कारण अंडरवर्ल्ड का ही कोई आपसी मतभेद बताया था। शोभना ने अखबार एक तरफ फेंका और सोचने लगी, क्या मोडक के हत्यारे पाटिल की चिट्ठी की बाबत उससे कुछ कुबलवा सके होंगे? शायद नहीं, क्योंकि अगर ऐसा हुआ होता तो अब तक वो जरूर वापस उसके फ्लैट पर पहुंच चुके होते, या शायद दिन दहाड़े उस पर चढ़ दौड़ना उन्हें मुनासिब नहीं लगा हो, इसलिए वो रात होने का इंतजार कर रहे हो। हो सकता था। अपने अनिष्ट की आशंका से उसका दिल लरचने लगा। क्या करे वो? धर्मेश से मुलाकात होने का इंतजार करे, किसी और की, मसलन खड़बड़े की या उस जैसे किसी और कद्रदान मेहरबान की मदद हासिल करे, या पुलिस से संपर्क करे। उसका एतबार क्योंकि धर्मेश पर ही सर्वाधिक था, इसलिए उसने फिलहाल बाकी दो रास्तों से किनारा करने का ही फैसला किया। फिर उसने उठकर कल से भी बुरे हाल में पहुंचे अपने फ्लैट को व्यवस्थित किया और किचन में जाकर फिर चाय बनाने के लिए गैस पर चाय का हैंडल वाला बर्तन रखा। बर्तन में उसने इतना पानी डाला कि एक प्याली चाय बना लेने के बाद उसी उबलते पानी में वो चावल भी उबाल लेती। तभी कॉल बेल बजी। सक पकाई से वो प्रवेश द्वार पर पहुंची और संशक भाव से पूछा, कौन? पुलिस। अप्रत्याशित जवाब मिला। उसने तत्काल दरवाजा खोला। सामने उसे एक वर्दीधारी सब इंस्पेक्टर खड़ा मिला। नमस्ते, वो जबरन मुस्कुराता हुआ बोला, मेरा नाम गोत मारे है, सब इंस्पेक्टर हूं, थाने से आया हूं, आपसे कुछ पूछताछ करनी है। मुझसे? वो हक बकाई, क्या आप जानते हैं मैं कौन हूं? सिर्फ इतना जानता हूं कि आपका नाम शोभना शेट्टी है और आप इस फ्लैट में रहती हैं। कैसे जानते हैं?
वैसे ही जैसे जाना जाता है, पुलिस का काम जानना ही होता है, इसीलिए तफ्तीश की जाती है। अब क्या जानना चाहते हैं आप? भीतर चलिए, बताता हूं। वो एक तरफ हटी तो सब इंस्पेक्टर भीतर दाखिल होकर उससे पहले जाकर सोफे पर बैठ गया। तशरीफ रखिए, वो यूं बोला जैसे घर उसका हो और शोभना यहां मेहमान आई हो। शोभना उसके सामने एक सोफा चेयर पर जा बैठी। घर में और कौन है? उसने पूछा। कोई नहीं, शोभना ने उत्तर दिया, मैं यहां अकेली रहती हूं। कल रात खड़ा पारसा में शांताराम मोडक नाम के एक आदमी का उसके घर में कत्ल हुआ है। खबर आज के अखबार में छपी है, आपने देखी होगी। जी हां, देखी थी। क्या आप उस शख्स को जानती थी? किस शख्स को? मोडक को, जो कि मर गया। हरगिज भी नहीं, कौन कहता है ऐसा? वो आपको जानता था। ये भी कौन कहता है? तभी तो कल वो आपसे मिलने यहां आया था। कैसे मालूम? शोभना सिसकारी से भरती हुई बोली। पुलिस के पास मालूमात के अपने तरीके होते हैं, वो रौब से बोला, अपने जरिए होते हैं। फिर भी बताइए तो सही कि कैसे मालूम? क्या आप इस बात से इनकार करती हैं कि कल मोडक यहां आया था? हां, सरासर इनकार करती हूं। मैं किसी मोडक को नहीं जानती। मोडक नाम का कोई आदमी कल यहां नहीं आया था। उसने अपना नाम कुछ और बताया हो सकता है। अखबार में जो तस्वीर छपी है वो उसकी मुर्दा सूरत की है। कई बार लाश से शक्ल नहीं पहचानी जाती। मैडम, हमें यकीनी तौर से मालूम है कि मोडक कल यहां आया था और आपसे मिला था। भले ही आप उसे अखबार में छपी तस्वीर से ना पहचानती हो, नाम से ना पहचानती हो। शोभना हड़बड़ाई। मवालियों की तरह सब इंस्पेक्टर का क्या कहना उसे बहुत अजीब लगा। अब बताइए वो क्यों आया था और क्या चाहता था आपसे? अरे, मैंने कब कहा कि ऐसा कोई शख्स यहां आया था? शोभना चिल्लाई। आप क्यों खामखा मुझे जुबान देने की कोशिश कर रहे हैं? तो आपका यही जवाब है कि मोडक यहां नहीं आया था? हाँ, यही जवाब है, और इस बाबत आपकी जो भी जानकारी है वो सरासर गलत है, बेबुनियाद है। हम्म, वैसे ही उसने एक बार फिर हुंकार भरी और फिर बोला, क्या आप जामवंत राव पाटिल से वाकिफ हैं? कौन जामवंत राव पाटिल? सवाल मैंने पूछा है, जवाब दीजिए।
अ, हाँ, वाकिफ हूँ। कैसे वाकिफ हैं? वैसे ही जैसे हुआ जाता है। क्या आपके उससे ताल्लुकात हैं? मुझे नहीं पता ताल्लुकात से आपका क्या मतलब है। अलबत्ता फ्रेंडशिप है मेरी पाटिल साहब से, वैसे ही जैसे इस शहर के और कई लोगों से हैं। आजकल कहाँ है पाटिल साहब? मुझे नहीं मालूम कहाँ है। वो कोई हर घड़ी मेरे पल्लू से नहीं बंधे रहते। आपकी कब से मुलाकात नहीं हुई उनसे? यही कोई एक डेढ़ हफ्ते से। एक डेढ़ हफ्ता पहले आपसे कहाँ मिले थे वो? यहीं क्या आपके इसी फ्लैट पर? नहीं। तो फिर एक बार में। बार का नाम बोलिए। सेलर्स क्लब बोरीबंदर के इलाके में है। अब कहाँ है पाटिल साहब? मुझे क्या मालूम कहाँ है। आप उनसे फिर मुलाकात की उम्मीद तो कर ही रही होंगी ना? हाँ हाँ, क्यों नहीं, दोस्तों से मुलाकात की हमेशा ही उम्मीद रहती है। आप भी तो जाकर मिल सकती हैं उनसे। नहीं मिल सकती, मुझे नहीं पता वो कहाँ रहते हैं। वो आपके दोस्त हैं, लेकिन आप ये नहीं जानती कि वो मुंबई में कहाँ पाए जाते हैं। वो क्या है कि उन्होंने अपना एक विजिटिंग कार्ड मुझे दिया था, जो मेरी लापरवाही से कहीं इधर उधर हो गया है। कारोबार क्या है उनका? वो भी कार्ड पर ही दर्ज था, इस वक्त याद नहीं। कार्ड मिल जाएगा तो मालूम पड़ जाएगा। क्या मुलाकात के लिए वही संपर्क करते हैं आपसे? हाँ। कैसे? यहां फोन लगाते हैं। क्या हाल ही में ऐसा कोई फोन आया था? नहीं। डेढ़ हफ्ते पहले की पिछली मुलाकात के बाद से उन्होंने आपसे कोई संपर्क नहीं किया? नहीं किया। टेलीफोन से ना सही, शायद किसी और तरीके से किया हो। और कौन से तरीके से? शायद कोई संदेशा भेजा हो, कोई चिट्ठी भेजी हो। ऐसा कुछ नहीं हुआ। हमारी तफ्तीश ये कहती है कि शांताराम मोडक कल दोपहर बाद जब यहां आया था तो आपके लिए कोई चिट्ठी लेकर आया था। आप फिर पहुंच गए पहली वाली जगह पर। वो चिट्ठी कहाँ है मैडम? ऐसी कोई चिट्ठी नहीं है और ना ही कोई मोडक यहां आया था। पहले भी कई बार कहा, फिर कहती हूं। हमारी तफ्तीश ये कहती है कि कब कर ली आपने ऐसी तफ्तीश? मरने वाले को मरे अभी आधा दिन नहीं हुआ और आपने इतनी बातें जान भी ली। कैसे जान ली? हम पुलिस वाले अपनी जानकारी का जरिया नहीं बताया करते। तो मत बताओ, मैं जानने की ख्वाहिशमंद भी नहीं हूं, लेकिन जो जानकारी तुम हासिल हुई बताते हो वो सब गलत है। मैडम, यूं पुलिस से आप पीछा नहीं छुड़वा सकती। क्यों छुड़वाना है मैंने पुलिस से पीछा? क्यों पड़ी है पुलिस मेरे पीछे? क्या किया है मैंने? पुलिस उसी के पीछे नहीं पड़ती जिसने कि कुछ किया हो। जानकारी हासिल करने के लिए पुलिस ऐसे लोगों के पीछे भी पड़ती है जिन्होंने जाहिर तौर पर कुछ किया तो नहीं होता, लेकिन जिन्हें पुलिस के मतलब का कुछ मालूम होता है। मुझे ऐसा क्या मालूम है? आपको जामवंत राव पाटिल का मौजूदा पता मालूम है। आप जानती हैं कि आज की तारीख में वो कहां छुपा हुआ है। छुपा हुआ है? किस लिए? मां, मेरा मतलब है कि वो कहां मौजूद है। हमें मिस्टर पाटिल की बड़ी शिद्दत से तलाश है। आपको बताना होगा कि वो कहां है। क्यों तलाश है? क्या किया है उन्होंने? हर बात नहीं बताई जाती मैडम। कमाल है। उस चिट्ठी में पाटिल साहब का मौजूदा अता पता जरूर दर्ज होगा, जो कि मोटा कल यहां लाया था। अव्वल तो ऐसी कोई चिट्ठी है नहीं, होती भी तो उसकी आपको या लिखने वाले से खबर लग सकती थी, या पाने वाले से, और या लाने वाले से। लिखने वाले से आपको खबर नहीं लगी हो सकती, वरना आप उसकी बाबत सवाल नहीं कर रहे होते। पाने वाली अगर मैं हूं तो मैंने आपको कुछ बताया नहीं। अब बाकी बचा लाने वाला, जो कि कल रात कत्ल कर दिया गया। इंस्पेक्टर साहब, इस लिहाज से आपको ये चिट्ठी वाली बात अगर मालूम हुई तो कैसे मालूम हुई? क्या वो पुलिस को अपना बयान देकर मरा था? काफी फिट दिमाग पाया है आपने। दिमाग फिट। शोभना का माता फिर ठनका। आपने अभी कहा आप थाने से आए हैं। कौन से थाने से आए हैं आप? खड़ा पारसा से या दादर से? वो गड़बड़ाया। क क्या? मैंने पूछा है आप कौन से थाने से आए हैं? खड़ा पारसा से। और आपका नाम क्या गोत मारे है? हाँ। मैं अभी आई। शोभना एकाएक उठती हुई बोली। कहां जा रही हैं आप? वो तीखे स्वर में बोला।
किचन में गैस पर पानी चढ़ाकर आई थी, वो नाहक उबल रहा होगा। ओ, वो उठकर किचन की ओर बढ़ी। किचन में एक वॉल टेलीफोन लगा हुआ था, जो कि बेडरूम में लगे फोन के साथ पैरेलल में काम करता था। उसके फोन को वो उस सब इंस्पेक्टर की बाबत जानकारी हासिल करने के लिए इस्तेमाल कर सकती थी, लेकिन वैसी नौबत नहीं आई। वो किचन में पहुंची तो सब इंस्पेक्टर उसके पीछे पीछे वहां पहुंच गया। शोभना ने टेलीफोन की ओर बढ़ते हाथ को वापस खींच लिया और गैस पर चढ़े बर्तन पर से ढक्कन उठाया। पानी बुरी तरह से खौल रहा था। यहां क्यों चले आए? वो अप्रसन्न भाव से बोली। वहीं बैठिए जहां। किस फिराक में हैं आप मैडम? वो कर्कश स्वर में बोला। उस आवाज ने शोभना की सिट्टी पिट्टी गुम कर दी। अब वो अदब वाली संभ्रांत आवाज नहीं, साफ साफ किसी मवाली की कड़क आवाज थी। कक क्या? वो बड़ी कठिनाई से कह पाई। वो चिट्ठी निकाल। उसके स्वर में कहर का पुट आ गया, वरना अभी इधर इच खल्लास करता हूं। मैं शोर मचा दूंगी, तुम यूं दिन दहाड़े। वो तत्काल खामोश हुई। अब उस शख्स के हाथ में एक रिवॉल्वर चमक रही थी, जिसकी नाल का रुख शोभना की छाती की तरफ था। क्या? वो खूंखार लहजे से बोला। शोभना ने जोर से थूक निकली। बहुत शानपंती हो चुकी, चिट्ठी निकाल। तुम तुम पुलिस वाले नहीं हो, वो कंपित स्वर में बोली। बोला ना, बहुत शानपंती हो चुकी, टैम खोटी ना कर, चिट्ठी निकाल। लल लेकिन निकाल। शोभना ने भयभीत भाव से यूं पहलू बदला जैसे अपने पीछे कहीं से चिट्ठी बरामद करना चाहती हो। फिर उसने गैस पर चढ़े खौलते पानी से भरे बर्तन के हैंडल पर जोर से हाथ मारा। तत्काल बर्तन हवा में उछला और उसके सामने हवा में अर्धवृत्त बनाता जाकर उस शख्स की छाती से टकराया। खौलता पानी बर्तन से उछलकर उसकी गर्दन और मुंह सिर पर पड़ा। तत्काल उसके मुंह से एक घुटी हुई चीख निकली। उसने अपनी गर्दन को एक जोर का झटका दिया तो वर्दी की पीक कैप उसके सिर से उछलकर नीचे फर्श पर जा गिरी। साथ ही रिवॉल्वर भी उसके हाथ से निकलकर फर्श पर गिरी। तब शोभना ने उसकी अधगंजी खोपड़ी साफ देखी। वो शख्स चीख रहा था और दोनों हाथों से अपने चेहरे और गले को यूं थपक रहा था जैसे खुद को तमाचे जड़ रहा हो।
शोभना ने झपट कर रिवॉल्वर उठा ली। खबरदार, आतंक के आधिक्य में बड़ी मुश्किल से उसके मुंह से आवाज निकली, गोली चला दूंगी। धमकी कारगर साबित हुई। वो शख्स तत्काल वहां से भाग निकला। उसके जाने के भी कितनी ही देर बाद शोभना की जान में जान आई। तब सबसे पहले उसने फ्लैट का प्रवेश द्वार मजबूती से भीतर से बंद किया। अब एक बात तो निश्चित थी, वो अधगंजा अपने उस जटाधारी साथी के साथ शुरू से ही मोडक की ताक में था और उन्होंने ही पिछली रात मोडक के घर पर उसका कत्ल किया था। इत्तेफाक से अभी वो पाटिल की चिट्ठी की बाबत ही उन्हें कुछ बता सका था कि दम घुटने से उसकी मौत हो गई थी। उस चिट्ठी की खबर उन्हें मोडक के अलावा और किसी से नहीं लग सकती थी। लेकिन अब वो क्या करे? अभी तो पासा संयोगवश पलट गया था, लेकिन वैसी नौबत तो फिर आ सकती थी। उन लोगों को बड़ी शिद्दत से पाटिल की तलाश थी, इसलिए जाहिर था कि वो आसानी से तो उसका पीछा छोड़ देने वाले नहीं थे, यानी कि उस फ्लैट में ही बने रहना उसके लिए खतरनाक था। अब कोई और अस्थायी ठिकाना तलाश करना उसके लिए अवश्यंभावी था। वो ऐसे किसी ठिकाने की बाबत सोचने लगी। अधगंजे व्यक्ति का नाम वास्तव में ही गोत मारे था। उसके लंबे बालों वाले साथी का नाम भंवरलाल था, जो कि तत्काल उसे एक डॉक्टर के पास लेकर गया था। बचाव हो गया। डॉक्टर गोत मारे के गले और ठोड़ी के आसपास के हिस्से पर मलहम सी मलता हुआ बोला, ज्यादा पानी कपड़ों पर पड़ा, वहीं से उछलकर गले और चेहरे पर पड़ा, इसलिए बचाव हो गया, वरना सारी शक्ल कचालू बन गई होती। बहुत जलन है, गोत मारे कराहा। अभी आराम आ जाएगा, आधा घंटा इंतजार करो, कल तक काफी ठीक हो जाओगे। शुक्रिया डॉक्टर। कौन से थाने से हो? थाना? अरे भाई, सब इंस्पेक्टर की वर्दी पहने हो तो किसी थाने में? नहीं डॉक्टर साहब, तत्काल भंवर लाल बोला, हम तो फिल्मों में एक्स्ट्रा हैं, रोल के लिए वर्दी पहनी है इसने। ओ, स्टूडियो की कैंटीन में खुद चाय बनाने की कोशिश कर रहा था, जबकि खोलता पानी खुद अपने पर पलट बैठा।
ओह, ये ट्यूब ले जाओ, दो दो घंटे बाद लगाना। ठीक है। पचास रुपए। भंवरलाल ने पचास रुपए अदा किए। फिर दोनों वहां से रुखसत हुए। सड़क पर एक काली फिएट कार मौजूद थी जिस पर दोनों सवार हो गए। भंवरलाल ने कार सड़क पर आगे बढ़ाई। गोत मारे हौले हौले करा रहा था। अच्छा हुआ, भंवरलाल अप्रसन्न भाव से बोला, तू साला इसी काबिल है, एक छोकरी को नहीं संभाल सका, ऊपर से अपनी पाव भाजी बनवा लाया, रिवॉल्वर भी छिनवा आया। इत्तेफाक से हुआ, इत्तेफाक से हुआ। भंवरलाल ने चिढ़कर उसके स्वर की नकल की। अब हम कहाँ जा रहे हैं? वापस कमाठीपुरे जा रहे हैं, चुल्लू भर पानी में डूब मरने। क्यों जा रहे हैं? क्यों जा रहे हैं का क्या मतलब? वो लड़की अभी वहीं होगी, हम फिर माथा फिरेला है क्या? हमारी शक्ल देखते ही इस बार वो आसमान सिर पर उठा लेगी। गोली भी चला बैठे तो वांदा नहीं। तो फिर दिन में कुछ नहीं हो सकता, रात को ट्राई मारेंगे, आधी रात को, बल्कि उसके भी बाद। हम्म, और भाई को फोन लगाना होगा। कक क्यों? वो बोला ऐसा, रोज का रोज खबर करने को, इसलिए। क्या भाई को ये भी खबर करेगा कि अभी अभी पीछे दादर में क्या हुआ? करना ही पड़ेगा साले हलकट, तेरी खैर नहीं। गोत मारे सिर से पांव तक कांपा। फिर कार खामोशी से कमाठीपुरे की ओर बढ़ती गई। धर्मेश ठाकुर अपने दोस्त देसाई के साथ सेलर्स क्लब पहुंचा। क्लब में काफी भीड़ थी। बड़ी कठिनाई से वो हॉल में एक टेबल हासिल कर पाए। हॉल के स्टेज पर एक देसी पॉप सिंगर विलायती पॉप सॉन्ग गा रही थी, जिसे शायद ही कोई सुन रहा था। सेलर्स क्लब जाने का आइडिया देसाई का था। वो उधर से गुजर रहे थे कि देसाई ने वहीं दो दो पैग मार लेने की पेशकश की, जो कि धर्मेश ठाकुर को भी कबूल हुई थी। धर्मेश ठाकुर कोई बत्तीस साल का गोरी रंगत वाला, फिल्म स्टार्स जैसे रख रखाव वाला व्यक्ति था। देसाई भी उसी की उम्र का, उसी जैसी शक्ल सूरत वाला, उसी जैसी आदतों और पसंद नापसंद वाला आदमी था, इसलिए दोनों की खूब निपती थी। सेलर्स क्लब के नाम से जाना जाने वाला वो बार क्योंकि बंदरगाह के करीब था, इसलिए वो रात को अक्सर वैसे ही खचाखच भरा पाया जाता था जैसे कि वो उस घड़ी था।
तभी पॉप सिंगर की परफॉर्मेंस खत्म हुई। चंद लोगों ने बेमन से तालियां बजाई। वेटर उनके लिए विस्की ले आया तो दोनों सिगरेट के कश लगाते विस्की चुसकने लगे। उनके दूसरे पैक के दौरान खामोश बैंड एकाएक फिर बजा। स्टेज पर रोशनियां जगमगाई और वहां एक कैबरे डांसर प्रकट हुई। अरे, तत्काल धर्मेश के मुंह से निकला, ये तो वही है। देसाई सक पकाया। उसने भवें उठाकर धर्मेश की तरफ देखा। कौन वही है? फिर उसने पूछा। वो कैबरे डांसर जो अभी स्टेज पर आई है। देसाई की निगाह स्टेज की तरफ उठी, फिर वापस धर्मेश की तरफ घूमी। क्या तू जानता है इसे? हाँ, धर्मेश बोला। कौन है ये? चालू रकम है। वो तो होगी ही, कैबरे कर रही है तो और क्या होगी। तू कैसे जानता है? धर्मेश ने तत्काल उत्तर नहीं दिया। उसके नए जाम में से विस्की का घूंट भरा और नया सिगरेट सुलगाया। कैबरे डांसर का नाम शोभना शेट्टी था। वो उससे काफी पहले से वाकिफ था, अलबत्ता उसके मौजूदा धंधे से वाकिफ नहीं था। शोभा कैबरे भी करती थी या कर सकती थी, या कैबरे करना उसे कबूल था, ये बात उसके लिए नई थी। वैसे कैबरे के लिए कोई खास काबिलियत तो दरकार होती नहीं थी। लड़की नौजवान हो, जो कि शोभना थी, हसीन हो, वो भी वो थी, कसी हुई हो, उस डिपार्टमेंट में भी उधर कोई कसर नहीं थी। तो बाकी काम तो म्यूजिक की लय पर हिलना ढुलना और जिस्म नुमाया करना ही होता था। डांस के जो छोटे मोटे स्टेप्स शोभना उस वक्त पेश कर रही थी, वो तो बच्चे भी महज सिनेमा देखकर सीख जाते थे। शोभना कोई लगभग 24 साल की, लंबी ऊंची भरे भरे बदन वाली निहायत खूबसूरत युवती थी। उसके रेशम जैसे मुलायम भूरे बाल लंबे थे, जो कि उसकी कमर से नीचे तक जाते थे। उसका रंग अंग्रेजों जैसा गोरा था और रोमनों जैसे उसके नयन नक्श थे। कभी कोई विलायती परिधान पहनती थी तो एन फॉरेनर मालूम होती थी। शोभना से उसकी वाकफियत की वजह कारोबारी थी। कारोबार जो कि उसका भी था और धर्मेश का भी। शोभना छह महीने पहले तक एक ढकी छुपी हाई क्लास कॉल गर्ल थी और धर्मेश उसका ढंग उसी ढंग का छुपा दलाल था। अलबत्ता खुद को हाई क्लास कहने की जुर्रत वो नहीं कर सकता था। वैसे देसाई जैसे उसके करीबी उसे कहते थे कि उसकी शक्ल शाहरुख खान से मिलती थी। इसी खुशफहमी में मुब्तला वो हीरो बनने की ख्वाहिश लेकर मुजफ्फरपुर से मुंबई आया था, लेकिन हकीकतन एक्स्ट्रा भी नहीं बन सका था। फिल्मी दुनिया से ना उम्मीद होकर उसने जो दर्जन भर काम पिछले तीन सालों में आजमाए थे, उनमें से एक वो भी था जो उसे शोभना के करीब लाया था। शोभना से उसकी मुलाकात कोई डेढ़ साल पहले चैम्बूर के एक फिल्म स्टूडियो में हुई थी, जहां की वो भी स्टार बनने की ख्वाहिश में धक्के खा रही थी। वहीं ऐसे हालात पैदा हो गए थे कि गोवा से शूटिंग देखने आए एक साहब के मन में उसको हासिल करने की ख्वाहिश जाग उठी थी। उसी धर्मेश के साथ पाकर उन्होंने पता नहीं कैसे ये वाहियात मतलब लगा लिया था कि शोभना को हासिल करने की खातिर धर्मेश से बात की जा सकती थी। उन्होंने अपनी मंशा जाहिर की तो धर्मेश ने उन्हें घुड़क कर भगा दिया। वो साहब चले गए तो शोभना ने उत्सुकतावश उस बाबत धर्मेश से सवाल किया। उसने जवाब दिया और बताया कि कमीना बीस हजार देने की पेशकश कर रहा था। सुनकर कुछ क्षण तो शोभना के मुंह से बोल नहीं फूटा। फिर धर्मेश को ऐसा लगा जैसे वो भड़क कर उसके मुंह पर तमाचा जड़ने वाली थी। उसने जहनी और जिस्मानी तौर पर अपने आप को एक झन्नाटेदार तमाचा खाने के लिए तैयार भी कर लिया था, जबकि शोभना ने अप्रत्याशित जवाब दिया, बुलाकर लाओ। बाद में शोभना ने खुशी खुशी पांच हजार रुपए उसे दिए। क्या हर्ज था? जिस आधुनिक समाज में पति पत्नी का दलाल पाया जाता था, बाप बेटी का दलाल पाया जाता था, भाई बहन का दलाल पाया जाता था, उसमें उसका एक लड़की से जो कि उसकी कुछ लगती भी नहीं थी, जिसे कि डेढ़ साल से पहले वो जानता भी नहीं था, दलाली खाना क्या बड़ी बात थी। बहरहाल उस वाक्य के बाद आइंदा काफी अरसे तक, छह महीने पहले तक, बहुत खामोशी से, बहुत एहतियात से और बहुत कामयाबी से वो सिलसिला चला। यानी कि शोभना शेट्टी लिमिटेड क्लाइंटल वाली हाई क्लास कॉल गर्ल, जिसकी एक रात की फीस बीस से तीस हजार तक, और धर्मेश ठाकुर उसका मैनेजर। मैनेजर दलाल से तो अच्छा ही शब्द था। फिर एकाएक उस सिलसिले में विघ्न आ गया। शोभना ने उसे नोटिस दे दिया कि न सिर्फ वो वो सिलसिला बंद समझे, बल्कि अगर वो उसका खैर ख्वाह था तो आइंदा कभी उसके पास भी नहीं फटके।
उसने पूरी शराफत से शोभना के हुक्म की तामील की। शोभना के ही सदके चार पैसे उसके पास जमा हो गए थे, इसलिए फिलहाल तो उसे किसी माली तंगी का सामना नहीं करना पड़ा था। शोभना के पास तो वो सच में ही नहीं फटका था, लेकिन ये जानने के लिए उत्सुक जरूर था कि आखिर ऐसा क्या हो गया था जिसकी वजह से शोभना ने ऐसे मुफीद धंधे से किनारा कर लिया था। वैसे धर्मेश का खुद का अंदाजा ये था कि शोभना का कोई क्लाइंट ही उस पर ऐसा लट्टू हो गया था कि उसका सोल प्रोप्राइटर बनने का ख्वाहिशमंद हो उठा था। ऐसा हो जाना कोई बड़ी बात नहीं थी, लेकिन ऐसी प्रोप्राइटरशिप कितनी टेम्परेरी होती थी ये कोई नहीं जानता था। तो किसी कॉल गर्ल को ऐसी पेशकश करने वाला शख्स ही नहीं जानता था। अब छह महीने बाद शोभना शेट्टी उसे सेलर्स क्लब में कैबरे करती दिखाई दे रही थी। भिड़ू, देसाई बोला, मैंने तेरे से एक सवाल पूछा है। मामूली वाकफियत है, धर्मेश लापरवाही से बोला। जिन दिनों मैं हीरो बनने की ख्वाहिश में स्टूडियो दर स्टूडियो धक्के खाया करता था, उन दिनों मेरे जैसे ही गर्दिश के दौर से ये भी गुजर रही थी। ओ, फिर भी तेरे से तो अच्छी ही रही, ये कैबरे डांसर तो बन गई, तू तो कुछ भी नहीं बन सका। बरोबर बोला। क्या इतना ही जानता है तो चालू रकम कैसे बोला? अंदाजा लगाया। कैसे अंदाजा लगाया? अरे जैसा कैबरे के धंधे में होगी वो चालू तो होगी ही। ये कोई जरूरी नहीं है। नहीं है तो ना सही। इसे कैबरे करते देख के चौंकने वाली बात क्या थी? कौन चौंका था? तेरे सिवाय और कौन है यहां इस टेबल पर? लेकिन मैं तो नहीं चौंका था। लेकिन जब तूने कहा था कि, तभी बैंड बजना बंद हो गया। कैबरे डांसर ने दाएं बाएं झुककर सबका अभिवादन किया और फिर घूमकर पीछे लगे शनील के पर्दे को हटाकर उसके पीछे गायब हो गई। दो तीन मिनट बाद वो बार पर दिखाई दी। तब वो कैबरे की पोशाक की जगह टाइट जीन और स्कीवी पहने थी। अपने खुले बाल उसने कसकर पोनीटेल की सूरत में बांध लिए थे। उसने बारमैन से एक ड्रिंक हासिल किया और एक स्टूल पर जम गई। लगता नहीं था कि वहां मौजूद किसी कस्टमर को इस बात का एहसास हुआ था कि वही थोड़ी देर पहले स्टेज पर कैबरे कर रही थी। धर्मेश को भी एहसास नहीं होता, अगरचे कि वो उसे पहले से ना पहचानता होता।
मैं अभी आया, एकाएक वो बोला। फिर देसाई के कोई ऐतराज कर पाने से पहले ही वो उठकर बार की ओर बढ़ चला। आधे रास्ते में वो ठिठका। उसने घूमकर पीछे देखा तो पाया कि देसाई की निगाहें अपलक उस पर टिकी हुई थी। बार का रास्ता छोड़कर वो टॉयलेट की ओर बढ़ चला। टॉयलेट में थोड़ा वक्त जाया करने के बाद वो बाहर निकला। उसने देसाई की दिशा में निगाह दौड़ाई तो उसे विस्की चुसकते और सिगरेट के कश लगाते पाया। वो बार पर पहुंचा। शोभना का बार स्टूल बार के कोने में था और उस घड़ी उसके करीब कोई नहीं था। हेलो, वो करीब जाकर धीरे से बोला। शोभना ने सिर उठाया। धर्मेश को सामने खड़ा पाकर उसे कोई हैरानी हुई हो तो वह कम से कम उसकी सूरत से नहीं झलकी। हेलो, वो भी बोली। पहचाना? ये भी कोई पूछने की बात है? शुक्र है। किस बात का? इसी बात का कि पहचाना, वरना रात के राही कहां याद रहते हैं किसी को। वो हंसी। कैसी हो? धर्मेश ने पूछा। बढ़िया, वो बोली। अपना बोलो। इधर भी ठीक ही है। यानी कि छह महीने में कोई नया तीर नहीं मारा? उसने उत्तर नहीं दिया। विस्की पियोगे? फिर उसने पूछा। उठ के नहीं चल दोगी तो पी लूंगा। वो फिर हंसी। उसने बारमैन को इशारा किया। बारमैन ने धर्मेश को भी ड्रिंक सर्व कर दिया। उसने उसे उसके साथ चीयर्स बोला। क्या किस्सा है? फिर वो संजीदगी से बोला। कौन सा? उसकी भवें उठी। तुम्हें मालूम है मेल ट्रेन जैसा धंधा छोड़कर मालगाड़ी क्यों पकड़ ली? जानना चाहते हो? हाँ। दोस्त को चलता करो। यानी कि शुरू से ही तुम्हारी मुझ पर निगाह थी। तुम्हारी भी तो थी। तुम्हारी बात और है, स्टेज पर तुम एक ही थी, बार में तो मेरे जैसे सौ होंगे। अपने कहीं निगाहों से छुपते हैं क्या? अपने करीबी क्या नहीं हो? कह नहीं सकता। हाँ हो, बराबर हो। दोस्त को चलता करो, फिर मिल बैठ के बातें होंगी। खूब गुजरेंगी जो मिल बैठेंगे दीवाने दो। ऐसे कैसे चलता होगा वो? वो तो तुम्हें मालूम हो। That's your problem. कहां मिल बैठेंगे? वो सोचने लगी। मेरे घर पहुंचो, फिर एकाएक वो बोली। तुम्हारे घर? कहां है तुम्हारा घर? वहीं जहां पहले था। यानी कि वो दादर वाला फ्लैट अभी भी तुम्हारे कब्जे में है? हाँ। कमाल है। क्या कभी चक्कर नहीं लगाया वहां?
लगाया होता तो तुम्हें मालूम होता। हाँ, ये भी ठीक है। जब तुमने कह दिया था कि मैं तुम्हारे पास नहीं फटकूं तो मैं ऐसा भला। I understand. मैं तुम्हारी शुक्रगुजार हूं कि तुमने मेरा कहना माना, मेरी बात रखी। कोई दूसरा होता तो पीछा ही नहीं छोड़ता। I am thankful to you. तो तुम चल रही हो मेरे साथ? मैं नहीं चल रही, मैंने बोला तुम पहुंचो। मैं पहुंचूं? मैं वहां पहुंचकर क्या करूं? मेरा इंतजार, जो कि पता नहीं कितना लंबा होगा। ज्यादा लंबा नहीं होगा, लेकिन फिर भी तुम्हारे फ्लैट के सामने तुम्हारे इंतजार में सड़क पर आजू बाजू फिरना तो सड़क पर नहीं फिरना पड़ेगा। तो उसने अपना पर्स खोला और उसमें से एक चाबी बरामद की। उसने चाबी धर्मेश के सामने बार काउंटर पर रख दी और बोली, तो ये। ओ, अब ठीक है ना? हाँ, मैं तुम्हारी उम्मीद से पहले वहां पहुंचूंगी। बढ़िया, now get along. सहमति में सिर हिलाते हुए धर्मेश ने चाबी उठा ली। पिछवाड़े से जाना, वो बोली। धर्मेश की भवें उठी। कुछ लोग मेरी ताक में हैं, वो दबे स्वर में बोली। मैं उन पर ये जाहिर करना चाहती हूं कि फ्लैट खाली है। ये चाबी पिछवाड़े की बालकनी में खुलने वाले किचन के दरवाजे की है। तुम किचन के रास्ते चुपचाप बेडरूम में पहुंच जाना। बेडरूम में जलती रोशनी ना सामने मेन रोड से दिखाई देती है और न पिछवाड़े की गली से, इसलिए किसी को तुम्हारी वहां मौजूदगी की खबर नहीं होगी। खुद मैं भी उसी रास्ते से वहां पहुंचूंगी। कौन लोग हैं तुम्हारी ताक में? वो किस्सा बाद में, वहां मुलाकात होने पर। ओके? धर्मेश ने सहमति में सिर हिलाया। फिर उसने अपना विस्की का गिलास खाली किया और बारमैन की तरफ देखा। ऑन the house, barman मुस्कुराता हुआ बोला, मैडम का मेहमान हमारा मेहमान। Thank you, Dharmesh बोला। You are welcome sir. वो घूमा और अपनी टेबल की तरफ बढ़ चला। एक सवाल हथौड़े की तरह उसके जहन में बजता रहा, क्या वो मुलाकात वाकई इत्तेफाक था? धर्मेश दादर पहुंचा। वो बहुत सावधानी से लेकिन बहुत लापरवाही का प्रदर्शन करता हुआ दादर मेन रोड की उस छह मंजिली इमारत के सामने से गुजरा जिसकी दूसरी मंजिल पर शोभना का फ्लैट था।
सड़क पर आवाजाही बराबर थी, लेकिन उसे ऐसा कोई शख्स वहां नहीं दिखाई दिया जिसकी निगाहों का मरकज खास शोभना के फ्लैट वाली इमारत ही होती। वो इमारत में दाखिल हुआ और लिफ्ट द्वारा चौथी मंजिल पर पहुंचा। वहां से सीढ़ियों के रास्ते वो दूसरी मंजिल पर पहुंचा। वहां भी उसे शोभना के फ्लैट की निगरानी करता कोई शख्स दिखाई नहीं दिया। वो इमारत से बाहर निकला और बहुत लंबा घेरा काटकर पिछवाड़े की संकरी गली में पहुंचा और दो मिनट बाद वो शोभना के फ्लैट के बेडरूम में था। उसने पाया कि फ्लैट तब भी वैसा ही था जैसा कि तब था, जबकि वहां उसका अक्सर आना जाना होता था। पिछले छह महीनों में शोभना ने कोई तरक्की की थी तो उसकी चुगली कम से कम वो फ्लैट नहीं कर रहा था। विस्की की बोतल भी उसे किचन की उसी वॉल कैबिनेट में रखी मिली जिसमें कि उसकी मौजूदगी अपेक्षित थी। उसने वो बोतल जो कि आधी भरी हुई थी कब्जाई, वहीं से एक गिलास उठाया और वापस बेडरूम में आ गया। वहां रखे रेफ्रिजरेटर में उसने ठंडे पानी की एक बोतल निकाली, अपने लिए एक जाम तैयार किया, एक सिगरेट सुलगाया और फिर डबल बेड पर पसर गया। बेडरूम में एक टीवी मौजूद था, लेकिन उसने चलाना मुनासिब नहीं समझा। वहां रोशनी भी उसने ट्यूब जलाकर करने की जगह एक टेबल लैंप को फर्श पर रखकर ऑन करके की थी। विस्की चुसकता, सिगरेट फूंकता वो शोभना का इंतजार करता रहा। वो बारह बजे लौटी। सॉरी, वो तनिक हाफती हुई बोली, देर हो गई। कोई वांदा नहीं, धर्मेश नशे से थरथराती आवाज में बोला। बोतल तलाश कर ली? हाँ, बड़ी आसानी से, वही थी जहां हमेशा होती थी। गुड, मुझे तुम्हारा ये एक्शन अच्छा लगा। मुझे तुम्हारा ये कहना अच्छा लगा। वो खाम खा मुस्कुराई, खाम खा ही, या शायद आत्मीयता जताने के लिए, पुराने ताल्लुकात को हवा देने के लिए उसने धर्मेश के हाथ से सिगरेट लेकर उसका एक लंबा कश खींचा। साइड टेबल पर से गिलास उठाकर विस्की का घूंट भरा और धर्मेश के सामने एक कुर्सी पर ढेर हो गई। और वो बोली। धर्मेश को नहीं मालूम था कि उसका वो सवाल किस बाबत था, इसलिए वो बोला, और क्या? जवाब देने की जगह उसने खामोशी से कुर्सी में पहलू बदला। कैबरे डांसर कैसे बन गई? धर्मेश ने उत्सुक भाव से पूछा। जो जवाब मिला वो अप्रत्याशित था। तुम्हारी तलाश में, वो बोली। क्या?
फिल्मों की तरह तू कहाँ तू कहाँ की गुहार लगाते मुंबई के गली कूचों में धक्के खाते फिरने से वो तरीका अच्छा था। कैसे अच्छा था? सेलर्स क्लब जैसे हजार ठिकाने होंगे मुंबई में, क्या गारंटी थी वहां कदम पड़ने की? बाद में हो जाती। कैसे? क्लब के मालिक खरवड़े का मेरे से वादा था कि अगर मेरी परफॉर्मेंस वहां क्लिक कर गई तो वह शहर में मेरे पोस्टर लगवा देगा, अखबारों में इश्तेहार छपवा देगा। यूं किसी पोस्टर से या किसी अखबार के पन्ने से झांकती मेरी सूरत तुम्हें दिखाई देती तो कम से कम एक बार तो तुम सेलर्स क्लब में पहुंचते या नहीं पहुंचते? हाँ, जरूर पहुंचता। तस्दीक करने की तुम्हारी जानी पहचानी सूरत ही इश्तेहार में, अखबार में छपी थी क्या? बरोबर। लेकिन इत्तेफाक देखो कि क्या खूब हुआ। अभी वहां मेरा दूसरा ही दिन था कि तुम खुद ही वहां चले आए। मैं बयान नहीं कर सकती कि तुम्हें हॉल में बैठा देखकर मुझे कितनी खुशी हुई थी। उससे ज्यादा नहीं हुई होगी जो कि तुम्हें देखकर मुझे हुई थी। लेकिन कैबरे छोड़ भी दिया, मतलब हल हो गया। अब क्या जरूरत थी मुझे उस नामुराद काम की? Thank God, ये गुड न्यूज दी तुमने मुझे। है तो गुड न्यूज ही, तुम्हारे लिए भी और मेरे लिए भी। धर्मेश ने उसकी उस बात का कोई और ही मतलब लगाया, इसलिए बोला, तुम्हारा एक खास कद्रदान कोई दिन जाता होगा जबकि मेरे से ना पूछता हो कि तुम एकाएक कहां गायब हो गई थी। साफ बोला कि तुम भाव बढ़ाने की खातिर उससे कन्नी कतरा रही थी। तीस देने को कह रहा था, जोर देने पर पैंतीस भी दे सकता है। बात करूं क्या? तुम पागल हो या तुम्हें नशा हो गया है? क्या मतलब? तुम समझते हो कि इस टुच्चे काम के लिए मुझे तुम्हारी तलाश थी? तो फिर? मैं तो ख्याल नहीं करना चाहती कि मैं कभी वो काम करती थी। कैबरे भी तुम्हारी तलाश की खातिर किया। अच्छा हुआ उस नामुराद काम से जल्दी पीछा छूट गया। उसने असमंजसपूर्ण भाव से उसकी तरफ देखा। तुम मेरे करीबी हो। तुम्हारा मतलब है था। नहीं, अभी भी हो। एक बार बन गए अच्छे ताल्लुकात हमेशा याद रहते हैं और अच्छे ताल्लुकात हमेशा याद आते हैं और अच्छे ताल्लुकात खामखा नहीं बन जाते। कोई ना कोई कॉमन फैक्टर जरूर होता है जो किसी को किसी का करीबी बनाता है। हम दोनों में कॉमन फैक्टर ये था कि हम एक दूसरे के मिजाज को, एक दूसरे की मजबूरियों को समझते थे। हम एक ही तरह से जमाने के सताए हुए दो शख्स थे।
आज भी है? करेक्ट। मैं तुम्हारे मिजाज से वाकिफ हूं, तुम मेरे मिजाज से वाकिफ हो। मेरे कारोबार की वजह से तुमने कभी मुझे हिकारत की निगाह से नहीं देखा। तुम्हारे कारोबार की वजह से मैंने कभी तुम्हें हिकारत की निगाह से नहीं देखा। तुमने कभी मुझ पर हावी होने की, मेरा मालिक बनने की कोशिश नहीं की। मैंने कभी ये नहीं सोचा कि तुम कमीशन खाने वाले दलाल थे। हमेशा अपना दोस्त और खैर ख्वाह समझा तुम्हें। वो तो मैं हूं ही। बिल्कुल धर्मेश, तभी तो मुंबई में तुम्हें तलाश करने का अभियान छेड़ा। ओह, सबसे पहले मैं सायन ही पहुंची थी, जहां की मेरी जानकारी में तुम रहते थे, लेकिन पता चला कि वो जगह तुम कब की छोड़ चुके थे। तीन महीने पहले छोड़ी, कुछ तुम्हारे सदके, कुछ घड़ियों के एक स्मगलर के सदके चार पैसे ज्यादती कमा लिए थे, इसलिए छोड़ दी। अब कहाँ रहते हो? वर्सोवा में। वहां बीच रोड पर एक दो कमरों का फ्लैट है जो कि मैंने किराए पर ठीक किया है। गुड, फिर तो तरक्की की तुमने। साइन के चौल को छोड़कर वर्सोवा के फ्लैट में पहुंच गए। यही समझ लो। अब बोलो, क्यों तलाश थी तुम्हें मेरी? बताती हूं। आजकल कर क्या रहे हो? खास कुछ नहीं, यूं ही टूटे फूटे काम, जहां कहीं से भी चार पैसे हासिल हो जाएं। क्या कुछ खास करना चाहते हो? है कुछ खास क्या तुम्हारी निगाह में? है, तभी तो यहां बैठे हो। खास क्या, बहुत खास, वंस इन अ लाइफ टाइम जैसा खास। ऐसा क्या? हाँ। क्या मैं कर सकूंगा वो खास काम? उम्मीद तो है, तभी तो पेशकश है। आई सी। वो कोई मुश्किल या नामुमकिन काम नहीं है धर्मेश, वो ऐसा काम है जिसे कोई भी अंजाम दे सकता है। तो फिर खास मेरी तलाश किस लिए? क्योंकि मैं हर किसी पर भरोसा नहीं कर सकती। मैं सिर्फ तुम्हारे पर भरोसा कर सकती हूं, क्योंकि तुम मेरे परखे और आजमाए हुए आदमी हो। इज्जत अफजाई का शुक्रिया। अलबत्ता तुम नहीं मिलते तो किसी और का आसरा तो मुझे लेना ही पड़ता, क्योंकि वक्त कम है, इसलिए मैं तुम्हारी लंबी तलाश में नहीं लगी रह सकती थी। काम तो बोलो। काम ऐसा है जिसे तुम ठीक से अंजाम दे पाए तो एक बहुत बड़ी रकम तुम्हें एक मुश्त हासिल होगी।
सिर्फ मुझे? पागल हुए हो, मैं कोई वॉलंटियर हूं? यानी कि तुम्हें भी? हाँ जाहिर है। रकम बोलो। बोलती हूं, लेकिन पहले घूंट लगा लो, कश लगा लो और कलेजा थाम लो। उसने वैसी कोई कोशिश नहीं की, अलबत्ता सस्पेंस में वो जरूर पड़ गया। बात को जैसा ड्रामेटिक टच वो दे रही थी, उस लिहाज से रकम का लाखों में होना लाजमी था। पच्चीस तीस लाख से कम तो क्या होगी। अपने हिस्से के तौर पर हासिल होने वाले लाखों के सपने वो देखने भी लगा। वो रकम, वो कह रही थी, कहाँ उपलब्ध है ये सिर्फ मैं जानती हूं और अब मेरे बताए तुम जानोगे। बस ये समझो कि हाथ बढ़ाना है और वो रकम कब्जे में कर लेनी है। किसी चोरी की भूमिका तो नहीं बांध रही हो ना? वो संशक भाव से बोला। नहीं, चोरी मेरे बस का काम होता तो आज तक मैं इंतजार कर रही होती तकदीर के पलटा खाने का। तो रकम किसी के पास है जो कि मुझे देना चाहता है। क्या खाम खाम? हाँ। बंडल ऐसा कहीं होता है क्या? देना नहीं तो समझ लो कि सौंपना चाहता है। किस लिए? हिफाजत से रखने के लिए, क्योंकि उसे अंदेशा है कि वो रकम उससे छिन सकती है। ओ, यानी कि अमानत के तौर पर वो अपना माल तुम्हारे हवाले करना चाहता है? हाँ, यही समझ लो। और तुम अमानत में खयानत करना चाहती हो? तुम पागल हो, वो झुंझलाई। अरे कोई शख्स एक मोटी रकम मुझे मुझे सौंपना चाहता है तो इसका क्या मतलब हुआ? क्या मतलब हुआ? इसका यह मतलब हुआ कि इस दुनिया में उसका मुझसे ज्यादा करीबी कोई नहीं, ऐसा कोई नहीं जिसका वो मुझसे ज्यादा भरोसा कर सके। हम्म, उस आदमी की जान को खतरा है, मवाली उसके पीछे लगे हैं, उसका कत्ल हो सकता है। ऐसा हो जाने पर उसकी जो अमानत मेरे पास मौजूद होगी वो मेरे से कौन वसूल करने आएगा? अगर मवालियों को तुम्हारी खबर नहीं है तो कोई नहीं। सो देयर, तुम कहती हो कि कुछ लोग तुम्हारे पीछे पड़े हैं। अगर वो उसी शख्स की वजह से तुम्हारे पीछे पड़े हैं जो कि अपना माल तुम्हें सौंपना चाहता है, तो ऐसा क्यों कर होगा कि उन्हें तुम्हारी खबर नहीं होगी और माल की वसूली के लिए वो तुम्हारा भी वही हश्र नहीं करेंगे जो कि वो उस शख्स का कर चुके होंगे।
वो विचलित दिखाई देने लगी। जवाब दो। जवाब देने से पहले उसने विस्की का एक घूंट भरा, धर्मेश से लेकर सिगरेट का कश लगाया। उन्हें मेरी वैसी खबर नहीं, फिर वो बोली, वो नहीं जानते कि मेरा उस शख्स से क्या रिश्ता है या वो मेरा कितना करीबी है। कहीं से उन्हें उस शख्स के संदर्भ में मेरे नाम की खबर लग गई और वो लोग यूं ही पूछताछ करने के लिए मेरे पास पहुंच गए कि क्या मुझे उस शख्स का कोई मौजूदा अता पता मालूम था। यूं ही धर्मेश उसे घूरता हुआ बोला। उसने फिर बेचैनी से पहलू बदला। मुझे पूरा किस्सा सुनाओ, शुरुआत से इस बात से करो कि वो शख्स है कौन। सुनाती हूं, लेकिन पहले तुम ये चिट्ठी पढ़ो। उसने चिट्ठी धर्मेश को सौंपी। धर्मेश ने पहले चिट्ठी का सरसरी तौर पर मुआयना किया और फिर बोला, इस पर परसों की शनिवार चौदह फरवरी की तारीख है। हाँ, लेकिन ये मुझे कल दोपहर को मिली थी, कोई दस्ती लेकर आया था। लिखने वाले का नाम जामवंत राव पाटिल दर्ज है। ये पाटिल कौन है? धर्मेश, ये वो शख्स है जो डेढ़ साल पहले तुम्हारे सदके मेरा पहला ग्राहक बना था। वो गोवा से शूटिंग देखने आया हुआ भेड़ू जो चैम्बूर के फिल्म स्टूडियो में मिला था। हाँ, जिसने बीस हजार दिए थे। हाँ वही। वो आज तक तुमसे ताल्लुकात बनाए हैं? हाँ। अरे बिब्बो, कहीं ये पाटिल ही तो शख्स नहीं जिसकी वजह से छह महीने पहले तूने मुझे नोटिस दे दिया था कि मैं आइंदा कभी तुम्हारे पास नहीं फटकूं। हाँ वही है। क्या तभी से तुम्हारा स्टडी है? डेढ़ साल से? स्टडी छह महीने पहले बना, तभी तुम्हें नक्की बोला। करता क्या है ये पाटिल? ठीक से नहीं मालूम, लेकिन कोई स्ट्रेट काम नहीं करता। स्ट्रेट काम में किसी के पास उड़ाने के लिए उतना पैसा नहीं हो सकता जितना कि पाटिल हमेशा चमकाता था। मेरे ख्याल से वो कोई स्मगलर है। क्या तुमने कभी सवाल नहीं किया इस बाबत? किया था, लेकिन जवाब नहीं मिला। जवाब वो हमेशा टाल किया और जिद की तो बोला मैं आम खाने से मतलब रखूं, पेड़ गिनने की कोशिश छोड़ दूं। लेकिन पहले चिट्ठी पढ़ो। उसने सहमति में सिर हिलाया और फिर चिट्ठी को पढ़ना शुरू किया। लिखा था, मेरी जान, ये चिट्ठी पाकर तुम्हें यकीनन बहुत हैरानी होगी, क्योंकि मैंने ना कभी आज तक तुम्हें चिट्ठी लिखी और ना इस बाबत कभी ख्याल किया।
फोन करना या खुद तुम्हारे पास पहुंचना मुमकिन होता तो अब भी नहीं लिखता। इत्तेफाक से यहाँ गोवा में मुझे मेरा एक वाकिफकार मिल गया जिस पर मैं भरोसा कर सकता हूँ कि वो चिट्ठी ले जाकर सीधे तुम्हारे हाथ में देगा। इस बाबत मुझे डाक विभाग का भी भरोसा नहीं, किसी कुरियर सर्विस का भी भरोसा नहीं, इसलिए मैंने चिट्ठी मोडक नाम के उस शख्स को सौंपी जो कि मुंबई के लिए रवाना हो रहा था। मेरी जान, मैं बहुत मुसीबत में फंसा हुआ हूँ। मेरे सामने भारी संकट की घड़ी है। मेरे दुश्मन मेरे पीछे पड़े हैं जिनसे कि मैं छुपता फिर रहा हूँ। मेरी बाबत दरियाफ्त करते वो तुम्हारे तक भी पहुंच सकते हैं, इसलिए मैं तुम्हारे फ्लैट का रुख नहीं कर सकता। बहरहाल अभी तक मेरे दुश्मनों को मेरी कोई खोज खबर नहीं मिली है और मुझे उम्मीद है कि आगे भी नहीं मिलेगी। मेरी मौजूदा प्रॉब्लम ये है कि जो माल मेरे पास है वो मैं हिफाजत से रखने के लिए तुम्हें सौंपना चाहता हूँ। इसलिए सौंपना चाहता हूँ क्योंकि तुम मेरी जान हो, मुझे तुम पर मुकम्मल एतबार है और आज की तारीख में तुमसे ज्यादा सगा इस दुनिया में मेरा कोई नहीं। इस घड़ी मेरे सामने जान और माल दोनों की हिफाजत की समस्या है। मैं माल तुम्हें सौंप पाऊंगा तो मेरा काम आधा हो जाएगा। लिहाजा अब मेरी तुमसे दरख्वास्त है कि तुम किसी भी तरह 18 फरवरी बुधवार दोपहर तक पणजी के होटल मेफेयर में पहुंचो। वहां तुमने मिसेस गोपीनाथ उमाठे के नाम से ठहरना होगा और इस बात का पूरा पूरा ख्याल रखना होगा कि मुंबई से वहां तक कोई तुम्हारा पीछा नहीं कर पाए। ऐसा कैसे मुमकिन हो पाएगा ये तुम सोचना, इसे हंसी खेल नहीं समझना, क्योंकि ये करोड़ों का मामला है। पणजी में मुलाकात के इंतजार में सिर्फ तुम्हारा जामवंत राव पाटिल। बुधवार 18 फरवरी। धर्मेश चिट्ठी वापस उसे सौंपता हुआ बोला, ये तो परसों है। हाँ, वो बोली। यानी कि सिर्फ कल का दिन बीच में है। हाँ। चिट्ठी तो कल दोपहर की आई बता रही हो, चली क्यों नहीं गई? अकेले जाना होता तो चली ही जाती। हम्म, इसमें करोड़ों का जिक्र है। जाहिर है, यानी कि ये करोड़ एक से ज्यादा तो है ही, वरना उसने बहुवचन का इस्तेमाल नहीं किया होता। जाहिर है, यानी कि कम से कम 2 करोड़ और ज्यादा से ज्यादा का कोई और छोर ही नहीं। इतनी बड़ी रकम में तुम्हें हिस्सेदार कबूल है क्या?
कबूल है, तभी तो तुम यहां बैठे हो। मैं औरत हूं, ऊपर से डरपोक औरत हूं, मैं ये काम अकेले नहीं कर सकती। मेरे पास कौन सी तोप है? मर्द तो हो ना, फिर वो कहते नहीं है कि एक से दो भले, दो से तीन, तीन से चार भले, और चार से। पागल मत बनो, दो से आगे बढ़ने का मेरा कोई इरादा नहीं। माल हासिल होने की कोई गारंटी तो नहीं है? गारंटी है, उसने चिट्ठी में साफ लिखा है कि वो माल मुझे सौंपना चाहता है। मैं बात को और तरीके से कहता हूं, माल के हमेशा के लिए हासिल हो जाने की कोई गारंटी तो है नहीं। ये बात की बात है, अगला पड़ाव हम अगला पड़ाव आने पर ही पार करेंगे, पहले माल हाथ तो आए। ये भी ठीक है, लिहाजा हम पहले माल के हाथ में आने का इंतजार करेंगे और फिर माल के असली मालिक के खल्लास हो जाने का इंतजार करेंगे। यही समझ लो, बशर्ते कि वो हमारे पणजी पहुंचने से पहले खल्लास ना कर दिया गया हो। ऐसा नहीं होगा, पाटिल को यकीन होगा कि ऐसा नहीं होने वाला, तभी तो उसने ये चिट्ठी लिखी। फिर भी ऐसा हो गया तो उसका क्या मतलब होगा? ये मतलब होगा कि सोने की मुर्गी भी गई और अंडा भी गया। तुम्हारे मुंह में खाक। धर्मेश हंसा और फिर बोला, ऐसा हुआ तो क्या करोगी? क्या करूंगी, दौलत के ख्वाब देखने बंद करूंगी और धर्मेश को कहूंगी कि जा भाई, उस आदमी को पकड़ के ला जो रोज पूछता है कि मैं एकाएक कहां गायब हो गई थी और जो मेरा भाव बढ़ाने को तैयार है। बढ़िया, ये बात पसंद आई मुझे, यानी कि हमेशा ही ख्यालों की दुनिया में नहीं विचरती होगी। दुरुस्त, अब बोलो क्या कहते हो? बोलता हूं, लेकिन पहले बाकी किस्सा भी बयान करो। बाकी किस्सा? उस हत्यारे के चिट्ठी लेकर आने से लेकर अब तक के वाकयात का खुलासा करो। शोभना ने सब कह सुनाया। हे भगवान, धर्मेश बोला, कल दोपहर से आज शाम तक इतना कुछ हो गया। हर कारे मोडक का कत्ल हो गया। एक मवाली दो बार तुम्हारे फ्लैट में घुस आया, तीसरी बार उसके फिर लौट आने के तुम्हें अंदेशा है। चिट्ठी की उन लोगों को खबर है, पाटिल के तुम्हारे से ताल्लुकात की उन्हें खबर है। ये हालात तो होश उड़ा देने वाले हैं। अरे, जब मेरे होश नहीं उड़ रहे तो तुम्हारे क्यों उड़ रहे हैं? होश नहीं उड़ रहे मेरे। अब जब ओखली में सिर देने का फैसला कर लिया तो फिर मूसलों से क्या डरना। शुक्र है, वो चैन की सांस लेती हुई बोली कि ऐसा फैसला तुमने कर लिया है।
मैं तो सिर्फ ये कह रहा था कि हमारे सामने सबसे पहला और सबसे अहम काम ये है कि हम हरगिज हरगिज भी उन मवालियों की निगाह में नहीं आ पाए, जिनमें से एक का नाम शायद गोतमारी है। दुरुस्त। इस लिहाज से मुंबई से हमें एक चोरों की तरह रुखसत होना होगा। ये काम बस, रेल या हवाई जहाज से सफर करने पर होना मुश्किल है, क्योंकि हम नहीं जानते कि निगरानी करने वाले वो दो जने ही हैं जो कि तुम्हें दिखाई दिए या वो दर्जनों की तादाद में है। क्या मतलब? चोरी से मुंबई से निकलने के लिए कार सबसे मुनासिब जरिया है। हमें एक कार का इंतजाम करना होगा। क्या मुश्किल है? कोई भी इंटरस्टेट टूरिस्ट टैक्सी। टैक्सी नहीं, प्राइवेट कार जिसे हम खुद चलाकर पणजी पहुंच सकें। क्या तुम कार का इंतजाम कर सकती हो? उसने हिचकिचाते हुए सहमति में सिर हिलाया। बढ़िया, लेकिन कल ही हो पाएगा ये इंतजाम। कोई वादा नहीं, तुम कल कार चौकस करना। ठीक है, लेकिन उसे यहां मत लाना। तो कहां लाऊं? तुम कार को क्रॉफर्ड मार्केट की पार्किंग में खड़ी कर देना और चाबी अटेंडेंट को ही ये समझा कर देना कि कार लेने तुम नहीं, मैं आऊंगा। मैं कल सूरज डूबने के बाद कार को वहां से उठाऊंगा और अकेले कार चलाता हुआ वहां से रवाना होऊंगा। और मैं? धर्मेश कुछ क्षण सोचता रहा और फिर बोला, तुम्हें पनवल तक खुद पहुंचना होगा। ऐसा करने में तुम्हें ट्रेन, बस, टैक्सी वगैरह जैसे सफर के कई जरिए तब तक इस्तेमाल करने होंगे जब तक कि तुम्हें गारंटी ना हो जाए कि तुम्हारे पीछे कोई नहीं था। यूं तुम पनवल पहुंचोगी और मेरे साथ कार में सवार हो जाओगी। फिर आगे सारी रात अपनी होगी। पणजी यहां से 600 किलोमीटर दूर है। परसों सुबह वक्त रहते हम पणजी पहुंच जाएंगे। बढ़िया, अब जरा हिस्से की बात हो जाए। हिस्सा? शोभना के माथे पर बल पड़े। हाँ, हिस्सा। हासिल माल में मेरा हिस्सा कितना होगा? तुम कितना चाहते हो? तुम ही बोलो। उतना ही, वो सावधान स्वर में बोला, जितना हमेशा होता है। और हमेशा कितना होता है? तुम्हें मालूम है, एक चौथाई। मेरी भोली बेगम, वो किस्सा जिस धंधे में था उसमें अब ना तुम हो ना मैं हूं। अब तो बराबर के हिस्से की बात करो ताकि ये स्थापित हो कि ना तुम वॉलंटियर हो ना मैं वॉलंटियर हूं। लेकिन फिफ्टी फिफ्टी और nothing and that is final. ये तेवर हैं तुम्हारे? हाँ। अपनी बीबों से? हाँ। ओके, फिफ्टी फिफ्टी, खुश? हाँ बहुत। लेकिन एक बात का ध्यान रखना धर्मेश ठाकुर। कौन सी बात का? धर्मेश तनिक हड़बड़ाया सा बोला। आधे पर ही बने रहना, पूरे के सपने नहीं देखने लगना। तुम मुझसे ऐसी उम्मीद करते हो? नहीं करती, अभी नहीं करती, लेकिन कहते हैं कि दौलत की चमक आंखों पर पर्दा डाल देती है। ये बात तुम्हारे पर भी तो लागू होती है ना? मैंने तुम्हें अपनी मर्जी से अपना पार्टनर बनाया है, इसलिए मैं आधे हिस्से के लिए जहनी तौर पर पहले से तैयार हूं। ऊपर से मैं औरत हूं, कमजोर हूं। छल कपट के मामले में जैसी पैंतरेबाजी मर्द दिखा सकता है वैसी मैं नहीं दिखा सकती। कहने का मतलब यह है कि डबल क्रॉस नक्को, बरोबर नक्को, लेकिन दोनों तरफ से। कबूल, और ये भी कबूल कि तभी एकाएक फ्लैट की कॉल बेल बजी। शोभना ने चिहुंकर आवाज की दिशा में सिर उठाया। कौन होगा? वो संशक भाव से बोली। तुम्हें मालूम हो? फ्लैट तो बंद है। बिल्ट इन लॉक में क्या पता लगता है कि प्रवेश द्वार भीतर से बंद है या बाहर से बंद है। हाँ, ये भी ठीक है। घंटी फिर बजी। बजने दो, धर्मेश बोला। जवाब ना मिलने पर जो कोई भी होगा हार कर चला जाएगा। कहीं वो मवाली ही तो। मैंने यहां कदम रखने से पहले सारे इलाके का चक्कर लगाया था। मुझे ऐसा कोई शख्स दिखाई नहीं दिया था जिसकी कि तुम्हारे फ्लैट पर निगाह हो। वो अभी आया होगा। ऐसा है तो जवाब ना मिलने पर वो दरवाजे का ताला जबरन खोलकर भीतर घुसेगा। तुम्ही ने कहा था कि ऐसा वो पहले कर चुका था। इस बार वो गोली खाकर जाएगा। गोली? शोभना ने पलंग की मैट्रेस के नीचे हाथ डालकर वहां से रिवॉल्वर बरामद की। उसी की है, वो बोली। जब मुंह पर खौलता पानी पड़ा था तो उसके हाथ से गिर गई थी। शायद रिवॉल्वर लेने ही वापस लौटा हो। देखते हैं। कॉल बेल फिर नहीं बजी, लेकिन इस बार टेलीफोन की घंटी बजी। शोभना ने झिझकते हुए फोन उठाकर कान से लगाया और सांस रोके दूसरी ओर से कोई आवाज आने की प्रतीक्षा करने लगी।
मुझे मालूम है तुम भीतर हो। दूसरी ओर से इतनी जोर की मर्दाना आवाज आई कि वो धर्मेश को भी साफ सुनाई दी। अभी के अभी दरवाजा खोलो, वरना मैं इसे खटखटाकर सारी बिल्डिंग को जगा दूंगा। शोभना सक पकाई। कौन है? धर्मेश दबे स्वर में बोला। पता नहीं, वो माउथपीस पर हाथ रखकर बोली, लेकिन वो मवाली नहीं है, ये उसकी आवाज नहीं। वैसे भी वो इतने हल्ले गुल्ले के साथ भीतर दाखिल होने का तलबगार नहीं हो सकता। तो फिर कौन है? बोला ना पता नहीं। मैं ऐन तुम्हारे दरवाजे के सामने खड़ा हूं और अपने सेल्यूलर से तुम्हें घंटी कर रहा हूं। फोन से फिर आवाज आई, दरवाजा खोलती हो या मैं इसे पीटना शुरू करूं? खोलना पड़ेगा, वो बोली। मैं देखता हूं। धर्मेश ने पलंग से नीचे उतरने का उपक्रम किया। नहीं, तुम यहीं ठहरो, मैं देखती हूं। ठीक है। शोभना ने रिसीवर वापस क्रैडल पर रखा और वहां से बाहर निकली। ड्राइंग रूम में जाकर उसने वहां की एक बत्ती जलाई और फिर चाबी लगाकर प्रवेश द्वार को भीतर से खोला। धर्मेश तब तक बीच के दरवाजे के पास पहुंचकर उसकी ओट में हो गया था और अब दरवाजे में एक झिरी बनाकर उसमें आंख लगाए बाहर का नजारा कर रहा था। प्रवेश द्वार खुलते ही सूट बूट धारी एक व्यक्ति जबरन भीतर घुस आया। उसने पांव की ठोकर से अपने पीछे दरवाजा बंद किया और बड़े अश्लील भाव से हंसता हुआ शोभना को देखने लगा। शोभना ने अपना रिवॉल्वर वाला हाथ अपनी पीठ पीछे कर लिया और बड़ी अरुचि से नाक चढ़ाई। हेलो डार्लिंग, वो शख्स पूर्ववत हंसता हुआ बोला, लॉन्ग टाइम नो सी। धर्मेश ने देखा कि वो एक कोई चालीस साल का सांवली रंगत वाला व्यक्ति था। उसके ऊपरी होंठ पर बारीक कटी मूछ थी और दाईं आंख के नीचे गाल पर एक काले रंग का मस्सा था। उसका चेहरा तमतमाया हुआ था और जुबान लड़खड़ा रही थी। साफ मालूम हो रहा था कि वो नशे में पूरी तरह से टुन था। क्या है? शोभना गुस्से से बोली। मैं है और क्या है? वो आगे पीछे झूमता हुआ बोला, पारेख, पारखी पारेख, इन पर्सन। आज उधर साला सेलर्स क्लब में तेरे को देखा, साला देखते ही टोटल फिदा हो गया। सोचा क्लब बंद होने पर तेरे से बात करेगा, परंतु बीच में ही उधर से नक्की किया। पर मैं भी साला बुरे के घर तक पहुंचने वाला है, देखा कैसे इधर पहुंच के दिखाया।
मेरे पीछे लगा था क्या? पिच्छू काहे लगता? मालूम होता कि तू उधर से नक्की करना मांगता था तो उधर इस दबोच लेता, मुर्गी का माफिक। पर तू तो साइलेंटली उधर से नक्की किया। फिर कैसे पहुंचा यहां? खरवड़े अपना फ्रेंड, उसे फ्रेंडशिप का वास्ता दिया तो वो तेरा पता बोला, फोन नंबर बोला, मैं इधर आया, अब इधर तेरे सामने खड़ेला है। क्या मांगता है? मैं तो तेरे को मांगता है, तू बोल तू क्या मांगती है? क्या? मैं अभी तेरा भाव देगा, भाव से ज्यादा देगा, कैश पेमेंट करेगा। क्या बकता है? कितना मांगता है? अभी का अभी बोल। पारे क्रेडिट पर काम नहीं करता, कैश देता है, डाउन पेमेंट भी नहीं करता, हंड्रेड परसेंट कैश देता है। क्या? दफा हो जा यहां से, वरना शोर मचा दूंगी। काहे? जब मैं वैसे भाव ज्यास्ती देने को तैयार तो शोर काहे? ठहर जा कमीने। शोभना दांत पीसती हुई उसकी ओर बढ़ी। उस आदमी ने एक कदम यूं पीछे हटाया जैसे वो एकाएक भयभीत हो उठा हो। उसी बात से शोभना धोखा खा गई। उसे डर गया जानकर वो उसके और करीब आ गई, लेकिन तभी उस आदमी ने अपनी दोनों बाहें फैलाई और शोभना को मुर्गी की तरह दबोच लिया। शोभना के मुंह से एक घुटी हुई चीख निकली। उस आदमी ने जोर से उसे अपनी छाती के साथ भींचा। छोड़, शोभना छटपटाती हुई बोली, छोड़ कमीने। छोड़ेगा, वो वैश्यों की तरह हंसता हुआ बोला, बेडरूम में छोड़ेगा। किधर है? छोड़ मुझे। नहीं। धर्मेश ने बीच बचाव के लिए दरवाजा खोलकर आगे कदम बढ़ाया ही था कि एकाएक शोभना का रिवॉल्वर वाला हाथ हवा में घूमा और उसके भारी दस्ते का भरपूर प्रहार उस आदमी की कनपटी पर पड़ा। तत्काल उसका जोशो खरोश ठंडा पड़ गया। शोभना पर से उसकी पकड़ ढीली हो गई और वो भर भराकर उसके कदमों में फर्श पर गिरा। वातावरण में एकाएक मुकम्मल सन्नाटा छा गया। धर्मेश उसके करीब पहुंचा। कौन है? वो संशय भाव से बोला। क्या पता कौन है, सेलर्स क्लब से मेरा डांस देखने वालों में से कोई मालूम होता है। कमीना पीछे ही पड़ गया, यहां पहुंच गया। अब होश ठिकाने आ जाएंगे इसके, उठेगा और चल देगा।
नहीं चल देगा तो पुलिस को बुलाऊंगी। क्या वांदा है? बल्कि मैं इसे अभी उठाती हूं। शोभा ने अपनी सैंडल से उसकी पसलियों को टहोका। कोई प्रतिक्रिया नहीं हुई। उसने दो तीन बार वही हरकत दोहराई। नीचे झुककर उसके एक गाल पर तमाचा रसीद किया, लेकिन फिर भी कोई प्रतिक्रिया नहीं हुई। वो सक पकाई और फिर उकड़ू उसके पास बैठ गई। उसने उसकी नब्ज टटोली, दिल की धड़कन टटोली, गर्दन के पास शाह रग को छुआ। ओ माय गॉड! फिर वो आतंकित भाव से फुसफुसाई, ये तो मर गया। क्या? धर्मेश के मुंह से निकला। ये तो मरा पड़ा है, नब्ज नहीं, दिल की धड़कन नहीं, कुछ नहीं। ठीक से देखा है ना? बहुत ठीक से देखा, कई कई बार देखा, मरा पड़ा है। सत्यानाश! अब क्या होगा धर्मेश? जवाब देने की जगह धर्मेश ने सबसे पहले लपक कर प्रवेश द्वार को भीतर से बंद किया। कक कैसे मर गया? शोभना के मुंह से निकला। कनपटी पर हुए एक वार से क्या कोई मर जाता है? दिल कमजोर होगा, धर्मेश धीरे से बोला। ऊपर से बेहद नशे में था। एकाएक हुए वार के सदमे से दिल की धड़कन बंद हो गई होगी। ओ, अब क्या होगा? पुलिस को खबर करनी होगी। नहीं, वो दृढ़ता से बोली, हरगिज नहीं। धर्मेश की भवें उठी। तुम पागल हो जो इतनी सी बात नहीं समझते कि अगर हमें पुलिस के फेर में पड़ना पड़ा तो हम गोवा नहीं जा पाएंगे। परसों दोपहर तक तो क्या, उसके बाद तक भी हम यहां मुंबई में ही होंगे। ओह, तो क्या किया जाए? मुझसे पूछते हो? हाँ, क्या किया जाए? इसे चुपचाप यहां से हटाना होगा। कैसे? पैसे वाला आदमी मालूम होता है, कार पर आया होगा। उसकी कार कहीं बाहर खड़ी होगी। हम इसे। ये टैक्सी पर आया हो सकता है और टैक्सी बाहर सड़क पर इसकी वापसी के इंतजार में रुकी हुई हो सकती है। ऐसा है तो बेड़ा गर्क है। तुम तुम पहले यही देखकर आओ कि क्या बाहर सड़क पर ऐसी कोई टैक्सी मौजूद है। धर्मेश सहमति में सिर हिलाता वहां से बाहर निकल गया। पांच मिनट बाद वो वापस लौटा। टैक्सी कोई नहीं है, वो बोला, लेकिन इमारत के ऐन सामने एक सफेद जैन खड़ी है। इसी की होगी, शोभना जल्दी से बोली। ये जैन की चाबी इसकी जेब से बरामद हुई है, लगाकर देखो। धर्मेश ने वैसा ही किया। वो फिर फ्लैट में वापस लौटा।
चाबी जैन की ही है, वो बोला। गुड, शोभना बोली। अब हमने इसकी लाश को जैन में पहुंचाना है और जैन को यहां से कहीं दूर छोड़ के आना है। हम्म, बाहर माहौल कैसा है धर्मेश? सन्नाटा है फिलहाल। दुआ करो कि आगे भी सन्नाटा ही रहे। इसे उठाओ। मैं मैं भी उठाती हूं। दोनों आजू बाजू से थामते हैं इसे और बीच में यूं नीचे लेके चलते हैं कि अगर कोई देख ले तो यही समझे कि तीन जने सीढ़ियां उतर रहे थे। एकाएक बहुत पते की, बहुत दिलेरी की बातें करने लगी हो। मरती क्या ना करती वाली बात है भाई। लेकिन सीढ़ियां किस लिए? जब इस इमारत में लिफ्ट है तो फिर सीढ़ियां। लिफ्ट में आवाजाही 24 घंटे चलती है। हमें लिफ्ट में कोई मिल सकता है, जबकि सीढ़ियों में सन्नाटा होगा। क्या कोई सोचेगा नहीं कि हम क्यों लिफ्ट छोड़कर सीढ़ियां उतर रहे थे? अरे कोई मिलेगा तो सोचेगा ना। मैंने कहा ना, इस वक्त सीढ़ियों में कोई नहीं मिलेगा। हम्म, फिर भी कोई मिलेगा तो बोल देंगे लिफ्ट खराब हो गई मालूम होती थी, या वो खुद ही समझ लेगा कि हमारे में लिफ्ट का इंतजार करने जितना सब्र नहीं था। आखिर दो ही मंजिलें तो उतरनी है। ठीक है। फिर दोनों ने उसे उठाकर खड़ा किया और वैसे ही उठाए उसे बाहर ले चले जैसे कि शोभना ने सुझाया था। उन्होंने पहली मंजिल से आगे कदम रखा तो एकाएक नीचे से ऊपर को आते कदमों की आहट हुई। शोभना ने आतंकित भाव से धर्मेश की तरफ देखा। खुद धर्मेश के गले की घंटी जोर से उछली। सीढ़ियों के मोड़ पर एड़ियां ठकठकाती एक स्कर्टधारी युवती ऊपर को आती दिखाई दी। उन्हें देखकर वो ठिठकी। क्या है? वो संशक भाव से बोली। कुछ नहीं, शोभना बड़ी कठिनाई से कह पाई, ज्यादा पी गया है। ओ। तत्काल वो आगे बढ़ी और उनकी बगल से गुजरी। मोड़ पर पहुंचकर धर्मेश ने पीछे झांका तो पाया वो युवती ऊपर सीढ़ियों के दहाने पर ठिठकी खड़ी थी और नेत्र सिकोड़े उधर ही देख रही थी। उसकी धर्मेश से निगाह मिली तो वो तत्काल घूमी और पूर्ववत एड़ियां ठकठकाती आगे बढ़ गई। उन्होंने भी आगे कदम बढ़ाए। कौन थी? धर्मेश उत्सुक भाव से बोला। तीसरे माले पर रहती है, मार्गरेट नाम है। टेलीफोन एक्सचेंज में ट्रंक ऑपरेटर है। अमूमन सुबह घर आती है। तकदीर की मार की आज इस वक्त लौटी। सीढ़ियों के रास्ते धर्मेश के स्वर में तनिक व्यंग्य का पुट आ गया, जिधर की इस वक्त कोई नहीं मिलने वाला था।
अब मैं क्या कह सकती हूं? ये कोई पंगा तो नहीं करेगी ना? क्या पंगा करेगी? चली तो गई थी चुपचाप। आगे जाकर रुक गई थी। शक की निगाहों से हमारी तरफ देख रही थी। मेरे से निगाह मिली थी तो ही आगे बढ़ी थी। ओह, जो होगा देखा जाएगा। अब बीच रास्ते में हम क्या कर सकते हैं उसकी बाबत। धर्मेश खामोश रहा। वो जैन तक पहुंचे। उन्होंने लाश को पैसेंजर सीट पर धकेला। धर्मेश ड्राइविंग सीट पर बैठा और शोभना कार में पीछे सवार हुई। किधर चलें? धर्मेश इंजन स्टार्ट करता हुआ बोला। किधर भी, शोभना बोली, लेकिन यहां से दूर, बहुत दूर। वापस बोरी बंदर जाना ही ठीक होगा। कार वहीं खड़ी पाई जाएगी तो लगेगा कि वो वहां से रवाना तो हुआ था, लेकिन किसी मुकाम पर पहुंच नहीं पाया था। ठीक है। धर्मेश ने कार को तुलसी पाइप रोड पर दौड़ाया। खामोशी से कार आगे दौड़ती रही। रेस कोर्स के करीब एकाएक कार की रफ्तार कम होने लगी। क्या हुआ? शोभना बौखलाई सी बोली। रोड ब्लॉक, धर्मेश दबे कंठ से बोला। हे भगवान! सड़क पर नाकाबंदी हुई थी और वहां कई वर्दीधारी पुलिसिए मौजूद थे। वहां एक एक वाहन को चेक करके नाकाबंदी से गुजरने दिया जा रहा था। एक तीन फीती वाला हवलदार उनकी कार के करीब पहुंचा। उसके हाथ में एक रजिस्टर था जिसमें उसने सबसे पहले कार का मेक और नंबर दर्ज किया और फिर उसकी ड्राइविंग साइड में धर्मेश के करीब पहुंचा। किधर से आता है? उसने पूछा। बांद्रा से, धर्मेश बड़ी कठिनाई से कह पाया। किधर जाने का है? कोलाबा। लाइसेंस दिखाओ, धर्मेश ने दिखाया। डिक्की खोलो। कार से निकले बिना धर्मेश ने वो लिवर उमेठा जिससे डिक्की खुलती थी। हवलदार पीछे को चल दिया। एकाएक धर्मेश का दिल धाड़ धाड़ उसकी पसलियों के साथ टकराने लगा। पराई कार थी, पता नहीं डिक्की में क्या था। हवलदार ने डिक्की को खोलकर भीतर झांका, उसे बंद किया और वापस लौटा। क्या बात है हवलदार साहब? धर्मेश ने पूछा। रास्ते में कोई, हवलदार बोला, दो रंगी स्वराज माजदा मिनी बस देखी क्या? नहीं, क्यों?
इसे क्या हुआ है? टुन है, ठीक हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ो। धर्मेश की जान में जान आई। तत्काल उसने कार आगे बढ़ाई। शोभना ने भी चैन की मील लंबी सांस ली। क्या बात थी? फिर वो बोली, क्या पता कोई वारदात हुई होगी, उसी वजह से नाकाबंदी खड़ी की गई होगी। सुबह अखबार पढ़ के ही पता चलेगा कि क्या हुआ था। वो हमें कार से बाहर निकलने को कहता तो तो हो जाता काम। फिर बाकी की रात हवालात में कटती और बाकी की जिंदगी जेल में। फिर धर्मेश खामोश हो गया। भगवान के लिए कार से जल्दी पीछा छुड़वाओ, मुझे तो अब एक सेकंड भी इसके भीतर बैठना गवारा नहीं है। हौसला रखो। लेकिन और चुप बैठ प्लीज, तू हल्ला करेगी तो मैं ही कार छोड़ के भाग जाऊंगा। ओ नो, तो फिर कहना मान। वो खामोश हो गई। बाकी रास्ते कार में पूरी खामोशी व्याप्त रही। कार फोर्ट के इलाके में पहुंची। वो आजाद मैदान पार कर गई तो धर्मेश ने उसे रोका। उतर, वो धीरे से बोला। शोभना बिना कोई सवाल किए खामोशी से कार में से उतर गई। धर्मेश ने कार को यू टर्न देकर उसका रुख दादर की तरफ किया और फिर कार को पटरी पर चढ़ाकर एक बिजली के खंभे से टकरा दिया। फुर्ती से कार से निकलकर उसने हत प्राण की लाश को ड्राइविंग सीट पर पहुंचा दिया और उसे औंधे मुंह स्टीयरिंग पर डाल दिया। फिर वो लंबे डग भरता शोभना के करीब पहुंचा। लगेगा कि नशे में एक्सीडेंट कर बैठा, वो बोला, और दिल का जानलेवा दौरा पड़ गया। लेकिन पीछे कार का नंबर नोट हुआ था। वो संशक भाव से बोली, तो क्या हुआ? पुलिस को नंबर से कुछ याद आएगा तो ये भी तो याद आएगा कि हमारे साथ एक पैसेंजर ऐसा था जो कि टुन था। हमारे कोलाबा उतर जाने के बाद उसने वापसी में कार खुद चलाई तो एक्सीडेंट कर बैठा। शोभना के चेहरे पर आश्वासन के भाव नहीं आए। घबरा नहीं, कुछ नहीं होता। कार के नंबर के साथ हमारा नाम दर्ज नहीं था। कार में लाश पड़ी है, इस बात की खबर भी सवेरा होने से पहले नहीं लगने वाली। तब नाके की और यहाँ की वारदात का आपस में कोई रिश्ता जोड़ना आसान काम नहीं होगा। और अगर होगा भी तो इतने बड़े शहर में कार के बाकी दो पैसेंजरों को तलाश कर लेना कोई हंसी खेल नहीं होगा।
मौत की खबर आम होने पर पैसेंजरों से भी तो अपेक्षित होगा कि वो खुद सामने आए। कैसे होगा? हम तो इसे जानते तक नहीं। पुलिस को तो ये बात नहीं मालूम। यूं कोई सामने नहीं आएगा तो यही समझा जाएगा कि मरने वाले ने किसी पार्टी में किन्हीं लोगों को लिफ्ट दी थी। लिफ्ट लेने वाला कार खुद थोड़े ही चलाने लगता है। चलाने लगता है, कई बार चलाने लगता है, हालात पर निर्भर करता है। हमने उसे टुन बताया था। पुलिस समझेगी कि उसने लिफ्ट ही शायद इसीलिए दी थी कि बांद्रा से लेकर कोलाबा तक के लंबे रास्ते में कार उसे नहीं चलानी पड़ती। ओह, वो फासला तय हो जाने तक उसकी हालत कदरन सुधर गई थी, इसलिए वापसी में वो कार खुद चलाने लगा था। लेकिन जाहिर है कि हालत उतनी नहीं सुधरी थी जितनी कि कार चलाने लायक सुधरनी चाहिए थी, इसलिए वो एक्सीडेंट कर बैठा। यानी कि हमें कोई खतरा नहीं दिखाई तो नहीं देता। बढ़िया। फिर दोनों ने एक टैक्सी पकड़ी और वापस दादर लौटे। धर्मेश ने टैक्सी शोभना के फ्लैट वाली इमारत के सामने रुकवाई। तुम उतर जाओ, वो बोला, मैं इसी पर आगे वर्सोवा चला जाऊंगा। मुझे डर लग रहा है, वो दबे स्वर में बोली। अरे अब काहे का डर? असली डर अभी भी बरकरार है। टैक्सी छोड़ दो और मेरे साथ ऊपर चलो। लेकिन प्लीज धर्मेश। अनमने भाव से धर्मेश ने टैक्सी का भाड़ा चुकाया और उसके साथ हो लिया। उस रात वो घर नहीं जा सका। मंगलवार सत्रह फरवरी चिपलन। वो एक मिनी बस थी जो बॉम्बे गोवा रोड पर दौड़ रही थी। बस के भारी भरकम ड्राइवर का नाम डॉन पेड्रो था और वही उसका मालिक था। बस को वो बड़े गर्व से Don Pedro interstate bus line कहता था। बस में सत्रह सवारियों के बैठने की जगह थी, लेकिन रश के मौसम में वो उसमें तीस तक भी भर लेता था। उसकी बस का ना कोई निर्धारित टाइम टेबल था, ना निर्धारित रूट था और ना ही निर्धारित किराया था। उसका स्थायी ठिकाना पणजी था और वो जिधर की भी ज्यादा सवारियां पाता था उधर चल पड़ता था। वैसे उसका पसंदीदा रूट वही था जिस पर कि वो उस घड़ी चल रहा था, यानी कि Goa to Mumbai, Mumbai to Goa. पिछले रोज पणजी में उसे एक जापानी टूरिस्ट पार्टी मिल गई थी, जिन्हें वो पहले गोवा की सैर कराता रहा था और फिर बस पर ही फिगारो आइलैंड छोड़कर आया था। फिगारो आइलैंड एन समुद्र के बीच में था, लेकिन जो स्टीमर वहां जाते थे उनमें से अधिकतर पर मुसाफिरों समेत बस ही चढ़ जाती थी।
लिहाजा मुसाफिर बस में ही बैठे रहते थे और बस आइलैंड की खुश्की पर पहुंच जाती थी। आज उसे वापसी में फिगारो आइलैंड से ही कई सवारियां मुंबई और उसके रास्ते के लंबे रूट की मिल गई थी, इसलिए वो खुशी खुशी अपने पसंदीदा रूट पर रवाना हो गया था। दोपहर बाद वो फिरागो आइलैंड से चल पड़ा था और अब चिपलन पहुंचने वाला था, जो कि बॉम्बे गोवा रूट के आधे रास्ते में था। मिनी बस में उस वक्त केवल दस सवारियां थीं, जिनमें से तीन ही एन मुंबई तक की थी। उन तीन सवारियों में एक वो ब्राउन सूट और ब्राउन फेल्ट हैट वाला काफी संभ्रांत और रौबदार लगने वाला व्यक्ति था, जो कि फिगारो आइलैंड से ही बस में सवार हुआ था। ब्राउन सूट और हैट वाला बस के रवाना होने के वक्त दौड़ता हुआ पायर पर पहुंचा था और यूं चलती बस में सवार हुआ था, जैसे वो बस छूट जाती तो उसकी जान पर आ बनती। उसने मुंबई का नाम लिया था तो पेड्रो ने पणजी से थोड़ा आगे कोलवा उतर जाने वाली एक सवारी को सीट से उठाकर उसके लिए बैठने की जगह बनाई थी। आगे हाईवे पर उसका एक जाना पहचाना बार एंड रेस्टोरेंट था। पेड्रो ने बस को उसके कंपाउंड में दाखिल करके रोका और बोला, दस मिनट। फिर वो खुद भी ड्राइविंग सीट पर से नीचे कूदा और रेस्टोरेंट की इमारत के पिछवाड़े की तरफ बढ़ा, जिधर की मैनेजर का ऑफिस था और जो उसका दोस्त था। सुनो, पीछे से आवाज आई। वो ठिठका, घूमा। उसने देखा उसका ब्राउन सूट और हैट वाला पैसेंजर बस से उतरकर उसकी तरफ बढ़ा चला आ रहा था। पेड्रो ने तब उसे गौर से देखा। वो कोई पैंतालीस साल का अच्छी तंदुरुस्ती वाला शख्स था, जो कि कीमती सूट और हैट पहने था। उसका चेहरा रौबदार था, जिस पर मोटी मूछें थी और भारी भवें थी। उसका माथा चौड़ा था और कान अपेक्षाकृत बड़े बड़े थे। उसने फेल्ट हैट माथे पर बहुत नीचे झुकाकर पहना हुआ था, जिसकी वजह से उसके सिर के बाल नुमाया नहीं थे, अलबत्ता वो कनपटियों पर से सफेद थे। ऐसे हैट के बावजूद भी साफ दिखाई दे रहा था। सूरत से वो बहुत संजीदा लगता था और आंखों से पशेमान। कद उसका पेड्रो के बराबर ही, यानी कि कोई साढ़े पांच फुट था। गोवानी वो हरगिज नहीं था, अलबत्ता मराठा हो सकता था। सामान के नाम पर उसके पास एक हैंडबैग ही था, जो कि वो उस घड़ी भी उठाए था। यस, पेड्रो बोला। अभी हम कहाँ पहुंचेंगे? ब्राउन सूट वाले ने पूछा। चिपलन। वहां से आगे की सवारियां कितनी हैं?
तुम्हारे अलावा दो और। कहाँ की? तुम्हारी ही तरह मुंबई की। यानी कि चिपलन में तुम्हारी बस एक तरह से खाली हो जाएगी? हाँ। चिपलन से आगे को सवारियां मिल जाएंगी क्या? शायद मिल जाए, रात बहुत हो गई है, शायद ना भी मिले। मैं शेड्यूल से तीन घंटे लेट हूं इसलिए। तीन घंटे लेट होने की वजह बस का रास्ते में बिगड़ जाना था। उस घड़ी रात के दस बजे थे। नाइट ड्राइविंग से दिक्कत नहीं होती क्या? क्या दिक्कत है? पेड्रो लापरवाही से बोला, आदत है इधर। फिर भी आराम का मौका मिले तो कमाई भी पूरी हो जाए तो क्या वांदा है? क्या मतलब? आज अपना रोड चिपलन में ही ब्रेक कर दो तो फिर तुम मुंबई कैसे पहुंचेगा? मैं भी मुंबई पहुंचने का ख्याल छोड़ दूंगा। और मुंबई के दूसरे दो पैसेंजर, उनको किसी और बस में चढ़ा देना, उनका किराया वापस कर देना, जो मुनासिब लगे करना, रोकड़ा मैं भरूंगा। पण बोल देना बस रास्ते में फिर बिगड़ सकती है, जो कि रात के वक्त उनके लिए ज्यादा मुसीबत का बायस होगी। मुझे चिपलन से और सवारियां मिल सकती हैं, उनसे जो किराया तुमने कमाना है वो भी मैं भरूंगा। क्यों, तुम्हारे को क्या मांगता है? मेरे को रेस्ट मांगता है, तुम्हारे को भी रेस्ट मांगता होगा। अभी मुंबई यहां से पौने तीन सौ किलोमीटर दूर है, दिन चढ़े जाकर मुंबई लगोगे, यानी कि सारी रात बस चलानी पड़ेगी। क्या वांदा है? कोई वांदा नहीं, लेकिन कमाई पूरी हो और बस ना चलानी पड़े तो भी क्या वांदा है तुम्हें? तुम्हारे को क्या मांगता है? बोला ना रेस्ट मांगता है। और रेस्ट के बाद सुबह तुम मुझे अकेले पैसेंजर को वापस पणजी लेकर चलोगे। अकेले पैसेंजर को? माथा फिरेला है क्या? ये क्या टैक्सी है? समझ लो कि टैक्सी है, मैं पूरा रोकड़ा भरूंगा। पूरा रोकड़ा? तुम समझना तुम चिपलन से पणजी भरी लेकर गए थे, पण जाएगा खाली एक पैसेंजर? हाँ। तुम? हाँ, सुबह सात बजे हम यहां से रवाना होंगे ताकि हम दोपहर तक वापस पणजी पहुंच सकें। बॉस, पिच्छू कुछ रह गया है क्या? क्या मतलब? अभी उधर से आया, अभी का अभी वापस लौटना मांगता है तो।
तुम्हें उन बातों से कोई मतलब नहीं होना चाहिए। तुम मेरी पेशकश कबूल करो और अपना किराया बोलो। बॉस मैं एडवांस लेगा, पेड्रो चेतावनी भरे स्वर में बोला। हाँ हाँ, एडवांस ही देगा। तुम साला सुबह बस में बैठने को नहीं आया तो मेरा तो धंधा गया ना काम से। I understand, मैं अभी एडवांस देता हूं, रकम बोलो। पेड्रो ने मन ही मन भरी बस के किराए का हिसाब लगाया और फिर इत्मीनान से रकम को डबल कर दिया। पाँच छह हजार। एन वक्त पर डबल रकम में भी इजाफा करता वो बोला, ज्यादा है, बहुत ज्यादा है, लेकिन मुझे मंजूर है। उसने उसे पांच पांच सौ के बारह नोट सौंपे। पेड्रो की तबीयत बाग बाग हो गई। सांता मारिया, वो मन ही मन बोला, ऐसा पैसेंजर रोज रोज मिले। मैं रसीद देता है, वो उमंग भरे स्वर में बोला। जरूरत नहीं, ब्राउन सूट वाला बोला। बॉस, मैं रोकड़ा लेकर रात को ही इधर से नक्की किया तो? तो समझना तुम्हारी तकदीर ने भी तुमको नक्की किया। क्या? फिर ना तो बस रहेगी और ना ही बस वाला। पेड्रो के शरीर में ठंडक की लहर दौड़ गई। वो लफ्ज उस शख्स ने ऐसे कहर बरपा ढंग से कहे थे कि वो हक बकाया सा उसका मुंह देखता रह गया था। बस शर्ते की, ब्राउन सूट वाला पूर्ववत कहर भरे स्वर में बोला, तुम बस को चांद पर ले जाकर नहीं चलाने लगो। बहुत कड़क बोलता है बॉस, पेड्रो खिसियाया सा बोला। ब्राउन सूट वाला खामोश रहा। मैं रसीद देता है। बोला ना जरूरत नहीं, मैं देता है। ठीक है, मर्जी तुम्हारी। आप बार में चलो, मैं आप बार में नहीं, वो इंकार में सिर हिलाता हुआ बोला, मैं बस में जाकर बैठता हूं। तुम्हारा नाम क्या है बॉस? क्यों पूछते हो? रसीद पर लिखना होगा। जरूरत नहीं, ऐसे ही चलेगा। फिर तत्काल वो घूमा और लंबे डग भरता वापस बस की ओर बढ़ चला। पेड्रो मैनेजर के कमरे में पहुंचा। वहां से कागज और बॉल पेन हासिल करके उसने कागज पर लिखा, चिपलन से पणजी का फुल बस फेयर छह हजार रुपए वसूल पाए। Don Pedro, Don Pedro interstate bus line, Panaji, Goa, छह हजार रुपए। Great, just great. अब चिपलन से आगे बस चलाने की उसकी जिम्मेदारी खत्म थी, इसलिए वो बार में पहुंचा, जहां कि उसने आनन फानन रम के दो पैग हलक में उतारे। जब तक वो वापस बस में पहुंचा तब तक सारे पैसेंजर भी वापस आ चुके थे। तत्काल उसने बस को हाईवे पर आगे बढ़ा दिया।
ये कार पणजी नहीं पहुंचने वाली, धर्मेश ठाकुर भुन भुनाता हुआ बोला। कार डीजल की एम्बेसडर थी, जिसका कि मुंबई में शोभना शेंटी ने इंतजाम किया था। प्रोग्राम के मुताबिक वो कार जब धर्मेश ने क्रॉफर्ड मार्केट की पार्किंग से उठाई थी तो तभी उसका माथा ठनका था, लेकिन न तब शोभना से संपर्क का कोई साधन बाकी रहा था और न वो खुद उस कार की जगह किसी और कार का इंतजाम कर सकता था। शाम को पूरी सावधानी से कार चलाता वो शहर से बाहर को जाने वाले अपने रूट पर बढ़ा था। पूर्व निर्धारित प्रोग्राम के मुताबिक पनवल पहुंचने पर उसे शोभना वहां मिल गई थी, जिसने इस बात की तस्दीक की थी कि कोई उसके पीछे नहीं लगा था। अब ड्राइव पर उन्हें चार घंटे होने को आ रहे थे और इस दौरान दो बार कार का इंजन बंद हो चुका था। शुभ शुभ बोलो, शोभना आशंकित भाव से बोली। कोई बेहतर कार नहीं मिली क्या? मिली होती तो क्या कहती, यही लेंगे। लानत, छोटा मोटा नुक्स हर काम में आ जाता है, देख लेना हम निर्विघ्न पणजी पहुंचेंगे। अरे विघ्न से ही पहुंच जाएं तो गनीमत है। ठीक तो चल रही है अब। तभी इंजन फिर खड़खड़ करने लगा। लो, धर्मेश चिढ़कर बोला। शोभना खामोश रही। इसे कहीं किसी मिस्त्री को दिखाना होगा। इस वक्त मिलेगा क्या कोई मिस्त्री? रात चलते तो कहां से मिलेगा, अलबत्ता आगे कहीं आबादी आएगी तो रुकेंगे। इस वक्त हम कहां से गुजर रहे हैं? अभी खेड़ पीछे छूटा है। अच्छा होता मिस्त्री को कार दिखाने का ख्याल मुझे पहले आया होता, हम वहीं रुक जाते। अब आगे क्या आएगा? चिपलन, दुआ करो कि वहां तक हम सेफ पहुंच जाएं, फिर कोई मिस्त्री तलाश करेंगे। ठीक है। ब्राउन सूट वाला अपने से अगली सीट की पीठ से अपने घुटने सटाई गठड़ी सा बना बस में बैठा हुआ था। उसकी आंखें मूंदी हुई थी और अपना हैट उसने मूंदी आंखों के ऊपर तक खींच लिया हुआ था। उसके जहन पर बार बार फिगारो आइलैंड का अक्स उभर रहा था, जहां की वो भाई के आदमियों की निगाह में आने से बाल बाल बचा था। वो दौड़कर पायर पर पहुंचा था तो उसने एक मिनी बस को स्टीमर पर चढ़ने के लिए तैयार पाया था, बिना ये जाने कि आगे बस की मंजिल कौन सी थी। वो उस पर सवार हो गया था। पणजी पहुंचकर ही उसे पता चला था कि बस आगे मुंबई जा रही थी, लिहाजा उसने मुंबई का टिकट ले लिया था।
सारे रास्ते बस से सवारियों के चढ़ने उतरने का सिलसिला चलता रहा था। उसने बस के हर नए मुसाफिर को परखा था, लेकिन कोई उसे भाई का आदमी नहीं लगा था। कोई उसे अपने पीछे पड़ा नहीं लगा था। एक बात से वैसे वो बेखौफ था। भाई का कोई आम आदमी सिर्फ उसकी निगरानी कर सकता था, उस पर हाथ डालने की जुर्रत नहीं कर सकता था। आखिर वो भाई का विश्वास पात्र लेफ्टिनेंट था। अपनी निगरानी का कोई नतीजा वो आगे भाई तक पहुंचा सकता था और फिर भाई अपना कोई खास आदमी, जैसे कि वो आधा चांद, गोत मारे या जटाशंकर भंवरलाल या भाई का खास जल्लाद टीकाराम या कोई और उस पर हाथ डालने के लिए तैनात किया जा सकता था। बहरहाल अब उसे गारंटी थी कि वो किसी की भी निगाहों में नहीं था, इसीलिए उसने पणजी वापस लौटने का फैसला किया था ताकि वो माल के करीब रह पाता। मुंबई जाने का उसका वैसे भी कोई इरादा नहीं था। हकीकतन उसकी मंजिल चिपलन ही थी। ग्यारह बजे बस चिपलन जाकर लगी। तमाम पैसेंजर बस से उतरे। ब्राउन सूट वाला भी उतरा। उसने अपना हैट सिर से उतारकर अपने हाथ में ले लिया था और बार बार अपने उलझे बालों में उंगलियां फिरा रहा था और आंखों को सहला रहा था। वो जम्हाइयां लेता बस के पहलू से लगकर खड़ा हो गया। पेड्रो उसके करीब पहुंचा। तुम्हारी रसीद बॉस। वो एक तय किया हुआ कागज अपने मेहरबान पैसेंजर की ओर बढ़ाता हुआ बोला। अरे रखो अपने ही पास, ब्राउन सूट वाला अनमने भाव से बोला। पणजी चल के ले लेंगे। अभी ले लो बॉस, बाद में मैं भूल जाएगा। ठीक है। उसने रसीद ले ली और लापरवाही से उसे हाथ में थामे फेल्ट हैट के बैंड में खोस लिया। सात बजे रवाना होंगे, पेड्रो बोला। हाँ, मैं इधर ही मिलेगा। बढ़िया, क्या यहां कोई लोकल सवारी मिलेगी? उधर पेड्रो ने एक तरफ हाथ उठाया। टैक्सी स्टैंड है बॉस। ब्राउन सूट वाला सहमति में सिर हिलाता तत्काल उधर बढ़ गया। एक संकरी सी गली में उसके दहाने के करीब काली फिएट खड़ी थी। फिएट की अगली सीट पर गोत मारे और भंवरलाल बैठे खामोशी से सिगरेट के कश लगा रहे थे। अपनी उस स्थिति से उन्हें सामने बस स्टैंड का निर्बाध नजारा हो रहा था। बेकार, एकाएक गोत मारे भुन भुनाया। क्या? स्टीयरिंग के पीछे बैठा भंवरलाल सक पकाया। क्या बेकार?
बेकार रात खोटी कर रहे हैं। भंवरलाल ने अंधेरे में घूर कर अपने जोड़ीदार को देखा। उसने कोई सख्त बात कहने के लिए मुंह खोला, लेकिन फिर इरादा बदल दिया। भाई का हुक्म है, वो सहज भाव से बोला। वो तो है, तभी तो यहां बैठे हैं। भाई तक खबर पहुंची है कि हमारे आदमी की शक्ल सूरत का कोई आदमी शाम को पणजी से मुंबई की किसी बस पर सवार हुआ था। हमने उसको यहीं रास्ते में थामना है, इसलिए गोवा मुंबई रूट की हर बस पर निगाह रखनी है। इस जगह से हमें गोवा तरफ से आती सड़क भी दिखाई दे रही है और बस स्टैंड भी। क्या पता उसकी बस गुजर भी गई हो। अगर उसने शाम को पणजी से बस पकड़ी होगी तो अभी यहां से नहीं गुजरी हो सकती। क्या पता उसने किसी और रूट की, मसलन बेंगलोर की या कर्नाटक की किसी और जगह की बस पकड़ी हो। भाई बोला मुंबई। क्या पता भाई को खबर पहुंचाने वाले ने पणजी में हमारे आदमी की शिनाख्त ही गलत की हो। ऐसा नहीं हो सकता, कोई भाई को कच्ची खबर देने का हौसला नहीं कर सकता। क्या पता वो रास्ते में कहीं उतर गया हो। बके जा बके जा, कौन रोक सकता है तुझे। जवाब नहीं सूझा तो झाड़ लगा दी। अबे साले टपोरी, हमारा काम हुक्म मानना है, मीन मेक निकालना नहीं। आपस में ही तो बात कर रहे हैं, कोई भाई को तो नहीं बोल रहे। ऐसी बात आपस में भी ना कर जो दिल बैठाने वाली हो। गोत मारे खामोश रहा और दुआ कर अपने गणपति बप्पा से कि भाई की जानकारी सही हो और हमारा इंतजार रंग लाए। वो तो मैं कर ही रहा हूं, लेकिन हम चिपलन में क्यों हैं? क्या मतलब? अगर ये पक्का है कि उसने पणजी से मुंबई की बस पकड़ी है तो जो इंतजार हम यहां इस कमबख्त मारी जगह पर कर रहे हैं वो हम मुंबई में भी तो कर सकते हैं। कर सकते थे, लेकिन यहां उसको थामना हमारे लिए ज्यादा आसान है। यहां उसकी बस रात के अंधेरे में पहुंचेगी। मुंबई उसके पहुंचने तक दिन चढ़ा होगा। मुंबई में दिन दहाड़े उस पर हाथ डालना मुश्किल काम साबित हो सकता है। लेकिन चिपलन ही क्यों? क्योंकि वो पिछले हफ्ते भी यहां आया था। ता जिंदगी कभी उसने चिपलन में कदम नहीं रखा, फिर भी यहां आया था। हो सकता है उसके दिमाग में माल को इधर इश नक्की करने का कोई जरिया हो।
इस लिहाज से उसकी मुंबई पहुंचने की गारंटी हो या ना हो, चिपलन पहुंचने की गारंटी ज्यादा है। हाँ, ऐसा ही है। फिर हम दादर वाली बाई के पीछे क्यों पड़े हुए थे? अब एक खोटी अक्ल, उस वक्त तक हमें भाई से ये खबर नहीं मिली थी कि वो पणजी से मुंबई की बस पकड़ता देखा गया था। ओ, कुछ क्षण खामोशी रही। वो गोतमारे फिर बोला, इधर कैसे नक्की करेगा माल? इधर कोई गिराहक ठीक किया होगा उसने। यानी कि माल उसके पास होगा? हो सकता है। भीड़ू, अगर हम उसके साथ साथ माल भी पकड़ पाए तो हमारी जय जय हो जाएगी। हाँ, ऐसे ही सोच। भाई की निगाह में हमारा भाव बढ़ जाएगा। बरोबर। बढ़िया। पण अब क्या पण? ये इंतजार कब तक चलेगा? तब तक जब तक वो आ नहीं जाता या जब तक सवेरा नहीं हो जाता। ओ, या सवेरा होने के बाद तक, अगला सवेरा होने तक, उससे भी अगला सवेरा होने तक। अब चुपचाप बैठ। एक मिनी बस आ रही है। भंवरलाल ने सड़क की ओर निगाह उठाई। गोवा टू मुंबई लिखा है। भंवरलाल का सील मशीन की तरह सहमति में हिला। अड्डे पर रुक रही है। गोतमारे एकाएक भंवरलाल का हाथ उसके कंधे पर पड़ा और वो उत्तेजित स्वर में बोला, उस ब्राउन सूट वाले को देख जो बस से उतर रहा है। कौन? वो जिसके एक हाथ में हैट है और दूसरे में बैग है। वो जिसकी तरफ ड्राइवर बढ़ रहा है, अब बात कर रहा है। वही है क्या? गोतमारे मंत्रमुग्ध स्वर में बोला। बिल्कुल वही है। मिनी बस से उतरा। भाई ने ये खबर दी होती तो काम आसान हो जाता। वो तो है, क्योंकि मिनी बस तो लंबे रूट पर चलती नहीं, इक्का दुक्का चलती है। मिसाल सामने है। आओ, गोतमारे तत्काल अपनी तरफ का दरवाजा खोलता हुआ बोला, जरा आओ तो थामे साले को। अभी नहीं, भंवरलाल तीखे स्वर में बोला। क्यों? गोतमारे ठिठका। क्योंकि मैं कहता हूं। वो तो मैंने सुना, पर क्यों? देखता नहीं अड्डे पर कितने लोग जमा हैं। ओह, गोतमारे ने दरवाजा वापस बंद कर दिया। वो एक क्षण ठिठका और फिर बोला, वो खिसक गया तो?
कहाँ खिसक जाएगा? ड्राइवर तो बस छोड़कर चल दिया। वो वो भी जा रहा है। वो टैक्सी स्टैंड की तरफ जा रहा है। बढ़िया। क्या बढ़िया? हम टैक्सी के पीछे लगेंगे। फिर फिर देख क्या होता है। बच के नहीं जाने पाएगा अपना भेड़ू। वो टैक्सी में सवार हो रहा है। टैक्सी जा रही है। हाँ, मैंने देखा। भंवरलाल इंजन स्टार्ट करता हुआ बोला, अब चुपचाप बैठ। कार खामोशी से गली में से निकली और आगे टैक्सी स्टैंड की ओर बढ़ चली। वाह, भंवरलाल यूं बोला जैसे अपने आप से बात कर रहा हो। जिस भेड़ू की तलाश में गोवा से मुंबई तक धक्के खाते फिरे, वो जैसे हमारी गोद में आकर गिरा। अभी कहाँ गिरा? गोत मारे बोला। अभी काबू में आए तब ऐसा बोलना। अभी क्या कसर है? अब कैसे निकल जाएगा? कहाँ निकल जाएगा? यानी कि टैक्सी के किसी सुनसान रास्ते पर पहुंचते ही हम उसे रोक लेंगे और फिर नको। ड्राइवर का लफड़ा नहीं मांगता, गवाह नहीं मांगता। हम उधर काबू करेंगे जिधर ये जाके लगेगा। किधर जाके लगेगा मालूम पड़ जाएगा। पर अब चुप बैठ और तमाशा देख। गोत मारे फिर खामोश हो गया। बाप, टैक्सी ड्राइवर एकाएक बोला। ऊंघते से ब्राउन सूट वाले ने सिर उठाया। कोई हमारे पिच्छू। क्या? वो काली फिएट बस स्टैंड से ही हमारे पिच्छू। ब्राउन सूट वाला सन्नाटे में आ गया। सावधानी से गर्दन घुमाकर उसने पीछे सड़क पर देखा, जहां एक काली फिएट कार टैक्सी की ही रफ्तार से दौड़ी आ रही थी और जिसका कि टैक्सी से आगे निकलने का कोई इरादा नहीं मालूम होता था। क्या उसकी अब तक की सारी सावधानी बेकार गई थी? कार में दो आदमी सवार मालूम होते थे, मौजूदा हालात में जिनकी सूरत देख पाना नामुमकिन था। रफ्तार घटाना जरा, वो दबे स्वर में ड्राइवर से बोला। ड्राइवर ने आदेश का पालन किया। तत्काल पीछे आती फिएट की भी रफ्तार घट गई। तेज करो, टोपी वाला बोला। टैक्सी की रफ्तार बढ़ी तो तत्काल फिएट ने भी स्पीड पकड़ ली। अब फिलहाल हराबाग जाने का ख्याल छोड़ दो, ब्राउन सूट वाला उस स्थान का नाम लेता हुआ बोला जहां के लिए कि उसने टैक्सी की थी। आगे जो भी क्रॉस रोड आए उस पर दाएं बाएं किधर भी मुड़ जाना। ड्राइवर ने सहमति में सिर हिलाया। कुछ ही क्षण बाद एक चौराहा आया जिस पर टैक्सी बाएं मुड़ गई। फिएट ने भी उसके पीछे तत्काल बाएं मोड़ काटा। अब ब्राउन सूट वाला साफ साफ भयभीत दिखाई देने लगा।
सुनो, वो व्यग्र भाव से बोला, इस कार से पीछा छुड़ा सकते हो क्या? मैं तुम्हें दुगना भाड़ा दूंगा, तिगना भाड़ा। लेकिन टैक्सी ड्राइवर पहले ही इंकार में सिर हिला रहा था। टैक्सी पुरानी है बाप, वो खेदपूर्ण स्वर में बोला, स्पीड नहीं पकड़ती, ऊपर से रास्ते सुनसान पड़े हैं, कैसे होएगा? कोशिश तो करो। कोई फायदा नहीं होगा, ऐसे काम हैवी ट्रैफिक में मुमकिन होते हैं। इतनी रात गए, ट्रैफिक किधर है इधर? क्या इधर कहीं कोई रेस्टोरेंट खुला होगा? करीब ही एक बार है, रात एक बजे तक खुलता है। ठीक है, वहीं पहुंचो। ड्राइवर ने सहमति में सिर हिलाया और फिर बोला, किस्सा क्या है बाप, वो फिएट क्यों पीछू लगेला है? तुम नहीं समझोगे। मेरे को तो वो कोई मवाली लोग मालूम होता है, पता नहीं कौन है। मैं कोई गलाटा नहीं मांगता साहब, कोई पंगा नहीं मांगता। कोई पंगा नहीं है, है तो तुम्हारे साथ नहीं है। क्या पता चलता है मैं तुम्हारे को बार पर उतार कर उधर से नक्की करना मांगता है। हरगिज नहीं, तुम्हें वहीं रुकना होगा। नक्को, मैं बोला ना, मैं कोई पंगा नहीं मांगता। मैं भी बोला ना, कोई पंगा नहीं होगा। तभी आगे एक इमारत दिखाई दी जिस पर नियॉन साइन में बार लिखा था। टैक्सी की रफ्तार घटने लगी। यहां नहीं, तत्काल ब्राउन सूट वाला तीखे स्वर में बोला, ये बार है बाप। वो तो मुझे भी दिखाई दे रहा है, लेकिन उजाड़ पड़ा है। किसी ऐसी जगह चलो जहां भीड़ भाड़ हो। भीड़ भाड़ नहीं तो चार बंदे तो दिखाई दे। पण बाप, और किसी सलीके के बार पर पहुंच। ये बार नहीं, बेवड़े का अड्डा है। पण सुना नहीं तुमने? तत्काल टैक्सी ने दोबारा रफ्तार पकड़ ली। वो उस बार के आगे से गुजर गई और फिर आगे सड़क पर दौड़ने लगी। पीछे आती फिएट की रफ्तार भी तेज हो गई। थोड़ी देर बाद टैक्सी एक दो मंजिली इमारत के करीब पहुंची, जिसकी निचली मंजिली से म्यूजिक की आवाज आ रही थी। उस इमारत पर भी बार का साइन बोर्ड लगा हुआ था। रोक, ब्राउन सूट वाला बोला। ड्राइवर ने टैक्सी रोकी। ब्राउन सूट वाले ने अपने पहलू में पड़ा बैग सीट पर से उठाया। उसने उसकी जिप खोलकर भीतर से एक पैकेट बरामद किया। उसने पैकेट को कोट की भीतरी जेब में धकेलने की कोशिश की तो पाया कि वो उसमें नहीं समा रहा था। उसने एक आह सी भरी और फिर पैकेट को वापस यथापूर्व बैग के हवाले कर दिया। रियर व्यू मिरर में से ड्राइवर अपलक अपने पैसेंजर के हर कार्यकलाप को नोट कर रहा था।
ब्राउन सूट वाले ने बैग संभाला और फिर टैक्सी से बाहर निकलकर आगे उसकी ड्राइविंग साइड में पहुंचा। उसने कार की खुली खिड़की में से भीतर हाथ डाला और इग्निशन में लगी चाबी के सहारे झूलते चाबियों के गुच्छे को अपने कब्जे में कर लिया। कक क्या? ड्राइवर ने तत्काल विरोध किया। क्या करता है बाप? इधर ही ठहरने का, ब्राउन सूट वाला सख्ती से बोला, समझा? पण ब्राउन सूट वाले ने उसकी कोई बात नहीं सुनी। वो घूमा और इमारत के प्रवेश द्वार की ओर बढ़ गया। भंवरलाल ने फिएट को ब्रेक लगाई। उसे हमारी खबर लग गई मालूम होती है, गोत मारे बोला। वो तो लगनी ही थी, भंवरलाल बोला, पण क्या वांदा है? वो होशियार हो गया होगा और खौफजदा भी, दम निकल रहा होगा साले का। और अब? भंवरलाल ने कार रोकी। ब्राउन सूट वाला तब तक इमारत में दाखिल हो चुका था। अगर, गोत मारे बोला, पिच्छू से भी कोई रास्ता हुआ तो वो खिसक जाएगा। कहीं नहीं खिसक जाएगा, भंवरलाल भुन भुनाया। कहाँ खिसक जाएगा? और फिर अभी तो वो हमारी निगाहों के सामने है। क्या? उधर बार के दरवाजे के बाजू की शीशे की खिड़की में देख, क्या कुछ दिखाई दिया? हाँ, ये तो वही है। क्या कर रहा है? फोन कर रहा है। बरोबर। पर क्यों फोन क्यों कर रहा है? किसे फोन कर रहा है? वो जरूर कोई मदद बुला रहा होगा। तो देख लेंगे मददगार को भी, तू अभी हौसला रख। लेकिन गोत मारे उसकी सलाह पर अमल नहीं कर पाया। वो बार बार बेचैनी से पहलू बदलने लगा। भंवरलाल का दायां हाथ कोट की उधर की जेब में रखी रिवॉल्वर पर पड़ा। उसने रिवॉल्वर को बाहर निकालने का उपक्रम किया और फिर कुछ सोचकर हाथ ढीला छोड़ दिया। तू इधर आ, वो अपनी और का कार का दरवाजा खोलता हुआ बोला। किधर आऊं? गोत मारे असमंजसपूर्ण स्वर में बोला। इधर ड्राइविंग सीट पर। ओ ठीक है। भंवरलाल बाहर निकला तो गोत मारे उसकी जगह ड्राइविंग सीट पर सरक गया। भंवरलाल टैक्सी का सामने से घेरा काटकर टैक्सी में उसकी जगह आ बैठा। तब उसने जेब से रिवॉल्वर निकाली और उसे अपनी दाईं जांघ के नीचे दबाकर सीट पर रख लिया। कोई मदद काम नहीं आने वाली साले के। फिर वो पूरे विश्वास के साथ बोला, तू गलती कर रहा है, मैं कहता हूं हमें अभी उसे।
तो चुप कर। ब्राउन सूट वाला रिसीवर कान से लगाए वॉल टेलीफोन पर तेजी से एक नंबर डायल कर रहा था। शीशे की खिड़की में से उसे बाहर आन खड़ी हुई काली फिएट दिखाई दे रही थी और उसे बड़ी शिद्दत से एहसास हो रहा था कि वो भारी खतरे के बहुत करीब था। उसने बार में निगाह दौड़ाई। बार काउंटर पर बारमैन मौजूद था, जो कि वस्तुतः बार का मालिक भी था, और उसके सामने ऊंचे स्टूलों पर दो कस्टमर बैठे हुए थे। एक कोने की टेबल पर ऊंघता सा एक आदमी मौजूद था और पिछवाड़े के एक झूलते दरवाजे के करीब एक वेटर खड़ा जम्हाइयां ले रहा था। ब्राउन सूट वाले को कुछ राहत महसूस हुई। इतने लोग भी कम नहीं थे। वो दोनों इतने लोगों के सामने उस पर हाथ डालने की जुर्रत नहीं कर सकते थे। वो जरूर बार बंद होने का और फिर उसके खाली होने का इंतजार करते, जो कि लगता था कि किसी भी क्षण हो सकता था। फोन पर घंटी जा रही थी। वो बार बार पहलू बदल रहा था और व्याकुल भाव से खिड़की से बाहर देख रहा था। एकाएक घंटी बजनी बंद हो गई। हेलो, फिर अपेक्षित परंतु सावधान अप्रसन्न स्वर उसके कान में पड़ा। कौन? मिस्टर हजारे? हाँ, कौन? उसने माउथपीस के साथ मुंह जोड़कर अपना नाम लिया। कहाँ हो? पूछा गया। यहीं आपके शहर में। इस वक्त क्यों फोन किया? इसी वक्त यहां पहुंचा। ये कोई वक्त है? बस खराब हो गई थी, तीन घंटे रास्ते में ही अटका रहा। तो सुबह होने का इंतजार किया होता। मैं नहीं कर सकता। क्यों? हालात ऐसे बन गए हैं। मुझे उम्मीद नहीं थी कि यहां कोई मेरी ताक में होगा। मेरी उम्मीद गलत निकली, इसलिए फौरन आपसे संपर्क करना जरूरी था। अब क्या चाहते हो? सौदे का फाइनल फेज मुकम्मल करना चाहता हूं, और क्या चाहता हूं? ओह, मैंने यही खबर करने के लिए फोन किया था कि मैं आपके पास पहुंच रहा हूं। अरे, हरगिज भी ऐसा मत करना। वजह? वजह मुझसे पूछ रहे हो? अभी खुद कह के हटे हो कि यहां कोई लोग तुम्हारी ताक में हैं, फिर भी यहां आना चाहते हो? क्या अपने साथ मुझे भी मरवाओगे? तो फिर कैसे बात बनेगी? बनेगी, वैसे ही बनेगी जैसे कि करार हुआ है। लेकिन पहले तुम उन लोगों से पीछा छुड़वाओ जो तुम्हारी ताक में है।
क्या उसके बाद मैं आपके पास पहुंचूं? नहीं, फिर भी नहीं। जब तुम्हें गारंटी हो जाए कि वो लोग तुम्हारे पीछे नहीं थे तो फिर फोन लगाना। क्या तब मैं आपके पास पहुंचूं? तब मैं तुम्हारे पास पहुंचूंगा। कहां? जब दोबारा फोन करोगे तो सेटल कर लेंगे। ठीक है, मैं दोबारा फोन करूंगा, लेकिन फोन पर उपलब्ध रहिएगा, रिसीवर ऑफ करके सो नहीं जाइएगा। पागल हुए हो? जिस सौदे में हम दोनों का फायदा है उसके सिरे पर पहुंचकर क्या मैं अब ये हरकत करूंगा? हम्म, खातिर जमा रखो, जब फोन करोगे मुझे लाइन पर पाओगे। शुक्रिया। और लाइन कट गई। उसने एक सावधान निगाह फिर शीशे की खिड़की से बाहर डाली और फिर एक नया नंबर डायल करने लगा। हेलो, किसी का मशीनी स्वर उसके कान में पड़ा। Hotel Paramount. Reception please, वो सावधान स्वर में बोला। वन मिनट सर। वो प्रतीक्षा करने लगा। रह रहकर उसकी निगाह खिड़की की तरफ उठ जाती थी। वो अब भी हैरान था कि उन लोगों को उसकी खबर कैसे लग गई थी। किसी को उसकी मंजिल की खबर नहीं थी। किसी ने उसे फिगारो आइलैंड से बस में सवार होते नहीं देखा था। सारे रास्ते कोई ऐसा शख्स उसे नहीं मिला था जिसकी निगाह उस पर हो। तो फिर कैसे? हेलो रिसेप्शन, उसके कान में एक पुरुष स्वर सुना। हेलो, वो जल्दी जल्दी बोलने लगा। मैं इंडो नेपाल एयरलाइंस के सेंट्रल ऑफिस से बोल रहा हूं। हमारे एक रीजनल डायरेक्टर मिस्टर, उसकी निगाह बार पर सजी विस्की की कई बोतलों में से जॉनी वॉकर ब्लैक लेबल की एक बोतल पर टिकी। Mister Walker, mister John Walker कल सुबह चिपलन पहुंचने वाले हैं। क्या आप उसके लिए एक डीलक्स स्वीट बुक कर सकते हैं? जी, क्या फरमाया? कॉटेजेस डिलक्स हैं। डीलक्स? गुड। कॉटेज का नंबर बताइए। पांच, जो कि डीलक्स कॉटेज है। सभी कॉटेज डीलक्स हैं। गुड गुड। तो आप mister John Walker, regional director Indo Nepal airlines के लिए अपने होटल में डीलक्स कॉटेज नंबर पांच कल सुबह के लिए बुक कर रहे हैं। Good, thank you, good night. उसने रिसीवर को हुक पर टांगा और बूथ से बाहर निकल आया। बारमैन ने एक उड़ती निगाह उसकी तरफ डाली और किसी ने बूथ की दिशा में झांकने तक की जहमत नहीं उठाई। वो बार से बाहर निकला। पड़े खड़ी काली फिएट में उसे कोई हलचल नहीं दिखाई दी। वो टैक्सी के करीब पहुंचा और इस बार उसमें ड्राइवर के साथ पैसेंजर सीट पर सवार हो गया। उसने चाबियां ड्राइवर की गोद में उछाल दी और बोला, होटल पैरामाउंट चल।
होटल पैरामाउंट, ड्राइवर हड़बड़ाया, वो तो बहुत दूर है। तो बहुत दूर चल। वो तो शहर के दूसरे सिरे पर। चल और हौसला रख, वो लोग मेरे पीछे हैं, उन्होंने तेरे से कुछ नहीं लेना देना। और ये किराया, उसने पांच सौ का एक नोट ड्राइवर की गोद में डाल दिया, बल्कि किराए से कहीं ज्यादा किराया एडवांस में पकड़। पांच सौ का नोट देखकर ड्राइवर के चेहरे पर रौनक आई। तत्काल उसने कार को आगे बढ़ाया। होटल पहुंचने पर वो ड्राइवर को समझाता हुआ बोला, तुम उसके सामने रुकना, कम से कम दस मिनट मीटर को डाउन ही रखे, तुम यूं वहां टिके रहना जैसे तुम्हें मेरे लौटने का इंतजार हो। दस मिनट के बाद तुम मेरी तरफ से अपने आप को आजाद समझना। ऐसा क्या? ड्राइवर आशापूर्ण स्वर में बोला। हाँ, मेरे होटल में दाखिल होने के बाद दस मिनट बाहर रुकना और फिर जहां जी में आए चले जाना, ठीक है ना? जी ठीक है। लेकिन वो चेतावनी भरे स्वर में बोला, अगर मेरे पेट फेरते ही वहां से भाग निकले तो समझ लेना कि तुम्हारी खैर नहीं। तुम क्या पुलिस वाला है बाप? अहमक, मैं पुलिस वाला होता तो उन मवालियों से खौफ खाए होता क्या? ड्राइवर के मुंह से बोल नहीं फूटा। फिर उसकी पूरी तवज्जो कार चलाने की तरफ लग गई। ब्राउन सूट वाले ने हैट उतारकर गोद में रख लिया और एक सिगरेट सुलगा लिया। दो तीन कश लगाने के बाद उसे ख्याल आया कि यूं कुछ उसने फोन पर होटल के रिसेप्शनिस्ट को कहा था, वो उसे भूल सकता था। लिहाजा उसने हैट के गिर्द लिपटे बैंड में से मिनी बस के ड्राइवर से मिली रसीद बरामद की और कोट की जेब से बॉल पेन निकालकर उसकी पीठ पर लिखा, John Walker, regional director, Indo Nepal airlines. उसने कागज को तय करके वापस हैट के बैंड में खोस लिया। टैक्सी सुनसान सड़कों पर दौड़ती रही। काली फिएट उसके पीछे लगी रही। तभी आगे होटल की विशाल इमारत प्रकट हुई। रफ्तार बढ़ा, वो एकाएक बोला, क क्या? ड्राइवर बोला। ब्राउन सूट वाले ने उसके एक्सीलेटर पर टिके पांव पर अपना पांव रखकर जबरन दबाया। टैक्सी एकाएक यूं झपट कर आगे भागी कि ड्राइवर के हाथ से स्टीयरिंग छूटते छूटते बचा। मैंने अपना इरादा बदल लिया है, ब्राउन सूट वाला जल्दी से बोला। तुम्हारे होटल पर रुकने की जरूरत नहीं, तुम्हारे भीतर मार्की में टैक्सी ले जाने की भी जरूरत नहीं। मुझे होटल के सामने ड्राइववे के दहाने पर उतार कर तुम फौरन यहां से फूट जाना, समझ गए?
ड्राइवर का सिर जोर से सहमति में हिला। गुड। ड्राइवे के करीब आया तो ब्राउन सूट वाले ने ड्राइवर के पांव से पांव हटाकर उसे ब्रेक के पैडल पर स्थानांतरित किया और फिर जोर से दबाया। चरचराहट की भीषण आवाज के साथ टैक्सी गति शून्य होने लगी। ब्राउन सूट वाले ने हैट सिर पर जमाया और बैग संभाल लिया। टैक्सी होटल के ड्राइववे के सामने रुकी। ब्राउन सूट वाला झपटकर टैक्सी से बाहर निकलता हुआ बोला, फूट जा फौरन। टैक्सी तत्काल फिर आगे दौड़ चली। ब्राउन सूट वाले के पांव ड्राइववे पर पड़े और फिर वो आगे लॉबी की तरफ लपका। उस क्षण तक काली फिएट का पीछे सड़क पर अता पता नहीं था। वो होटल में दाखिल हुआ और सीधा रिसेप्शन पर पहुंचा। रिसेप्शन पर पीछे दीवार पर लगी पांच मुल्कों का वक्त दिखाने वाली पांच घड़ियों में से इंडिया का वक्त दिखाने वाली घड़ी उस वक्त साढ़े बारह बजा रही थी। रात की उस घड़ी बस केवल रिसेप्शनिस्ट ही वहां था। उसके आसपास कोई बेल बॉय तक नहीं था। जरूर आधी रात के बाद चेक इन या चेक आउट करने वाले मेहमान वहां दुर्लभ थे। रिसेप्शनिस्ट ने भवें उठाकर उसकी तरफ देखा, फिर उसके होंठ नकली मुस्कुराहट में फैले। Mister John Walker please, brown suit वाला बोला। मिस्टर जॉन वॉकर जो कि इस होटल में ठहरे हुए हैं। John Walker? Oh, mister John Walker, वो तो अभी होटल में पहुंचे नहीं है सर। लेकिन उनकी यहाँ रिजर्वेशन। जी हाँ है, लेकिन कल सुबह से है। उनके सेंट्रल ऑफिस ने रिजर्वेशन करवाते वक्त साफ कहा था कि मिस्टर जॉन वॉकर कल सुबह यहां पहुंचेंगे। लेकिन मुझे तो आज शाम के लिए कहा गया था। वो कल सुबह पहुंचेंगे, जब के लिए उनकी रिजर्वेशन यहां है। पक्की बात? जी हाँ पक्की बात। मैंने खुद उनके ऑफिस से आई कॉल रिसीव की थी। अभी थोड़ी देर पहले ही तो वो कॉल आई थी। ओह, ये तो बहुत गड़बड़ हो गई। मेरा तो मिस्टर वॉकर ने फौरन मिलना बहुत जरूरी था। रिसेप्शनिस्ट के चेहरे पर नकली हमदर्दी के भाव आए। वो क्या है कि मेरे पास मिस्टर वॉकर के लिए एक जरूरी पैकेट है, जिसका मिस्टर वॉकर के हाथों में जल्दी से जल्दी पहुंचना बहुत जरूरी है, और खुद मैं सवेरे तक उनके इंतजार में यहां नहीं रुक सकता। अब आप ये बताइए कि क्या आप इस बाबत मेरी कोई मदद कर सकते हैं?
आप पैकेट यहाँ रिसेप्शन पर छोड़कर जा सकते हैं सर। मिस्टर वॉकर जब यहाँ पहुंचेंगे तो पैकेट उन्हें डिलीवर कर दिया जाएगा। गुड। ब्राउन सूट वाले ने बैग में से एक आयताकार पैकेट निकालकर काउंटर पर रखा। And thank you. Receptionist ने पैकेट उठाकर एक दो बार उल्टा पलटा और फिर बोला, इसमें कोई कीमती चीज तो नहीं है सर? कीमती चीज है, ब्राउन सूट वाला तनिक मुस्कुराता हुआ बोला, लेकिन सिर्फ मिस्टर वॉकर के लिए। उनके अलावा और किसी के लिए इस पैकेट की कोई कीमत नहीं, कोई अहमियत नहीं। आई सी। तो पैकेट मिस्टर वॉकर को मिल जाएगा ना? जरूर मिल जाएगा सर। मैं इसे उनके कॉटेज में मेल बॉक्स में रख देता हूं। वो पैकेट को अपने पीछे बने कबूतर के दड़बों जैसे कई छेदों में से एक में धकेलता हुआ बोला, कॉटेज की चाबी के साथ ही मिस्टर वॉकर को ये पैकेट भी मिल जाएगा। मैंने पैकेट पर उनका नाम लिख दिया है। मैंने देखा है sir, you have done the rightest thing. वो एक क्षण ठिठका और फिर बोला, आप बिल्कुल फिक्र ना कीजिए, मिस्टर वॉकर के यहां कदम रखते ही आपका पैकेट उनके हाथों में होगा। Thank you. मैं अपनी कार होटल के पिछवाड़े की सड़क पर खड़ी करके आया हूं। क्या मैं होटल के भीतर की तरफ से उधर जा सकता हूं? हाँ हाँ जरूर। यूं मैं बहुत लंबा चक्कर पैदल काटने से बच जाऊंगा। You are most welcome sir. पिछवाड़े में कॉटेजों के बीच में पिछले सड़क पर पहुंचने का रास्ता है। मैं ढूंढ लूंगा, शुक्रिया। और वो आगे बढ़ा। होटल के पिछवाड़े में एक गार्डन था जिसके आगे डीलक्स कॉटेजों की कतार थी। गार्डन में से गुजरते वक्त उसने हाथ में थमे खाली बैग को राहदारी के साथ उगी झाड़ियों की एक कतार के पीछे डाल दिया। दो कॉटेजों के बीच की राहदारी से गुजरकर वो पिछवाड़े में पहुंचा, जहां की एक आयरन गेट से पार पिछवाड़े की सड़क थी। उसने धीरे से गेट को खोला और खामोशी से उसे पार करके सुनसान सड़क पर कदम रखा। कुछ क्षण वो गेट के पास ही ठिठका खड़ा कान खड़े करके आहट लेने की कोशिश करता रहा, लेकिन सब तरफ मुकम्मल सन्नाटा था। कितने ही अरसे बाद तब कहीं जाकर उसकी जान में जान आई। फिर वो पेड़ों की ओट में चलता हुआ एक तरफ बढ़ा। सड़क पर जहां होटल की चार दीवारी खत्म हुई, उससे आगे बराबर फासलों पर उगे पेड़ों की कतार थी। सड़क पर चलने की जगह वो पेड़ों के नीचे चलता हुआ आगे बढ़ने लगा।
एकाएक एक पेड़ के पहलू से एक साया अलग हुआ और प्रेत की तरह उसके सामने आ खड़ा हुआ। वो थमक कर खड़ा हो गया। उसका दिल जोर से उसके सीने में उछला। हेलो, भंवरलाल मीठे स्वर में बोला, कैसा है बाप? साथ ही एक रिवॉल्वर की नाल उसकी छाती से आकर लगी। नाल के छाती से छूते ही ब्राउन सूट वाला सिर से पांव तक कांपा। तभी पेड़ के पीछे से निकलकर गोत मारे अपने जोड़ीदार के पहलू में आ खड़ा हुआ। कैसा है बाप? वो भी मुस्कुराता हुआ बोला। नहीं, ये लोग उसे नहीं मार सकते थे। फिर ब्राउन सूट वाले ने अपने आप को तसल्ली दी। जब तक पैकेट इनके हाथ में नहीं आता तब तक वो सेफ था। लेकिन उसकी कनपटियों में बजता खून, उसका कांपता जिस्म उस आश्वासन के खोखलेपन को साफ उजागर कर रहा था। हवा खुश कहना बाप, भंवरलाल पूर्ववत मीठे स्वर में बोला। पर भाई से दगा करते वक्त हवा खुश्क नहीं हुई। भाई का माल नक्की करते दम नहीं निकला। अमानत में भांजी मारते वक्त कुछ नहीं हुआ तुम्हारे को। मैंने मैंने कुछ नहीं किया। तो फिर डर काहे का? ब्राउन सूट वाला खामोश रहा। फुल काम किया, पर यह सोच के किया कि कर के पकड़ाई में कौन आने वाला था। भाई के खास आदमी पर इधर कौन हाथ डालने वाला था, ऐसा ही सोचा था ना बाप। ब्राउन सूट वाले के मुंह से बोल नहीं फूटा। उसने अपने एकाएक सूखाए होंठों पर जुबान फेरी। काफी चिल्लाकी की, पर कुछ काम नहीं आई। हमारे को साला खाली टैक्सी के पीछे दौड़ा दिया। पर कितनी देर, दो सड़क आगे तक मैं जाके टैक्सी ड्राइवर को थामा तो वो गा गा के बताया कि उसका पैसेंजर टैक्सी में से किधर उतरा। फिर बाप, तुम सोचता होएगा कि हमें पिछवाड़े के रास्ते की क्या खबर होगी, ऐसा ही सोचता होएगा। तभी होटल में घुसा तो चोर का माफिक इधर से निकला। मेरे को फुल गारंटी था कि अपना बड़ा बाप इधर ही दिखाई देगा, इसी वास्ते मैं बड़े सब्र के साथ इधर वेट किया। जवाब में ब्राउन सूट वाले के गले की घंटी जोर से उछली। हथियार देख फिर भंवरलाल बदले स्वर में बोला। गोत मारे ब्राउन सूट वाले के पीछे पहुंचा और दोनों हाथों से उसके जिस्म को टटोलने लगा। कांटी पर निगाह रख, भंवरलाल बोला, जो कि बाप की पसंद का हथियार है, गन पसंद नहीं करता, साइलेंट हथियार पसंद करता है। उसने नाल से उसकी छाती को टोका।
ब्राउन सूट वाला खामोश रहा। उसके जिस्म को टटोलते गोत मारे के हाथ उसकी दाईं टांग पर घुटने के नीचे ठिठके। वहां एक लंबा पतला संकरा होलेस्टर जैसा चमड़े का खोल बंधा हुआ था, जिसमें कि एक कोई छह इंच लंबा तीखा खंजर मौजूद था। उसने खंजर वहां से निकालकर भंवरलाल को दिखाया। भंवरलाल ने संतोषपूर्ण भाव से सहमति में सिर हिलाया और फिर बोला, गाड़ी लेकर आ। काली फिएट करीब ही कहीं खड़ी थी, जिसे गोत मारे पलक झपकते उनके करीब ले आया। उसने कार का पैसेंजर सीट का साइड का दरवाजा खोला तो भंवरलाल अपने बंदी को रिवॉल्वर की नाल से टहोकता, अपने आगे धकेलता उसके साथ कार में सवार हो गया। क, क्या चाहते हो? ब्राउन सूट वाले ने निरर्थक प्रश्न किया। माल चाहते हैं, भंवरलाल बोला, और क्या चाहते हैं? मेरे पास माल नहीं है। मेरे को मालूम होता तो कांटी के साथ बरामद हुआ होता, कांटी से पहले बरामद हुआ होता। किधर है माल? ब्राउन सूट वाले ने जवाब नहीं दिया। मेरे को ऐसी उम्मीद थी, एक बार पूछने पर कोई बताता है क्या? पर हमारे पास टाइम का कोई तोड़ा नहीं। फिर पूछेगा, फिर पूछेगा, और बीच बीच में क्या होगा मालूम है ना? ब्राउन सूट वाले के प्राण कांप गए। परेड ग्राउंड चल, भंवरलाल अपने साथी से बोला। गोतमारे ने खामोशी से सहमति में सिर हिलाया। वह वहां? ब्राउन सूट वाला हक लाया। वहां कक क्या है? कुछ नहीं है। रात की इस घड़ी उजाड़ बियामान के अलावा कतई कुछ नहीं है, तभी तो उधर जाना मांगता है। त, त तुम क्या करोगे? खास कुछ नहीं, बस तुम्हारे से पूछेंगे कि माल किधर छोड़ा। तुम्हें मालूम है किधर छोड़ा? नहीं मालूम। मालूम होता तो ना तुम आगे आगे भागता फिर रहा होता और ना हम तुम्हारे पीछे होता। माल वही है। मालूम, पर वहां कहां? जाके ढूंढ लो। ऐसा हो सकता होता तो हम कब का कर चुके होते। वो कैसी जगह है तुम्हारे को मालूम, तुम्हारे को सबसे बेहतर मालूम। उधर हर जगह पंगा नहीं लिया जा सकता, ये भी तुम्हारे को मालूम है और हमारे को भी मालूम, भाई को भी मालूम। मेरे को ऐन सुई की नोक की तरह ठीक के वो ठिया मालूम होना मांगता है, समझा क्या? ब्राउन सूट वाले ने कोई उत्तर नहीं दिया। कोई वादा नहीं, मेरे को कोई जल्दी नहीं जवाब की। हमें इसको पहले ही थामना चाहिए था, गोत मारे भुन बुनाया। मैं पहले ही ऐसा बोला, पर तो किधर सुनता है। सुनता तो तब माल इसके पास होता और अब तक हमारे पास होता।
अब भी हमारे पास होगा, भंवरलाल सांप की तरह फुंकारा। जब ये हमारे पास है तो माल भी हमारे पास होगा। उसने अपनी कोहनी जोर से ब्राउन सूट वाले की पसलियों में चुभोई और बोला, समझा क्या? ब्राउन सूट वाले के मुंह से केवल एक दर्द भरी सिसकारी निकली। कोई वांदा नहीं, बहुत टाइम है हमारे पास माल की बरामदी के लिए, बहुत टाइम है हमारे पास धीरे धीरे तुम्हारे प्राण खींच के तुम्हारी बॉडी से निकालने के लिए। अभी तो रात जवान है, क्या जल्दी है, क्या वांदा है। बुधवार 18 फरवरी, चिपलन। सुबह 8 बजे एक ऑटो पर सवार होकर धर्मेश और शोभना उस गैराज में पहुंचे जहां पिछली रात से उनकी कार जमा थी। गैराज पर एक बहुत बड़ा बोर्ड लगा था जिस पर लिखा था एम सलीम मोटर गैराज। यहां हर किस्म की देसी विलायती गाड़ियों की तसल्ली बख्श मरम्मत की जाती है। प्रोपराइटर मोहम्मद सलीम। गैराज एक टीन कनस्तर जैसे खड़खड़ शेड में था जिसके ऊपर ही बने एक कमरे में उसका मालिक रहता था। जैसा बड़ा बोल गैरेज का साइन बोर्ड बोलता था, वैसी कोई खूबी तो पिछली रात उन्हें मोहम्मद सलीम में नहीं दिखाई दी थी। लेकिन गैराज में खड़ी दो जीपों से लगता था कि डीजल के इंजन की मरम्मत का एतबार तो स्थानीय लोग बाग उसका कर ही लेते थे। पिछली रात को ही उसने उनकी एम्बेसडर का मुआयना किया था और फिर कोई दर्जन भर नुक्स उसमें गिनवा दिए थे, जिनमें से दो तीन दिन की रोशनी में ही ठीक हो पाने मुमकिन थे। नतीजतन उन्होंने कार रात को वहीं छोड़ी थी और जाकर एक होटल में रात गुजारी थी। मिस्त्री का वादा सुबह आठ बजे गाड़ी चौकस उनके हवाले करने का था, जबकि वहां पहुंचकर उन्होंने गैरेज को बंद पाया था। नीचे शेड को भी ताला लगा हुआ था और ऊपर उस कमरे को भी जिसमें मिस्त्री एम सलीम की रिहायश थी। वो गैराज परेड ग्राउंड के ऐन सामने था। गैराज के आजू बाजू कुछ खोखों में बनी कुछ दुकानें थी, जिनमें गैराज के ऐन दाएं बाजू वाली दुकान एक चाय वाले की थी। आज गैराज नहीं खुला? धर्मेश ने चाय वाले से पूछा। खुल जाएगा, चाय वाला लापरवाही से बोला। ऊपर भी ताला है, मिस्त्री कहाँ चला गया सुबह सवेरे? थाने। क्या थाने में है वो? क्यों? पुलिस पकड़ कर ले गई। लेकिन क्यों?
आज सुबह सवेरे परेड ग्राउंड से एक लाश बरामद हुई थी। रात को सामने परेड ग्राउंड में किसी बेचारे का कत्ल हो गया। सुबह सवेरे लोग बाग परेड ग्राउंड चहलकदमी करने और दौड़ लगाने आते हैं। तभी किसी ने लाश देखी और पुलिस में खबर की। पुलिस तफ्तीश के लिए आई, फिर लाश को भी ले गई और सलीम मिस्त्री को भी। उसे क्यों? उसका बयान लेने के लिए। शायद उसने रात को कुछ देखा सुना हो। क्या सिर्फ उसी को क्यों ले गई? गैराज की तरह यहाँ और लोगों का भी तो कारोबार चलता है। तुम तो यहीं बैठे हो, तुम्हारे पर या किसी और पर पुलिस की ऐसी मेहरबानी क्यों नहीं हुई? क्योंकि हम रात को यहाँ नहीं होते, दुकान बंद करके रात को अपने अपने घर जाकर लगते हैं। सिर्फ सलीम मिस्त्री ही रात को भी यहाँ होता है। ओ, सलीम मिस्त्री पर ही तो, शोभना संशक भाव से बोली, कहीं कत्ल का शक नहीं पुलिस को? नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, उसे तो यूं ही तफ्तीश के लिए वो लोग ले गए हैं। अपना सलीम भाई भला क्यों किसी अजनबी का खून करेगा? अजनबी? हाँ, अजनबी ही तो। वो क्या है कि पुलिस को कुछ पता नहीं लग पाया है कि मरने वाला कौन था। क्यों? धर्मेश बोला, उसके पास से कोई सामान, कोई कागज पत्तर बरामद नहीं हुए थे क्या, जिनसे कि मालूम हो पाता कि वो कौन था? नहीं, जब लाश मिली थी तो उसके जिस्म पर सिर्फ एक ब्राउन पतलून थी। उसके जिस्म के बाकी कपड़े जैसे कमीज, बनियान, पतलून के साथ का कोट, टाई, हैट वगैरह सब लाश के इर्द गिर्द बिखरे पड़े थे। जूते तक भी ऐसे ही मिले थे। कमाल है, कत्ल हुआ कैसे? बहुत बेरहमी से हुआ बाबू साहब, मैंने भी लाश देखी थी। किन्हीं पहुंचे हुए मवालियों का काम मालूम होता था वो कत्ल। किसी तीखे चाकू या खंजर से बेचारे की छाती, पेट पेट कंधों को ऐसे गोदा गया था कि तौबा भली, बहुत सता सता कर मारा गया था उसे। यानी कि टॉर्चर करके। क्या करके? वही जो तुम बोले, सता सता कर। लगता है जुल्म की ही मिकदार ज्यादा हो गई तो आखिरकार उसके प्राण निकल गए। ओ, उसके कपड़ों में, शोभना बोली, कोट पतलून या कमीज की जेबों में कुछ भी नहीं था जिससे कि उसकी शिनाख्त हो पाती। मसलन कोई पर्स, कोई ड्राइविंग लाइसेंस, कोई और किसी तरह का कोई आइडेंटिटी कार्ड, कोई विजिटिंग कार्ड, कोई कागज पर्चा, कोई रुक्का। नहीं जी, कुछ नहीं मिला पुलिस को। मारने वाले, धर्मेश बोला, जानबूझ के सब कुछ निकाल के ले गए होंगे ताकि उसकी शिनाख्त ना हो सके।
जी शायद। शिनाख्त के और भी जरिए होते हैं, शोभना बोली, जैसे किसी हाथ पर कोई गोदना, कलाई पर कोई नाम। ऐसा कुछ नहीं था, लेकिन। क्या लेकिन? मैंने लाश देखी थी, उसके जिस्म को जहां जहां से भी चाकू से गोदा गया था, सब जगह से खून निकला, तब भी साफ मालूम पड़ता था, लेकिन उसकी दोनों बाहों पर कोहनियों से लेकर कलाइयों तक ऐसी खरोंचों के निशान थे जैसे जमीन पर हल फिरने से बनते हैं, जैसे औरत लोगों के पेट पर बच्चा हो जाने के बाद लंबी लंबी लकीरें खींची रह जाती हैं। शोभना बुरी तरह चौंकी। क्या हुआ? धर्मेश हक बकाया सा बोला। उम्र क्या रही होगी उस शख्स की? शोभना धर्मेश की ओर ध्यान दिए बिना तीखे स्वर में चाय वाले से बोली। पैंतालीस के पेटे में लगता था। मोटी मूछें, भारी भवें, चौड़ा माथा। शोभना पूछती गई। बड़े बड़े कान, कनपटियों के बाद सफेद, रौबदार चेहरा। बिल्कुल ठीक बोला मैडम जी। कद कोई साढ़े पांच फुट, बाल खड़े खड़े, फूले फूले और बिना मांग निकाले पीछे को कंघी किए हुए। एकदम ठीक बोला मैडम, आपने लाश देखी मालूम होती है। धर्मेश हैरानी से शोभना का मुंह देख रहा था। इधर आओ, एकाएक वो उसकी बांह पकड़कर खींचती हुई सस्पेंस भरे स्वर में बोली। धर्मेश उसके साथ घिसटता चला गया। क्या हुआ? वो चाय के खोखे से दूर हो गए तो धर्मेश अपनी बांह छुड़ाता हुआ बोला, तुमने मरने वाले के बारे में इतना कुछ कैसे कह दिया? वो पाटिल है। क्या? कौन पाटिल है? वही जिसकी लाश वो चाय वाला सामने परेड ग्राउंड से बरामद हुई बताता है। तुम्हारा मतलब है हमारे वाला पाटिल, जामवंत राव पाटिल? हाँ, जिसकी चिट्ठी के जवाब में हम पणजी जा रहे हैं। हाँ वही, लेकिन उसका यहां चिपलन में क्या काम? वो सब मुझे नहीं मालूम, लेकिन वो पाटिल है। वो पाटिल नहीं, पाटिल से मिलते जुलते शक्ल सूरत वाला कोई शख्स होगा। आज दोपहर को तुम्हें पणजी पहुंचने का संदेशा भिजवा कर वो भला क्यों वहां से इतनी दूर यहाँ चिपलन में चला आता? बोला ना, वो सब मुझे नहीं मालूम। शोभना, पाटिल के यहाँ होने का कोई मतलब नहीं है। जैसा हुलिया तुमने बयान किया है वो आम हुलिया है जो कि किसी का भी हो सकता है।
लेकिन वो खरोंचे, वो खास खरोंचे जिनका जिक्र चाय वाले ने किया था और जो मैंने खुद अपनी आंखों से कई कई बार पाटिल की दोनों कलाइयों पर देखी है, हर किसी की बाहों पर नहीं हो सकती। हम्म, मेरे पास उसकी एक तस्वीर है। क्या? मैंने कहा मेरे पास पाटिल की एक तस्वीर है। इस वक्त भी पास है क्या? हाँ, तभी तो जिक्र किया, लेकिन मैं उसे किसी को दिखा नहीं सकती। क्यों? क्योंकि वो ऐसी वैसी तस्वीर है। ऐसी वैसी तस्वीर? हाँ, मुझे तो दिखाओ। शोभना ने अपना बैग खोलकर उसमें से पोलेराइड कैमरे से खींची तस्वीर बरामद की और हिचकिचाते हुए उसे आगे धर्मेश की तरफ बढ़ाया। धर्मेश ने तस्वीर लेकर उस पर निगाह डाली तो वो बड़े यत्न से परे देखने लगी। तस्वीर में वो लगभग पूर्ण नग्नावस्था में सूट बूट पहने पाटिल की गोद में बैठी थी। ये है पाटिल? फिर भी उसने पूछा। हाँ। बढ़िया, काफी नुमाइशी तस्वीर है, इसीलिए साथ रखती हो। वो किस्सा तुम छोड़ो धर्मेश। तुम्हारी मंशा है कि हम तस्वीर दिखाकर दरियाफ्त करें कि मरने वाला वही शख्स था या नहीं। हमें पहले लाश देखनी चाहिए, बेहतरीन शिनाख्त लाश देखकर ही हो सकती है। कबूल, फिर इस तस्वीर का हवाला किस लिए? तुम पागल हो, किसी वजह से लाश तक हमारी पहुंच नहीं हो पाती तो शिनाख्त का दूसरा जरिया ये तस्वीर ही हो सकती है। पाटिल की सूरत कौन देखेगा इसमें, सब तुझे ही देखेंगे। ओ shut up Dharmesh. Okay, तुम अक्ल की बात सुनो, सोचो और समझो। अगर पाटिल मर चुका है तो आगे बढ़ने का कोई मतलब नहीं, तो यहां से पणजी का बाकी का 300 किलोमीटर का सफर बेमानी है। वो पाटिल नहीं होगा, वो पाटिल नहीं हो सकता। तस्दीक तो होनी चाहिए, जो कि लाश देखकर ही होगी। हमें लाश कौन देखने देगा? पुलिस वाले देखने देंगे, खुशी से देखने देंगे। उनके पास एक कत्ल का केस है जिसमें मकतूल की शिनाख्त नहीं हो रही। शिनाख्त हो जाने का कोई जरिया भला वो लोग क्यों कर नजरअंदाज कर देंगे? क्या वो पूछेंगे नहीं कि तुम पहले जाकर चाय वाले से पता करो कि पुलिस वाले लाश को कहां ले गए थे।
क्या उसे पता होगा? होगा ना, जब उसे ये पता है कि उसके पड़ोसी सलीम मिस्त्री को पुलिस ले गई है तो ये भी पता होगा कि पुलिस उसे कहाँ ले गई है। तुम जाके पूछो उससे, बाकी बातें रास्ते में होंगी। सहमति में सिर हिलाता धर्मेश वापस टी स्टॉल की ओर बढ़ा। थाने में जो सब इंस्पेक्टर उस केस का इंचार्ज था, उसका नाम दिलीप डोलस था। उसने बड़े गौर से शोभना की बात सुनी। हम्म, वो बोला, तो आपका दावा है कि आप मकतूल की शिनाख्त कर सकती हैं? हाँ, शोभना धीरज से बोली। That's good news. क्या हम लाश देख सकते हैं? जरूर, क्यों नहीं, लेकिन पहले जरा एक मिनट मुझे एक आध बात और पूछने दीजिए। पूछिए। तो क्या मकतूल का नाम जामवंत राव पाटिल है? हाँ। क्या आप उससे वाकिफ हैं? जी हाँ। कैसे? वो वो क्या है कि क्या कोई रिश्तेदारी है? अभी नहीं है, लेकिन आगे चलकर हो सकती थी। क्या मतलब? मिस्टर पाटिल मेरे बॉयफ्रेंड हैं। जी? शोभना खामोश रही। फ्रेंड हो तो हो, बॉय तो नहीं है। पचास के पेटे में तो यकीनन होंगे। आप तो उनसे आधी उम्र की भी नहीं मालूम होती। दोस्ती में उम्र दखल अंदाज नहीं होती। अच्छा। जी हाँ। मुझे इन बातों का कोई जाती तजुर्बा नहीं। बहरहाल बकौल आपके, आप लोग तफरीहन कार पर गोवा जा रहे थे, जबकि कार बिगड़ गई और मजबूरन आपको अपना सफर चिपलन में ब्रेक करना पड़ा। फिर पिछली रात की वारदात की चर्चा सुनकर आपको लगा कि मकतूल आपका बॉयफ्रेंड हो सकता था। जी हाँ। मकतूल की कलाइयों पर मौजूद जिन खरोचों की वजह से आपको ऐसा लगा, उनके बारे में आप क्या जानती हैं? कुछ नहीं। क्या आपको कतई कोई अंदाजा नहीं कि वो कैसे बनी? जी नहीं। क्या कभी उत्सुकता भी नहीं हुई जानने की? मैंने इस बाबत एक बार सवाल किया था, लेकिन मिस्टर पाटिल ने बात को हंसी में उड़ा दिया था। कब से वाकिफ हैं आप मिस्टर पाटिल से? कोई छह महीने से। कहां मुलाकात हुई? मुंबई में। मुंबई का उनका पता बोलिए। मुझे नहीं मालूम। क्या वो आपके बॉयफ्रेंड है, लेकिन आप नहीं जानते कि मुंबई में वो कहाँ रहते हैं?
उन्होंने एक पता मुझे बताया था, लेकिन इस वक्त मुझे वो याद नहीं। अच्छी याददाश्त है आपकी, अपने बॉयफ्रेंड का पता नहीं याद रख सकती? सॉरी, खुद का पता तो याद है ना? हाँ। तो बोलिए। शोभना ने अपना दादर का पता बोला। क्या ये भी आपके साथ ही रहते हैं? जी नहीं, जवाब धर्मेश ने दिया। मैं वर्सोवा में रहता हूं, नंबर पांच, बीच रोड पर। ये क्या ये भी आपके बॉयफ्रेंड हैं? हाँ, शोभना बोली। काफी पॉपुलर है आप मुंबई में। आपको मेरी जाती जिंदगी से कोई मतलब नहीं होना चाहिए इंस्पेक्टर साहब। हम पुलिस की हेल्प के इरादे से, धर्मेश बोला, अपनी मर्जी से यहां आई हैं। Like responsible law abiding citizens, Shobhana बोली। अगर आपको हमारी हेल्प कबूल नहीं, धर्मेश बोला, तो आप हमें अभी चलता कर सकते हैं। नहीं नहीं, सब इंस्पेक्टर जल्दी से बोला, ऐसी कोई बात नहीं। I appreciate your public spirit. दोनों खामोश रहे। अपनी जिंदगी में सब इंस्पेक्टर बोला, पाटिल साहब का कारोबार क्या था? I mean what was his line of business? मुझे ठीक से मालूम नहीं, शोभना बोली। मेरे ख्याल से कोई एक्सपोर्ट का कारोबार था उनका। चिपलन कैसे पहुंचे? मुझे नहीं मालूम। कहां से पहुंचे? ये भी कहना मुहाल है। आखिरी बार कब मिली थी आप अपने अपने बॉयफ्रेंड मिस्टर पाटिल से? आप मुझे तंज कस रहे हैं? बताइए कब मिली थी? कोई दो हफ्ते पहले। कहा? मुंबई में अपने फ्लैट पर, जबकि वो मुझसे मिलने वहां आए थे। क्या तब से आपको उनकी कोई खोज खबर नहीं है? नहीं। ये भी नहीं कि वो मुंबई में थे या वहां से बाहर कहीं गए हुए थे? नहीं। आपको हैरानी नहीं कि वो यहां चिपलन में पाए गए? है। बहरहाल आप उनकी पिछली रात चिपलन में मौजूदगी की कोई वजह बयान नहीं कर सकती क्या? शोभना ने इंकार में सिर हिलाया। इंस्पेक्टर साहब, धर्मेश भुनभुनाया, इतने सारे सवाल सिर्फ इसलिए क्योंकि हम लाश पर एक निगाह डालना चाहते हैं। आप जरा खामोश बैठिए प्लीज। लेकिन क्या आप कोई चाय वाय पिएंगे? नहीं, लेकिन उससे आपको खामोश बैठने में मदद मिलेगी। धर्मेश ने कोई सख्त बात कहने के लिए मुंह खोला और फिर होंठ भींच लिए। गुड, सब इंस्पेक्टर बोला और फिर शोभना की ओर आकर्षित हुआ। Madam, your boyfriend died a violent death. मौत से पहले मिस्टर पाटिल को बहुत बुरी तरह से, शायद कई घंटे टॉर्चर किया गया था। फिर ऐसा करने वालों ने पीछे ऐसी कोई चीज भी नहीं छोड़ी जिससे कि लाश की शिनाख्त मुमकिन हो पाती। ऐसा सलूक किसी आम शहरी के साथ तो नहीं होता। ये किन्हीं वैशी लोगों का काम है, यकीनन है, लेकिन ऐसी वहशत दिखाने का मतलब क्या? मतलब उनको लूटने के अलावा और क्या हो सकता है? लूटने के लिए किसी को टॉर्चर करना जरूरी नहीं होता मैडम, बल्कि कत्ल करना भी जरूरी नहीं होता। शोभना से जवाब देते नहीं बना। क्या मिस्टर पाटिल कोई जराइम पेशा आदमी थे? जी, हालात से साफ जाहिर है कि वो अपने हमलावरों के लिए अजनबी नहीं थे और हमलावर उनसे कोई खास बात को बुलवाना चाहते थे। इसी कोशिश में उन्हें टॉर्चर किया गया था, लेकिन लगता है कि वो आखिरी दम तक उनकी जुबान नहीं खुलवा सके थे। आपको ऐसे कैसे लगता है? उनके अंजाम से ही लगता है। जो आदमी तिल तिल करके मरा हो, जाहिर है कि उसने जुबान ना खोलने की अपनी जिद बरकरार रखी होगी। आई सी। क्या आप पाटिल साहब की फैमिली से वाकिफ हैं? उनकी कोई फैमिली है ही नहीं। कोई सगा संबंधी? वो भी नहीं है। ये बात मुझे यकीनी तौर से मालूम है। मिस्टर पाटिल ने कई बार मुझे ऐसा कहा था कि वो तन्हा आदमी थे, उनका कोई करीबी रिश्तेदार इस दुनिया में नहीं था। फिर तो लाश को लावारिस करार देकर उसके अंतिम संस्कार का कोई बंदोबस्त कराना पड़ेगा। क्यों, मैं जो हूं। बॉयफ्रेंड कोई रिश्ता नहीं होता मैडम। ना होने के मुकाबले में तो होता ही है। आपकी बात में दम है, यानी कि आप लाश क्लेम करना चाहेंगी। जी, मुझे कोई एतराज नहीं होगा। ठीक है, मैं इस बारे में सोचूंगा। इंस्पेक्टर साहब, आपकी सोच की तभी कोई अहमियत है जबकि लाश मिस्टर पाटिल की हो। लाश मिस्टर पाटिल की नहीं निकली तो क्या फायदा होगा इस लाइन पर कुछ सोचने का? क्या बेहतर ये नहीं होगा कि आप पहले पहला कदम उठाएं और फिर दूसरे कदम की बाबत सोचें?
बजा फरमाया आपने, मैं अभी आपको लाश के रूबरू कराने का इंतजाम करता हूं। शुक्रिया, देर आए दुरुस्त आए। सब इंस्पेक्टर ने मेज पर पड़ी घंटी बजाई। तत्काल एक हवलदार वहां पहुंचा। इन्हें ठंडी कोठी में लेके जाओ, सब इंस्पेक्टर ने आदेश दिया, और परेड ग्राउंड से मिली लाश इन्हें दिखाओ। आइए, हवलदार सहमति में सिर हिलाता हुआ बोला। दोनों उठ खड़े हुए। सलीम मिस्त्री यहां था, एकाएक धर्मेश बोला, उसके पास रिपेयर के लिए हमारी कार है। उसे आपके यहां पहुंचने से पहले ही रुखसत कर दिया गया था, सब इंस्पेक्टर बोला। ओ, क्या कुछ मालूम हुआ उससे? नहीं। फिर दोनों हवलदार के साथ हो लिए। जिस सड़क पर थाना था उसी पर वहां से कोई छह इमारतें दूर शहर का सिविल अस्पताल था। अस्पताल के पिछवाड़े में मोर्ग थी, जो कि ठंडी कोठी के नाम से जानी जाती थी। हवलदार ने उन्हें मोर्ग के इंचार्ज के हवाले कर दिया और खुद बार बार नाक चढ़ाता बाहर लॉन में जा बैठा। इंचार्ज उन्हें लाश के करीब लाया तो जो कि एक पहियों वाली स्ट्रेचर पर पड़ी थी और सिर से पांव तक ढकी हुई थी। उसने एक झटके से उस पर से चादर खींच ली। बड़ा विभत्स नजारा सामने आया। लाश चाकुओं से यूं गुदी हुई थी जैसे किसी कसाई ने किसी बकरे की धज्जियां उड़ाई हों। धर्मेश ने उसकी कलाइयों पर बने बेशुमार खरोचों के निशानों पर खास निगाह डाली। अजीब ही तरह के निशान थे वो, और तादाद में इतने ज्यादा थे कि उनकी किसी इंसानी जिस्म पर मौजूदगी की कोई वजह सोच पाना मुहाल था, खास तौर से तब जबकि वो निशान सिर्फ कलाइयों और कोहनियों के बीच में ही थे। वही है क्या? धर्मेश ने दबे स्वर में पूछा। बड़े सस्पेंस भरे अंदाज से शोभना ने सहमति में सिर हिलाया। इसके कपड़े कहाँ हैं? धर्मेश ने इंचार्ज से पूछा। आप अभी यहां और रुकना चाहते हैं क्या? दोनों ने तत्काल इंकार में सिर हिलाया। तो आप बाहर ऑफिस में चलकर बैठिए। दोनों ने निर्देश का पालन किया। थोड़ी देर बाद एक गठड़ी के साथ इंचार्ज वहां पहुंचा। उसने गठड़ी को उनके सामने मेज पर रखकर खोला। धर्मेश एक एक कपड़ा उठाकर उसका मुआयना करने लगा। कुछ नहीं मिलने का, इंचार्ज बोला। पुलिस पहले ही इनकी मुकम्मल पड़ताल कर चुकी है, कहीं से कुछ हाथ नहीं लगा था।
जवाब में धर्मेश ने केवल एक हुंकार भरी और खामोशी से हर चीज टटोलता रहा। शोभना अपलक उसके कार्यकलापों को देखती रही। ये गौरतलब बात थी कि कमीज के कॉलर की और कोट की सीवने तक किसी चीज की तलाश में उधेड़ी गई थी। टाई भी वैसे ही अपनी पूरी लंबाई में उधड़ी पाई थी। गठड़ी में जूते भी थे जिनके सोल को और एड़ी को कई जगह से चाकू से काटा गया था। तलाशी के उस आलम में तो कहीं सुई भी छुपी होती तो वो आतताइयों के हाथ जरूर लगी होती। आखिर में उसने हैट को उठाकर अपने हाथों में लिया और उसे उलटने पलटने लगा। लाश के जिस्म पर जो पतलून है, एकाएक शोभना बोली, उसकी भी तलाशी ली गई थी क्या? मुकम्मल, इंचार्ज बोला। सब इंस्पेक्टर डोलस ने सारी जेबें खुद उलटकर देखी थी। पतलून की बेल्ट और पौंचों की सीवने तक टटोली थी, लेकिन नतीजा सिफर निकला था। ओ, धर्मेश की एक उंगली अनजाने में ही हैट के गिर्द लिपटे काले बैंड में घुस गई और हैट की गोलाई के साथ उसके भीतर फिरने लगी। उसकी उंगली के पोर से एकाएक कोई चीज छुई। वो सक पकाया। बैंड के भीतर कुछ था। उसने एक सावधान निगाह इंचार्ज की तरफ डाली तो पाया कि वो शोभना से बातें करने में और उसकी खूबसूरती और नौजवानी का रस पान करने में मग्न था। धर्मेश ने पहली उंगली के साथ बीच की उंगली भी बैंड के भीतर सरकाई और वहां मौजूद तय किया हुआ कागज दो उंगलियों में थाम लिया। फिर उसने हैट की ओट से ही वो कागज खामोशी से बाहर खींच लिया। फिर कागज को संभाले उसकी उंगलियां उसके कोट की जेब में सरक गई तो हैट उसने वापस बाकी सामान पर डाल दिया। उसने शोभना को इशारा किया। Thank you sir, Shobhana उठती हुई बोली। Thank you so much. In charge ने एक कान से लेकर दूसरे कान तक मुस्कुराते हुए thank you कबूल किया। दोनों वहां से बाहर निकले। तत्काल लॉन में बैठा हवलदार उठकर खड़ा हुआ। तीनों वापस थाने पहुंचे। सब इंस्पेक्टर डोलस वहां मौजूद नहीं था। आप लोग उनके कमरे में बैठिए, हवलदार बोला, मैं पता करता हूं। ठीक है, धर्मेश बोला। दो मिनट बाद हवलदार लौटा। साहब होटल पैरामाउंट गए हैं, वो बोला, वहां एक वारदात हो गई है। कैसी वारदात? दो मवाली घुस आए। रिसेप्शनिस्ट को रिवॉल्वर दिखाकर जबरदस्ती सेफ खुलवा ली। अरे सब लूट के ले गए क्या? इतना कुछ मुझे नहीं मालूम। वो कब तक लौटेंगे? ये तो वारदात पर मुनहसर है। बड़ी वारदात है तो देर भी लग सकती है।
हमने अपनी कार का पता करना है, तब तक हम गैरेज वाले के पास जाकर चक्कर लगा आए क्या? जी हाँ, कोई हर्ज नहीं। ठीक है, हम लौट के आते हैं। दोनों थाने से बाहर निकल आए और परेड मैदान के लिए एक टैक्सी पर सवार हुए। तब धर्मेश ने वो कागज का पुर्जा अपनी जेब से निकाला और उसे खोलकर उसका मुआयना किया। क्या है? शोभना उत्सुक भाव से बोली। ये कागज का पुर्जा पाटिल के हैट के बैंड में था, धर्मेश बोला, जो कि पुलिस की निगाहों में आने से रह गया था। तुम इसे निकाल लाए? हाँ। कोई लफड़ा तो नहीं होगा? कैसे होगा? जिस चीज के वजूद की ही किसी को खबर नहीं, उसके होने या न होने से क्या लफड़ा हो जाएगा? है क्या ये? रसीद है छह हजार रुपए की, बस फेयर की, लेकिन अजीब रसीद है। चिपलन से पणजी का बस का किराया कहीं छह हजार रुपए होता है क्या? इतना किराया तो मुंबई से पणजी का हवाई जहाज का नहीं है। पूरी बस का किराया होगा ना? कोई टूरिस्ट ग्रुप सफर कर रहा होगा बस से। ऐसे ग्रुप का पाटिल से क्या वास्ता? ये रसीद उसके पास क्यों? ग्रुप का ऑर्गेनाइजर वो होगा। पागल हुई हो? जो आदमी अपनी जान पर आ बनी बता रहा हो वो क्या सैर सपाटे को निकलेगा? तुम्हें पणजी बुलाकर किसी ग्रुप के साथ खुद चिपलन में वो क्या कर रहा होगा? इस पर कोई तारीख तो है नहीं, क्या पता ये पुरानी रसीद हो। हाँ, ये हो सकता है, शायद इसी वजह से ये भूली बिसरी उसके हैट के बैंड में घुसी पड़ी थी। शोभना ने उसके हाथ से रसीद लेकर उसे गौर से बार बार पढ़ा और फिर कागज को पलटा। इधर भी कुछ लिखा है, वो बोली। अच्छा, किसी जॉन वॉकर का नाम पता वगैरह। और धर्मेश, इधर की तहरीर पाटिल के हैंडराइटिंग में है। क्या तुम पाटिल का हैंडराइटिंग पहचानती हो? अब पहचानती हूं, उस चिट्ठी की वजह से जो पाटिल ने मोडक के जरिए मुझे भेजी थी। ये हैंडराइटिंग एन उस चिट्ठी वाली है। उसने ये सब इस रसीद की पीठ पर क्यों लिखा? कोई दूसरा कागज जरूरत के वक्त हाथ नहीं आया होगा। मतलब क्या हुआ इसका? कौन है ये जॉन वॉकर? शोभना कोई जवाब नहीं सुझा पाई। टैक्सी उनके गंतव्य स्थान पर पहुंची, जहां की सलीम मिस्त्री से उन्हें ये गुड न्यूज मिली कि उनकी कार तैयार थी। उन्होंने मिस्त्री का बिल चुकाया और कार पर सवार हो गए। ड्राइविंग सीट पर बैठे धर्मेश ने कार वापस थाने की दिशा में दौड़ाई। हमें बस स्टैंड पर चलना चाहिए, एकाएक शोभना बोली। वजह?
रसीद पर एक इंटरस्टेट बस लाइन का जिक्र है। वहां किसी को उस बस लाइन की खबर हो सकती है। फिर वहां हमें रसीद जारी करने वाला ही मिल सकता है, तो बता सकता है कि रसीद का क्या चक्कर था और इसे उसने कब किसको जारी किया था। ना शुक्रा काम है, कुछ हाथ नहीं आने वाला। लेकिन धर्मेश, ट्राई करने में क्या हर्ज है? तुम भूल रहे हो कि अब हमें कोई जल्दी नहीं है। अब हम उस जिम्मेदारी से फारिग हैं जिसे भुगताने के लिए हम घर से निकले थे। अब जब यहाँ चिपलन में पाटिल की लाश पड़ी है तो हमारा पणजी जाना बेमानी है। You are right. अब हमारे पास टाइम ही टाइम है, इसलिए हम नाशुक्रे कामों में भी उसे जाया कर सकते हैं। Right again my dear. तो क्या हम बस अड्डे चल रहे हैं? हाँ, अभी सीधे। बस अड्डे से शुरुआती पूछताछ से तो लगा कि उस बस लाइन का कभी किसी ने नाम तक नहीं सुना था, लेकिन फिर एक कुली ने यह सुखद समाचार दिया कि न केवल वो उस नाम से वाकिफ था, बल्कि कल रात गोवा से आई वैसी एक मिनी बस उस घड़ी भी अड्डे पर मौजूद थी। किधर है? धर्मेश उत्साहित स्वर में बोला। कुली उन्हें एक मिनी बस तक छोड़कर गया। मिनी बस का हुड उस घड़ी खुला हुआ था और एक भारी भरकम गोवानी उसके भीतर झांकता इधर उधर हाथ मार रहा था। धर्मेश ने उसके करीब पहुंचकर उसके कंधे पर दस्तक दी तो वो सीधा हुआ। क्या ये बस तुम्हारी है? धर्मेश अधिकारपूर्ण स्वर में बोला। जवाब देने से पहले उसने पहले प्रश्नकर्ता पर और फिर उसके साथ आई हसीन लड़की पर निगाह डाली। यस, वो बोला, क्या मांगता है? डॉन प्रेडो तुम्हारा नाम है क्या? यस। ये, धर्मेश ने रसीद उसके हाथ में रखी। तुमने लिखा है क्या? नो। दूसरी तरफ देखो, शोभना जल्दी से बोली। पेड्रो ने कागज पलटा और फिर तत्काल बोला, यस। कब लिखा? धर्मेश ने पूछा। कल रात को। किससे लिया छह हजार रुपया? किस एवज में लिया? क्यों पूछता है बॉस? जवाब दो। वो एक पैसेंजर था जो फिगारो आइलैंड से मेरी बस पर सवार हुआ था। मुंबई का टिकट कटाया पर इधर ही उतर गया। फिर वो खाली बस में टैक्सी का माफिक अकेला पणजी लौटना मांगता था, जिसका उसने ये भाड़ा भरा, जिसके कि मैं उसको रसीद दिया। वो इधर सात बजे आने वाला था, पर अब तो दस से ऊपर का टाइम है, पता नहीं किधर गया। क्या तुम उसी के इंतजार में यहां मौजूद हो? हाँ।
नाम क्या बताया था उसने अपना? नहीं बताया था, पूछने पर भी नहीं बताया था। मैं बोला रसीद पर लिखना था तो भी नहीं बताया था। सूरत तो याद है ना? कैसे भूलेगा बॉस, सिक्स थाउजेंड रुपीज लिया उससे। धर्मेश ने जेब से शोभना से हासिल हुई पोलेराइड तस्वीर निकाली और उसे यूं मोड़ा कि शोभा का नग्न शरीर पिछली तरफ छुप जाता। पेड्रो ने केवल एक निगाह तस्वीर पर डाली, तत्काल उसका सिर सहमति में हिलने लगा। इसका इंतजार बेकार है, धर्मेश तस्वीर वापस जेब में रखता हुआ बोला। तुम्हारा पणजी का मुसाफिर अब यहां नहीं आने वाला। पिछली रात वो किसी दूसरे ही सफर पर रवाना कर दिया गया है। क्या क्या बोला बॉस? उसका कत्ल हो गया है। ओह सांता मारिया, क्या अब मुझे सिक्स थाउजेंड रुपीज वापस करना पड़ेगा? अरे एक आदमी की जान चली गई, शोभना झुंझलाए स्वर में बोली, और तुम्हें अपने पैसे की पड़ी है? नहीं वापस करना पड़ेगा, धर्मेश आश्वासनपूर्ण स्वर में बोला। मैडम उस शख्स की करीबी हैं, फिर भी नहीं वापस करना पड़ेगा। ओह thank God. बदले में तुम्हें मुकम्मल किस्सा बिना कोई बात भूले बयान करना होगा। मैं करता है बॉस, लाइक अ शॉट करता है। उसने सविस्तार सब कुछ कह सुनाया। तो तुम्हारा कहना यह है, धर्मेश बोला, कि मुंबई जाने का उसका कोई इरादा नहीं था। उसने टिकट ही मुंबई का लिया था, असल में वो यहीं तक आना चाहता था। बरोबर बोला बॉस। और सामान के नाम पर उसके पास सिर्फ एक हैंडबैग था, वो भी हल्का सा बॉस, जैसे कि खाली हो। रात को तुम्हारी बस यहां किस वक्त पहुंची थी? ग्यारह बजे। और यहां से वो कहां गया था? Taxi stand. मैं ही उसको बताया था टिक्की टैक्सी स्टैंड किधर था। क्या तुमने उसे टैक्सी में सवार होते देखा था? नहीं, सवार होते तो नहीं देखा था बॉस, पर मैं उसको स्टैंड पर पहुंचते बरोबर देखा था। बॉस, वो ट्वेंटी फोर आवर्स वाला पक्का स्टैंड है, उधर के ड्राइवर लोग भी रेगुलर हैं, वहां से मालूम पड़ जाएगा कि वो वहां जाकर टैक्सी में सवार हुआ था या नहीं। क्या तब से तुमने उसको नहीं देखा? नहीं देखा बॉस, पर वेट करता है इधर। गोवा में सवारी तुम हमेशा फिगारो आइलैंड से ही उठाते हो क्या?
हमेशा नहीं उठाता, पर उठाता भी हूं। क्या मतलब? बॉस, वो क्या है कि मेरे पास इस बस का कर्नाटक, महाराष्ट्र और गोवा में ऑपरेट करने का टूरिस्ट परमिट है। इसमें फायदे वाला रूट गोवा टू बॉम्बे ही है। वो और भी फायदे वाला तब है जबकि मैं पैसेंजर फिगारो आइलैंड से उठाऊं। ऐसे पैसेंजर को भी फायदा है, उनको पहले स्टीमर से पणजी नहीं आना पड़ता, ऊपर से उधर सवारी ज्यास्ती मिलता है। वो कैसे? वो क्या है कि उधर समुद्र में फिगारो जैसे कई आइलैंड हैं, जिनमें फिगारो सबसे बड़ा है और सिर्फ वहीं से बड़े वाले स्टीमर जो कि बस या कार को भी लाद सकते हैं, पणजी के लिए चलते हैं। बाकी आइलैंड से सीधे पणजी नहीं आया जा सकता, पहले फिगारो आना पड़ता है, इसलिए उधर लंबे रूट का पैसेंजर ज्यास्ती मिलता है। फिर ऐसे तकरीबन पैसेंजर मेरे जाने पहचाने होते हैं, इसलिए वो मेरा बस को प्रेफर करते हैं। ये तस्वीर वाला पैसेंजर भी क्या जाना पहचाना था? नको, मैं उसको पहली बार देखा बॉस। अब तुम्हारा क्या प्रोग्राम है? मैं तो बॉस अभी का अभी इधर से नक्की करेगा, कोई पैसेंजर भी लेना होगा तो रास्ते से लेगा। अगर तुम्हारे से फिर कभी मुलाकात करना हो तो कहाँ आना होगा? पणजी। उधर फेरी स्टेशन से किसी से भी मिनी बस वाले डॉन पेड्रो का पूछना, सब बोलेगा डॉन पेड्रो किधर है। Good, okay, thank you Pedro. Thank you boss. उसने एक लाल सा पूर्ण निगाह शोभना पर डाली और फिर बोला, थैंक यू मैडम। वो दोनों घूमे और फिर टैक्सी स्टैंड पर पहुंचे। वहां टैक्सियां एक कतार में आगे पीछे खड़ी थी और ड्राइवर लोग एक तख्तपोश पर इकट्ठे बैठे गप्पे मार रहे थे। उन्हें करीब पहुंचता पाकर वो खामोश हुए। कल रात धर्मेश अधिकारपूर्ण स्वर में बोला, ग्यारह बजे के बाद किसी वक्त ब्राउन सूट और ब्राउन फेल्ट हैट वाला एक कोई कोई पैंतालीस साल का आदमी यहां से एक टैक्सी पर सवार हुआ था। सामान के नाम पर उसके पास सिर्फ एक हल्का सा हैंडबैग था। क्या किसी को वो याद आया? तत्काल किसी ने उत्तर नहीं दिया। पुलिस से है क्या बाप? फिर एक संदिग्ध स्वर में धीरे से किसी ने पूछा। क्या वर्दी दिखाई देता है? धर्मेश उसे घूरता हुआ बोला, नको।
CID वाले वर्दी नहीं पहनते, मालूम है क्या? अब मालूम। जवाब दो। हाँ, वो हैट वाला इधर आया था और मेरी टैक्सी में बैठा था। उठो। तत्काल वो उठकर खड़ा हो गया। तुम्हारी टैक्सी कौन सी है? उसने लाइन में चौथी टैक्सी की तरफ इशारा किया। लेके आओ। वो टैक्सी को निकाल कर लाया तो दोनों उसमें सवार हो गए, शोभना पीछे और धर्मेश आगे उसके साथ। अब चलो। ड्राइवर ने टैक्सी आगे बढ़ाई। मीटर डाउन नहीं किया? धर्मेश ने पूछा। अब बाप, ड्राइवर एक मुसाइबी सी हंसी हंसता हुआ बोला, CID से क्या भाड़ा लेगा? लेगा, धर्मेश बोला। फिर उसने खिड़की से बाहर हाथ निकालकर खुद मीटर डाउन किया। ड्राइवर खुश हो गया। तुम्हारा नाम क्या है? धर्मेश ने पूछा। शकील। अभी टैक्सी को बाहर सड़क पर लेकर चलो, आगे बोलेंगे। उसने सहमति में सिर हिलाया। टैक्सी बस स्टैंड से थोड़ी दूर निकल आगे तो धर्मेश ने उसे रुकवाया। उसने जेब से मुड़ी हुई तस्वीर निकालकर ड्राइवर को दिखाई। क्या ये था तुम्हारा कल का पैसेंजर? उसने पूछा। और तस्वीर पर निगाह पड़ते ही ड्राइवर ने सहमति में सिर हिलाया। क्या हुआ था? कहां कहां गया था कल ये तुम्हारे साथ? बिना कोई छोटी मोटी बात भी छोड़े तमाम किस्सा दोहराओ। ड्राइवर ने आदेश का पालन किया। उसने हर बात दोहराई। हम्म। वो खामोश हुआ तो धर्मेश बोला, तो बस स्टैंड से ही तुम्हारा पीछा किया जाना शुरू हो गया था? हाँ बाप। क्या वो दो थे? हाँ बाप। सूरत देखी थी क्या? तब नहीं देखी थी जब वो हमारे पीछे लगे थे। रात का वक्त था और कार में अंधेरा था, तब सूरतें देख पाना मुमकिन नहीं था। लेकिन तब देखी थी जबकि मुझे अपने पैसेंजर से निजात मिल गई थी। लेकिन उन्होंने मुझे जबरन थाम लिया था और मेरी ठुकाई की थी। ओह, तब मुझे बताना पड़ा था कि मैंने अपने पैसेंजर को कहां छोड़ा था। कहां छोड़ा था? होटल पैरामाउंट के सामने। क्या तुमने उसे होटल में दाखिल होते देखा था? नहीं, वो लेकिन दौड़कर होटल के सामने के ड्राइववे में दाखिल होते देखा था। उधर तो आगे होटल ही था बाप। हुलिया, उन दो आदमियों का हुलिया बोलो। वो दोनों सूरत से ही मवाली लगते थे साहब। एक का सिर अधगंजा था और दूसरे के कंधों तक लंबे बाल थे। लगता था जैसे एक के बालों की कसर दूसरा पूरी कर रहा हो। अधगंजे का मुंह, गला, गर्दन यूं सुर्ख हुए थे जैसे झुलस गए हों। उसने उन जगहों पर कोई मलहम सी मली हुई मालूम होती थी।
तत्काल शोभना का हाथ धर्मेश के कंधे पर पड़ा और उसने कसकर कंधा दबाया। धर्मेश ने उसका हाथ थपथपाते हुए सहमति में सिर हिलाया। क्या अपनी ठुकाई की रिपोर्ट तुमने पुलिस में की थी? धर्मेश ने पूछा। नहीं। क्यों? पंगे का काम था बाप। उन मवालियों के पास गन थी। मेरा ऐसा करने पर मेरी खबर लेने वो फिर वापस आ सकते थे। मेरा कोई खास नुकसान नहीं हुआ था, इसलिए मैंने खामोश रहना ही मुनासिब समझा था। अच्छा, उनकी कार कैसी थी? काले रंग की फिएट थी। पिछला बम्पर पिचका हुआ था। एक हेडलाइट की हाई बीम नहीं जलती थी। और नंबर? नंबर नहीं देख सका था। अच्छा, कोई और बात? उसने इंकार में सिर हिलाया। पैसेंजर के पास सामान क्या था? सिर्फ एक हवाई जहाज के मुसाफिरों जैसा छोटा सा हैंडबैग था। और उसमें क्या था? मेरे को कैसे मालूम होगा बाप? शायद उसने तुम्हारे सामने बैग खोला हो। खोला तो था एक बार। अच्छा, पर मैं क्या देखा? कुछ भी नहीं। मैं तो आगे इधर ड्राइवर की सीट पर था, वो पिच्छू पैसेंजर सीट पर था। मैं बैग के भीतर कैसे झांक सकता था? भीतर तो नहीं झांक सकते थे, लेकिन शायद उसने तुम्हारी निगाह के सामने कुछ निकाला हो या कुछ रखा हो। निकाला था, निकालकर वापस रखा था। मैं रियर व्यू मिरर में से देखा। क्या निकाला था, क्या रखा था? डबल रोटी जैसी कोई चीज थी। डबल रोटी थी नहीं शायद डबल रोटी, पर वैसे साइज, वैसे शक्ल। हम्म, बैग के सामान का वैसे ही कोई अंदाजा, जो कि बैग उठाकर चलने के ढंग से हो जाता है। उसमें कोई भारी सामान था या हल्का सामान था? मेरा तो अंदाजा ये है बाप कि उसमें सामान ही नहीं था। मेरा मतलब है सिवाय उस डबल रोटी जैसी चीज के, जो कि उसके उसको बैग से निकालने रखने के ढंग से साफ मालूम पड़ता था कि वजनी नहीं थी। वो बैग आजू बाजू से पिचका हुआ था और पैसेंजर के उसे उठाने के ढंग से मेरे को तो लगा था कि उसमें कुछ भी नहीं था। फिर बोलता है सिवाय उस डबल रोटी के। कुछ तो और जरूर होगा बैग में। होगा तो मेरे को मालूम नहीं, मैं और कुछ नहीं देखा। हम्म, चलो। किधर बाप? उस बार की तरफ जिस पर तुम्हारे पैसेंजर ने रास्ते में जर्नी ब्रेक की थी। बाप, वो वहां टिका नहीं था। उसने उधर से सिर्फ फोन लगाया था और वापस कार में आ बैठा था।
कोई बात नहीं, फिर भी चलो। और टैक्सी आगे बढ़ी। थोड़ी देर बाद उसकी रफ्तार कम हुई। वो उधर सामने वो बार है बाप, वो बोला। धर्मेश ने सहमति में सिर हिलाया। टैक्सी बार के सामने पहुंची तो एकाएक ड्राइवर के मुंह से एक सिसकारी निकली। क्या हुआ? धर्मेश बोला। कुछ गड़बड़, ड्राइवर बोला, वो देखो। धर्मेश ने कार की तरफ सिर उठाया तो उसने सामने लोगों की भीड़ जमा पाई। भीड़ में दो तीन वर्दीधारी पुलिस वाले भी दिखाई दे रहे थे। उसके देखते ही देखते एक एम्बुलेंस वहां से हिली और फिर अपना सायरन बजाती सड़क पर दौड़ चली। तुम टैक्सी में ही बैठो, धर्मेश टैक्सी का दरवाजा खोलता हुआ बोला। मैं मालूम करता हूं कि क्या माजरा है। शोभना ने सहमति में सिर हिलाया। धर्मेश लंबे डग भरता भीड़ के करीब पहुंचा। उसने नोट किया कि वहां मौजूद पुलिसियों में सब इंस्पेक्टर दिलीप डोलस या ऐसा कोई पुलिसिया नहीं था जिसे कि उसने थाने में देखा हो। वो पुलिस वाले किसी नजदीकी चौकी से आए हो सकते थे। क्या हुआ? उसने एक व्यक्ति से पूछा। फौजदारी हो गई, जवाब मिला। क्या फौजदारी हो गई? दिन दिहाड़े फौजदारी हो गई। क्या जमाना आ गया है? कोई कायदा कानून तो जैसे मुल्क में रहा ही नहीं। गुंडा राज हो गया है हर जगह। अरे हुआ क्या है? दो मवाली आए और आकर बार के मालिक को धुन के रख दिया। बाप पर और ऑफिस में खूब तोड़फोड़ मचाई और भाग गए। कोई दखल अंदाज नहीं हुआ क्या? था ही कोई नहीं यहां। उस वक्त अभी बार खुलने का टाइम कहां हुआ था। बस सिर्फ मालिक ही खुद बारमैन की ड्यूटी भुगताता बार पर खड़ा गिलास चमका रहा था, जबकि वो मवाली यहां पहुंचे थे। कहते हैं हथियार बंद थे। खूब गलाटा मचाया कमीनों ने, बोतलें तोड़ दी, दराज निकाल निकाल कर बाहर फेंक दिए। पता नहीं किस चीज की तलाश थी उन्हें, जो नहीं मिली तो मालिक को धुन दिया। बेचारे को अभी अभी एम्बुलेंस पर लाद कर अस्पताल लेके गए हैं। कुछ पता नहीं लगा कि क्या चाहते थे वो। नहीं, मालिक बेहोश है, अस्पताल में उसे होश आएगा तो ही कुछ पता चलेगा। पता नहीं होश आएगा भी या नहीं। ओ, बहुत पीटा कमीनों ने बेचारे को, सब मुंह सिर फूटा पड़ा था। बेचारा कई दिनों में भी उठकर अपने पैरों पर खड़ा हो पाया तो खुशकिस्मत होगा।
ओहो, वो वापस अपनी टैक्सी में लौटा। क्या हुआ? ड्राइवर उत्सुक भाव से बोला। मारपीट, धर्मेश बोला। दो मवालियों ने मालिक को पीट दिया। वही होंगे साहब। हाँ, ऐसे ही जान पड़ता है। अब मैं क्या आगे बढ़ूं? यहां से तो बस तुम होटल पैरामाउंट ही लेकर गए ना अपने पैसेंजर को। हाँ बाप, फिर वापस चलो। ड्राइवर की भवें उठी। उधर बस स्टैंड पर हमारी कार खड़ी है। ओ, टैक्सी वापस बस स्टैंड पर पहुंची। धर्मेश ने उसका भाड़ा चुकता किया और फिर बोला, मेरी एक राय है तुम्हारे लिए। बोलो बाप, ड्राइवर अदब से बोला। एक दो दिन के लिए अपने इस पक्के स्टैंड से टैक्सी ऑपरेट करना बंद कर दो। अभी ही यहां से कूच कर जाओ। और अच्छा ये होगा कि एक दो दिन टैक्सी चलाओ ही नहीं, खामोशी से घर पर बैठो। क्यों बाप? वो सस्पेंस भरे स्वर में बोला। कहना मानो, समझ लो इसी में तुम्हारी भलाई है। सीधे घर जाओ, कहीं से कोई पैसेंजर नहीं बिठाना, ना यहां से ना रास्ते से। घर पर समझना एक दो दिन का पूरा वक्त बीवी बच्चों को दिया, ठीक है ना? चेहरे पर गहन असमंजस के भाव लिए ड्राइवर ने जल्दी से सहमति में सिर हिलाया। यूं शोभना बोली, दो दिन चैन से अपनी गृहस्थी में बैठोगे तो हो सकता है कोई और ऐसी बात याद आ जाए जो कि तुमने अभी हमें नहीं बताई है। हाँ, धर्मेश भी बोला, ऐसा हो तो स्वागत के रूम नंबर ग्यारह में फोन लगाना, तब शायद तुम्हारे खाली गए वक्त की भी तुम्हें कोई उजरत मिल जाए। ऐसा क्या बाप? हाँ ठीक है, मैं सोचेगा। बढ़िया। पिछली रात वाली ही संकरी गली में उसके दहाने पर काली फिएट खड़ी थी। अब हम यहां क्यों हैं? गोत मारे बोला। थोबड़ा बंद रख, भंवरलाल भुन भुनाया। इसे कहते हैं कुम्हार का गुस्सा गधे पर। गधा तो तू बरोबर है गोत मारे। सारी पिछली रात ठीक से गाड़ी चलाई होती तो ये नौबत नहीं आती। पांच मिनट, सिर्फ पांच मिनट के लिए वो टैक्सी हमारी निगाहों से ओझल हो गई और उतने में वो हरामी, वो महाचिलाक पाटिल अपना करतब दिखा गया। उतने में ही पता नहीं कहाँ माल को गर्क करने में कामयाब हो गया वो। बार में नहीं, होटल में नहीं, टैक्सी में नहीं, कहीं भी नहीं। तौबा, भाई सुनेगा तो क्या कहेगा? क्या कहेगा? कहेगा क्या, कुछ करेगा। क्या करेगा? गोली मार देगा हम दोनों को।
गोतमारे के शरीर ने जोर से झुरझुरी ली। मैं क्या किया? वो बोला। तेरे को मालूम। मैं कुछ नहीं किया। भाई को बताना। तू भी तो बताना कि मैं कुछ नहीं किया। अच्छा, तेरे लिए झूठ बोलूं? साले, हर जगह तेरी वजह से पंगा हुआ। कोई काम ठीक से नहीं कर सकता। तू तो कर सकता है ना, तू ही कोई करतब कर जिससे हम भाई के कहर से बच सके। मैं तो कर ही रहा हूं साले, तेरे लिए नहीं, अपने लिए कर रहा हूं। अभी पीछे बार पर किया, उससे पहले होटल में किया, इधर भी कुछ करेगा। ड्राइवर को आने दे, फिर देखना क्या होता है। देखा, दो बार देखा पहले ही। क्या बकता है? कल जब वो टैक्सी पर सवार हुआ था तो मैं तभी उसको थामने को बोला तो नक्की बोला। बोला ड्राइवर का लफड़ा नहीं मांगता, बोला गवाह नहीं मांगता, अब नहीं है गवाह। थोबड़ा बंद कर। क्यों थोबड़ा बंद करूं? साला खुद किसी काबिल नहीं, मेरे को डराता है, धमकाता है, भाई की होल देता है। गोत मारे, भंवरलाल तनिक नम्र स्वर में बोला, हम आपस में लड़ते रहेंगे तो कुछ भी नहीं होगा। तू हर गलती का जिम्मेदार मुझे ठहराना बंद नहीं करेगा तो झगड़ा तो होगा ही होगा। अच्छा बाप, मैं सॉरी बोला, हम दोनों एक टीम, एक की गलती का दूसरा भी जिम्मेदार, अब राजी? गोतमारे ने उत्तर नहीं दिया। उसने बुन बुनाते हुए जेब से एक ट्यूब निकाली और उसमें से मलहम निकालकर अपने चेहरे और गले पर मली। मुझे उम्मीद नहीं, फिर वो बोला कि माल ड्राइवर के पास होगा। जब वो और कहीं नहीं है, भंवरलाल बड़े सब्र से अपने गुस्से को काबू करता हुआ बोला, तो और कहां होगा? कल जब हमने उसको थामा था तो माल उसके पास नहीं था। हमें क्या पता नहीं था, हमने उसे थामा था ये मालूम करने के लिए कि उसने अपने पैसेंजर को कहां उतारा था, ना कि ये मालूम करने के लिए कि माल उसके पास था या नहीं। ऐसी कोई कोशिश तो हमने की ही नहीं थी। तब क्या तू सपने में भी सोच सकता था कि इतना कीमती माल पाटिल एक अनजान टैक्सी ड्राइवर के हवाले कर देगा? मैं तो अब भी नहीं सोच सकता। अब ऐसा सोचना जरूरी है क्योंकि बाकी तमाम सोच फेल हो चुकी है। माल जब कहीं नहीं है तो वहां क्यों नहीं हो सकता जहां कि हम पहले समझते थे कि वो नहीं हो सकता था। गोतमारे से जवाब देते नहीं बना। ऊपर से हो सकता है वो टैक्सी ड्राइवर उसके लिए अनजान ना हो। मैं पहले ही बोला कि पाटिल एक बार पहले भी चिपलन आ चुका था, वो अपने पिछले फेरे से उस ड्राइवर का वाकिफकार हो सकता था।
गोतमारे के चेहरे पर आश्वासन के भाव नहीं आए। अरे मेरे भाई, जब तमाम रास्ते आसमा लिए तो फिर ये एक रास्ता आसमा लेने में भी क्या वांदा है? ऐसा तो कोई वांदा नहीं, गोतमारे कठिन स्वर में बोला। तो फिर बात खत्म, तो फिर चैन से बैठ। वो ड्राइवर इधर आएगा क्या? क्यों नहीं आएगा? अभी उसके जोड़ीदार ड्राइवर लोग बोले थे कि नहीं बोले थे कि ये उस ड्राइवर शकील का पक्का अड्डा है, वो देर सवेर इधर ही लौट के आएगा। आ गया, एकाएक गोतमारे उत्तेजित स्वर में बोला। अपने अड्डे पर ही पैसेंजर उतार रहा है। देखा, भंवरलाल विजेता के से स्वर में बोला। भिड़ू, वो बाई, गोतमारे बोला। कौन सी बाई? जो उस पैसेंजर के साथ शकील की टैक्सी से उतरी। क्या हुआ उसे? मुझे दादर वाली बाई मालूम पड़ती है, जिसने तेरा थोबड़ा झुलसाया। हाँ वही। माथा फिरेला है उसका, इधर क्या काम? पण क्या पण? अरे इतने फासले से सारी फैंसी बाइयां एक ही जैसी लगती हैं। पण दिमाग मत चाट, असल काम की तरफ तवज्जो रख। गोतमारे भुन भुनाता हुआ चुप हो गया। टैक्सी जा रही है, भंवरलाल बोला। अब कोई आके सीटी बजाएगा, झंडी हिलाएगा तो तू यहां से हिलेगा क्या? गोतमारे ने तत्काल फिएट को स्टार्ट किया और उसे संकरी गली से बाहर निकाला। अब क्या इरादा है? उसने पूछा। ये भी कोई पूछने की बात है, भंवरलाल बोला। कहीं रास्ते में साले ड्राइवर को थामते हैं। वो कल रात से हमारी सूरतें पहचानता है। तो क्या वांदा है? वो मुंह फाड़ेगा। किधर से फाड़ेगा? मुर्दे कहीं बोलते हैं क्या? गोतमारे हड़बड़ाकर चुप हो गया। फिएट तब तक सड़क पर पहुंच चुकी टैक्सी के पीछे दौड़ चली। वो थाने पहुंचे। सब इंस्पेक्टर डोलस तब तक वहां लौट आया हुआ था। सॉरी, उन्हें देखते ही वो तत्काल बोला, मुझे एकाएक उठ के जाना पड़ गया था। कोई बात नहीं, धर्मेश बोला। विराजिए। दोनों उसके सामने बैठ गए। ठंडी कोठी में क्या देखा? सब इंस्पेक्टर उत्सुक भाव से बोला। लाश मिस्टर जामवंत राव पाटिल की है, शोभना गंभीरता से बोली। इसमें शक की कोई गुंजाइश नहीं।
आई सी। सब इंस्पेक्टर एक क्षण ठिठका और फिर बोला, कितने अफसोस की बात है कि लाश की शिनाख्त तो हुई, लेकिन उसकी बाबत हमारी जानकारी में फिर भी कोई इजाफा नहीं हुआ। कितने अफसोस की बात है कि आप मिस्टर पाटिल को जानते हुए भी कुछ नहीं जानती। शोभना खामोश रही। ऊपर से ये इत्तेफाक भी कोई कम हैरान करने वाला नहीं कि इतने बड़े हिंदुस्तान में जब जिस शहर में मकतूल की लाश पाई गई, तब ऐन उसी शहर में पिछली रात को आपकी कार बिगड़ी और आज लाश की शिनाख्त करने के लिए जैसे आप खुदाई मदद के तौर पर थाने में पधारी। आप कहना क्या चाहते हैं? शोभना तीखे स्वर में बोली। सिवाय इसके कुछ नहीं कि जितना आप जानती हैं उससे कम, बहुत कम आप पुलिस को पास ऑन कर रही हैं। ऐसी कोई बात नहीं। होती तो क्या आप अपनी जुबानी कबूल करती? हमें कोई बात छुपाने में क्या फायदा है? हमारी नीयत में कोई खोट होती तो हम क्यों खुद ब खुद यहां हाजिर हुए होते? कोई तो वजह होगी। वही वजह है जो प्रत्यक्ष है, धर्मेश बोला। जिम्मेदार नागरिकों ने जिम्मेदारी से अपना फर्ज निभाया है। चलिए ऐसे ही सही। अब हमारे लिए क्या हुक्म है? शोभना ने पूछा। लाश आपको सौंपी जा सकती है या नहीं, इस बाबत मुझे अपने उच्च अधिकारी से, जो कि सर्कल इंस्पेक्टर है, मशवरा करना पड़ेगा। फिर अभी लाश का पोस्टमार्टम भी होना है। आप लोग कल तक यहां रुक सकते हैं क्या? शोभना की धर्मेश से निगाह मिली। धर्मेश ने हौले से सहमति में सिर हिलाया। ठीक है, शोभना बोली, हम होटल स्वागत में हैं। गुड, मैं आपसे कांटेक्ट करूंगा। हम भी करेंगे। Thank you. और दोनों वहां से बाहर निकल आए। अब क्या करें? शोभना बोली। अब थोड़ा रिस्क लेने का इरादा है। कैसे? धर्मेश ने बताया। धर्मेश बड़े रौब से चलता हुआ होटल पैरामाउंट के रिसेप्शन पर पहुंचा। दिलीप डोलस, वो बोला, सब इंस्पेक्टर लोकल थाने से। किधर है? वो तो उसके रौब से थर्राता रिसेप्शनिस्ट जल्दी से बोला, वो तो चले गए सर। कहां चले गए? वापस थाने, तफ्तीश मुकम्मल करके। मैंने उन्हें यहां रुकने के लिए कहा था। आ, आपकी तारीफ सर। मैं CID ऑफिसर हूं, हेडक्वार्टर से आया हूं।
CID ऑफिसर, हेडक्वार्टर, मैं मैनेजर साहब को खबर करता हूँ। रिसेप्शन के पीछे से निकलकर वो दौड़ता हुआ एक बंद दरवाजे पर पहुंचा जिस पर मैनेजर लिखा था। वो लौटा तो एक सूट बूट धारी भारी भरकम आदमी उसके साथ था, जो कि चलते वक्त ड्रम की तरह लुढ़कता मालूम होता था। Welcome, वो करीब आकर बोला, मैं मैनेजर हूं। धर्मेश ने बड़ी संजीदगी से सहमति में सिर हिलाया। डोलत साहब तो चले गए। अभी मालूम हुआ उन्हें नहीं जाना चाहिए था, मेरे पहुंचने तक यहां रुकना चाहिए था ताकि वारदात की बाबत बयान मेरे सामने होता। अब आपके आदमी को सब कुछ फिर से दोहराना पड़ेगा। नो प्रॉब्लम सर, वो रात वाला रिसेप्शनिस्ट अभी यहीं है। आप मेरे कमरे में चल के बैठिए, मैं उसकी तलाश करवाता हूं। ओके। धर्मेश मैनेजर के सुसज्जित ऑफिस में जा बैठा। वहां अपनी नर्वसनेस पर पर्दा डालने के लिए उसने एक सिगरेट सुलगा लिया। मैनेजर वापस लौटा तो उसके साथ एक नौजवान था। मैनेजर अपनी एग्जीक्यूटिव चेयर पर ढेर हो गया। नौजवान बड़े अदब से मेज के पहलू में खड़ा रहा। ये शुक्ला है, मैनेजर बोला, जो कि रिसेप्शन के नाइट ड्यूटी पर था। क्या हुआ था? धर्मेश दबंग स्वर में बोला। सर, सुबह सवेरे का वक्त था, शुक्ला बोला। अभी पौ भी नहीं फटी थी जबकि वो दो मवाली रिसेप्शन पर पहुंचे थे। दो मवाली? जी हाँ। तब तुम्हें क्या पता था कि वो मवाली थे? सर, बाद में तो पता लगा ना, जबकि उन्होंने वो हरकत की। ठीक है, उनमें से एक सिर से अधगंजा था और दूसरे के कंधों तक आने वाले लंबे बाल थे और अधगंजे का मुंह झुलसा हुआ था। ये क्या आपको मालूम है सर? शुक्ला हैरानी से बोला। वो दोनों बहुत खतरनाक गैंगस्टर हैं, दहशतगर्द हैं। हमें एक अरसे से उनकी तलाश है। उन्हीं की फिराक में मैं पूना से चल के यहां आया हूं। ओ। मैनेजर भी अब पर्याप्त प्रभावित दिखाई दे रहा था। आगे बढ़ो, धर्मेश बोला। सर, लंबे बालों वाले ने आते ही मुझसे सवाल किया कि क्या मैं रात से ही रिसेप्शन की ड्यूटी पर था। मैंने हामी भरी तो लंबे बालों वाला पूछने लगा कि होटल में आने वालों का कीमती सामान कहाँ रखा जाता था। मैंने बताया कि पिछले कमरे में मौजूद एक सेफ में रखा जाता था।
वो सेफ की चाबियों की बाबत सवाल करने लगा। तब मेरा माथा ठनका। तब मैंने ये भी नोट किया कि अधगंजे के शर्ट फ्रंट पर खून के छींटे दिखाई दे रहे थे। मैंने उस बाबत सवाल किया तो जवाब दूसरे ने दिया कि उसके साथी की नक्सीर फूट गई थी। उसने फिर सेफ की बाबत सवाल किया तो मैं बोला, मैं नाइट मैनेजर को खबर करता हूँ। तभी लंबे बालों वाले ने मेरे पर रिवॉल्वर तान दी। मेरे छक्के छूट गए। वो बोला, मैं सेफ खोलूं, नहीं तो वो मुझे शूट कर देगा। मरता क्या ना करता के अंदाज से मैंने सेफ खोली। वहां से क्या चुराया उन्होंने? कुछ भी नहीं। क्या कुछ भी नहीं? कतई कुछ नहीं सर। अलबत्ता सेफ में मौजूद हर चीज उन्होंने वहां से निकाल निकाल कर कमरे के फर्श पर छितरा दी थी। यानी कि उन्हें किसी खास चीज की तलाश थी। ऐसा ही मालूम पड़ता था सर। खास भी और कीमती भी, जो कि उनकी निगाह में होटल की मजबूत सेफ में ही महफूज रखी जा सकती थी। जी हाँ। फिर फिर रिवॉल्वर वाले ने उसकी मूठ का प्रहार मेरी खोपड़ी पर किया, जिससे कि मैं फौरन बेहोश होकर गिर पड़ा। जब तक मुझे होश आया तब तक वो यहां से जा चुके थे। क्या रिसेप्शन ड्यूटी पर तुम अकेले थे? साथ में एक बेल बॉय था सर। और इस वारदात के वक्त वो कहाँ था? वो वो टॉयलेट में था सर। टॉयलेट में था या? मैनेजर तीखे स्वर में बोला, तुम दोनों की मिली भगत से कहीं सोया पड़ा था? टॉयलेट में था सर। मैनेजर के चेहरे पर विश्वास के भाव नहीं आए। You kindly pay attention to me, Dharmesh रूखे स्वर में बोला। यस सर, शुक्ला तत्पर स्वर में बोला। उन दोनों को दोबारा देखोगे तो पहचान लोगे? जी हाँ, फौरन, गोली की तरह, खास तौर से उस लंबे बालों वाले को जिसने मेरी खोपड़ी पर वार किया था। क्या तुमने पुलिस को भी उनका हुलिया बयान किया था? जी हाँ, मुकम्मल, बुरी बारीकी से। तब धर्मेश ने अंधेरे में तेज छोड़ा। जॉन वॉकर का क्या किस्सा है? वो बोला। जॉन वॉकर? हाँ, वो इंडो नेपाल एयरलाइंस के रीजनल डायरेक्टर। हाँ वही सही, क्या किस्सा है? उनकी यहाँ रिजर्वेशन है सर, वो सुबह आने वाले थे, लेकिन मुझे मालूम हुआ है कि वो अभी तक यहाँ नहीं पहुंचे हैं।
रिजर्वेशन उन्होंने खुद करवाई थी क्या? जी नहीं, उनके सेंट्रल ऑफिस से फोन आया था। वो कहाँ हुआ? ये ये तो मैंने पूछा नहीं था। चिपलन में तो एयरपोर्ट ही नहीं है। लेकिन ट्रैवल एजेंट बहुत है सर, इस होटल में ही दो हैं। लेकिन उसने सेंट्रल ऑफिस कहा, राइट? यस सर, जो कि यहां चिपलन में नहीं हो सकता, मुंबई में होगा, मैनेजर बोला। हम्म, धर्मेश बोला, तो इन जॉन वॉकर साहब के लिए यहां कमरा बुक है क्या? कॉटेज सर, शुक्ला उत्साह से बोला, cottage number five, deluxe, the very best. लेकिन कॉटेज को ऑक्यूपाई करने के लिए वॉकर साहब अभी पहुंचे नहीं हैं। लेकिन पहुंचेंगे जरूर, क्योंकि उनका रिजर्वेशन है। और भी वजह है? और क्या वजह है? कल रात कोई उनके लिए यहां एक पैकेट छोड़ के गया था। उसे वॉकर साहब की यहां आमद का यकीन था, तभी उसने ऐसा किया। कैसा पैकेट? वो एक मामूली पैकेट था जो मैंने कल रात वॉकर साहब के मेल बॉक्स में डाल दिया था। वो अभी भी वही होगा। पैकेट कब पहुंचा था यहां? कल रात साढ़े बारह बजे के करीब। लाने वाला कौन था? कोई वाकिफकार ही होगा वॉकर साहब का। नाम? नाम तो उसने बताया नहीं था। पैकेट पर लिखा होगा। पैकेट पर सिर्फ पाने वाले का, वॉकर साहब का नाम लिखा था, मैंने देखा था। क्या पैकेट लाने वाला ब्राउन सूट पहने था? सिर पर ब्राउन फेल्ट हैट लगाए था? जी हां, आप उसे जानते हैं सर। उसका हुलिया बोलो। उसने अपना हैट अपने माथे पर बहुत नीचे तक झुकाया हुआ था, इसलिए मैं ठीक से उसकी सूरत नहीं देख सका था। फिर भी कोशिश करो। शुक्ला ने आधा पौना हुलिया बोला। धर्मेश के चेहरे पर असंतोष के भाव आए। I can not do any better sir, Shukla खेदपूर्ण स्वर में बोला। You can. मैंने बहुत थोड़े अरसे के लिए उस शख्स की सूरत देखी थी सर, और फिर मेरी पूरी तवज्जो भी उसकी तरफ नहीं थी। फिर वो hat. Still you can sir. मैं तुम्हें एक तस्वीर दिखाता हूं। धर्मेश ने जेब से मुड़ी हुई पोलेरॉइड तस्वीर निकालकर उसके सामने की। ये तो तत्काल शुक्ला के मुंह से निकला, वही है।
ऐसे ही हम CID वाले नहीं हैं। तस्वीर वापस जेब में रखता धर्मेश गर्व से बोला, काम करते हैं, थाने में बैठकर कुर्सी नहीं तोड़ते। मैनेजर पर उस बात का पर्याप्त रौब पड़ा। उसका सिर अपने आप ही सहमति में हिलने लगा। जिस वक्त धर्मेश बोला, उस शख्स ने वो पैकेट तुम्हें सौंपा था, उस वक्त तुम दोनों के करीब कोई था क्या? जी नहीं, शुक्ला बोला, कोई नहीं था। यानी कि किसी ने उसे वो पैकेट तुम्हें सौंपते नहीं देखा था? नहीं देखा था। और तुमने उस पैकेट को कॉटेज नंबर फाइव के मेल बॉक्स में, जहां की उसकी चाबी भी मौजूद होती है, डाल दिया था? जी हां। होटलों में ऐसा ही दस्तूर होता है, मैनेजर बोला। यूं जब मेहमान चाबी मांगता है तो उसकी डाक या कोई संदेशा उसे अपने आप हासिल हो जाता है, भले ही पहले रिसेप्शन क्लर्क ड्यूटी पर ना हो। I understand. जरा देखे तो वो पैकेट। मैनेजर ने शुक्ला को इशारा किया, जो बाहर जाकर पैकेट ले आया। धर्मेश ने पैकेट लेकर गौर से उसका मुआयना किया। वो एक मुश्किल से ढाई तीन सौ ग्राम वजन का ब्राउन पेपर से लिपटा, टेप से सील किया हुआ, सच में ही डबल रोटी जैसा मामूली पैकेट था, जिसमें करोड़ों का माल मौजूद होने की कतई कोई संभावना नहीं थी। जैसी वो पैकिंग थी, उससे तो लगता था कि तकरीबन वजन पैकिंग का ही था। उसने उसे खूब हिला डुलाकर कान के पास ले जाकर खड़काकर देखा, लेकिन उसकी कोई खूबी नुमाया नहीं हुई। इसका आप क्या करेंगे? वो पैकेट को वापस मेज पर डालता हुआ बोला। जब वॉकर साहब चेक इन करेंगे, मैनेजर बोला, उन्हें सौंप देंगे। अच्छा, फर्ज कीजिए वो नहीं आते तो? ऐसा क्यों कर होगा सर, उनकी रिजर्वेशन है। फिर भी वो शख्स भी वापस लौट सकता है जो कि पैकेट देकर गया था, ये जानने के लिए कि वो डिलीवर हुआ था या नहीं। आई सी। धर्मेश एकाएक उठ खड़ा हुआ। सहयोग का शुक्रिया मैनेजर साहब, और तुम्हारा भी मिस्टर शुक्ला, नमस्ते। दोनों को मुस्कुराता सिर नवाता छोड़कर धर्मेश वहां से रुखसत हो गया। वो होटल से बाहर निकला। होटल के पहलू में ही एक एसटीडी बूथ था। उसने वहां से मुंबई की टेलीफोन डायरेक्टरी हासिल की और उसमें इंडो नेपाल एयरलाइंस की एंट्री तलाश की। एंट्री के आगे दर्ज फोन नंबर पर उसने एसटीडी लगाई। आगे बात हुई तो नई ही बात सामने आई।
इंडो नेपाल एयरलाइंस में ना जॉन वॉकर नाम का कोई अधिकारी था, ना उनके यहाँ रीजनल डायरेक्टर की कोई पोस्ट होती थी और ना उनके यहाँ से चिपलन के होटल पैरामाउंट में कोई कॉल की गई थी। वहां किसी को होटल पैरामाउंट की तो क्या खबर होती। यही खबर नहीं थी कि चिपलन क्या बला थी और वो जगह कहाँ पाई जाती थी। होटल में थोड़ी ही दूर सड़क पर उनकी कार खड़ी थी, जिसके पिछली सीट पर बोर होती पहलू बदलती शोभना मौजूद थी। धर्मेश दरवाजा खोलकर उसकी बगल में जा बैठा। क्या हुआ? वो उत्सुक भाव से बोली। हमारे मवाली दोस्तों का फेरा यहां भी लग चुका है, धर्मेश बोला। परेड ग्राउंड में पाटिल का काम करने के बाद लगता है वो सीधे यहीं पहुंचे थे। क्यों? क्या ये भी कोई पूछने की बात है? जाहिर है कि माल की तलाश में उन्हें मालूम था पाटिल कल रात होटल में गया था। माल उसके पास से बरामद नहीं हुआ तो उन्हें होटल का ख्याल आया। अब माल क्योंकि कीमती था और कीमती माल महफूज जगह पर ही रखा जाता था, इसलिए उन्होंने जबरन होटल की सेफ खुलवाई, लेकिन माल वहां नहीं था। यानी कि पाटिल साहब ने उन्हें गुमराह किया। मुझे नहीं लगता कि वो पाटिल की जुबान खुलवा पाए थे। ऐसा हुआ होता तो उन्हें पैकेट की खबर होती, जॉन वॉकर के नाम ही खबर होती, जिसके लिए कि वो पैकेट रिसेप्शन पर पाटिल ने छोड़ा था। पाटिल तो जरूर उन्हें बिना कुछ बताए मर गया था। तो फिर उन्हें होटल पैरामाउंट की सूझ कैसे लगी? उस टैक्सी ड्राइवर शकील की वजह से, जिसकी ठुकाई करके उन्होंने जाना था कि उसने अपनी सवारी को कहां उतारा था। किसी और तरीके से भी उन्हें पाटिल का रिश्ता होटल से जुड़ा लगता होगा। कोई बड़ी बात नहीं कि पाटिल उनकी पकड़ाई में होटल से बाहर कदम रखते वक्त ही आया हो। आई सी। वो दोनों खड़ दिमाग मवाली हैं। उनकी निगाह में क्योंकि कीमती माल का अक्स था, इसलिए वो कूदकर इस नतीजे पर पहुंच गए थे कि वो होटल की सेफ में ही हो सकता था, जबकि पैकेट उनकी मौजूदगी में भी रिसेप्शन के एक पिजन होल में पड़ा था। दूसरी बार तुमने किसी पैकेट का नाम लिया? शोभना ने पूछा। कौन सा पैकेट? कैसा पैकेट? बताया तो वो पैकेट जो कि पिछली रात पाटिल ने होटल में किसी जॉन वॉकर के नाम छोड़ा था।
उसने वहां कोई पैकेट छोड़ा था? हाँ, जो कि अभी भी रिसेप्शन के पीछे बने पिजन होल्स में से एक में पड़ा है। और जॉन वॉकर कौन? कोई नहीं, वो एक फर्जी नाम है जिसका कोई वजूद नहीं। लगता है वो नाम पाटिल के ही दिमाग की उपज था और उसने उसे इसलिए डॉन पेड्रो की रसीद के पीछे दर्ज कर लिया था ताकि बाद में खुद उसे ही वो फर्जी नाम भूल नहीं जाता। फर्जी नाम क्यों? ताकि वो पैकेट को होटल में छोड़ पाता जो कि उससे छिन सकता था। मेरे ख्याल से उसने खुद ही पहले होटल फोन करके जॉन वॉकर के लिए रिजर्वेशन करवाई और फिर उससे मिलने वहां पहुंच गया। जॉन वॉकर असल में तो कोई था ही नहीं, इसलिए उसका वहां छोड़ा पैकेट उसे डिलीवर हो ही नहीं सकता था। पाटिल जब खतरा सिल से टल गया पाता तो वापस होटल पहुंचता। उसे मालूम होता कि वो पैकेट तो तब भी अनडिलीवर्ड वहां पड़ा था, तो वो खुद ही उसे क्लेम कर लेता। यानी कि शोभना उत्तेजित हो उठी, माल उस पैकेट में है क्या? खामखा जोश खाने की जरूरत नहीं, मैंने वो पैकेट देखा है, माल उसमें नहीं हो सकता। तो फिर क्या है उसमें? कुछ तो होगा जो पाटिल ने उसके सेफ्टी के लिए इतनी जहमत उठाई। कुछ तो जरूर होगा। क्या होगा ये पैकेट खोले बिना नहीं मालूम हो सकता। शोभना, हमें पैकेट हथियाना है और जल्दी हथियाना है। जल्दी किस लिए? क्योंकि परेड ग्राउंड से मिली लाश की खबर कभी भी फैल सकती है और होटल तक भी पहुंच सकती है, जो कि खुशकिस्मती से अभी तक नहीं पहुंची मालूम होती। होटल वालों को जब ये पता चलेगा कि जो शख्स पिछली रात वहां पैकेट छोड़कर गया था उसका कत्ल हो गया था, तो वो लोग वो पैकेट पुलिस को ही सौंपेंगे। ओह, लेकिन वो पैकेट हमें कैसे हासिल होगा? मेरे जहन में एक स्कीम है जिस पर हिम्मत दिखाओ तो तुम अमल कर सकती हो। क्या स्कीम है? होटल वालों को अभी भी मिस्टर जॉन वॉकर का इंतजार है। उन्हें अभी नहीं मालूम कि वो नाम फर्जी है और ऐसा कोई आदमी वहां नहीं पहुंचने वाला। हम इस बात को कैश कर सकते हैं। कैसे? धर्मेश ने बताया। एक टैक्सी होटल पैरामाउंट की मार्की में आकर रुकी। ड्राइवर जल्दी से बाहर निकला और उसने लपक कर उसका पिछला दरवाजा खोला। चमचम करती हुई ऐन विलायती मेम बनी शोभना उसमें से बाहर निकली। उस घड़ी वो एक लो कट का ब्लाउज और टाइट स्कर्ट पहने थी, आंखों पर गॉगल्स चढ़ाई थी और उसके लंबे रेशमी बाल एक बड़े स्टाइलिश विग के नीचे दबे हुए थे। विग भूरी रंगत वाले बालों का था और वो धर्मेश ने उसके लिए एक स्थानीय ब्यूटी पार्लर से मुहैया किया था।
हाई हील्स ठकठकाती वो होटल के प्रवेश द्वार की ओर बढ़ी। दरबान ने ठोक के सैल्यूट मारा। वो सीधे रिसेप्शन की ओर बढ़ी। उसके करीब आने से पहले ही रिसेप्शनिस्ट सावधान की मुद्रा में आ गया और बत्ती सी चमकाने लगा। मिस्टर वॉकर के लिए कॉटेज तैयार है क्या? वो अधिकारपूर्ण स्वर में बोली। यस मैडम, रिसेप्शनिस्ट बोला। Deluxe cottage number five, all ready for Mister John Walker as directed over telephone. Good. Mister Walker अभी नहीं आए, मुंबई से मेरे साथ ही चले थे, लेकिन रास्ते में उनका प्रोग्राम बदल गया। मोबाइल पर कॉल आ गई, जिसकी वजह से पूना जाना पड़ गया। वो शाम तक पहुंचेंगे। और आप? Mrs Walker, Mrs Elisa Walker. Oh, welcome madam. Reservation का वो अपना बैग खोलने का उपक्रम करती हुई बोली, क्या कोई डिपॉजिट करवाना है? No madam, not necessary, it's perfectly all right as such. Thank you. Key please. Receptionist ने कॉटेज नंबर फाइव के पिजन होल से चाबी बरामद की और साथ ही वहां पड़ा पैकेट भी उठाया। उसने दोनों चीजें शोभना के सामने रखी। ये क्या है? पैकेट की तरफ इशारा करती शोभना बड़ी अदा से बोली, मिस्टर वॉकर के लिए है, पिछली रात कोई छोड़ के गया। आई सी। उसने चाबियों और पैकेट उठा लिया। Okay, Mister Walker will get it, thank you. You are welcome madam. Cottage किधर है? बेल बॉय छोड़ के आता है मैडम। आपका लगेज? पिच्छू आएगा शाम को, मेरा हस्बैंड के साथ। Any problem? No, not at all. उसने जोर से काउंटर पर रखी घंटी बजाई और बोला, फ्रंट। तत्काल एक वर्दीधारी बेल बॉय रिसेप्शन पर पहुंचा। मैडम को कॉटेज नंबर फाइव में लेके जाओ। बेल बॉय का सिर सहमति में हिला। Thank you, शोभना मुस्कुराती हुई यूं झुककर बोली कि रिसेप्शनिस्ट को उसके वक्ष की घाटियों में झांकने का नयन सुख मिल पाता। रिसेप्शनिस्ट निहाल हो गया। धर्मेश होटल के पिछवाड़े की सड़क पर कार में बैठा सिगरेट फूंक रहा था, जबकि उसने पिछवाड़े का आयरन गेट ठेल कर शोभना को बाहर सड़क पर कदम रखते देखा। उसने सिगरेट फेंक दिया और हौले से कार का हॉर्न बजाया। शोभना का ध्यान कार की तरफ गया तो वो लंबे डग भरती उसकी ओर बढ़ी। वो करीब पहुंची तो धर्मेश ने परली तरफ का दरवाजा खोल दिया। वो कार में आ बैठी तो धर्मेश ने प्रश्न सूचक नेत्रों से उसकी तरफ देखा।
इजी, शोभना उसे पैकेट दिखाती प्रसन्न भाव से बोली। पैकेट की बाबत पूछना तक नहीं पड़ा, रिसेप्शनिस्ट ने खुद ही मेरे हवाले कर दिया। गुड, अब यहां से हिलो। धर्मेश ने सहमति में सिर हिलाते हुए कार आगे बढ़ाई। क्या रिसेप्शनिस्ट ने कोई शक किया? धर्मेश ने पूछा। कब करता, वो बोली, उसे तो मेरे गिरेबान में झांकने से ही फुर्सत नहीं थी। इस पोशाक में लगती भी तो तू एंड फिरंगी मेम है। वो हंसी। टैक्सी ड्राइवर ने ठीक ही कहा था। फिर वो बोला, लगता तो ये पैकेट डबल रोटी ही है। क्या मैं इसे खोलूं? ये भी कोई पूछने की बात है। शोभना ने ग्लोब कंपार्टमेंट में से एक पतली नोक वाला पेचकस बरामद किया और उसकी सहायता से पैकेट का ऊपरी रैपर उधेड़ा। भीतर से कार्डबोर्ड का एक डिब्बा बरामद हुआ। पेचकस की सहायता से उसने उसे भी खोला तो भीतर से एक और डिब्बा बरामद हुआ। पैकेट में, वो बोली, छोटे बड़े साइजों के डिब्बे ही तो पैक नहीं है क्या? ऐसा क्यों कर होगा? तुम भूल रही हो कि यही वो पैकेट है जिसके लिए पाटिल की जान गई। बार का मालिक अस्पताल पहुंचा। टैक्सी ड्राइवर की ठुकाई हुई और रिसेप्शनिस्ट की ठोक खोपड़ी ठकठका गई। ठीक कह रहे हो, इसे भी खोलो, जरूर हीरे होंगे इसमें। कैसे सूझा? वही बेशकीमती होते हैं और बहुत कम जगह घेरते हैं। जरूर इसमें हीरे होंगे, करोड़ों के। अब तुक्के लगाने का क्या फायदा? जो बात वैसे ही सामने आ जाने वाली है उसके बारे में क्या होगा या क्या नहीं होगा सोचने की क्या जरूरत है। हाँ, ये भी ठीक है। ये डिब्बा भी खोल। उसने खोला। इसमें तो रुई भरी है, वो बोली। पैकिंग में काम आती है, रुई हटा। उसने रुई को आजू बाजू हटाया तो एकाएक उसके मुंह से आतंक भरी चीख निकल गई। क्या हुआ? धर्मेश बौखलाकर बोला। स सांप। क्या? सांप। डिब्बा उसके हाथों से उछलकर उसके घुटने पर गिरा था और फिर वहां से नीचे कार के फर्श पर लुढ़क गया था। धर्मेश ने तत्काल कार रोकी और झुककर डिब्बा उठाया। मरा हुआ है, फिर वो बोला, बल्कि नकली है। नकली? हाँ, कपड़े का बना हुआ है। कपड़े का बना हुआ सांप? हे भगवान, मेरे तो प्राण ही निकल गए थे।
ऊपर से सांप की केंचुली असली चढ़ाई हुई है। नीली केंचुली? मैंने तो ऐसे चमकीले नीले रंग का सांप कभी नहीं देखा। देखा तो मैंने भी नहीं, लेकिन ब्लू कोबरा का नाम बहुत सुना है मैंने। दुर्लभ सांप बताया जाता है ये। क्या दुर्लभ? एक तो इसलिए क्योंकि ये बहुत कम किन्हीं खास जगहों पर ही पाया जाता है। दूसरे, इसके जहर में कोई खूबी बताते हैं। वो खूबी क्या है ये मुझे नहीं मालूम। सांप के जहर में क्या खूबी होगी? सिवाय इसके कि आम सांप के काटे आदमी की जान निकलने में थोड़ा वक्त लगता होगा। ये हाथ के हाथ ही खल्लास कर देता होगा। कैसे पता? शायद अब तक आतंक से मरी जा रही यो शोभना के स्वर में आशा का पुट आया। क्या पता इसमें हीरे हो। धर्मेश ने सांप को उल्टा पलटा तो पाया उसकी निचली तरफ पूरी लंबाई में बराबर फासले पर नीले धागे के टांके लगे हुए थे। उसने पेचकस खुद संभाला और तीन चार टांके उधेड़े। लकड़ी का बुरादा, वो मुंह बिगाड़ कर बोला, जो कि सांप को आकार देने के लिए भरा हुआ है। ओह, शोभना मायूसी से बोली। जिंदा सांप होता, धर्मेश सांप को वापस डिब्बे में रुई की तहों के बीच खोजता हुआ बोला, तो हम दोनों कब के कार में मरे पड़े होते। शोभना के शरीर ने जोर से झुरझुरी ली। एक नकली सांप के लिए, वो बोली, पाटिल साहब ने अपनी जान दे दी। हैरानी की बात है। नहीं, इसमें कोई भेद है, लेकिन दिखाई तो नहीं देता। कहीं कहीं ये पैकेट डुप्लीकेट तो नहीं? डुप्लीकेट? उन मवालियों को गुमराह करने के लिए? नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि ये अक्ल में आने वाली बात नहीं। अगर पाटिल ने अपने पीछे लगे उन मवालियों को गुमराह करने के लिए ही किसी डुप्लीकेट पैकेट का वजूद बनाना था, तो उसमें इतना फैंसी सांप रखने की क्या जरूरत थी? वो पैकेट में कोई छोटी मोटी ईंट रख सकता था, पुराने अखबार रख सकता था, कुछ भी रख सकता था, यहां तक कि डबल रोटी ही रख सकता था। ओ, और फिर सांप भी कोई ऐरा गहरा नहीं, खास किस्म का ब्लू कोबरा, जिसकी केंचुली ही आसानी से मिलनी मुहाल है। I think you are right. और फिर सौ बातों की एक बात यह है कि अगर ये पैकेट डुप्लीकेट है तो फिर असली कहाँ है?
शायद वो उन मवालियों के हाथ लग चुका हो। कैसे? कहां से? पाटिल साहब के पास से, उनको टॉर्चर करने के बाद। गुड। फिर होटल के सेफ पर हल्ला किस लिए? बार के मालिक पर हमला किस लिए? शोभना को कोई जवाब नहीं सूझा। अब क्या इरादा है? फिर उसने पूछा। फिलहाल तो होटल चलते हैं, भूख से दम निकल रहा है। ठीक है। धर्मेश ने सांप वाला डिब्बा लापरवाही से पिछली सीट पर उछाला और फिर कार को आगे बढ़ाया। होटल के कमरे के दरवाजे पर दस्तक पड़ी। शोभना उस घड़ी पलंग पर अधलेटी सी बैठी एक पत्रिका के पन्ने पलट रही थी और धर्मेश टीवी के आगे एक सोफे पर बैठा सिगरेट के कश लगा रहा था। सांप वाला पैकेट साइड टेबल पर उपेक्षित सा पड़ा था। वो दोनों कई बार उसका मुआयना कर चुके थे, लेकिन उसमें कोई विशेष, कोई असाधारण बात तलाश करने में नाकाम रहे थे। उस घड़ी पैकेट का मुंह खुला था और उसमें से सांप आधा बाहर लटका हुआ था। कम इन, धर्मेश उच्च स्वर में बोला। दरवाजा खुला। सब इंस्पेक्टर दिलीप डोलस ने भीतर कदम रखा। उसे देखकर शोभना तत्काल सीधी होकर बैठी और धर्मेश उठकर खड़ा हो गया। हेलो, सब इंस्पेक्टर जबरन मुस्कुराता हुआ बोला। आइए साहब, धर्मेश भी जबरन मुस्कुराया। तशरीफ रखिए। नहीं, कतई नहीं। क्या तफरी हो रही थी? टाइम पास हो रहा था। ये भी इसी कमरे में है। क्या आपको कोई ऐतराज? कतई नहीं, ये आजाद मुल्क है और आप दोनों ही बालिग हैं, क्या ऐतराज होगा? कैसे आना हुआ इंस्पेक्टर साहब? यूं ही इधर से गुजर रहा था, सोचा आप लोगों से मिलता चलूं, कुछ गपशप करता चलूं। शुक्रिया। वैसे एक बात और भी थी। कहिए। ये छोटा सा शहर है, खून खराबा मर्डर, वो भी डेलिब्रेट कोल्ड ब्लडेड मर्डर, यहाँ के आम वाकयात में शुमार नहीं। आप ये कहना चाहते हैं कि चिपलन में कभी कोई कत्ल की वारदात नहीं हुई? ऐसा तो मैं नहीं कहना चाहता। कत्ल की वारदात हो जाती है डेढ़ दो साल में एक बार। इंसानी फितरत तो अपना काला रंग गाहे बगाहे दिखाई जाती है, लेकिन एक ही दिन में तीन कत्ल। तीन? जी हाँ, ख्याल करके जिस्म में झुरझुरी दौड़ जाती है। लेकिन तीन कौन से? दो और कत्ल हो गए हैं।
एक तो वो बार का मालिक ही बिना होश में आए अस्पताल में दम तोड़ चुका है, जिस पर और जिसके बार पर दो मवालियों ने दिन दहाड़े हमला किया था। दूसरा एक टैक्सी ड्राइवर था। टट टैक्सी ड्राइवर शकील नाम का। दो घंटे पहले उसी की टैक्सी में से उसकी लाश बरामद हुई है। टैक्सी शहर की एक उजाड़ सड़क पर खड़ी थी। एक राहगीर की इत्तेफाक से ही भीतर नजर पड़ गई थी। उसी ने पुलिस को फोन किया। वो कैसे मरा? गोली खाकर। किसी ने बेचारे की कनपटी से रिवॉल्वर सटाई और गोली चला दी। भेजा खोपड़ी से बाहर। हौलनाक नजारा था। तौबा, उसे लूटने के लिए किसी ने उसका कत्ल कर दिया। लूटने के लिए ऐसा कौन बोला? मैं ही बोला। और भला क्यों उसका कत्ल हुआ होगा? वो गरीब टैक्सी ड्राइवर था। उसके पास लुटवाने के लिए कुछ नहीं रखा था। उसके अधिकार में जो सबसे कीमती चीज थी वो तो उसकी टैक्सी ही थी, लेकिन वो तो लाश के साथ सड़क पर लावारिस खड़ी थी। कमाल है, लेकिन बुरे हाल में। क्या लाश? नहीं, टैक्सी। आगे पीछे की दोनों सीटों के कुशन चाकू से काट दिए गए हुए थे। सीटें अपनी जगह से उखड़ी पड़ी थी। बोनेट खुला था, डिक्की खुली थी और उसमें रखी स्टेपनी के टायर ट्यूब की भी धज्जियां उड़ी हुई थी। चारों दरवाजों की भीतरी परत अंदर की तरफ से उखड़ी पड़ी थी। कहने का मतलब ये है कि टैक्सी को यूं उधेड़ा गया था कि अगर उन्हें सुई की भी तलाश होती तो वो उन मवालियों के हाथ जरूर लगी होती। किन मवालियों के हाथ? उन्हीं मवालियों के हाथ जिन्होंने बार के मालिक पर हमला किया था और होटल पैरामाउंट की सेफ जबरन खुलवाई थी। आपको जरूर कोई सबूत मिला होगा जिससे आप इस नतीजे पर पहुंचे होंगे कि उस टैक्सी ड्राइवर के कत्ल में भी उन्हीं मवालियों का हाथ था। सबूत तो बदकिस्मती से अभी कोई नहीं मिला, लेकिन हालात का इशारा सरासर इसी तरफ है। पिछले 24 घंटों से जो भीषण उत्पात इस खामोश शहर में मचा हुआ है, उसके पीछे किसी लोकल शख्स का हाथ नहीं हो सकता। और बाहरी शख्स आज की तारीख में यहाँ या वो दो मवाली हैं या या क्या? अब मैं अपनी जुबानी क्या कहूं, आप लोगों की शान में गुस्ताखी होगी। या हम हैं? बहुत समझदार हैं आप। जनाब, कत्ल हमारा कारोबार नहीं है। अगर हमारा उन कत्लों से कुछ लेना देना होता तो अभी तक हम यही नहीं टिके होते, गायब होते उन मवालियों की तरह।
आपको कैसे मालूम कि वो गायब है? क्या ये भी कोई कहने की बात है? वो आपके कब्जे में होते तो क्या आप यहाँ मौजूद होते और ऑल्टरनेट कातिलों के तौर पर हम दोनों की बाबत सोच रहे होते? आपकी खाम ख्याली है कि मैं ऐसा कुछ सोच रहा हूं। जानकर खुशी हुई इंस्पेक्टर साहब, लेकिन ये मैं फिर भी कहता हूं कि खून खराबे के इन वाकयात के दौरान आप लोगों का चिपलन में मौजूद होना एक खटकने वाला इत्तेफाक है। ये और भी खटकने वाला इत्तेफाक है कि जिस पहले शख्स का यहाँ कत्ल हुआ उससे आप लोग वाकिफ थे। वाकिफ क्या थे, उसकी शिनाख्त का जरिया ही आप लोग थे। इत्तेफाकों की ऐसी रेल पेल में एक ये इत्तेफाक भी कहीं पैबस्त हो सकता है कि आप उन दो मवालियों को भी जानते हैं। हम नहीं जानते इंस्पेक्टर साहब, हम कैसे जान सकते हैं उन्हें? हम आपको, शोभना भी तीखे स्वर में बोली, किन्हीं मवालियों के, किन्हीं कातिलों के जोड़ीदार लगते हैं क्या? मैडम, किसी को जानने के लिए उसका जोड़ीदार होना जरूरी नहीं होता। किसी को जाने बिना भी उसके बारे में, I repeat, उसके बारे में जाना जा सकता है। ये आपकी सरासर खाम ख्याली है, धर्मेश बोला, और हम पर बेजा इल्जाम है, हम उन्हें नहीं जानते। लेकिन आप मकतूल टैक्सी ड्राइवर को जानते थे? नहीं जानते थे। आप बस स्टैंड से उसकी टैक्सी पर सवार हुए थे, कहीं गए थे और फिर उसी की टैक्सी पर वहीं वापस लौटे थे। कक कैसे मालूम आपको? तफ्तीश से मालूम और कैसे मालूम? बस अड्डे का टैक्सी स्टैंड शकील का पक्का ठिकाना था, लिहाजा तफ्तीश के लिए हमने वहां जाना ही था। वहीं से हमें उन दो पैसेंजरों का हुलिया पता चला था जो कि शकील की जिंदगी में उसकी टैक्सी में सवार होने वाले आखिरी पैसेंजर थे। आप इस बात से इनकार करते हैं कि वो पैसेंजर आप थे? नहीं इंस्पेक्टर साहब, लेकिन जब हम उसकी टैक्सी में सवार हुए थे तब क्या हमें सपना आना था कि बाद में उसके ड्राइवर का कत्ल हो जाना था? आप बस अड्डे क्या करने गए थे? पणजी की बसों का शेड्यूल पता करने गए थे। क्यों, क्या आपकी कार सुधरी नहीं? फिलहाल तो सुधर गई है, लेकिन चलताऊ ही सुधरी है। ऐसी ढुलमुल रिपेयर हुई है कि हमारा उस पर से एतबार हट गया है। हम उसे कंप्लीट ओवरहॉलिंग के लिए यहाँ सलीम मिस्त्री के पास छोड़कर बस से गोवा जाने का इरादा बना रहे थे।
टैक्सी में क्यों सवार हुए थे? क्योंकि कार फिर खड़खड़ करने लगी थी। और सवार होकर कहां गए थे? खास कहीं नहीं, यूं ही आपका शहर देखने निकले थे, तभी तो बस अड्डे वापस लौटे थे जहां की हमारी अपनी कार खड़ी थी। क्या लौटने पर ठीक चल पड़ी थी आपकी कार? हाँ, अलबत्ता रेडिएटर में पानी डालना पड़ा था। हम्म, हम मजबूरन यहां रुके हुए हैं, शोभना बोली, क्योंकि पाटिल साहब की लाश की बाबत कोई जवाब हमें आपसे कल मिलना है। अजनबी शहर से बोर होता आदमी इधर उधर भटकता ही है जनाब। तो मैंने कब ऐतराज किया मैडम? अच्छा, नहीं किया, यानी कि मैंने गलत समझा कि आप हमें गिरफ्तार करने आए हैं, क्योंकि हमने बिना इजाजत आपके शहर में घूमने की जुर्रत की। सब इंस्पेक्टर ने आहत भाव से शोभना की तरफ देखा। तत्काल शोभना परे देखने लगी। और क्या जाना, शोभना की तरफ से सब इंस्पेक्टर का ध्यान हटाने की खातिर धर्मेश बोला, आपने उन दो खतरनाक मवालियों के बारे में और उनकी कार की बाबत जाना। सब इंस्पेक्टर बोला, पुरानी फिएट, रंग काला, पिछला बम्पर पिचका हुआ, एक हेडलाइट का हाई बीम वाला सर्किट खराब, number M D A seven one five eight. Very good, इतना कुछ आप कार की बाबत जान भी गए, फिर तो कार ही उन दोनों की गिरफ्तारी का जरिया बन जाएगी। अफसोस है कि ऐसा नहीं हो पाएगा। क्यों? क्योंकि कार बरामद हो चुकी है। वो रेलवे स्टेशन के सामने की सड़क पर लावारिस खड़ी थी। ओ, ऊपर से ये स्थापित हो चुका है कि कार चोरी की है और उस पर लगा नंबर फर्जी है। कार काफी निगाहों में आ चुकी थी, जरूर इसीलिए उन मवालियों ने वक्त रहते उससे किनारा कर लिया था। ऐसा ही मालूम होता है। और और क्या कहूं, और यही कि मकतूल मिस्टर पाटिल का किरदार किसी गूढ़ पहेली से कम नहीं। पिछली रात जहां जहां भी उनके कदम पड़े, वहीं वहीं कोई ना कोई गुल खिला। वो शकील की टैक्सी में सवार हुए तो शकील का कत्ल हो गया। वो उस बार में गए तो उसके मालिक पर हमला हो गया। उस बार में पाटिल साहब के गए होने की खबर आपको कैसे लगी इंस्पेक्टर साहब? तफ्तीश से लगी। ये सोचकर वहां से तफ्तीश करने से लगी कि तमाम के तमाम वाकयात एक दूसरे से जुड़े हुए हो सकते थे। वहां हमने मकतूल की मुर्दा सूरत की तस्वीर सर्कुलेट की तो एक वेटर ने उन्हें फौरन पहचाना। बोला कि वो शख्स आधी रात के करीब वहां फोन करने आया था। आई सी।
आगे अगर ये स्थापित हुआ कि कल रात मिस्टर पाटिल होटल पैरामाउंट में भी गए थे तो मुझे कतई कोई हैरानी नहीं होगी। क्या ये अभी स्थापित हो नहीं चुका? नहीं, अभी नहीं हो चुका। मैं बार वाली वारदात में और टैक्सी ड्राइवर के कत्ल की वारदात में ही इतना उलझा रहा कि होटल पैरामाउंट की तरफ दोबारा रुख करने का मुझे मौका ही नहीं मिला। ओह, क्या करें, मजबूरी है, एक वक्त में एक ही काम हो सकता है। I understand inspector साहब। सांप? क्या सांप? वो जो डिब्बे से बाहर दिखाई दे रहा है। खिलौना है, धर्मेश खोखली हंसी हंसता हुआ बोला। स्टफ्ड स्नेक, शोभना भी यूं बोली जैसे वो मजाक की ही बात हो। कमाल है, सब इंस्पेक्टर बोला। स्टफ्ड खरगोश सुना था, स्टफ्ड बंदर सुना था, स्टफ्ड रीछ सुना था, लेकिन सांप? आज स्टफ्ड सांप सुन भी लिया और देख भी लिया। क्या ये आपका फेवरेट है? जी हाँ, है तो सही। अजीब बात है, सांप आपका फेवरेट है, आपका पसंदीदा स्टफ्ड टॉय सांप है। It takes, Dharmesh दार्शनिकतापूर्ण स्वर में बोला, all kind of people to make this world. Maybe you are right. एकाएक वो उठ खड़ा हुआ। मैं अब चलता हूं, मैंने आपका बहुत वक्त लिया। Never mind. सुबह थाने तशरीफ लाइएगा, तब मैं आपको मिस्टर पाटिल की लाश के बारे में कोई जवाब दूंगा। ओके। वो वहां से रुखसत हो गया। ये पैकेट यहां नहीं पड़ा होना चाहिए था, पीछे धर्मेश चिंतित भाव से बोला, और वो भी यूं खुला हुआ। अब क्या पता था कि वो सब इंस्पेक्टर यहां पहुंच जाएगा। शोभना, उसको पाटिल की होटल पैरामाउंट की विजिट की खबर लग जाना अब महज वक्त की बात है। फिर उसे CID इंस्पेक्टर की भी खबर लगेगी, जिसने वहां हुई वारदात के बारे में लोकल पुलिस से भी ज्यादा सवाल पूछे थे। मिसेस एलिसा वॉकर की भी खबर लगेगी, जो कि अपने कथित पति के रिजर्वेशन पर चेक इन करके वहां से गायब हो गई थी और साथ में वॉकर साहब ने वहां छोड़ा गया पैकेट भी ले गई थी। फिर तो बड़ी गड़बड़ हो गई, शोभना चिंतित भाव से बोली। गड़बड़ तो हो गई, लेकिन वो हमारी हरकतों से नहीं हुई, वो उन दो अतिरिक्त हत्याओं से हुई है जो आनन फानन एक दूसरे के बाद हुई है। सिर्फ पाटिल के कत्ल की बात होती तो कुछ नहीं होने वाला था।
सब सत्यानाश उस टैक्सी ड्राइवर के कत्ल ने किया, जिसे कि मैंने चेताया भी था। सिर्फ पाटिल के कत्ल की बात होती तो पुलिस को सात जन उसकी तफ्तीश के लिए होटल का रुख करना नहीं सूझता। वो सब इंस्पेक्टर एक फेरा वहां लगा चुका था, फिर भी उसे जॉन वॉकर की और उससे ताल्लुकात रखते वाकयात की खबर नहीं लगी थी। इसी बात से जोश खाकर मैंने होटल का रुख किया था और तुम्हें एलिसा वॉकर बनाकर वहां भेजा था। ओह, अब उसे पता लग गया कि पैकेट पाटिल ने होटल में छोड़ा था और इसे सबको उल्लू बनाकर हम वहां से ले आए थे, तो हमारी खैर नहीं। अब क्या करें हम? मेरी राय में तो कल सुबह सवेरे हमें यहां से निकल चलना चाहिए। क्या पुलिस सोचेगी नहीं कि हम जो पाटिल साहब की लाश के लिए यहां रुके हुए थे? रुके हुए थे, लेकिन हमारा ख्याल बदल गया। पुलिस के टाल मटोल वाले रवैये की वजह से हमारा ख्याल बदल गया। ये ना भूलो कि कल भी उसने हमें लाश की बाबत कोई जवाब ही देना है, लाश हमें सौंप नहीं देनी है। और उसका जवाब से भी हो सकता है कि लाश हमें नहीं मिल सकती। ऊपर से ये भी नहीं भूलो कि पाटिल तुम्हारा कोई सगे वाला नहीं था, सिर्फ बॉयफ्रेंड था। लिहाजा तुम्हारा खुद का लाश की जिम्मेदारी अपने सिर लेने का इरादा बदल सकता था। हम्म, जरा याद करो कि लाश हम क्यों क्लेम करना चाहते थे, ताकि पाटिल का तमाम साजो सामान हमारे हवाले हो जाता और हम इत्मीनान से माल के किसी क्लू के लिए उसे टटोल पाते। जो क्लू हाथ आना था वो तो हैट में से आ चुका। अब हमने पाटिल के सामान को सिर मारना है क्या? बात तो तुम्हारी ठीक है धर्मेश। देख लेना, वो सब इंस्पेक्टर हमें होटल से गायब पाएगा तो यही समझेगा कि हम जिम्मेदारी से कतरा कर खिसक गए थे। बस शर्ते कि उसे ये खबर ना लगे कि हमने धोखे से होटल से कोई पैकेट खिसकाया था। हाँ, वो बात तो है। दुआ करो कि उसे पैकेट की या पैकेट से हमारे रिश्ते की खबर ना लगे। पैकेट में कुछ रखा तो है नहीं, अगर हम ही पैकेट कोई उसको खबर कर दे तो वो हमारा ये छोटा सा गुनाह बख्श नहीं देगा क्या? क्या पता क्या करेगा वो। मैं तो ऐसा कोई कदम उठाने आजमाने के हक में नहीं हूं। हमारा गुनाह तो उसने बख्श दिया, लेकिन किसी ना किसी बहाने हमें यहां अटकाए रखा, तो भी ये गुनाह बख्शी हमें माफिक नहीं आने वाली।
तुम्हारा आगे का इरादा क्या है? मेरा इरादा फिगारो आइलैंड पहुंचने का है, जहां से कि पाटिल ने पेड्रो की बस पकड़ी थी। हमारे पास पाटिल की तस्वीर है, उसके जरिए हम आइलैंड पर पाटिल मूवमेंट ट्रेस करने की कोशिश कर सकते हैं। उससे क्या फायदा होगा? होगा तो सामने आ जाएगा, नहीं होगा तो ठंडे ठंडे घर लौट आएंगे। फिगारो आइलैंड पर पहुंचने के लिए पहले तो हमें पणजी ही जाना पड़ेगा ना? हाँ, पेड्रो ऐसा ही बोला था। फिर तो हम वहां होटल मेफेयर का भी चक्कर लगा सकते हैं। क्या पता पाटिल साहब का कोई संदेशा वहां हमारा इंतजार कर रहा हो। ठीक है, वो भी देखेंगे, लेकिन कल सुबह मुंह अंधेरे हम यहां से। तभी एकाएक फोन की घंटी बजी। दोनों की निगाहें मिली। कौन होगा? धर्मेश संशक भाव से बोला। वो सब इंस्पेक्टर ही होगा, और कौन होगा? शोभना मुंह बिगाड़कर बोली। फिर कोई भूली बात याद आ गई होगी। सहमति में सिर हिलाते धर्मेश ने आगे बढ़कर फोन उठाया। हेलो, वो माउथपीस में बोला, लेकिन कोई आवाज नहीं आई। हेलो, वो झुंझलाकर बोला, अब बोलो भाई। मेरे को पैकेट मांगता है। धर्मेश सन्नाटे में आ गया। उसका हाथ रिसीवर पर कस गया। क्या? वो बोला। क्या कहा? पैकेट मांगता है। किधर फोन लगाया? तुम्हारे को मालूम किधर फोन लगाया। तुम कौन बोल रहे हो? मैं वो भेड़ू बोल रहा हूं जो पैकेट मांगता है, जो तुम्हारे पास है। तुम्हें कैसे मालूम? अक्खा दिमाग तुम्हारे पास ही नहीं है। टैक्सी ड्राइवर शकील से जाना क्या? उससे जानकर होटल पैरामाउंट जाके पूछा। अब तुम्हारे से पूछता है। पैकेट पुलिस के पास है, थाने जाके ले आओ। बंडल नहीं बाप, बंडल नहीं, फिर फरियाद करता है। फिर याद करता है, पहले कब याद किया? फिर याद नहीं बाप, फिर याद करता है। अच्छा, फरियाद। कड़क नहीं बोलता, धमकाता नहीं। बाप क्यों खाली पीली टाइम वेस्ट करता है? वो पैकेट तुम्हारे किसी काम का नहीं, वो तुम्हारा माल भी नहीं, वो हमारा माल जो पाटिल नक्की किया। पैकेट वापस करो और बदले में खिदमत बोलो। पैकेट मेरे काम का क्यों नहीं? तुम्हारे को मालूम। मेरे को कुछ नहीं मालूम, तुम ही बोलो। बाप क्यों खाली पीली बोम मारता है? क्यों ऐसे काम में फच्चर फंसाता है जिससे तुम्हारा कुछ लेना देना नहीं? दिमाग से काम लो बाप और खिदमत बोलो। खिदमत बोलूं? कीमत, कीमत बोलो, कितना मांगता है?
मैंने कभी ऐसा माल खरीदा नहीं। क्या रेट चल रहा है आजकल दर्जन का? बाप, गिरायक तुम नहीं, गिराहक मैं है। खरीद से ही तो फरोख्त की कीमत का अंदाजा होता है। मैं उम्मीद से ज्यादा कीमत भरेगा। कितनी? पचास हजार। एक निकम्मे पैकेट के लिए? हाँ। ऐसी क्या खूबी है उसमें? तुम नहीं समझेगा बाप। कोई तो खूबी होगी ही। जिस पैकेट के लिए 24 घंटे में तीन कत्ल कर डाले, उसमें कोई खूबी होगी ही। और लाइन पर सन्नाटा छा गया। हेलो, धर्मेश बोला। एक पेटी, दूसरी ओर से आवाज आई। यानी कि कबूल करते हो कि खूबी है। तुम्हारे लिए नहीं। ना सही, लेकिन तुम्हारे लिए भी तो तभी होगी जबकि पैकेट मिलेगा। पैकेट इतना जरूरी नहीं। तो कितना जरूरी है? फाइनल बात बोलो। दो पेटी। मुझे मंजूर है। पैकेट कहाँ है? रोकड़ा कहाँ है? रोकड़ा चौकस है। पैकेट भी चौकस है। बढ़िया, किधर आने का है? दिलीप डोलस के ऑफिस में। वो कहाँ है? थाने में, जहां के दिलीप डोलस सब इंस्पेक्टर है। साला, तब जैसे फोन करने वाले का धीरज छूट गया। मस्करी मारता है। उसे तीन हत्याओं के अपराधी को रिसीव करके खुशी होगी। मैं करता है तेरे को खुश, गर्दन पर कांटी फिराएगा तो मुंह की जगह गला हंसता होएगा। ऐसा क्या? हाँ ऐसा। जहां तीन नक्की किया वहां एक और सही। तीन में कौन कौन शामिल है, जरा नाम बोलना। तो कहीं ये सोच के तो नहीं पसर रहा कि मैं अकेला है? नहीं, दो तो तुम यकीनन हो। और हमारी पीठ पर जिसका हाथ है उसका नाम सुनेगा तो पतलून गीला कर बैठेगा। अच्छा, हाँ, हम लोग भाई का आदमी है। कौन भाई? नहीं जानता क्या? नहीं, नहीं जानता। भाई के नाम से अक्खी मुंबई कांपती है। मैंने कभी ख्याल नहीं किया। इस बार मुंबई पहुंचूंगा तो भाई का नाम लेकर देखूंगा। कम कम भी छूट गई तो तो मुंबई नहीं, कहीं और ही पहुंचेगा अब। और कहां? जहां पहले तीन को पहुंचाया, अब इंतजार कर बाप। और लाइन कट गई। धर्मेश ने रिसीवर वापस क्रेडल पर रख दिया। कौन था? शोभना उत्सुक भाव से बोली। उन्हीं दोनों मवालियों में से एक मालूम होता था। धर्मेश बोला, हमें उस टैक्सी ड्राइवर को यहां का पता नहीं बताना चाहिए था। क्या कहता था? पैकेट खरीदना चाहता था।
कीमत देकर? भाई खरीद कीमत देकर ही होती है। कितनी कीमत? दो लाख पचास हजार से शुरू हुआ था। इससे तो साफ साबित होता है कि उस सांप में कोई खूबी है जो हमारे पल्ले नहीं पड़ रही। पड़ जाएगी। अब ये पैकेट हम इससे ना उम्मीद होकर फेंकने नहीं वाले। अब ये हमारे ही पास रहेगा। ठीक है, और क्या बोला वो? आखिरकार तो वही जुबान बोला जो उसे आती थी। पहले तो अदब से पेश आने की कोशिश करता रहा, फिर एकाएक कत्ल की धमकी देने लगा। किसी भाई का हवाला देकर डराने लगा। भाई? हाँ, यही बोला वो। क्या कोई नाम नहीं बोला? नहीं, बस यही बोला, भाई। बोला कोई भाई उसकी पीठ पर था। पता नहीं कौन है ये भाई। भाई उसका रुतबा रिश्ता है या नाम। अंडरवर्ल्ड के बड़े मवाली भाई कहलाते हैं। अच्छा, मुझे नहीं मालूम था। मैं तो समझता था कि वो दुबई वाला खलीफा ही भाई कहलाता था। क्या पता ये मवाली उसी के आदमी हो। फिर तो मैंने उनसे पंगा लेकर ठीक नहीं किया। वो सच में ही कुछ कर ना गुजरे। अब तो मुझे भी यही अंदेशा है। अब क्या करेंगे धर्मेश? वही करेंगे जिसका फैसला हमारे बीच पहले ही हो चुका है। यानी कि सुबह सवेरे यहां से निकल चलेंगे। हाँ, अभी तक हमने पुलिस से छुपकर यहां से कूच करना था, लेकिन अब उन मवालियों से भी छुपना पड़ेगा। कैसे? हमारी यहां मौजूदगी की बहुत बड़ी चुगली नीचे पार्किंग में खड़ी हमारी कार है। मैं ऐसा करता हूं कि मैं अभी सलीम मिस्त्री को फोन करता हूं। मैं उसे कहता हूं कि क्योंकि हमने लंबे सफर पर रवाना होना है, इसलिए हम चाहते हैं कि कार का एक फाइनल चेकअप सुबह सवेरे हो जाए। सुबह सवेरे कार लेने जल्दी आने की हम उसकी एक्स्ट्रा फीस भर देंगे। चाबी हम कार में ही छोड़ देंगे। वो आएगा और कार ले जाएगा। वो मवाली यहाँ की निगरानी कर रहे होंगे तो कार के पीछे लगेंगे। बाद में जब वो पाएंगे कि कार में हम नहीं थे तो यहाँ वापस लौटेंगे। उनके वापस लौटने से पहले हम यहाँ से खिसक जाएंगे। हम सेफ समझेंगे तो सलीम मिस्त्री के गैराज से कार उठा लेंगे, नहीं तो उसे फोन करके कार कहीं मंगवा लेंगे। मेरे ख्याल से ये तरकीब काम कर जाएगी।
शोभना ने सहमति में सिर हिलाया। होटल का बिल हम अभी चुकता कर देते हैं, ताकि सुबह हम जब चाहें निर्विघ्न यहां से रवाना हो सकें। गुड। गुरुवार 19 फरवरी, चिपलन पणजी फिगारो पोंडा। सुबह वातावरण में भोर का उजाला अभी फैलना शुरू ही हुआ था कि धर्मेश और शोभना होटल से रवानगी की तैयारी लगभग पूरी कर चुके थे। उस घड़ी शोभना ड्रेसिंग टेबल के सामने बैठी बालों में कंघी फिरा रही थी और धर्मेश पलंग पर बैठा जूतों के फीते बांध रहा था। आज तुम्हारी सूरत पर बारह बज रहे हैं, एकाएक धर्मेश बोला। मालूम है, शोभना ने कहा। वजह? बारह बजे अभी दिखाई दिए या पूछा देर से? दिखाई तो पहले ही दिए थे, पूछने लायक अब दिखाई दे रहे हैं। क्या बात है, तबीयत तो ठीक है ना? ठीक है। तो फिर? मैं रात भर सो नहीं पाई। अच्छा, क्यों भला? सांप के बारे में सोचती रही, कभी झपकी आ भी गई तो सपने में भी सांप ही दिखाई दिया, लिहाजा फिर जाग गई। ओह, सारी रात एक ही बात जहन में हथौड़े की तरह बजती रही कि उस सड़े से सांप में क्या खूबी थी जो वो मवाली उसके लिए दो लाख रुपए देने को तैयार थे। क्या खूबी थी जो पाटिल साहब उसे कलेजे से लगाए फिर रहे थे। पणजी के होटल मेफेयर में बुलाकर भी वो क्या मुझे ये सांप ही सौंपने वाले थे। लिहाजा सारी रात इसी सोच में गुजारी। सारी नहीं, तीन चौथाई। अच्छा, बाकी में क्या किया? बाकी में मैंने सांप का फुल पोस्टमार्टम कर दिया। जैसे तुमने पेचकस की मदद से उसके पेट की तरफ नीले धागे से लगे तीन चार टांके उधेड़े थे, वैसे मैंने एक ब्लेड लेकर तमाम के तमाम टांके काट दिए और भीतर का सारा लकड़ी का बुरादा बाहर निकाल दिया। बिल्कुल खोखला कर दिया उस कपड़े के सांप को। अच्छा, उससे क्या फायदा हुआ? फायदा तो पता नहीं कुछ हुआ या नहीं हुआ, लेकिन कुछ हाथ जरूर लगा। क्या कुछ हाथ लगा? हाँ। जो कि सांप में था? हाँ, बुरादे की तहों के बीच एक बारीक नलकी की तरह पैबस्त। इधर आओ। धर्मेश पलंग से उठकर उसके करीब पहुंचा। शोभना ने कंघी टेबल पर रख दी और ब्लाउज में हाथ डालकर उसमें से एक नलकी सी बरामद की। उसने वो नलकी धर्मेश को थमाई। क्या है? धर्मेश बोला। खुद देखो।
धर्मेश ने गौर से उसका मुआयना किया तो पाया कि वो एक गोल लपेटा कागज था। सावधानी से उसने उसे खोलकर सीधा किया। उसकी तहों को खोला तो वो आठ गुना दस का एक वर्का बन गया, जिन पर उसे पेंसिल से खींची हुई कई लकीरें दिखाई दी। ये क्या है? वो हक बकाया सा बोला। कोई नक्शा मालूम होता है? वो तो मालूम होता है, लेकिन कैसा नक्शा, किस चीज का नक्शा? ये तो वैसा नक्शा जान पड़ता है जैसे बच्चों की ज्योग्राफी कॉपी में रंग भरने के लिए छपा होता है। ये एक बड़ा सा आड़ा तिरछा दायरा, ये उसके करीब एक छोटा सा वैसा ही आड़ा तिरछा दायरा, ये छोटे दायरे के करीब उससे भी छोटे छोटे आठ नौ दायरे। क्या मतलब हुआ इसका? कुछ तो मतलब होगा, तभी तो ये इतने यत्न से सांप में छुपाया गया था कि पहली बार की पड़ताल में तो हमें इसके सांप में मौजूदगी की कोई भनक तक नहीं लगी थी। मेरा दिल कहता है कि यही सारे तिलिस्म की कुंजी है। लेकिन कुछ पल्ले तो पड़े। कोशिश करो। क्या मैं करूं? हाँ तुम ही करो, क्योंकि मैं तो बहुत कोशिश कर चुकी सारी रात, मेरे तो कुछ पल्ले पड़ा नहीं। तो मेरे ही क्या पल्ले पड़ेगा? मैं क्या तुमसे ज्यादा सयाना हूं? हो तो नहीं, लेकिन उस खुशफहमी के तहत कोशिश करो जो मर्दों को होती है कि वो औरतों से ज्यादा सयाने होते हैं। धर्मेश गौर से नक्शे का मुआयना करने लगा। तभी एक धड़ाम की आवाज उनके कानों में पड़ी। ये कैसी आवाज थी? शोभना के मुंह से निकला। ऐसी आवाज थी जैसे कहीं बम फटा हो। दिवाली तो अभी महीनों दूर है, कहीं करीब से ही आई। हाँ, जैसे होटल के कंपाउंड से ही। कोई टायर फटा होगा। पागल हुए हो, टायर फटने की कभी इतनी आवाज होती है क्या? कभी कभी होती है। फिर अभी सुबह का खामोश माहौल है, ऐसे में छोटी मोटी आवाज भी ज्यादा गूंजती है। ये छोटी मोटी आवाज नहीं थी। अब छोड़ भी, हमें क्या। तभी नीचे कहीं से शोर उठा। कोई गड़बड़ है, शोभना बोली। अरे किचन में कोई गैस का सिलेंडर फटा होगा, धर्मेश झल्लाया। तो भी हमें क्या, खाम का टाइम जाया करेगी। अब रवानगी का टाइम है तो नए पचड़ों में पड़ रही है। तुम नक्शे का कोई सिर पैर समझने की कोशिश करो, मैं अभी आती हूं। लेकिन और शोभना वहां से बाहर निकल गई। धर्मेश फिर उस नक्शे को कभी सीधा, कभी उल्टा, कभी इस बाजू, कभी उस बाजू देखने लगा। पांच मिनट बाद शोभना दौड़ती हुई भीतर दाखिल हुई। क्या हुआ? धर्मेश सक पकाया। इतनी बदहवास क्यों हो? बम, वो हांफती हुई बोली, हमारी कार में फटा पर खच्चे उड़ गए। कार के भी और ड्राइवर के भी। ड्राइवर? वो आतंकित भाव से बोला, ड्राइवर कौन? सोचो। हे भगवान, सलीम मिस्त्री। हम बच गए। कार जाके हमने स्टार्ट की होती तो इस घड़ी सलीम की जगह ऊपर वाले के दरवाजे पर हम दस्तक दे रहे होते। तौबा, यानी कि उस मवाली ने फोन पर कत्ल की फर्जी धमकी नहीं दी थी, कार में बम लगा दिया। हाँ, जो इग्निशन ऑन करते ही फट पड़ा। बेचारा सलीम मिस्त्री। ये वक्त उसकी बेचारगी का रोना रोने का नहीं है, चुपचाप यहां से निकल चलने का है। धर्मेश ने एक क्षण अपलक शोभना की तरफ देखा और फिर बोला, क्या तुम्हारी इस बात का कोई खास मतलब है? हाँ, वो पुरजोर लहजे में बोली, नीचे जो हंगामा खड़ा हुआ है उसमें हमारा चुपचाप यहां से खिसक जाना बहुत आसान हो गया है। अभी पुलिस भी यहां पहुंचती ही होगी। उसके बाद काफी अरसे तक पुलिस की मुकम्मल तवज्जो इस हौलनाक वारदात की तरफ ही रहेगी। लिहाजा हम होटल से ही नहीं, शहर से भी चुपचाप कूच कर जाने में कामयाब हो सकते हैं। ऊपर से सलीम मिस्त्री से हमारी क्या जुगलबंदी थी, इस बात की खबर या तो हमें है या सलीम मिस्त्री को थी। मौजूदा हालात में यही समझा जाएगा कि बम विस्फोट के शिकार तुम हुए थे, लाश के परखच्चे उड़े पड़े हैं। उम्मीद तो यह है कि उसकी शिनाख्त हो ही नहीं पाएगी, होगी तो बहुत मुश्किल से होगी, होते होते होगी। यानी कि एक अरसा तो हमारा उन मवालियों से ही नहीं, पुलिस से भी पीछा छूटा रहेगा। मौजूदा हालात में ये बात हमें बहुत माफी का सकती है। हमारे कत्ल की कोई नई कोशिश नहीं होगी और पुलिस हमारे पीछे नहीं पड़ेगी। गुड, धर्मेश सहमति में सिर हिलाता हुआ बोला, वेरी गुड। फिलहाल हम इस संदेशे से भी बरी हैं कि होटल पैरामाउंट से पुलिस हमारी करतूतों के बारे में कुछ जान जाएगी। अगर जान जाएगी तो मौजूदा वारदात की रूह में अपनी जानकारी को नजरअंदाज ही करेगी।
यहां लाश की शिनाख्त भले ही ना हो पाई, लेकिन ये जान पाना मुश्किल नहीं होगा कि कार विस्फोट में मरने वाले दो नहीं थे, एक ही जना था, जो कि तुम थे। और तुम्हारे अंजाम से खौफ खाकर मैं चुपचाप यहां से खिसक गई थी। यहां की पुलिस का मुंबई तक मेरे पीछे पड़ना मुमकिन नहीं होगा। क्यों मुमकिन नहीं होगा? तुमने उन्हें अपना दादर वाला पता बताया था। वो किराए का फ्लैट है धर्मेश, जिससे समझ लो मैंने अभी किनारा कर लिया। लेकिन तुम्हारा सामान सब कूड़ा है। चार पैसे हाथ लग गए तो क्या परवाह होगी मुझे उस सामान की? ना हाथ लगे तो? क्या तुम समझते हो कि हमारे हाथ कुछ नहीं लगने वाला? मिसाल के तौर पर कहा, नहीं हाथ लगे तो? तो लौट के बुद्धू घर को आए। मैंने कोई अपराध तो किया नहीं है। पुलिस मेरी ताक में दादर वाले फ्लैट पर निगाह जमाई होगी तो भी क्या कर लेगी मेरा? ये नहीं भूलो कि पैरामाउंट होटल के रिसेप्शन से वो पैकेट मैंने मांगा नहीं था, वो मुझे बिना मांगे दिया गया था। लेकिन खुद को एलिसा वॉकर बताना, एक ऐसे शख्स की मिसेस बताना जिसके लिए कि वहां कॉटेज बुक था, ऐसा करने को मुझे कहा गया था। किसने कहा था? खुद मिस्टर जॉन वॉकर ने। क्या तुम मेरा धंधा भूल रहे हो? ओ, वो मुझे मुंबई में मिला, उसने मेरी फीस भरी और मेरे साथ मौज मेला किया। उसने मेरी और फीस भरी और फला तारीख को मुझे चिपलन के होटल पैरामाउंट में मिलने को कहा। उसी ने मुझे हिदायत दी कि अगर मैं उससे पहले वहां पहुंच जाऊं तो अपने आप को मिसेस वॉकर बताकर उसके लिए बुक कॉटेज की चाबी हासिल कर लूं और वहां उसका इंतजार करूं। लेकिन मिस्टर वॉकर का तो कोई वजूद ही नहीं है शोभना। कौन कहता है? इंडो नेपाल एयरलाइंस वाले कहते हैं, जिनके यहां ना रीजनल डायरेक्टर की कोई पोस्ट है, ना ही इस नाम का कोई डायरेक्टर है और ना ही उनके यहां से होटल पैरामाउंट में बुकिंग के लिए कोई फोन किया गया था। होटल के स्टाफ ने कुछ गलत सुना होगा धर्मेश। फोन पर इंडो नेपाल एयरलाइंस नहीं, कुछ और कहा गया होगा, जहां की रीजनल डायरेक्टर होता होगा। लेकिन जब ऐसा कोई शख्स होटल में पहुंचा ही नहीं, तभी तो मेरा माथा ठनका और मैं दिन भर कॉटेज में इंतजार करके वहां से चली गई। तुम? हाँ मिसेस वॉकर, दिन भर इंतजार करके। हाँ, कोई मेरे इस दावे को झुटला नहीं पाएगा कि मैं दिन भर वहां थी। लेकिन ये फर्जी नाम भाई, कॉल गर्ल्स के ताल्लुकात में आने वाले लोग अमूमन अपने नाम फर्जी बताते हैं। ओ, मैं बदकिस्मती से पुलिस के फेर में पड़ ही गई तो मेरी जो थोड़ी बहुत पॉलिश उतरेगी इसी बात से उतरेगी कि मैं एक कॉल गर्ल थी। जब वक्त आएगा तो उस जिल्लत को मैं बर्दाश्त कर लूंगी। पैकेट पैकेट का क्या जवाब दोगी? मांगे जाने पर वापस कर दूंगी। और लिया क्यों? नहीं लिया, जबरन दिया गया। मिस्टर वॉकर को आगे सौंपने के लिए कबूल कर लिया। वो अमानत आज भी जस की तस मेरे पास मौजूद है। जस की तस? मैंने सांप को वैसा का वैसा लकड़ी के बुरादे में भर दिया था और एन वैसे ही टांके उसमें वापस भर दिए थे जैसे कि मैंने उधेड़े थे। अब कोई नहीं कह सकेगा कि सांप के साथ कोई छेड़खानी की गई थी। अब वो महज एक खिलौना था जो कि क्या पता मिस्टर वॉकर ने मेरे लिए ही मंगवाया था। तुम तो अपने बारे में सब सोचे बैठी हो। तुम्हारे बारे में भी। तुम बम विस्फोट में मारे जा चुके हो। और तुम? मैं इस वारदात में उलझने से बचने के लिए चुपचाप यहां से खिसक गई थी, जो कि कोई गैर कानूनी बात नहीं। तुम मेरे कोई सगे वाले नहीं हो, सिर्फ फ्रेंड हो। या फिर मैं भी ग्राहक हूं? अगर पुलिस ऐसा सोचे तो और भी अच्छा है। अब जितनी देर तुम फालतू यहां रुकोगे उतने ही ज्यादा इस प्लान में पंगा हो जाने के चांसेस होंगे। पंगा? अगर होटल के किसी स्टाफ ने तुम्हें यहां देख लिया तो ये अपने आप में सबूत नहीं होगा क्या कि बम ब्लास्ट में मरने वाला कोई और था? ओ, अभी सब लोग कार के इर्द गिर्द जमा हैं। अभी हमें यहां देखने वाला कोई नहीं है। हम चुपचाप पिछवाड़े के रास्ते से यहां से खिसक सकते हैं। मैं अभी रवाना हुआ। शुक्र है। गोतमारे और भंवरलाल पणजी जाने वाली बस में सवार थे। भंवरलाल बार बार बेचैनी से पहलू बदल रहा था और इस बात के लिए कलप रहा था कि बस अपने सफर पर रवाना क्यों नहीं हो रही थी। बार बार उचक कर वो खिड़की से बाहर दूर उस सड़क की तरफ झांकता था जिधर से कि लोकल पुलिस वहां नमूदार हो सकती थी। वो जानबूझकर बस में ऐसी सीट पर बैठे थे कि ऐसा कोई नजारा होते ही वो छलांग मारकर बस से बाहर होते और विपरीत दिशा में कहीं गायब हो जाते। इस बात की तस्दीक तो वो पहले करके ही बैठे थे कि बस अड्डे पर पुलिस की निगरानी नहीं थी।
गोत मारे भी बेचैन था, लेकिन उसकी बेचैनी की वजह जुदा थी। उसे ये बात हैरान कर रही थी कि वो खाली हाथ वहां से रुखसत हो रहे थे। फिर उसकी शंका उसकी जुबान पर आ ही गई। उसने कोहनी से अपने जोड़ीदार को टहोका। क्या है? भंवरलाल अप्रसन्न भाव से बोला। हम पणजी क्यों जा रहे हैं? क्यों का क्या मतलब? मेरा मतलब है पैकेट के बिना क्यों जा रहे हैं? पैकेट का नाम ना ले अब, भूल जाओ उसे, समझ ले वो हमारे हाथ से निकल गया। क्या? कैसे निकल गया? कल रात तो तू कह रहा था कि पैकेट स्वागत के कमरा नंबर ग्यारह में ठहरे भीड़ू के पास था, जिसका नाम तो धर्मेश ठाकुर बोला। अगर पैकेट उसके पास है तो वो हमारे हाथ से निकल कैसे गया? कुछ मत बोल, बस निकल गया। पण क्या पण? कान मत खा। लेकिन कैसे निकल गया? बस निकल गया। तो बात को यूं समझ कि जहां पैकेट अब है वहां से उसे कब जाने का कोई तरीका नहीं है, समझा? नहीं समझा, क्योंकि तू मूर्ख है। वो तो मैं है, पर इतना नहीं कि तू कुछ समझाए और मैं ना समझे। तू अकेला मूर्ख नहीं इस दुनिया में। क्या क्या बोला? साला नहीं जानता कि जो उसके पास है उसकी उसके लिए कोई कीमत नहीं, फिर भी पीछा नहीं छोड़ना मांगता था उसका। कौन कौन नहीं पीछा छोड़ना मांगता था? वो स्वागत होटल वाला भीड़ू। वो क्या बोला? कुछ नहीं बोला। अब तो ये किस्सा खल्लास कर। क्यों? क्योंकि मैं ऐसा बोला। पण अब थोबड़ा बंद कर। गोत मारे हक बकाकर चुप हो गया। उसने जेब से मलहम की ट्यूब निकाली और उसमें से एक उंगली पर मरहम निकालकर उसे अपने चेहरे, गले और छाती पर मलने लगा। साला ड्राइवर किधर मर गया? भंवर लाल भुन भुनाया। वो बोला तो गोत मारे भी बोल पड़ा, बाप तो उस होटल वाले भेड़ों की बाबत कुछ छुपा रहा है। तो फिर शुरू हो गया। भंवर लाल झल्लाया, अबे हलकट, तो यूं समझ के होटल वाला वो भेड़ू अब इस दुनिया में नहीं है। नहीं है? हाँ। नहीं है या मैं समझूं कि नहीं है? समझ की नहीं है, और आगे समझ कि पैकेट भी उसके साथ ही गया। क्या पैकेट भी? हाँ। कहां गया? जहन्नुम में गया, साथ में वो भेड़ू भी। अब खबरदार जो उसका जिक्र फिर छेड़ा।
क्या सच में गया? कौन? कहाँ? वो भेड़ू धर्मेश ठाकुर जहन्नुम में। भंवरलाल ने कोई उत्तर नहीं दिया। वो खिड़की से बाहर देखने लगा। भाई सुनेगा तो हम दोनों को आजू बाजू खड़ा करके शूट कर देगा, मालूम है ना? हाँ मालूम है, भंवरलाल भुन भुनाया। क्या कल तो भाई को फोन लगाया था? हाँ लगाया, ऐसे चौडर है। मेरे सामने तो नहीं लगाया, कहीं और से लगाया था। जब तू मुझे पिच्चू छोड़कर अकेला कहीं गया था? हाँ। क्या बोला भाई? सोच क्या बोला होगा। एकाएक भंवरलाल के जिस्म ने जोर की झुरझुरी ली। सोच। बाप, अब क्या है? क्या तू भाई से डरता है? हाँ। मैं तो नहीं डरता। तेरी तो क्या ही बात है, पर भेड़ू तेरा ना डरना इस बात का सबूत नहीं कि तू शेर बच्चा है। इस बात का सबूत है कि तू मेरी उम्मीद से कहीं ज्यादा मूर्ख है। भाई का आदमी हो और कहे कि भाई से नहीं डरता तो वो जरूर अक्ल से फुल कोरा है। तो भाई को उस धर्मेश ठाकुर का नाम बोला क्या? गोत मारे, मैं अभी तेरे को क्या बोला? मैं बोला तो उस भेड़ू का नाम नहीं लेगा। पण तभी ड्राइवर बस में आ बैठा। तत्काल उसने इंजन स्टार्ट किया और बस आगे को सरकाई। भंवरलाल ने चैन की सांस ली। धर्मेश और शोभना पणजी पहुंचे। पणजी तक बस में आने की जगह वो रास्ते में पेरनम उतर गए थे, जो कि मुंबई गोवा रोड पर गोवा स्टेट में दाखिल होते ही एक जगह थी। वहां से उन्होंने प्राइवेट टैक्सी का इंतजाम किया था, जिसे ड्राइवर के बिना हासिल करने के लिए उन्हें काफी पापड़ बेलने पड़े थे। आखिरकार माइलेज का दुगना रेट मुकर्रर करके और धर्मेश के ड्राइविंग लाइसेंस पर से उसका नाम पता नोट करके टूरिस्ट टैक्सी कंपनी का मालिक उन्हें उनकी दरख्वास्त के मुताबिक कार देने के लिए तैयार हो गया था। पेरनम में ही धर्मेश ने अपनी मूंछ साफ करवा दी थी, सिर के बाल बहुत छोटे कटवा लिए थे और अपने लिए पीक कैप समेत ड्राइवर की नीली यूनिफॉर्म खरीदी थी और शोभना ने अपना वो लिबास पहना था जिसमें कि वो विलायती मेम लगती थी। यूं जब वो पणजी पहुंचे थे तो धर्मेश यूनिफॉर्म पहने टूरिस्ट टैक्सी का ड्राइवर बना गाड़ी चला रहा था और कोई फॉरेन टूरिस्ट बनी शोभना बतौर पैसेंजर बहुत ठस्से से टैक्सी की पिछली सीट पर सवार थी। पणजी में सबसे पहले उन्होंने होटल मेफेयर का रुख किया, जो कि डॉक्टर दादा वैद्य रोड पर था।
मालूम हुआ कि वहां कोई जामवंत राव पाटिल के नाम से वाकिफ नहीं था। हाल में ना इस नाम का कोई आदमी वहां ठहरा था और ना ही उस नाम से या किसी और नाम से, जैसे मिसेस गोपीनाथ उमाठे के नाम से या मिस शोभना शेट्टी के नाम से वहां बुधवार 18 फरवरी के लिए या किसी और दिन के लिए कोई कमरा बुक था। उन्होंने रिसेप्शनिस्ट को, डोरमैन को, दो तीन बेल बॉयज को, लॉबी मैनेजर को पाटिल की तस्वीर भी दिखाई, लेकिन कोई उसे पहचानता नहीं निकला। वहां से निराश होकर वो वापस टैक्सी में आ बैठे। एक स्थान से उन्होंने गोवा का एक विस्तृत नक्शा खरीदा, उसका गहन अध्ययन किया और सांप में से बरामद हुए नक्शे से उसका मिलान किया। तत्काल उनके पल्ले कुछ पड़ा। ये बड़ा दायरा, तत्काल धर्मेश तनिक उत्तेजित स्वर में बोला, पूरे गोवा राज्य को दर्शाता मालूम होता है, जिसके ऐन इस कोने पर से बिंदु जरूर गोवा की राजधानी पणजी है। फिर तो ये, शोभना भी उत्साह से बोली, पणजी वाले बिंदु के सामने बना छोटा सा दायरा फिगारो आइलैंड हो सकता है। फिगारो आइलैंड? हाँ, जिसका जिक्र डॉन पेड्रो ने किया था, जहां से कि उसकी बस में पाटिल साहब सवार हुए थे। ठीक कह रही हो, फिर ये और छोटे छोटे दायरे जरूर वो आइलैंड होंगे जो पेड्रो कहता था कि फिगारो सबसे बड़ा था। हो सकता है, लेकिन जैसे फिगारो आइलैंड का नाम नक्शे में लिखा है, वैसे इनके नाम क्यों नहीं लिखे हुए? एक का लिखा हुआ है, ये देखो, ऑल्ड रॉक आइलैंड। ये एक और आइलैंड भी है जिस पर नाम लिखा हुआ है फिश टेल आइलैंड। फिर भी सात बल्कि आठ और बचे। धर्मेश कुछ क्षण सोचता रहा और फिर बोला, मेरे ख्याल से नाम उन्हीं टापुओं के हैं जिन पर की आबादी है। क्या बिना आबादी वाले भी टापू होते हैं? हो सकते हैं। अंडमान निकोबार द्वीप समूह में कई छोटे छोटे टापू ऐसे हैं जहां आबादी नहीं है, लेकिन जो उसी द्वीप समूह का हिस्सा माने जाते हैं। इन टापुओं का भी ऐसा ही कोई सामूहिक नाम होगा, जैसे कि फिगारो, ऑल्ड रॉक द्वीप समूह। यू आर राइट, ये नीचे फुट नोट में यही लिखा है। हाँ, चलो मान लिया कि सांप में से निकला नक्शा गोवा और उसकी राजधानी की ओर वाले समुद्र में फैले एक द्वीप समूह का है, लेकिन इससे हमारे हाथ क्या लगा?
कुछ भी नहीं, शोभना के स्वर में निराशा का पुट आ गया। लगना तो चाहिए, अगर ये नक्शा पाटिल ने बनाया है। और किसने बनाया होगा? तो कुछ समझकर ही बनाया होगा शोभना। समझकर बनाया होगा तो वो कुछ समझना भी चाहता होगा। क्या समझाना चाहता होगा पाटिल तुम्हें? मुझे? और किसे? अपना माल वो सेफ कीपिंग के लिए तुम्हें ही तो सौंपना चाहता था। ऐसे विकट तरीके से कि सात जन्म कुछ पल्ले पड़े ना मुझे। शायद ऐसा सिर्फ लगता है, शायद असलियत में ऐसा नहीं है। जरूर इस नक्शे में ऐसी कोई बात है जिससे पाटिल को यकीन था कि तुम झट असलियत को समझ जाओगी। कहां छुपी है वो बात जिससे मालूम हो कि वो क्या बात है? हमें फिगारो आइलैंड पहुंचना चाहिए शोभना, शायद वहां से कुछ मालूम हो। Okay, Figaro island. ऐसे हताश होकर दिखाने की कोई बात नहीं मेम साहब, आखिर मेहनत से ही नतीजा निकलता है, मेहनत का ही फल हासिल होता है। अभी तो ये समझो कि हम यहाँ पहुंचे ही हैं, मेहनत के खाते में तो अभी हमने कुछ भी नहीं किया है सिवाय धक्के खाने के। ऐसा भी अगर है तो क्या है? तुम क्या समझती थी कि हम पणजी पहुंचेंगे तो आगे कोई थाल में सजाकर वो माल हमें नजर करने के लिए खड़ा होगा जो कि पाटिल हिफाजत के लिए तुम्हें सौंपना चाहता था? वो खामोश रही। ये ना भूलो कि माल का सपना असल में तुमने देखा है और मुझे दिखाया है। अगर वो सपना चकनाचूर होता दिखाई दे रहा है तो लौट चलते हैं। पागल हुए हो क्या? जिस माल की वजह से चिपलन में हम पुलिस के हाथों गिरफ्तार हो सकते थे, उन मवालियों के हाथों जान से जा सकते थे, उसका ख्याल अब छोड़ दें तो उसके हासिल के लिए कोई जोश, कोई उमंग दिखाओ मैडम, ना कि उल्लू सा नक्शा तान कर दिखाओ। कुछ नहीं हुआ मेरे नक्शे को। फिर एकाएक वो बदले स्वर में बोली, ड्राइवर हमारे को फिगारो लेके चलो। Yes, that's more like it. अभी चलता है मैडम। एक स्टीमर पर सवार होकर कार समेत वे फिगारो आइलैंड पर पहुंचे। पायर पर उतरने के बाद धर्मेश ने सबसे पहले पूरे आइलैंड का एक चक्कर लगाया। वो आइलैंड कलंगुट बीच से, जहां से कि वो स्टीमर पर सवार हुए थे, 50 किलोमीटर के फासले पर था और कोई 250 किलोमीटर के क्षेत्रफल में फैला हुआ था। आइलैंड पर अधिकतर बंगले पुराने पुर्तगाली अंदाज के थे और तब की यादगार थे, जबकि गोवा पुर्तगाल के कब्जे में था। आइलैंड पर खूब रौनक थी और उसकी प्राकृतिक दृश्यावली मन मोह लेने वाली थी।
फेरी स्टेशन से पूछताछ करने पर उन्हें मालूम हुआ कि जैसे कलंगुट से फिगारो तक स्टीमर चलते थे, वैसे ही यातायात का वो साधन फिगारो से ओल्ड रॉक के लिए और फिगारो से फिश टेल के लिए उपलब्ध था। ओल्ड रॉक से फिश टेल तक आवाजाही के लिए पहले फिगारो आना जरूरी था। बाकी के आइलैंड्स के बारे में उन्हें मालूम हुआ कि वहां यदा कदा सिर्फ सैलानी जाते थे, जिनके लिए किराए की मोटर बोट फेरी स्टेशन से उपलब्ध होती थी। वो फेरी स्टेशन की तरफ रवाना हुए। उसके आगे से निकलने वाली सड़क पर एक टिपिकल गोवानी बार था, जिसके सामने उसने कार रोकी। तुम कार में ही बैठो, धर्मेश बोला, मैं जरा यहां का माहौल भांप कर आता हूं। ठीक है, शोभना बोली। धर्मेश कार से निकला। उसने पीक कैप उतारकर हाथ में ले ली और आगे बढ़ा। बार के हॉल के आगे एक साइबान था और उसके नीचे भी टेबलें बिछी हुई थी। भीतर हॉल में तो उस घड़ी काफी लोग दिखाई दे रहे थे, लेकिन बाहर साइबान के नीचे कोई इक्का दुक्का शख्स ही मौजूद थे। धर्मेश जानबूझकर उस टेबल पर पहुंचा जिस पर कि एक कोई पचास साल का व्यक्ति मौजूद था। वो एक घिसी हुई जीन और वैसे ही जैकेट पहने था और एक अजीबोगरीब शक्ल के पाइप के कश लगा रहा था। धर्मेश जबरन मुस्कुराता उसके करीब बैठ गया। वेटर उस टेबल पर पहुंचा। फेनी, धर्मेश बोला, दो जनों के लिए। पाइप वाले की भवें उठी। अकेले पीने का क्या मजा है? धर्मेश मुस्कुराता हुआ मीठे स्वर में बोला। यू आर राइट, पाइप वाला बोला। कोई चीयर्स बोलने वाला नहीं हुआ तो क्या फायदा हुआ पीने का? Right again. मुझे ठाकुर कहते हैं। क्या मराठे हो? नहीं, Bihari. I am Mario. Mario? Dharmesh ने मन ही मन नाम दोहराया। लगता था हर तीसरे गोवानी का नाम मारियो होता था। तभी वेटर दोनों के सामने फैनी के गिलास रख गया। चीयर्स, धर्मेश बोला। चीयर्स, मारियो बोला। May we drink a bottle a day and die some other way. Dharmesh हंसा। क्या टैक्सी के धंधे में हो? मारियो एक उठती निगाह सड़क पर खड़ी कार की ओर दौड़ाता हुआ बोला। हाँ, पणजी में, पणजी से बाहर भी, पर इधर पहले कभी आना नहीं हुआ। आई सी। मैडम फिशिंग की शौकीन है। इस जगह का तो फिशिंग के लिए कोई नाम नहीं, उसके लिए तो पणजी ही ठीक था या मिरामर जाना था।
मैं मैडम को बोलूंगा, इधर बहुत आइलैंड बिखरे पड़े हैं, उन सब की सैर करने का क्या तरीका है? मोटरबोट किराए पर मिलती है, आधे दिन में सबके सब जंजीरों का चक्कर लगाया जा सकता है। आराम से मिल जाती है। You are my फैनी ब्रदर now, तुम्हें आराम से मिल जाएगी, मैं इंतजाम कर दूंगा। किराया कितना है? दो हजार रुपए। दो हजार? पैसेंजर से चार्ज करने के लिए मारियो एक आंख दबाकर बोला, असल में बारह सौ, बाकी चार तुम्हारे, चार मेरे। ओ, तो क्या मैं मोटर बोट पक्की करूं? हाँ करो। दो हजार रुपए मंजूर है ना? अखी दिहाड़ी के? बट मैन, चार घंटे में तो सब आइलैंड। अखी दिहाड़ी के। ओके, अखी दिहाड़ी के, एट आवर्स के। हैप्पी नाउ? यस, आठ सौ में छह मेरे, दो तुम्हारे। ऐसा कौन बोला? मैं बोला। क्यों बोला? क्योंकि पैसेंजर मैं लाया, क्योंकि पैसेंजर नहीं तो डील नहीं। काफी स्मार्ट हो। हाँ, ऐसा ही है इधर। ओके डन। बोट कब मांगता है? जाहिर है कि कल सुबह, अब तो सैर का टाइम है नहीं। टाइम बोलो। दस बजे। मैं पायल पर मिलेगा बोट के साथ, नाम मारियो। याद है, याद रहेगा। इधर ठहरने का क्या इंतजाम है? किसी फॉरेन लेडी के लिए है या वापस पणजी जाना पड़ेगा? ईस्ट एंड के बाजार में एक अच्छा होटल है, डायमंड नाम है। क्या उधर भी तुम्हारा कमीशन है बोट का माफिक? वो आंख दबाकर हंसा। मैं मैडम से बात करके आता हूं, धर्मेश ने कहा। ओके। धर्मेश कार तक गया, एक मिनट वहां ठहरा और वापस लौटा। वो बोट, वो बोला, मैडम देखना मांगता है। अभी? हाँ। क्यों? देखना मांगता है कि बोट चौकस है, राइड के काबिल है, उसके काबिल है। दैट मीन्स काफी फंसी, काफी खुंदकी मैडम है। हाँ, ऐसा ही है। ओके, पंद्रह मिनट में पायर नंबर पांच पर मिलो। ठीक है। वो वापस जाकर कार में सवार हुआ। रास्ते में एक दो जगह रास्ता पूछने के लिए रुकने के बाद वो ईस्ट एंड के बाजार में स्थित डायमंड होटल पहुंचे। यहां सिर्फ तुम ठहरोगी, धर्मेश बोला। क्या मतलब? ये छोटी सी जगह है, यहां ये बात किसी के भी नोटिस में आ सकती है और उसे खटक सकती है कि विलायती टूरिस्ट मैडम के साथ होटल के कमरे में उसका टैक्सी ड्राइवर भी ठहरा था। ऐसा कुछ होना हमारा खेल बिगाड़ सकता है। ओ, हमने यहाँ जो कुछ करना है खामोशी से करना है। छिद्रान्वेषी जासूस जैसी फितरत रखने वाली किसी भी शख्स की निगाहों में आए बिना करना है, इसलिए तुम्हारा यहाँ अकेले ठहरना जरूरी है। और तुम? मैं भी कोई सस्ता किसी टैक्सी ड्राइवर के लिए फिट होटल तलाश कर लूंगा और तुम्हें खबर कर दूंगा। ठीक है। विलायती मेम को होटल की पहली मंजिल पर कमरा मिला, जहां कि उसका ड्राइवर उसका सामान छोड़कर आया। फिर वो पायर नंबर पांच पर पहुंचे। वो मेन फेरी स्टेशन से अलग थलग पर पायर था और उस घड़ी वहां कोई भी नहीं था सिवाय मारियो के, जो वहां लगी एक मोटर बोट के डेक पर मौजूद था। धर्मेश ने देखा उस घड़ी उसने अपनी जैकेट की आस्तीनें कोहनियों तक चढ़ा ली हुई थी। अपने बदशक्ल पाइप के कश वो बदस्तूर लगा रहा था। वो करीब पहुंचे तो उसने हाथ से सहारा देकर दोनों को डेक पर उतरने में मदद की। धर्मेश, एकाएक शोभना उसके कान में फुसफुसाई। धर्मेश ने प्रश्न सूचक नेत्रों से उसकी तरफ देखा। इसकी कलाइयां देखो, वो पूर्ववत उसके कान से होंठ सटाए फुसफुसाई। क्या क्या देखूं? कलाइयां कोहनी तक देखो। तब धर्मेश की तवज्जो मारियो की कलाइयों पर बनी उन खरोचों की तरफ गई जो कि ऐन वैसी थी जैसे कि उसने चिपलन में अस्पताल की मोर्ग में पड़ी पाटिल की लाश की कलाइयों पर देखी थी। बेशुमार खरोचों के निशान। क्या बात है? मारियो संशक भाव से बोला। कुछ नहीं, क्या बोट देखे चल के? मारियो ने सहमति में सिर हिलाया। उन्होंने बोट को पूरी तरह से चौकस किया, सूरत से भी और चलवाकर उसकी रफ्तार से भी। आखिरकार धर्मेश ने उसे चौदह सौ रुपए थमाए। मारियो ने उन्हें गिनने की कोशिश की तो धर्मेश ने उसे कोहनी मारी। मारियो ने हड़बड़ाकर उसकी तरफ सिर उठाया और फिर चुपचाप बिना गिने नोट जेब में रख लिए। डैडियो, फिर वो बड़े आत्मीय स्वर में बोला, तुम्हारी कलाइयों पर ये अजीबो गरीब खरोचों के निशान कैसे बने? ये, मारियो अपनी कलाइयों का मुआयना करता हुआ बोला, ये सांपों की मेहरबानी है। क्या? क्या सांप नहीं समझते? स्नेक्स लाइक दिस। उसने एक हाथ का फन बनाकर उसकी नाक के सामने लहराया और मुंह से फुंकार की आवाज निकाली।
सांप तो समझता हूं डैडियो, धर्मेश बोला, पर सांपों का इन खरोंचों से क्या वास्ता? उन्होंने तो बनाई है। वो क्या है कि पहले मैं सांप पकड़ा करता था, पहले जबकि मैं कदरन नौजवान था और बहुत फुर्तीला था। पर खरोंचे कैसे? सांप पहले दांत गड़ाता है और फिर यूं बने जख्म में जहर भरता है। दांत गड़ते ही, लेकिन सांप के तालू का जहर फूटने से पहले ही हाथ घसीट लेना पड़ता है, जो कि फुर्ती दिखाने से ही हो सकता है। दांत से लगी खरोंच से कोई नहीं मरता, उसमें जहर भरने से मरता है। फॉलोड? पर सांप पकड़ते क्यों थे? पेट पालने के लिए। अभी कुछ साल पहले तक यही मेरी रोजी रोटी का जरिया था। वो कैसे? पोंडा में सरकारी बायोकेमिकल एंड टॉक्सिकोलॉजी लेबोरेटरी है, वहां रिसर्च होती है और एक खास सांप के जहर से कई लाइफ सेविंग ड्रग्स बनते हैं। वो लोग उससे खास सांप का दो सौ रुपया देते थे। खास सांप? हाँ, ब्लू कोबरा। धर्मेश और शोभना की निगाहें मिली। ब्लू कोबरा कहलाता है वो खास सांप। इधर के कुछ आइलैंड्स में खूब पाया जाता है, वैसे बहुत दुर्लभ है, अलबत्ता पकड़ना हर किसी के बस का काम नहीं। One bite and sure death, you know. Shobhana के शरीर ने जोर की झुरझुरी ली। बहुत खतरनाक तरीका है ये तो रोजी रोटी कमाने का, धर्मेश ने कहा। हाँ वो तो है, जान की बाजी है, आर या पार, पर रिवॉर्ड बुरा नहीं। मैं तो कई बार एक एक रोज में बीस ब्लू कोबरा पकड़ा, पर अब छोड़ दिया, चार साल से छोड़ दिया, बॉडी स्लो हो गया, नहीं छोड़ता तो मरता। और लोग भी इस अनोखे कारोबार में होंगे क्या? That goes without saying. मेरा क्या मोनोपली होना मांगता इस काम पर? ठीक, पर ज्यादा नहीं, कोई कोई ही। जान जोखिम का काम, बहुत हौसला मांगता, बहुत जिगरा मांगता, हर किसी में नहीं होता। You are right. वो पोंडा वाली रिसर्च इंस्टीट्यूट कब तक खुली रहती है? शाम सात बजे तक। वो सांपों की इस खरीदारी को कौन डील करता है? Lab superintendent doctor Esmaldo. Hmm, okay Mario, कल सुबह दस बजे इसी पायर पर। उसने सहमति में सिर हिलाया और फिर बोला, मैडम इधर की जुबान नहीं समझती क्या?
इधर की जुबान धर्मेश सक पकाया। हाँ, जो इधर बोली जाती है, कोंकणी, मराठी, पुर्तगीज, हिंदुस्तानी। ओ, वो नहीं, मैडम सिर्फ इंग्लिश बोलती समझती हैं। तभी खामोश है। हाँ, वो टैक्सी में वापस लौटे। हमें उसे पाटिल साहब की तस्वीर दिखानी चाहिए थी, शोभना तनिक उत्तेजित भाव से बोली। धर्मेश ने इनकार में सिर हिलाया। क्यों? शोभना ने पूछा। वो बातूनी आदमी है, खाली आदमी है, फैनी का शौकीन है। सौ जगह इस बात का जिक्र करता कि एक फिरंगी मेम और उसका टैक्सी ड्राइवर उसे पाटिल की तस्वीर दिखा रहे थे। हमारे यहाँ सौ दुश्मन हो सकते हैं जिनसे हम कतई बेखबर हैं। आखिर यही वो जगह है जहां से पाटिल पेड्रो की बस में सवार हुआ था। जैसे वो दो मवाली मुंबई और चिपलन में पाटिल की फिराक में भटक रहे थे, वैसे यहाँ दस हो सकते हैं, बीस हो सकते हैं। ऐसे माहौल में इस छोटी सी जगह पर इस बात का प्रचार हमारे लिए बड़ा खतरनाक साबित हो सकता है कि हम भी पाटिल की फिराक में यहाँ भटक रहे हैं। ओ, बहरहाल अब ये तो स्थापित हो ही गया है कि पाटिल भी कभी उस गोवानी मारियो की तरह इधर सांप पकड़ता था। वो मामूली धंधा है, मामूली आदमी के लिए ठीक है, लेकिन बीस हजार रुपए की फीस भरकर किसी कॉल गर्ल से आशनाई करने वाला, कोई सांप पकड़कर अपनी रोजी रोटी चलाने वाला शख्स नहीं हो सकता। जो शख्स करोड़ों के माल की बात करता हो वो सांप पकड़ने वाला नहीं हो सकता। करोड़ों के माल की वो आज बात करता था, उसकी आज वाली औकात बनी होगी, तभी उसने अपना पुराना धंधा छोड़ा होगा। जाहिर है कि जब वो सांप पकड़ता होगा तब बीस हजार वाली बाई के सपने नहीं देखता होगा। ऐसी इंसानी ख्वाहिशात का सीधा रिश्ता उसकी माली हालत से होता है। लेकिन एकाएक इतना पैसा, कितना पैसा? हमने माल का चर्चा ही सुना है, उसे अभी देखने या परखने का मौका हमें कहाँ मिला है? और फिर एकाएक कैसे? क्या पता वो कब से सांप पकड़ने वाले अपने पुराने धंधे में नहीं हैं और कब से नए धंधे में हैं। नया धंधा कौन सा? वही जिसने किसी जायज या नाजायज तरीके से उसकी करोड़ों की औकात बनाई। क्या हो सकता है ऐसा धंधा?
मुझे तो एक ही धंधा सूझता है। क्या? स्मगलिंग। स्मगलिंग? कैसे इतना दौलतमंद बन सकता है और एक हाई प्राइस कॉल गर्ल को हमेशा के लिए अपना बनाने का ख्वाहिशमंद हो सकता है? किसी भाई का जिक्र भी इसी थ्योरी में फिट बैठता है। कैसे? वो कथित भाई जरूर कोई टॉप का स्मगलर होगा जिसका कोई कीमती माल पाटिल ले उड़ा था, जिसकी वसूली के लिए कि वो मवाली उसको ढूंढते फिर रहे थे। वसूली के लिए जिन्हें एक के बाद एक चार खून कर देने से गुरेज नहीं हुआ। ओ, जरा उस चिट्ठी को याद करो शोभना, जो उसने तुम्हें उस शख्स के हाथ भिजवाई थी जिसका कि खड़ा पारसा में उस मवाली जोड़ी के हाथों पहला कत्ल हुआ। शांताराम मोडक? हाँ वही, लेकिन तुम चिट्ठी की याद करो जो कि साफ साफ इस बात की तस्दीक करती है कि पाटिल या कोई स्मगलर था या किसी स्मगलर का सहयोगी था। पाटिल ने चिट्ठी में साफ लिखा था कि वो मुसीबत में फंसा हुआ था, उसके सामने भारी संकट की घड़ी थी, उसके दुश्मन उसके पीछे पड़े थे जिनसे कि वो छुपता फिर रहा था। इसका क्या मतलब हुआ? इसका साफ मतलब ये हुआ कि वो कोई ऐसा माल ले उड़ा था जो कि उसका नहीं था। उसने शर्त या अमानत में खयानत की थी और जिस शख्स की अमानत में खयानत की थी वो जरूर कोई शक्तिशाली गैंगस्टर, कोई इंटरनेशनल स्मगलर था जो कि भाई के नाम से जाना जाता था। ओह, अब जरा इस इलाके पर, इसकी भौगोलिक स्थिति पर गौर करो जहां की हम इस घड़ी मौजूद हैं। ये ऐन समुद्र के बीच हिंदुस्तान की खुश्की से 50 किलोमीटर परे एक छोटा सा आइलैंड है। इसके इर्द गिर्द कोई दर्जन भर इससे भी छोटे आइलैंड और बिखरे हुए हैं, जिनमें से दो को छोड़कर किसी पर आबादी भी नहीं है। स्मगलिंग का माल हिंदुस्तान में उतारने के लिए इससे ज्यादा माकूल जगह और क्या हो सकती है, जबकि इसी समुद्र के परले सिरे पर गोल्ड स्मगलिंग के लिए खूब मशहूर जगह दुबई है। तो क्या माल सोना होगा? हो सकता है सोना हो सकता है, हीरे हो सकते हैं, स्विस घड़ियां हो सकती हैं, इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स हो सकते हैं, नारकोटिक्स हो सकते हैं। नारकोटिक्स क्या? मादक पदार्थ, चरस, अफीम, हेरोइन, एलएसडी, कुछ भी। लेकिन ऐसे तो माल हमारे हाथ लग गया तो वो लोग पाटिल का पीछा छोड़ के हमारे पीछे पड़ जाएंगे।
अभी भी पड़े हुए हैं। तभी तो मैंने कहा कि यहां उस मारियो नाम के शख्स को पाटिल की तस्वीर दिखाना मुनासिब नहीं था। ओह, लेकिन एक और जगह हम वो तस्वीर दिखा सकते हैं। और जगह कहाँ? पोंडा में, जहां की सरकारी बायोकेमिकल एंड टॉक्सिकोलॉजी लेबोरेटरी है, जहां की रिसर्च के लिए और लाइफ सेविंग ड्रग्स बनाने के लिए एक ब्लू कोबरा दो सौ रुपए में खरीदा जाता है। वो लेबोरेटरी सात बजे तक खुलती है। पायर से मुझे फौरन स्टीमर मिल जाए तो मैं वक्त रहते वहां पहुंच सकता हूं। तुम्हें? सिर्फ तुम्हें? हाँ। और मैं? तुम यहीं रहो और एक खास काम करो। क्या? फेरी स्टेशन से, वहां के बोझा ढोने वाले खलासियों से, वहां से ऑपरेट करने वाले टैक्सी ड्राइवरों से चुपचाप पूछताछ करके मालूम करो कि क्या ये आइलैंड स्मगलिंग के लिए बड़ी माकूल जगह होने के लिहाज से किन्हीं संबंधित अधिकारियों की निगाह में है। कौन संबंधित अधिकारी? जैसे कोस्टल गार्ड्स, जैसे कस्टम वाले, या फिर ऑर्डिनरी लोकल पुलिस ही। हम्म, तुमने ये भी मालूम करने की कोशिश करनी है कि क्या हाल ही में यहां कोई ऐसी काबिल जिक्र वारदात हुई थी जिसका रिश्ता किसी स्मगलिंग से या उसकी कोशिश से जोड़ा जा सकता हो। स्मगलिंग में और उसकी कोशिश में फर्क होता है क्या? होता है। पड़ताल करोगी तो फर्क सामने आ जाएगा। पड़ताल से शायद तुम्हें मालूम हो कि कोई फॉरेन बोट यहां से किसी आइलैंड पर कोई माल उतारने की नीयत से आई थी, लेकिन कोस्टल गार्ड्स द्वारा खदेड़ कर भगा दी गई थी। ठीक है, मैं समझ गई। मैं करूंगी ऐसी पूछताछ। खामोशी से, होशियारी से। हाँ ठीक है। तुम खूबसूरत औरत हो, तुम ये काम बेहतर तरीके से कर सकती हो। खूबसूरत औरत मनुहार से कोई सवाल पूछे तो मर्द लोग जवाब देने के लिए बिच बिच जाते हैं। ठीक है, देखते हैं क्या होता है। क्या तुम होटल लौटना चाहती हो? किस लिए? शायद कोई वजह हो। कोई वजह नहीं। तो फिर मुझे जाने दो। तत्काल वो टैक्सी से उतर गई। वक्त रहते धर्मेश पोंडा अपनी मंजिल पर पहुंचा। वहां की सरकारी बायोकेमिकल एंड टॉक्सिकोलॉजी लेबोरेटरी तलाश करने में उसे कोई दिक्कत नहीं हुई। जो वर्दी वो पहने था उसमें पीक कैप ही इस बात की चुगली करती थी कि वो ड्राइवर की वर्दी थी, इसलिए लेबोरेटरी की इमारत में दाखिल होने से पहले उसने पीक कैप को पीछे कार में ही छोड़ दिया।
लैब सुप्रिंटेंडेंट डॉक्टर एस्माल्डो के ऑफिस में पहुंचने में उसे कोई दिक्कत नहीं हुई। वो एक निहायत खुश मिजाज गोवानी निकला, जिसका कि ज्यादा फूफा में एतबार नहीं मालूम होता था। उसने पाटिल की तस्वीर फौरन पहचानी। ये तो स्नेक हंटर पाटिल है, वो बोला, लेकिन अब तो ये सालों से कोई सांप लेकर इधर नहीं आया। हम तो आज भी उसे याद करते हैं। अपने कारोबार में पाटिल सबसे ज्यादा दिलेर और सबसे ज्यादा फुर्तीला आदमी था, जबकि उम्र भी उसकी कोई कम नहीं थी। छोकरा तो किसी भी लिहाज से नहीं था, लेकिन सबसे ज्यादा सांप लाता था। ब्लू कोबरास के ऐसे ऐसे ठिकाने जानता था जिनकी या तो दूसरे स्नेक हंटर्स को खबर ही नहीं थी, या जहां उसके अलावा किसी दूसरे का कदम रखने का हौसला नहीं होता था। ऐसी किसी जगह का कभी कोई जिक्र किया था क्या उसने? नहीं, लेकिन होगी वो फिगारो ऑल्ड्रॉक द्वीप समूह में ही कहीं। उस द्वीप समूह में कोई ऐसी जगह है जिसके बारे में पाटिल कहता था कि वहां इतने ब्लू कोबरास थे जितनों की हमें एक सदी तक जरूरत नहीं पड़ सकती थी। लेकिन उस जगह का कोई नाम उसने नहीं लिया था क्या? नहीं, न कभी आपके किसी और स्नेक हंटर ने उस जगह का नाम लिया था? नहीं। लेकिन थी वो जगह फिगारो के इर्द गिर्द ही कहीं? हाँ, ये पक्की बात है। इतने ब्लू कोबरास एक जगह गोवा में और कहीं नहीं है, न हो सकते हैं। आई सी। लेकिन एक बात वो कहता था। क्या? कि वो तो जैसे ब्लू कोबरास की कॉलोनी थी, बस्ती थी, वहां सांपों के अलावा कुछ था ही नहीं। कोई मेंढक, चूहे, कॉकरोच, छिपकली या कोई और क्रॉलिंग ऑब्जेक्ट्स थे तो उन्हें सब सांप खा जाते थे। धर्मेश के शरीर ने जोर से झुरझुरी ली। फिर सांप आपस में भी एक दूसरे को खा जाते हैं। तुम्हारी जानकारी के लिए, एक सांप अपने ही साइज के दूसरे सांप को एक ही बार में मुकम्मल खा जाता है। ऊपर से उनके बच्चे जन्म के बाद के पहले छह महीने खाते ही नहीं। कहने का मतलब ये है कि ऐसी जगह पर भी उनको सर्वाइवल की कोई प्रॉब्लम नहीं, जहां कि सिर्फ वही आबाद है। फिर तो एक तरह से वो सांपों का द्वीप हुआ। हाँ, यही समझ लो। अच्छा नाम दिया तुमने उस जगह को। लेकिन होगा कहाँ वो? उन्हीं आइलैंड्स में कहीं होगा जो कि फिगारो के आजू बाजू बिखरे पड़े हैं।
ऐसे किसी आइलैंड पर कदम रखने का हौसला कौन कर सकता है और कदम रखे बिना उसकी खबर कैसे लग सकती है? आम प्रोफेशनल स्नेक हंटर का वहां कदम रखने का हौसला नहीं होता तो आदमी का भला कैसे होगा? You are right there, लेकिन कोई आम आदमी ऐसी जगह कदम भला रखना क्यों चाहेगा? एडवेंचर की खातिर? ऐसी एडवेंचर का क्या फायदा जिसमें जान चली जाना निश्चित हो। ठीक, तुम्हारी जानकारी के लिए ब्लू कोबरा का जहर आम सांप के जहर से बीस गुना शक्तिशाली होता है, इसलिए यहाँ हमारे रिसर्च वर्क में ब्लू कोबरा को तरजीह दी जाती है। ब्लू कोबरा का कांटा पानी नहीं मांगता। फिर भी ऐसी जगह पाटिल आम जाता था। अगर झूठ नहीं बोलता था तो जाता ही था। हमें इस बात से कोई सरोकार नहीं होता कि कोई स्नेक हंटर ब्लू कोबरा को कहां से पकड़ लाता था, लेकिन जितने सांप पाटिल लाता था उनके लिहाज से उसे ऐसी किसी खास जगह की जानकारी होना स्वाभाविक था। इसलिए कॉमन सेंस यही कहती है कि किसी सांपों के द्वीप की बाबत वो जो कहता था सच कहता था। क्या आप कोई ऐसा तरीका सुझा सकते हैं जिससे फिगारो के संदर्भ में उस आइलैंड का कोई ज्योग्राफिया मेरी समझ में आ सके? नहीं। ओह, तुम चाहते क्यों हो उसकी बाबत कोई जानकारी? मैं अरब सागर में बिखरे आइलैंड्स पर एक किताब लिख रहा हूं। ऐसे किसी आइलैंड का जिक्र जहां की केवल एक खास प्रकार के सांप रहते हैं, मेरी किताब में बड़े दिलचस्प रंग भर सकता है। ओह, तुम आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया से संपर्क करो। वहां से क्या हासिल होगा? वहां से तुम्हें अरब सागर से संबंध भारत के इस हिस्से का इतना विस्तृत नक्शा हासिल होगा जितना कि और कहीं से हासिल नहीं हो सकता। क्या पता उस नक्शे में सांपों की उस बस्ती का जिक्र हो, उस नाम से नहीं तो किसी और नाम से जिक्र हो। आई सी, अच्छी राय दी आपने। फिर एकाएक वो उठ खड़ा हुआ। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब, मैं आपकी राय पर अमल करूंगा। खुश मिजाज मेहरबान डॉक्टर एरमाल्डो से हाथ मिलाकर वह वहां से विदा हुआ। फिगारो आइलैंड पर शोभना उसे पायर के करीब के उस बार के हॉल में बैठी बियर चुसकती मिली जिसमें कि उसकी मारियो से मुलाकात हुई थी।
उस घड़ी बार में स्त्री पुरुषों की खासी भीड़ थी। वहां मौजूद गोवानी लड़कियां नौजवान थी, खूबसूरत थी, लेकिन विलायती मेम जैसे रख रखाव, रौब दाब और ठस्से वाली कोई नहीं थी। मर्दों की ललचाई निगाहें रह रहकर अकेली बैठी शोभना की ओर उठती थी और निराशा लिए लौट आती थी। अपने विलायती परिधान में शोभना ने ये एक इजाफा और कर लिया था कि उस घड़ी वो अपने सिर पर बड़े स्टाइल से तिरछा करके एक हैट लगाए हुए थी। धर्मेश उसके सामने जा बैठा। क्या पियोगे? वो बोली। कुछ नहीं। क्यों? यहाँ पब्लिक में नहीं। विलायती मेम साहब मेहरबान होके अपने ड्राइवर को अपने सामने बैठने दे सकती है, लेकिन वो अपने ड्राइवर के साथ ड्रिंक भी शेयर करे, ये देखने वालों को खटक सकता है। ओह, वो एक क्षण ठिठकी और फिर बोली, क्या हुआ पोंडा में? खास कुछ नहीं हुआ, सिर्फ इस बात की तस्दीक हुई कि पाटिल कभी यहां सांप पकड़ने का धंधा किया करता था। वो ऐसी जगह को सांपों की बस्ती बताया करता था, लेकिन वो जगह असल में कहाँ है उसकी लेबोरेटरी वालों को खबर नहीं थी। तो फिर क्या बात बनी? सीधे से तो नहीं बनी, यानी कि किसी और तरीके से बनी? हाँ, मैंने सांप में से निकले उस नक्शे का फिर से बहुत बारीकी से मुआयना किया था। शोभना, जो छोटे छोटे आइलैंड उसमें दर्ज हैं, उसमें एक आइलैंड का आड़ा तिरछा दायरा कुछ इस तरीके से बना हुआ था जैसे वो सांप का खुला हुआ मुंह हो। अच्छा, मुझे तो ऐसा नहीं लगा था। मुझे भी नहीं लगा था। फिश टेल आइलैंड का दायरा देखने से लगा और उसी से नया आइडिया आया। पाटिल के नक्शे में फिश टेल आइलैंड एन ऐसे उकेरा गया था जैसे वो किसी मछली की पूंछ हो। शायद इसी वजह से उस आइलैंड का नाम फिश टेल आइलैंड पड़ा था। तभी मैंने महसूस किया था कि एक आइलैंड की शक्ल सांप के खुले हुए मुंह जैसी थी। पाटिल किसी आइलैंड को सांपों की बस्ती बताता था, ऐसे आइलैंड को जिसमें कि जाने की सिर्फ वही हिम्मत कर सकता था। सांप पकड़ने का वो भी कारोबार किया करता था। उसके पैकेट में से भी वैसा नकली सांप निकला जैसे कि वो पकड़ा करता था। उस सांप में से वो नक्शा निकला जो कि साधारणतया किसी की समझ में नहीं आ सकता था, लेकिन इस इलाके से वाकिफ कोई जिसे आसानी से समझ सकता था।
आसानी से? हाँ, अब मैं निश्चित रूप से कह सकता हूं कि आसानी से। क्यों, अब क्या हो गया है? बताता हूं। उसने अपनी जेब से नक्शा बरामद किया और एक बार सावधानी से दाएं बाएं देखकर उसे मेज पर उल्टा करके रखा। तुमने पहले नोट किया था, वो बोला, कि एक आड़ा तिरछा कदरन बड़ा दायरा कागज के इधर भी है। नहीं, मैंने नोट किया था, लेकिन मैंने समझा था कि जो कुछ पाटिल कागज पर उकेरना चाहता था उसमें उससे गलती हो गई थी, इसलिए उसने कागज को उलटकर नए सिरे से नक्शा बनाने की कोशिश शुरू कर दी थी। लेकिन अब मेरे समझ में आया है कि असल में ऐसा नहीं है। नक्शे की पीठ पर यह इकलौता दायरा खूब सोच विचार कर इसकी जरूरत समझकर बनाया गया है। ये इकलौता बड़ा दायरा दरअसल सांप के खुले मुंह की शक्ल के उसी आइलैंड का विस्तृत रूप है, जो कि मेन नक्शे में बहुत सूक्ष्म रूप में अंकित है। देखो। शोभना ने नक्शा हाथ में लिया और फिर उसे कई बार उलट पलट कर दोनों तरफ देखा। By God, you are right, फिर वो बोली, ये तो ऐसा लगता है जैसे उस छोटे दायरे को एनलार्ज कर दिया गया हो। हाँ बिल्कुल। अब देखो कि इस इकलौते बड़े दायरे में लकीरें और भी उकेरी गई हैं, जैसे इसके बाएं पहलू में ये पांच आड़ी तिरछी लकीरें हैं, जैसे कि सांप की कैंचुली पर बना कोई डिजाइन हो। अच्छा, असल में क्या है? असल में क्या है ये मुझे आर्कियोलॉजिकल सर्वे के इस इलाके के विस्तृत नक्शे से पता चला। वो नक्शा पणजी में टेक्स्ट बुक और स्टेशनरी बेचने वाली दुकानों पर आम मिलता है। नक्शे को समझने के लिए उसमें जो संकेत दर्ज थे उनके मुताबिक ये पांच लंबी खाइयां सी हैं, जिसमें से होता समुद्र का पानी आइलैंड की खुश्की के भीतर घुसा हुआ है। ओ, जैसे नहरें होती हैं? हाँ, मिनिएचर नहरें समझ लो, जो कि आगे समुद्र में जाकर मिलती हैं। इनमें से दूसरी नहर सी के दहाने पर ऐसा लगता है एस जैसे डब्ल्यू लिखा हो। ये नहर सी गहराई में भी बाकियों के मुकाबले में आइलैंड में सबसे ज्यादा भीतर तक जाती जान पड़ती है। डब्ल्यू से थोड़ा आगे लकीर की लंबाई के आधे रास्ते में 900 लिखा है।
लेकिन डब्ल्यू का क्या मतलब हुआ? 900 का क्या मतलब हुआ? आर्कियोलॉजिकल सर्वे के नक्शे की मेहरबानी से डब्ल्यू का मतलब मुझे यकीनी तौर से मालूम है और 900 की बाबत मेरा अंदाजा है। ठीक है, बोलो, मैं सुन रही हूं। ये डब्ल्यू के चार लकीरें दरअसल चार पेड़ हैं। उस आइलैंड पर एक नहर सी के दहाने पर चार पेड़ यूं उगे होने चाहिए कि उन्हें फासले से देखा जाए तो वो अंग्रेजी वर्ण वाला का अक्षर डब्ल्यू लगे। ओह, और 900? वो शायद फासला है। फासला चार पेड़ों से भीतर की तरफ, लेकिन ये कहना मुहाल है कि फासला 9 फुट है या मीटर है। ऐसा कुछ वहां जाने से ही पता लग सकता है। और जिसकी जाने की मजाल हो सकती थी वो एक पाटिल ही था। मुझे उम्मीद नहीं, मुझे लगता है शोभना की ये नक्शा इतने यत्न से बनाया ही इसलिए गया है कि अंकित रूट से जाने से और कोई छोटी मोटी सावधानी बरतने से वहां कोई भी पहुंच सकता होगा। ओह, यानी कि माल उस रूट पर कहीं है क्या? मेरी अक्ल तो यही कहती है। उधर सांपों का खतरा नहीं होगा क्या? शायद होगा, लेकिन ऐसा नहीं होगा कि उस खतरे से दो चार होने वाला सूरमा एक पाटिल को ही माना जाता। यानी कि हम भी वहां जा सकते हैं। कल पता चलेगा, कल सामने आएगा कि नक्शे को हमने ठीक से बांचा है या नहीं। बहरहाल इन तमाम बातों का ये सामूहिक नतीजा तो निकलता ही है, माल जरूर जरूर उस आइलैंड पर कहीं है। हाँ, अब बजाय इसके कि कल हम इन तमाम आइलैंड्स की खाक छानते फिरें, हम सबसे पहले सीधे उस आइलैंड का रुख करेंगे जिसका कि कोई नाम नहीं है, लेकिन जिसकी शक्ल सांप के खुले मुंह से मिलती है। सहूलियत के लिए हम उस आइलैंड का अपना कोई नाम रख लेते हैं, जैसे Patil island, cobra island, Mawali island, Bhai island. Cobra island ठीक है। ठीक है, अब तुम बोलो मेरी गैर हाजिरी में पीछे तुम्हारे पल्ले क्या पड़ा? कुछ तो पड़ा। गुड। यहां सबने मुझे विदेशी समझा, इसलिए बढ़ बढ़ के एक की आठ लगा के बात की। अच्छा, क्या कोई मतलब की बात भी निकली है? हाँ, निकली ना, तभी तो बोला कि कुछ पल्ले पड़ा। क्या? यहाँ का जो कोस्टल गार्ड्स का इंचार्ज है उसका नाम हरीश बेला वाला है। सब इंस्पेक्टर के बराबर का रैंक है और लोकल पुलिस चौकी में ही पाया जाता है। मैं उससे मिली थी तो उसने बत्ती से निकाल के और गोद में बिठा के मेरे से बात की थी। गोद में बिठा के?
कसर भी नहीं छोड़ी थी। कमीना पचपन के पेटे में था और यूं थुल थुल जिस्म था कि हैरानी होती थी कि वो कोई यूनिफॉर्म वाली जॉब करता था। तोंद इतनी बड़ी थी जैसे साबुत तरबूज निकल गया हो। बैठता था तो तोंद घुटनों पर रखी मालूम होती थी। फिर भी मुझे गोद में बिठाने का ख्वाहिशमंद था। ओह, ख्वाहिशमंद था? मैं तो समझा था कि बिठा ही लिया था। जगह कहाँ थी? गोद में तो पहले से ही तोंद बैठी हुई थी ना। ठीक है, आगे बढ़ो। मैंने उससे पूछा कि क्या उस इलाके में स्मगलिंग का कोई शगल था? था तो क्या हाल ही में कोई काबिल जिक्र वारदात हुई थी? तो क्या जवाब मिला? जवाब में उसने मुझे एक काफी दिलचस्प कहानी सुनाई। बोला, पिछले सोमवार को वहां के समुद्र में वैसा एक वाकया हुआ था जिसको कि जिक्र के काबिल कहा जा सकता था। उस रोज कोस्टल पेट्रोल की एक मोटर बोट समुद्र की गश्त कर रही थी, जबकि उन्होंने नीचे समुद्र में खड़े एक मालवाहक जहाज से एक मोटर बोट को अलग होते देखा था। बेला वाला कहता है कि वो जहाज भारत की समुद्री हदबंदी से बाहर खड़ा था, इसलिए जहाज पर उसका कोई जोर नहीं था। लेकिन अगर वो मोटरबोट उससे अलग होकर भारत के समुद्र में दाखिल होती थी तो वो उसके पीछे पड़ सकता था। लिहाजा वो तब तक इंतजार करता रहा जब तक कि ऐसा ना हो गया। वो मोटरबोट आइलैंड की तरफ बढ़ी तो बेला वाला अपनी पेट्रोल बोट पर उसके पीछे लगा, लेकिन दूसरी बोट वाले को ज्यों ही इस बात की खबर लगी वो भाग खड़े हुए। इससे बेला वाला का माथा ठनका। उसने पेट्रोल बोट से उनका पीछा किया। तब भागती बोट दो संकरे टापुओं के बीच में घुस गई। बेला वाला अपनी बोट पर करीब पहुंचा तो उसे वहां ऐसा कोई रास्ता ही दिखाई नहीं दिया जिस पर कि बोट घुस सकती थी। वो कहता है कि टापुओं के बीच पानी से बाहर सिर उठाती हुई चट्टानें थी जिनसे टकराकर बोट चूर चूर हो सकती थी। लेकिन अगली बोट के साथ ऐसा कोई हादसा नहीं गुजरा था क्या? नहीं गुजरा था। जरूर अगली बोट का ड्राइवर कोस्टल गार्ड्स के ड्राइवर से ज्यादा चतुर सुजान था, जो कि चट्टानों में से मोटर बोट निकाल गया था। कहां निकाल ले गया था? जाहिर था कि उन टापुओं से पार थोड़े अरसे के लिए अगली मोटर बोट बेलावाला की निगाहों से ओझल हो गई थी। कोस्टल पेट्रोल की बोट उसके पीछे तो नहीं लग सकी थी, लेकिन वो वहां से टली भी नहीं थी। जल्दी ही उनके इंतजार का फल उन्हें मिला और वो दूसरी मोटर बोट टापुओं के परली तरफ फिर समुद्र में दिखाई दी, जहां से कि वो खामोशी से फिगारो के किनारे की तरफ बढ़ रही थी।
वो यहाँ के एक पायर पर आकर लगी तो बेलावाला ने उसे अपने कब्जे में ले लिया। मालूम हुआ कि वो एक लोकल बोट थी, लेकिन बोट पर सवार तमाम के तमाम लोग इस बात से साफ मुकर गए कि वो बीच समंदर में खड़े किसी जहाज के करीब पहुंचे थे। उन्होंने ये तक दावा किया कि उन्हें कतई खबर नहीं लगी थी कि कोस्टल पेट्रोल की कोई बोट उनके पीछे थी। अच्छा, जो कि झूठ था? हाँ, सरासर झूठ था। इसलिए बेलावाला ने बोट की ऐसी मुकम्मल तलाशी ली जैसे सुई तलाश कर रहा हो। कुछ हाथ नहीं लगा होगा ना? तुमने कैसे जाना? कुछ हाथ लगने वाला होता तो वो लोग हरगिज भी फिगारो के समुद्र तट का रुख नहीं करते। यू आर राइट, कुछ हाथ नहीं लगा था। तो शोभना, इस कहानी से हमारे हाथ क्या लगा? जो हमारे हाथ लगा वो अभी आगे आता है। ठीक है, मैं सुन रहा हूं। जिन दो टापुओं के बीच में वो मोटरबोट घसकर गायब हुई थी, वो मुझे बेलावाला ने अपने ऑफिस में लगे गोवा के विशाल नक्शे में दिखाए थे। धर्मेश, उन दो टापुओं में से एक सांप की शक्ल वाला वो टापू था जिसका अभी अभी हमने नामकरण किया है। Cobra island? हाँ, बेलावाला कहता है कि वो उस बोट से कुछ नहीं बरामद होने पर बहुत झुंझलाया था, इसलिए खुंदक में उसने उस बोट का फिर चालान कर दिया था। किस बात का? उस पर कोई लाइफ बोट ना होने का। वो कहता है कि उस साइज की मोटर बोट पर इमरजेंसी में सेफ्टी के लिए जैसे लाइफ बेल्ट होना कानूनन जरूरी होता है, वैसे ही एक चप्पुओं से खेई जाने वाली किश्ती भी होना जरूरी होता है। ऐसी किश्ती उस बोट पर नहीं थी क्या? नहीं थी। कहां गई? सोचो, इस बात को ख्याल में रख के सोचो कि दो टापुओं के बीच थोड़े अरसे के लिए वो बोट कोस्टल पेट्रोल की निगाहों से ओझल हो गई थी। तुम्हारा मतलब है दूसरी बोट वालों ने उस वक्फे में किसी को उस सामान के साथ जो गैर कानूनी था और पकड़ा जा सकता था, बोट पर से किश्ती के साथ समुद्र में उतार दिया था? हाँ, मेरा यही मतलब है। क्या ऐसा नहीं हो सकता? हो तो सकता है शोभना, वरना उस बोट की किश्ती कहाँ गई? वरना स्मगलिंग का कोई माल उस बोट से क्यों नहीं पकड़ा गया जिसकी हरकतें की स्मगलिंग की तरफ साफ साफ इशारा थी। मेरा आगे मतलब ये है कि स्मगलिंग के माल के साथ और उस किश्ती के साथ जो शख्स कोबरा आइलैंड के करीब समुद्र में उतारा गया था, वो हमारे पाटिल साहब थे।
ओह, लेकिन वो आइलैंड तो फिगारो की खुश्की से बहुत फासले पर है। वहां से कोई चप्पुओं वाली नाव चलाकर किनारे पर पहुंचना तो मुमकिन नहीं। ऐसा कोई कोशिश भी पाटिल ने नहीं की होगी, क्योंकि उसे आश्वासन होगा कि कोस्टल पेट्रोल से पीछा छूट जाने के बाद उसके बोट वाले साथी उसे लेने आएंगे। तो क्या वो गए होंगे? गए ही होंगे, वरना पाटिल खुश्की पर कैसे पहुंचा होता। जब पाटिल को लेने गए तो माल भी साथ ही क्यों नहीं ले आए? तुम बताओ। कई वजह हो सकती है। एक तो कोस्टल पेट्रोल से उन्हें तब भी अंदेशा होगा, इसलिए उन्होंने माल को कुछ दिन गायब ही रखे रहना मुनासिब समझा होगा। दूसरे ये कि जाहिर है कि स्मगलिंग रैकेट में वो सब लोग तो प्यादे थे, मिडल मैन थे, जिन्हें ऊपर से आने वाले किसी हुक्म का इंतजार होगा। वो हुक्म आने तक उन्हें माल का वहां पड़ा रहना सेफ लगा होगा। तीसरे, माल छुपाने के लिए उन्होंने शुरू से ही वही जगह चुनी होगी। चौथे, कोई ऐसे गैर मामूली हालात एकाएक पैदा हो गए होंगे कि उन लोगों का वक्ती तौर पर उस जगह के करीब फटकना नामुमकिन हो गया होगा जहां के पाटिल ने माल छुपाया था। कैसे गैर मामूली हालात? सांप भड़क गए होंगे। ओ, ना भी भड़के हो तो तभी तो भी सैकड़ों हजारों सांपों के बीच कदम रखने का हौसला हर किसी का नहीं हो सकता। पाटिल स्नेक हंटर रह चुका था। वो सांपों को हैंडल करना जानता था, जो काम और लोगों के लिए बहुत मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन था, वो उसके लिए मामूली था। वो सांपों में माल रख के आ सकता था तो यकीनन उसे वहां से भी वापस ला सकता था। उसकी वो खास हैसियत थी, उसकी वो ताकत थी जिसने उसे अमानत में खयानत करने के लिए उकसाया था। वो जानता था कि कोबरा आइलैंड पर माल भले ही कितने दिन पड़ा रहता, सेफ था, इसलिए वो अपने साथियों के साथ फिगारो आइलैंड पर आकर लगा और फिर वहां से खिसक गया। तो फिर नक्शा क्यों बनाया? उसे नक्शे की क्या जरूरत थी? वो तो जानता ही था कि माल कहाँ था, खुद उसने ही तो उसे वहां रखा था। बिल्कुल ठीक, इसी से जाहिर होता है कि नक्शा उसने अपने लिए नहीं बनाया था। तो फिर किसके लिए बनाया था? उस शख्स के लिए जिससे कि उसने इस माल का सौदा किया था।
वो नक्शे का क्या करता? उसके मुताबिक माल को अपने कब्जे में करता। उस सौदे की एक ये भी शर्त होगी कि पाटिल सिर्फ वो जगह बताएगा जहां की माल पड़ा था, जहां से कि खरीदार माल काबू में कर सकता था, जहां से कि कोई उसके लिए माल काबू में कर सकता था। ये ना भूलो कि इस द्वीप समूह पर स्नेक हंटिंग एक व्यवसाय है जिसमें लगा पाटिल ही इकलौता स्नेक हंटर नहीं था, लेकिन कोबरा आइलैंड पर कदम रखने का हौसला वही कर सकता था। या तो ऐसा होगा नहीं, पाटिल जैसा कोई स्नेक हंटर उपलब्ध होगा खरीदार को, या फिर उसके पास माल पर काबिज होने का कोई और जरिया होगा, और वो कोई ऐसा जरिया भी हो सकता है जो कि उसे खुद पाटिल ने ही सुझाया हो। आई सी। और तुम्हारे ख्याल से माल का खरीदार चिपलन में था? हाँ, तभी तो वो वहां पहुंचा। ऐसा था तो उसने मुझे पणजी में क्यों बुलाया, चिपलन में क्यों नहीं बुलाया? शोभना, जरूर माल के बदले में पेमेंट पणजी में होनी होगी। बेचने वाला कोई शर्त लगा सकता था तो खरीदने वाला तो लगा सकता था। खरीदने वाले ने ये शर्त लगाई होगी कि वो पहले माल को चौकस करेगा और फिर पणजी में उसकी पेमेंट करेगा, और वो पेमेंट वो मुझे सौंपना चाहता था। पेमेंट ही तो सांप से क्या पल्ले पड़ता तुम्हारे। लेकिन मुझे हिफाजत के लिए, सेफ कीपिंग के लिए उसे तुम पर एतबार जो था। हम्म, और कोई बात है? एक बात जो मैं पहले बताना भूल गई थी। क्या? वो मोटर बोट जिसके पीछे कोस्टल पेट्रोल वाले पड़े थे, जिसके कि मैंने अभी तुम्हें कहानी सुनाई, उसका नाम सी हॉक है। सी हॉक? ये तो उस बोट का नाम है जो कि हमने मारियो की मार्फत कल के लिए किराए पर ली है। ओह, ये क्या महज इत्तेफाक है? इत्तेफाक ही होगा, इत्तेफाक ही होगा कि हमें ऐसी बोट किराए पर मिली जिसे कि कोबरा आइलैंड के समुद्र में दाखिल होने का पहले से तजुर्बा है। हम्म, और सी हॉक के मालिक का नाम भंवरलाल और परेश गोतमारे है। धर्मेश ने होंठों में बुदबुदाकर नाम दोहराए और फिर बोला, और और बस, अब क्या इरादा है? मेरा इरादा तो पहले अपने लिए किसी होटल में जगह तलाश करने का है। तो करके आओ, तब तक मैं यहीं हूं। यहीं हो? हाँ, बियर का मजा आ रहा है। धर्मेश ने हैरानी से उसकी तरफ देखा। अच्छी जगह है ये, मैं तो पहले कभी ऐसे घर से निकली नहीं, इसलिए और भी मजा आ रहा है।
तुम्हें नशा हो गया है शोभना? तो क्या बुरी बात है? मैं चलता हूं, धर्मेश एकाएक उठता हुआ बोला। पंद्रह मिनट में ना लौटूं तो समझना मुझे कमरा मिल गया। मुझे कैसे पता लगेगा कहां कमरा मिल गया? तुम्हारे होटल में फोन कर दूंगा। तुम अभी वहां नहीं पहुंची होगी तो रिसेप्शन पर मैसेज छोड़ दूंगा। ठीक है, और अगर कमरा ना मिला तो? तो लौट आऊंगा। फिर मुझे तुम्हारे होटल में तुम्हारे साथ ही रहना पड़ेगा, भले ही देखने वाले कुछ भी सोचें। ठीक है। और धर्मेश वहां से विदा हो गया। पीछे बैठी शोभना बियर चुसकती रही। यूं ही कोई पांच मिनट गुजरे, तभी किसी ने उसके सामने खंखार कर गला साफ किया। उसने सिर उठाया तो सामने बत्ती सी निकालते मारियो को खड़ा पाया। उसके साथ उसके आजू बाजू खड़े दो आदमी थे, जिन्हें देखकर शोभना का कलेजा कांप गया। वो वही उसके जाने पहचाने दो मवाली थे, जिनमें से एक के कंधों तक आने वाले लंबे बाल थे और दूसरा सिर से आधा गंजा था और उसका मुंह झुलसा हुआ था। उसने जल्दी से अपने हैट को अपने माथे पर और नीचे तक, आंखों से भी नीचे तक झुका लिया। यस, फिर वो भरसक सुसंयत स्वर में बोली। मैडम, मारियो अदब से टूटी फूटी अंग्रेजी में बोला, जो बोट आप कल के लिए चार्टर किया, ये उसके प्रोप्राइटर, सोचा मिलवा दूं। हम्म। भंवरलाल वो लंबे बालों वाले की तरफ इशारा करता हुआ बोला। गोत मारे, उसने अधगंजे की तरफ इशारा किया। हेलो, शोभना बोली। जवाब में उन दोनों ने भी हेलो बोला। शोभना ने नोट किया कि अधगंजा गोत मारे बड़े उलझनपूर्ण भाव से उसकी तरफ देख रहा था। आपका ड्राइवर कहाँ गया? मारियो ने पूछा। गया, शोभना जानबूझकर झूमते से बोली। अभी तो यहीं बैठा था। चला गया, डिसमिस कर दिया। रात को टैक्सी नहीं मांगता, किधर जाएगा रात को? ओह, यानी कि सुबह आएगा? यस। आप? भंवरलाल बोला, सुबह दस बजे सैर को रवाना होंगी। शोभना ने यूं उलझनपूर्ण भाव से मारियो की तरफ देखा जैसे उसके पल्ले कुछ ना पड़ा हो। टुमारो, मारियो बोला, ten A M, start ten A M है ना? ओह that, yes, ten A M.
इधर की कोई जुबान नहीं जानती क्या? भंवरलाल ने मारियो से पूछा। नहीं, मारी मारियो हिंदुस्तानी में बोला, सिर्फ इंग्लिश बोलती है। नाम क्या है? पूछा नहीं। तो पूछ। Madam, your name? Boatman wants name of his charter. Elisa, Shobhana बोली, from England. You want beer? Mario ने तत्काल सहमति में सिर हिलाया। फिर उसने सहम कर भंवरलाल की तरफ देखा। उसका सिर भी सहमति में हिलता पाकर उसकी जान में जान आई। शोभना ने सबके लिए बियर का ऑर्डर दिया। वैसा करना जरूरी था। अब वो वहां से एकाएक उठकर नहीं जा सकती थी। गोत मारे उसे शक की निगाहों से देख रहा था। वो एकाएक उठकर चल देती तो उसका शक दोबाला हो जाता। गोत मारे एकाएक व्यग्र भाव से भंवरलाल की आस्तीन खींचने लगा। क्या है? भंवरलाल झुंझलाकर बोला। जरा उठ के मेरी बात सुन, गोत मारे बोला। इधर ही बोल। इधर नहीं, उठकर बाजू में चलकर सुन। क्यों? ये सुन लेगी। ये इधर की कोई जुबान नहीं समझती, मारियो दबे स्वर में बोला। सिर्फ अंग्रेजी बोलती है, अंग्रेजी समझती है। सुना, भंवरलाल बोला, अब जो बोलना है इधर ही बोल, बेखौफ बोल। फिर भी बाजू में चलना, गोत मारे बोला। भंवरलाल ने एक आह सी भरी और उठकर उसके साथ हो लिया। धर्मेश को होटल में कमरा मिलने में कोई दिक्कत पेश नहीं आई। चर्च रोड पर स्थित जिस पहले होटल में उसने कदम रखा, उसमें कमरा उपलब्ध था। होटल का नाम लव नेस्ट था, जहां कि उसे बारह नंबर कमरा मिला। होटल एक दो मंजिली इमारत में स्थापित था और बारह नंबर कमरा उसके एन पिछवाड़े में ग्राउंड फ्लोर पर था। पिछवाड़े में एक कंपाउंड था जिसमें उसकी खिड़की खुलती थी। कंपाउंड से आगे एक चार दीवारी थी जिसमें एक छोटा सा आयरन गेट था और उससे आगे पिछवाड़े की कदरन चौड़ी गली थी। बढ़िया। रिसेप्शन पर पहुंचकर उसने सबसे पहले डायमंड में फोन किया। मालूम हुआ कि मिसेस एलिसा वॉकर अभी अपने कमरे में वापस नहीं लौटी थी। तब उसने रिसेप्शनिस्ट को ही अपना और अपने होटल का नाम और कमरा नंबर लिखवा दिया। वो वापस अपने कमरे में पहुंचा। वो एक कुर्सी पर ढेर हो गया। उसने एक सिगरेट सुलगा लिया और सोचने लगा, क्या सांपों की बस्ती में कदम रखने की उनकी मजाल हो सकती थी? जो उपकरण वो पणजी से खरीद कर लाया था, क्या वाकई वो उतना मददगार साबित हो सकता था जितने की कि उसे उम्मीद थी?
क्या माल उनके हाथ लग सकता था? और माल था क्या? नारकोटिक्स, हीरे, घड़ियां। तभी दरवाजे पर दस्तक पड़ी। यस, वो उच्च स्वर में बोला। दरवाजा खुला और चौखट पर एक वेटर प्रकट हुआ। आपका फोन है सर, वो बोला। मेरा? धर्मेश सक पकाया। जी हाँ। किसका है? मालूम नहीं सर। शोभना का ही हो सकता था, उसके सिवाय और किसे मालूम था कि वो वहां था। आता है, वो बोला और वेटर चला गया। धर्मेश रिसेप्शन पर पहुंचा। कहाँ है फोन? उसने पूछा। रिसेप्शनिस्ट ने पिछवाड़े के एक बंद दरवाजे की तरफ संकेत कर दिया। यहां क्यों नहीं? वो रिसेप्शन पर पड़े फोन की ओर इशारा करता हुआ बोला। ये बिजी है सर, वो अदब से बोला। किसी और गेस्ट का फोन आया हुआ है, ये लाइन एंगेज्ड है। ओह। वेटर आपको पीछे के फोन पर लेकर जाता है। Thank you. वो वेटर के साथ हो लिया। वेटर ने निर्देशित दरवाजा खोला। दोनों भीतर दाखिल हुए। वो एक ऑफिस नुमा कमरा था जो कि उस वक्त खाली था। वेटर वहां नहीं रुका। उसने उसके पिछले दीवार में बना एक दरवाजा खोला और धर्मेश को संकेत किया। धर्मेश उसके करीब पहुंचा। उसने उस दरवाजे से भीतर कदम रखा। वेटर तत्काल वहां से रुखसत हो गया। धर्मेश ने नोट किया कि वो एक स्टोर था जिसकी चारों दीवारों के साथ छत तक स्टोरेज रैक लगे हुए थे। वहां रोशनी का इकलौता साधन छत से तार के साथ लटकता एक शेड वाला बल्ब था। वहां कहां था टेलीफोन? क्या उसके साथ कोई मजाक किया गया था? इधर आ जाओ, फिर एक कोने से आवाज आई। धर्मेश ने सक पकाकर उधर देखा तो पाया उधर नीम अंधेरे कोने में एक मेज के पीछे कोई बैठा था। उसके सामने मेज पर टेलीफोन पड़ा था। आओ, वो फिर बोला, डरने की कोई बात नहीं। कौन डरता है? धर्मेश लापरवाही का प्रदर्शन करता हुआ बोला। बढ़िया, तो फिर चले आओ। धर्मेश करीब पहुंचा। बैठो। धर्मेश उसके सामने एक कुर्सी पर बैठ गया। फिर बड़े सहज भाव से उसने फोन की तरफ हाथ बढ़ाया। फोन नहीं है, वो धीरे से बोला। फोन नहीं है, धर्मेश बोला। फिर मुझे इधर क्यों बुलाया? बताता है। लेकिन समझ लो कि मैं ही फोन किया। समझ लो कि तुम मेरे से फोन पर ही बात कर रहे हो। कमाल है।
क्या तुम्हारा नाम धर्मेश ठाकुर है? तुमने कैसे जाना? मुझे टीकाराम कहते हैं, मैं भाई का खास आदमी है। भाई तो ये माजरा है। मेरा तुम्हारे से अकेले में बात करना जरूरी था, इसलिए तुम यहां हो। क्या बात करना जरूरी था? पैकेट किधर है? कौन सा पैकेट? तुम्हें मालूम है कौन सा पैकेट। फालतू बातों में रात खोटी करने का कोई फायदा नहीं। धर्मेश खामोश रहा। तुम नादान हो, अनजान हो, इसलिए मैं एक बात तुम्हें समझा देना चाहता है। भाई से पंगा लेना कोई हंसी खेल नहीं। दो ही किस्म के लोग भाई से पंगा ले सकते हैं, एक जो खुदकुशी के तमन्नाई हो और दूसरे जो भाई की ताकत, भाई के रुतबे, भाई के जलाल से वाकिफ ना हो। तुम दूसरे किसी के दूसरे किस्म के आदमी हो, इसलिए मैं तुम्हारा लिहाज करता है और शराफत से पैकेट की बात करता है। लिहाज कर रहे हो? हाँ। फिर उन दो मवालियों से तो तुम अच्छे ही हो जिन्होंने उसी पैकेट की खातिर चिपलन में मेरी कार में बम लगाया, जिससे कि मेरी जगह एक निर्दोष मारा गया। वो कुर्सी पर सीधा होकर बैठा। उसने एक क्षण अपलक धर्मेश की तरफ देखा और फिर बोला, क्या उन्होंने ऐसा किया था? हाँ। फिर तो उनकी खैर नहीं। पहले से तुम्हें या तुम्हारे कथित भाई को क्या उनकी करतूत की खबर नहीं है? नहीं, वो भाई के हुक्म पर उसे रोज फोन लगाते थे, लेकिन ये बात उन्होंने छुपाकर रखी। अब खैर नहीं कमीनों की। अब तो एक ही तरीके से उनकी जान बच सकती है कि वो कुछ कर दिखाएं। वो एक क्षण ठिठका और फिर बोला, लेकिन कैसे कर दिखाएं? पैकेट तो तुम्हारे पास है। धर्मेश खामोश रहा। एकाएक टीकाराम के हाथ में एक लंबी नाल वाली खतरनाक रिवॉल्वर प्रकट हुई। क्या पैकेट तुम्हारे पास है? वो कहर भरे स्वर में बोला। इस भरे पूरे होटल में गोली चलाने की तुम्हारी मजाल नहीं हो सकती, धर्मेश ने कहा। उसने रिवॉल्वर का घोड़ा खींचा। गोली धर्मेश के कान को छूती हुई गुजरी और पीछे कहीं जाकर टकराई। पीछे कहीं टन की आवाज हुई जो गोली के किसी रैक से टकराने से पैदा हुई मालूम होती थी, लेकिन गोली चलने की आवाज नहीं हुई थी। उसने आतंक भरे भाव से रिवॉल्वर की तरफ देखा। तब उसे उसकी लंबी नाल का राज समझ में आया। रिवॉल्वर की नाल पर साइलेंसर चढ़ा हुआ था, जो कि नीम अंधेरे में उसे नहीं दिखाई दिया था।
एकाएक धर्मेश का कंठ सूख गया। टीकाराम की उंगली फिर रिवॉल्वर के घोड़े पर कसनी शुरू हुई। ओ नो, धर्मेश फुसफुसाया, प्लीज नो। टीकाराम ने पाल नीचे झुका ली। पैकेट तुम्हारे पास है, वो सहज भाव से बोला। हाँ, तत्काल वो सहमति में सिर हिलाता हुआ बोला, लेकिन उसमें कुछ नहीं है। क्या? बाय गॉड, उसमें कुछ नहीं है। उसमें सिर्फ एक नकली सांप है। सांप के भीतर कुछ होगा? कुछ नहीं, सिर्फ लकड़ी का बुरादा। तुमने खोल के देखा क्या? सारा नहीं, सिर्फ दो तीन टांके तोड़कर भीतर झांका। हम्म, मुझे थोड़ी सी मोहलत दो, मैं अभी पैकेट हाजिर करता हूं। नहीं मांगता। क्या? बेफिजूल का पैकेट नहीं मांगता। क्या? तू खाम का अपनी शानपंती दिखा के मेरे को हड़काया, बीच में पंगा किया। भिड़ू, मैं कुछ बोलना मांगता है। क्या? पैकेट में कुछ था या नहीं था वो तू जाने। तू इधर तक पहुंच गया, इससे लगता है कि पैकेट में कुछ था। जो कुछ था वो अभी मैं तेरे हलक में हाथ देकर निकलवा सकता है, पर मैं बोला मैं कुछ और बोलना मांगता है, समझा क्या? क्या? भिड़ू, तू इधर पहुंचा, इसका कुछ मतलब। अब सुन, मैं कुछ और क्या बोलना मांगता है। अगर तू माल को काबू में कर सकता है तो ऐसा करने की भाई की तरफ से तेरे को खुली छूट है। अच्छा, लेकिन ये नहीं भूलने का कि वो माल भाई का है, वो जिधर भी है भाई का है, आगे जिसके पास भी होगा भाई का होगा। क्या कीमती माल है? धर्मेश ने खाम खा पूछा। हाँ, पचास करोड़ का। पपा, पचास? हाँ भिड़ू, अगर तू उस माल को तलाश कर पाया और उसे महफूज इधर ले आने में कामयाब हो पाया तो भाई की तरफ से तेरी सारी खताएं माफ और तुझे पचास लाख का नजराना, समझा? धर्मेश के मुंह से बोल नहीं फूटा। अब तो समझ कि तू भाई की तरफ। ममा, मेरे समझने से क्या होगा? क्यों, क्या बोला? तुम्हारे वो दो मवाली भी तो समझे। इस घड़ी मुझे नहीं मालूम कि वो कहाँ है, तो खातिर जमा रख, वो अब तेरे पास भी नहीं फटकेंगे, बस वो एक बार मुझे मिल जाएं। वो तुम्हारे भाई को रोज फोन लगाते हैं तो आज नहीं लगाया, तभी तो मुझे इधर आना पड़ा।
मेरे बारे में कैसे जाना? क्या मुश्किल काम था? हमारे आदमी तेरे पिच्छू, पुलिस तेरे पिच्छू, पाटिल की बाई का तो खास, तू बहुत फेमस आदमी है भिड़ू। ओह, मेरी बदकिस्मती। तो जो मैं बोलना था बोल दिया, पर एक बात फिर बोलता है, कोई लफड़ा नहीं मांगता, कोई शानपंती नहीं मांगता। भाई का गुस्सा खराब, भाई से एंटी जाके आज तक तो कोई जिंदा बचा नहीं, आगे तो खुद शाना है। धर्मेश खामोश रहा। अब जा और जाके ऐसे हालात पैदा कर कि भाई खुद तुझे अपनी रहमत से नवाजे, तेरी पीठ ठोके, तुझे शाबाशी दे। धर्मेश ने सहमति में सिर हिलाया। ये कागज पकड़। टीकाराम ने कागज का एक पुर्जा धर्मेश को थमाया। इस पर एक सेल्यूलर नंबर है। अक्खी दुनिया में से किधर से भी कॉल करेगा लगेगी। माल काबू कर सके तो खबर करना। तेरे पास 48 घंटे का टाइम है। और उसके बाद? धर्मेश फंसे कंठ से बोला। उसके बाद तो खुद सोच। वो चार शब्द उस आदमी ने ऐसे नृशंस ढंग में कहे कि धर्मेश की रूह कांप गई। अब जा और जाके पचास लाख के सपने देख। धर्मेश उठा। पचास लाख के? टीकाराम चेतावनी भरे स्वर में बोला, पचास करोड़ के नहीं। सहमति में सिर हिलाता भारी कदमों से धर्मेश वहां से रुखसत हुआ। वो बार के एक तन्हा कोने में पहुंचा। अब बोल, भंवरलाल उतावले स्वर में बोला। ये मेरे को दादर वाली बाई जान पड़ती है, गोत मारे बोला। माथा फिरेला है क्या? ये तो कोई फिरंगी मेम है, ये दादर वाली बाई कैसे हो सकती है? मेरे को जान पड़ती है ना। जैसे पहले तुझे चिपलन में उस टैक्सी ड्राइवर की पैसेंजर दादर वाली बाई जान पड़ती थी। हाँ, वो भी यही थी। नहीं हो सकती। क्यों नहीं हो सकती? बोला ना नहीं हो सकती। गोत मारे, तू मेरा यकीन कर, ये फिरंगी मेम वो बाई नहीं हो सकती। क्यों नहीं हो सकती? तो कुछ छुपा रहा है। तो चिपलन में भी कुछ छुपा रहा था। अब मैं जान के रहूंगा कि तू क्या छुपा रहा है। और अगर नहीं जान पाएगा तो? तो मैं भाई से बात करूंगा। क्या बात करेगा? मैं भाई को बोलूंगा तो पीछे चिपलन में ऐसा कुछ किया जो कि तू जुबान पर लाने से डरता है। मैं डरता हूं? हाँ। तू मेरी अपने जोड़ीदार की भाई से चुगली करेगा क्या?
जब जोड़ीदार को मेरा लिहाज नहीं तो मुझे जोड़ीदार का लिहाज कैसे होगा? अगर हम दोनों एक हैं तो तुझे मुझसे कुछ छुपाना चाहिए क्या? भंवरलाल कुछ क्षण खामोश रहा और फिर कठिन स्वर में बोला, ठीक है, बोलता हूं, सुन। सुन रहा हूं, गोतमारे बोला। मैं चिपलन में स्वागत होटल की पार्किंग में खड़ी उस भेड़ू की कार में बम लगाया। क्या? मैं उसको डराना मांगता था। बम पैसेंजर्स का और कार का थोड़ा बहुत नुकसान करता, फिर वो डर कर पैकेट हमारे को सौंपना कबूल करता। पर वो बम साला मेरे को धोखा दे गया। वो मेरी उम्मीद से कहीं ज्यादा कड़क निकला। मैं उसको कार के इग्निशन से ऐसा वायर किया था कि इग्निशन ऑन होते ही बम फटता। बम फटा, पर उसने सब कुछ ही खल्लास कर दिया। दोनों पैसेंजर खल्लास, कार खल्लास, साला पिच्छू कुछ भी नहीं बचा। मैं देख के आया। क्या दोनों पैसेंजर खल्लास? दोनों ही होंगे। वो हर जगह इकट्ठे जाते थे, तब भी कार में दोनों ही सवार होंगे। और पैकेट भी खल्लास। जब पैसेंजर खल्लास, कार खल्लास, तो पैकेट किधर बचता? अच्छा, तभी चिपलन में बोलता था कि मैं नाम ना लूं पैकेट का। हाँ भंवरलाल, तेरी खैर नहीं। हाँ, मेरे को भी फिक्र है, तभी तो दौड़कर इधर आई। गोत मारे तो इस साइलेंट से वाकिफ है ना? कोई नहीं वाकिफ वो साइलेंट से, पाटिल ही वाकिफ था, वो भी मुकम्मल तौर से नहीं। तो एक बार वहां गया था बरोबर, पन पाटिल के साथ, पन किनारे तक ही। आगे जाने का हौसला पाटिल का ही हुआ था, मेरा नहीं। अब हौसला करना पड़ेगा गोतमारे, हम दोनों वहां जाएंगे। अच्छा, और यकीनन मारे जाएंगे। सांप क्या आइलैंड पर कदम रखते ही गले पड़ जाते हैं? नहीं, लेकिन उनकी दहशत ऐसी है कि वहां कदम रखने के ख्याल से ही रूह कांप उठती है। तो बात को बढ़ा चढ़ाकर कह रहा है, असल में बात उस बाई की हो रही थी। अरे खट दिमाग, कुछ समझ। मैं बोला, वो बाई अपने जोड़ीदार के साथ चिपलन में बम से उड़ गई। वो इधर कैसे हो सकती है? वो ये बाई कैसे हो सकती है जो साफ साफ फिरंगन मेम लग रही है और हमारी जुबान का एक अक्षर नहीं जानती?
लेकिन सूरत तो वैसी है। किसी से थोड़ी बहुत मिलती सूरत किसी की भी निकल आती है। अब इस बात का पीछा छोड़। गोतमारे फिर नहीं बोला। दोनों टेबल पर वापस लौटे। वेटर वहां उसी क्षण बियर सर्व करके गया था। सबने चेयर्स बोला। तभी सब इंस्पेक्टर की वर्दी पहने एक व्यक्ति ने बार में कदम रखा। कई लोगों ने उसका अभिवादन किया। अभिवादन करने वालों में शोभना की टेबल के साथी भी थे। सब इंस्पेक्टर ने एक सरसरी निगाह इधर उधर दौड़ाई और फिर उनकी टेबल की तरफ बढ़ा। वो करीब पहुंचा तो शोभना ने देखा कि उसकी वर्दी पर लगी नेम प्लेट पर जोसेफ फिग्वेरा लिखा था। कैसे आए फिग्वेरा साहब? भंवरलाल बोला। सब इंस्पेक्टर ने संशक भाव से शोभना की ओर देखा। अंग्रेजी मेम है, भंवरलाल बोला, इधर की कोई जुबान नहीं समझती। ओह, सब इंस्पेक्टर बोला। वो एक कुर्सी घसीट कर उनके करीब बैठ गया। उसने अपनी पीक कैप उतार कर अपनी गोद में रख ली और शोभना का अभिवादन किया। हेलो, शोभना मधुर स्वर में बोली, beer? No thanks, sub inspector बोला, I am on duty. रात को क्या ड्यूटी हो रही है? भंवरलाल हिंदुस्तानी में बोला। एक स्टूपिड ऑर्डर मिला है चिपलन से, सब इंस्पेक्टर बोला, जो कि महाराष्ट्र में है। ऑर्डर मिला है कि धर्मेश ठाकुर नाम का कोई आदमी इधर दिखाई दे तो उसे हिरासत में ले लिया जाए। भंवरलाल चौंका। इधर साला इतना टूरिस्ट आता है, सब इंस्पेक्टर बोला, मैं क्या उनके पायर पर उतरते ही एक एक को बाजू से पकड़ के हिलाऊंगा और पूछूंगा कि क्यों भाई तो चिपलन से वहां पहुंचा, धर्मेश ठाकुर है, और वो होगा तो जरूर ही बोलेगा कि हाँ। क्या उसका कोई तस्वीर इधर नहीं पहुंचा? नहीं पहुंचा, सिर्फ हुलिया पहुंचा उसका और एक नौजवान लड़की का, जो कि उसके साथ हो सकती है। जैसे गारंटी है कि लड़की अगर चिपलन में उसके साथ थी तो गोवा में भी साथ ही होगी और इधर फिरागो पर भी साथ ही होगी। किया क्या है इस धर्मेश ठाकुर ने? उधर की पुलिस से कोई पंगा किया है जिसके बारे में वो लोग उससे पूछताछ करना चाहते हैं। उधर उसकी कार में एक बम फटा था जिसमें पहले समझा गया था कि वो मर गया था।
तो क्या वो नहीं मरा था? नहीं। तो कौन मरा था? एक लोकल कार मैकेनिक जो कि चेकअप के लिए उसकी कार को उसके होटल से लेने आया था। और वो लड़की? बम ब्लास्ट की चपेट में एक ही जना आया था, एक ही लाश मिली थी और वो लाश मोहम्मद सलीम नाम के एक लोकल मोटर मैकेनिक की थी। ओह, बम किसने लगाया? क्या पता? क्या उसी भेड़ू ने जिसका नाम धर्मेश ठाकुर बोला? क्या पता, मिलेगा तो पता चलेगा। इधर तो वैसा कोई आदमी नहीं आया। कैसा कोई आदमी? हुलिया तो बताओ। फिगुएरा ने बताया। फिर आशापूर्ण नेत्रों से सबकी तरफ देखा। सबने सिर इंकार में हिलाए। ओके, फिगुएरा उठता हुआ बोला, मैं चलता हूं और लोगों से पूछता हूं। उसने बड़े अदब से शोभना का अभिवादन किया और बार की तरफ बढ़ गया। अब क्या कहता है? पीछे गोत मारे बोला, जब वो भेड़ू तेरे बम से नहीं मरा तो क्यों ये फिरंगी मेम वो बाई नहीं हो सकती? जवाब तो खुद ही दिया हलकट, भंवरलाल बोला, क्योंकि ये फिरंगी मेम है। पन एकाएक शोभना उठ खड़ी हुई। उसने वेटर को बुलाकर बिल चुकाया और पहले मारियो की और फिर भंवरलाल की ओर देखती मुस्कुराती हुई बोली, ten A M, okay? Okay madam, Mario बोला। Good night. Good night, Mario ने कहा। लापरवाही से चलती वो बार से बाहर निकल गई और उस सड़क पर आगे बढ़ी जो कि ईस्ट एंड की तरफ जाती थी। उसे धर्मेश को फौरन ये खबर करना बहुत जरूरी लग रहा था कि वो दोनों मवाली फिगारो आइलैंड पर पहुंच चुके थे और बोट के दो मालिकान के जो नाम उन्हें बताए गए थे वो असल में उन्हीं दोनों मवालियों के थे। लेकिन ये धर्मेश था कहाँ? अगर उसे कहीं कमरा नहीं मिला होता तो वो पंद्रह मिनट में वापस लौटा होता। वो तो आधे घंटे से ऊपर हो जाने तक भी नहीं लौटा था। जानने का एक ही रास्ता था। रात की उस घड़ी लगभग खाली सड़क पर लपकती वो अपने होटल पहुंची। क्या मेरे लिए कोई? वो हाँफती सी रिसेप्शनिस्ट से बोली। आपके लिए एक मैसेज है मैडम। क्या? जल्दी बोलो। आपका ड्राइवर होटल लव नेस्ट के कमरा नंबर बारह में है। ठीक है, वहां फोन लगाओ।
किसे? होटल को। नंबर लग जाए तो फोन मुझे दो, जल्दी करो। रिसेप्शनिस्ट नंबर डायल करने लगा। बिजी है, वो बोला। फिर करो, करते रहो, मैं आती हूँ। वो दौड़कर अपने कमरे में गई। वहां से उसने वो रिवॉल्वर अपने काबू में की जो उसका हमलावर दादर में उसके फ्लैट में फेंक कर गया था और जिसका नाम अब वो जानती थी कि गोत मारे था। उसने रिवॉल्वर अपने हैंडबैग में रख ली और दौड़ती हुई वापस रिसेप्शन पर पहुंची। नहीं मिल रहा, रिसेप्शनिस्ट खेदपूर्ण स्वर में बोला। फोन खराब मालूम होता है। क्या एक ही नंबर है? हाँ। नेवर माइंड, ये बताओ ये होटल लव नेस्ट है कहाँ? चर्च रोड पर। चर्च रोड कहाँ है? जल्दी बोलो, पहेलियां ना बुझाओ। यहां से चर्च रोड पहुंचने का रास्ता समझाओ। हक बकाय से रिसेप्शनिस्ट ने समझाया। शोभना जैसे बगले की तरह होटल में दाखिल हुई थी, वैसे ही वहां से बाहर दौड़ चली। रात की उस घड़ी कोई सवारी मिलने का तो सवाल ही नहीं था, इसलिए लगभग दौड़ती हुई वो चर्च रोड पहुंची। वहां आगे सड़क पर होटल लव नेस्ट का नियॉन साइन चमक रहा था। वो उसकी दिशा में थोड़ा और आगे बढ़ी और फिर एकाएक थमक कर खड़ी हो गई। भंवरलाल और गोत मारे होटल के सामने खड़े थे और किसी बात पर तकरार करते मालूम हो रहे थे। आइलैंड पर गिनती के होटल थे। जरूर उन्होंने जगह जगह हुलिया बयान करके मालूम कर लिया था कि धर्मेश ठाकुर कहाँ ठहरा हुआ था। फिर उसके देखते देखते दोनों होटल के भीतर दाखिल हो गए। वो ब्लॉक का घेरा काटकर पिछवाड़ी की गली में पहुंची और वहां से सावधानी से चलती हुई होटल की दो मंजिली इमारत के पिछवाड़े में पहुंची। उधर सिर्फ एक कमरे में रोशनी थी। वो कमरा ग्राउंड फ्लोर पर था और उसकी शीशे की खिड़की पिछले कंपाउंड में खुलती थी। कंपाउंड की चार दीवारी में एक छोटा सा आयरन गेट था, जिसे उसने बड़ी सहूलियत से बाहर से ग्रिल में हाथ डालकर खोल लिया। खामोशी से वो कंपाउंड में दाखिल हुई और रोशन खिड़की के करीब पहुंची। खिड़की के आगे एक पर्दा तना हुआ था, लेकिन वो इतना झीना था कि उसके पार बाखूबी देखा जा सकता था। रात के सन्नाटे में उसे भीतर से आती आवाजें भी सुनाई दे रही थी।
सावधानी से सिर उठाकर उसने भीतर झांका। उसे एक पलंग पर धर्मेश पलंग से नीचे टांगे लटकाए बैठा दिखाई दिया। उसके बाल बिखरे हुए थे और चेहरे पर फटकार बरस रही थी। वो दोनों मवाली उसके सामने खड़े थे। उनकी खिड़की की तरफ पेट थी। फिर भी भंवरलाल के जिस्म ने जरा सी हरकत की तो शोभना को उसके हाथ में थमी रिवॉल्वर, जिसकी नाल का रुख धर्मेश की तरफ था, साफ दिखाई दिया। साला इधर टैक्सी ड्राइवर बन गया, उसे भंवरलाल का क्रूर स्वर सुनाई दिया। एन नौटंकी बाज का माफी। मूछ साफ करा ली, बाल कटवा लिए तो सोच लिया कि थोबड़ा नवा हो गया, गोत मारे बोला। धर्मेश खामोश रहा। विलायती मेम कौन है? भंवरलाल बोला। विलायती मेम है, धर्मेश शांति से बोला। और तो उसका ड्राइवर है? हाँ। इधर टैक्सी चलाता है? हाँ। चिपलन में क्या करता था? सैर करता था। उस बाई के साथ? हाँ। वो किधर गई? मालूम नहीं, पता नहीं मुझसे बोर हो गई या बम ब्लास्ट से डर गई, लेकिन मुझे छोड़ के चली गई। क्या वो वही बाई थी जो मुंबई में दादर मेन रोड के एक फ्लैट में रहती थी? मुझे नहीं मालूम। और अब इधर विलायती मेम बनी हुई है? नहीं। मैं साला गोत मारे आवेशपूर्ण स्वर में बोला, उसी को थाम के उससे पूछेगा कि थोबड़ा बंद कर, भंवरलाल घुड़क कर बोला। गोत मारे खामोश हो गया। फॉरेन टूरिस्ट से पंगा लेगा, धर्मेश शांति से बोला, तो पांच साल के लिए जेल जाएगा। क्या? गोत मारे फिर भड़का। क्या बोला? वही जो तू सुना। मैं साला देखेगा कि मैं बोला ना, भंवरलाल सख्ती से बोला, अपना थोबड़ा बंद कर। गोत मारे फिर खामोश हो गया। भिड़ू, भंवरलाल धर्मेश से संबोधित हुआ, तू इधर मेरे से बात कर। कौन क्या था और अब क्या है, तू ये किस्सा छोड़ और बोल, अब पैकेट की बात करता है क्या? क्या बात? धर्मेश बोला। वो पैकेट अब कहाँ है? चिपलन में। चिपलन में कहाँ? पुलिस स्टेशन पर, सब इंस्पेक्टर दिलीप डोलस के पास। क्या था उसमें? एक नकली सांप। और उसके भीतर क्या था? कुछ नहीं, सिर्फ लकड़ी का बुरादा था। ये नहीं हो सकता, सांप में जरूर कुछ था, वरना पाटिल उसे साथ नहीं लिए फिर रहा होता।
बुरादे के सिवाय कुछ नहीं था सांप में। क्या उसमें कोई नक्शा था? धर्मेश ने उत्तर नहीं दिया। उसमें जरूर कोई नक्शा था जिस पर यह दर्ज था कि पाटिल ने आइलैंड पर माल कहां छुपाया था। कैसा आइलैंड, कैसा माल? तेरे को मालूम। भीड़ू अक्खा ही इडियट समझता है हमारे को। कल तो उधर ही जाने के लिए बोट का किराया भरा। कितना अच्छा हुआ कि हमारी बोट का किराया भरा। मैं तेरे को अभी उधर लेके चलता है। क्या? चांदनी रात है, कोई वांदा नहीं। फिर वो अपने जोड़ीदार की तरफ घूमा और बोला, इसका सामान समेट कर काबू में कर। ठीक है, गोत मारे बोला। हम इसे पिछवाड़े के रास्ते यहां से निकाल ले चलते हैं। होटल वालों को सवेरा होने से पहले इसके यहां से नक्की होने की खबर नहीं लगेगी। वो यही समझेंगे कि ये साला टुच्चा गेस्ट होटल का भाड़ा भरे बिना इधर से खिसक गया। गोतमारे धर्मेश का कमरे में इधर उधर पड़ा सामान समेटने लगा। तुम ऐसा नहीं कर सकते, धर्मेश बोला। कैसा नहीं कर सकते? भंवरलाल बोला। जैसा तुम करने जा रहे हो। अच्छा, कौन रोकेगा हमें? तुम्हारा बाप ही रोकेगा। क्या बकता है? टीकाराम आइलैंड पर है और वो तुम दोनों को तलाश कर रहा है। भंवरलाल को एकाएक जैसे सांप सूंघ गया। कमरे से सामान बटोरता गोत मारे भी थमक कर खड़ा हो गया। क्या बोला? भंवरलाल भोचक्का सा बोला। क्या नाम बोला? टीकाराम, भाई का खास आदमी। क्या तू उसे जानता है? हाँ। कैसे कैसे जानता है? टीकाराम भाई का खास, मैं टीकाराम का खास। गोतमारे ने सशंक भाव से अपने जोड़ीदार की तरफ देखा। बंडल मारेला है, भंवरलाल खोखले स्वर में बोला। कहीं से नाम सुन लिया टीकाराम का, अब नाम की ताकत आजमाता है, नाम लेकर हमें डराता है। मैं आज ही, धर्मेश आशापूर्ण स्वर में बोला, अभी थोड़ी देर पहले ही उससे मिला हूं। कहां? यहीं इसी होटल में। झूठ। मैं उसका हुलिया बयान कर सकता हूं। अच्छा तो कर। धर्मेश ने उसका हुलिया बयान किया। तत्काल दोनों मवालियों के चेहरों पर हवाइयां उड़ने लगी। धर्मेश आशान्वित हो उठा। अच्छा जादू था भाई के खात के नाम में। कक क्या? भंवरलाल बोला। क्या बोलता था? बोलता था भाई तुमसे एंटी, धर्मेश बोला। बोलता था तुम दोनों की खैर नहीं। दोनों सिर से पांव तक कांपे। और भंवरलाल ने पूछा, और क्या बोलता था?
बोलता था कि अब एक ही तरीके से तुम्हारी जान बच सकती थी कि तुम कुछ कर दिखाओ। क्या टीकाराम ऐसा बोला? हाँ। फिर क्या वांदा है? भंवरलाल यूं बोला जैसे जान में जान पड़ गई हो। कुछ कर तो हम जरूर ही दिखाएंगे, उसी की तो तैयारी है। धर्मेश ने अपने होंठ काटे। उसने अनुभव किया कि वो आखिरी बात उसे नहीं कहनी चाहिए थी। अब टीकाराम का ओवरडोज हो गया था और लगता था कि पासा उल्टा पड़ गया था। टीकाराम ये भी बोला, धर्मेश ने फिर हिम्मत की कि तुम लोगों को हमारे पीछे नहीं पड़ने का था, पर ये तो बोला ना कि हम कुछ करके दिखाएं तो सब माफ। हाँ, फिर तो कोई वांदा नहीं। वो अपने जोड़ीदार की तरफ घूमा। तो चलने दे अपना प्रोग्राम। हिचकते हुए गोत मारे ने अपना अधूरा छोड़ा काम फिर शुरू किया। कुछ क्षण खामोशी रही। बेचैनी से पहलू बदलता धर्मेश उस विकट स्थिति से निकलने की कोई तरकीब सोचता रहा। भाई भी इधर आने वाला है, एकाएक वो बोला। क्या? भंवरलाल सक पकाया। क्या बोला? मैं बोला भाई भी इधर आने वाला है। ऐसा कौन बोला? टीकाराम, जिसका तू खास है। हाँ। बंडल, सब बंडल। भेड़ू, ये एक झूठ बोल के तू साबित कर दिया कि तू बाकी भी सब झूठ बोला। लेकिन मैं सच कह रहा हूं। साले, भाई कभी इधर नहीं आता। जब से वो दुबई में जाकर बसा है तब से वो ना इधर पहले कभी आया था ना अब आएगा। वो इधर आ ही नहीं सकता। ये एक बात बोल के तूने ठप्पा लगा दिया कि बाकी बातें भी झूठ है। धर्मेश से जवाब देते नहीं बना। ये क्या है? एकाएक गोत मारे बोला। भंवरलाल ने देखा वो कार्डबोर्ड के एक डिब्बे की तरफ इशारा कर रहा था। क्या है? उसने पूछा। मैं तो तेरे से पूछा, गोत मारे बोला। भंवरलाल ने धर्मेश की तरफ देखा तो धर्मेश परे देखने लगा। आखिर पणजी की उसकी खास खरीद भी उनके हाथ में आ ही गई थी। खोल, भंवरलाल ने आदेश दिया। गोतमारे ने डिब्बे के ऊपरी ढक्कन खोलकर एक दूसरे से अलग किए। क्या है? भंवरलाल बोला और फिर आगे बढ़कर भीतर झांकने लगा। डिब्बे के भीतर एक लोहे का छोटा सा सिलेंडर था जिसके कोने जैसे दहाने पर एक नलकी लगी हुई थी और नलकी पर एक कंट्रोल नॉब फिट थी। ये क्या है? गोतमारे बोला। भंवरलाल की सूरत से ऐसा नहीं लगा कि उसने पहचाना था कि वो क्या था। क्या है ये? वो घुड़क कर धर्मेश से बोला।
ऑक्सीजन का मिनी सिलेंडर है, धर्मेश सावधान स्वर में बोला। पानी के नीचे सांस लेने के काम आता है। मैडम ने पोंडा से मंगवाया है। इसे भी इसके बैग में रख। गोतमारे ने सहमति में सिर हिलाया। भिड़ू, भंवरलाल बोला, तू हमारा कहना नहीं मानेगा, कोई पंगा करेगा तो पानी के नीचे ही सांस लेगा, पर तब तेरे पास कोई ऑक्सीजन नहीं होगी, कोई सिलेंडर नहीं होगा, समझा क्या? धर्मेश खामोश रहा। उठ के खड़ा हो। वो खड़ा हुआ। इसकी टाई से इसके हाथ इसके पेट पीछे बांध दे और मुंह में कपड़ा ठूस दे। गोतमारे ने सहमति में सिर हिलाया। शोभना खामोशी से खिड़की के नीचे से हट गई। उस घड़ी धर्मेश के बचाव का बेहतरीन जरिया यही था कि वो चुपचाप वहां पुलिस को बुला लाती, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। ऐसा करने से तो तमाम किस्सा ही खत्म हो सकता था, जबकि माल की ललक अभी भी उसके मन में बरकरार थी। धर्मेश की जान उस घड़ी जोखिम में थी तो वो क्या कर सकती थी? आखिर वो उसका फिफ्टी फिफ्टी का पार्टनर था। मोटा माल कहीं जोखिम में बिना जोखिम के बिना काबू में आता था क्या? इतना तो वो समझ चुकी थी कि वो दोनों मवाली धर्मेश को जबरदस्ती कोबरा आइलैंड ले जाना चाहते थे। ऐसा उनकी बोट के जरिए ही हो सकता था, जो कि तब भी पायर नंबर पांच पर बंदी खड़ी हो सकती थी। वो वापस पिछली गली में पहुंची और फिर तेजी से फेरी स्टेशन की दिशा में बढ़ी। शुक्रवार 20 फरवरी, कोबरा आइलैंड। बंदी धर्मेश को अपने बीच में चलाते वो दोनों पायर नंबर पांच पर पहुंचे, जहां की उनकी मोटर बोट सी हॉक बंधी हुई थी। एक लकड़ी के तख्ते पर सैंडविच की सूरत में चलते हुए वो पायर से मोटर बोट के डेक पर उतर गए। वहां धर्मेश का बैग और पैकेट गोत मारे ने एक लॉकर में डाल दिया और डेक पर से ही एक रस्सी तलाश करके धर्मेश के पांव भी बांध दिए। उसने उसे धक्का देकर डेक पर लुढ़काया और फिर उसे लंगर की जंजीर के साथ बांध दिया। तब आधी रात हो चुकी थी और आसमान पर पूरा चांद चमकता दिखाई दे रहा था। अपने बंदी से फारिग होकर और इस बात से संतुष्ट होकर कि वो कोई बखेड़ा खड़ा नहीं कर सकता था, भंवरलाल स्कीपर के बिना कैबिन में पहुंच गया और गोत मारे पायर से बंधी उसकी रस्सी खोलने लगा। रस्सी खुल गई तो वो तख्ते पर चलता बोट में आ गया और अपने पीछे उसने तख्ता भी बोट पर खींच लिया। फिर बोट का इंजन गरजा और वो समुद्र की छाती पर दौड़ चली।
डेक पर लुढ़के पड़े धर्मेश को कबूल करना पड़ा कि मवाली वो कैसा भी था, बोटमैन बड़ा दक्ष था। दरमियानी रफ्तार से चलती बोट समुद्र पर आगे बढ़ती रही। फिगारो आइलैंड पीछे, बहुत पीछे रह गया और फिर धीरे धीरे दिखाई देना बंद हो गया। कितनी ही देर वो यूं ही अंधेरे समुद्र की छाती पर दौड़ती रही। फिर एकाएक बोट का कंट्रोल भंवरलाल ने गोत मारे के हवाले किया और खुद डेक पर लुढ़के पड़े धर्मेश के पास पहुंचा। वो उकड़ू होकर उसके पास बैठ गया और बोला, भिड़ू, तू काम का पंगा लिया, पर अब ले ही लिया है तो कहना मानने में ही तेरी भलाई है। तो हमारे से ठीक ठीक पेश आएगा तो जैसे तीन हम इधर आए वैसे ही तीन वापस लौटेंगे। अगर नहीं ठीक पेश आएगा तो दो वापस लौटेंगे और एक पीछे सांपों की खुराक बनने के लिए रह जाएगा। समझा क्या? धर्मेश खामोश रहा। चिपलन में उधर वो बार का मालिक मर गया, कोई वांदा नहीं। वो टैक्सी ड्राइवर बन गया, क्या करेगा? पाटिल मर गया तो अपनी बेवकूफी से। मैं इधर भी क्या करेगा? पर मोडक को भूल गया क्या? धर्मेश व्यंग्यपूर्ण स्वर में बोला। क्या? मोडक, शांताराम, खड़ा पारसा, कुछ याद आया? अच्छा वो, हाँ वो। अब उसका टाइम खल्लास हो चुका था तो मैं क्या करेगा? पांच आदमी मार गिराए तुम लोगों ने। गणपति बप्पा की मेहरबानी हुई कि छठा बच गया। छठा? हाँ तू चिपलन में बम की वजह से तेरा मर जाना मिस्टेक होता। मैं बता नहीं सकता कि तेरे को जिंदा देखकर भेड़ू मेरे को कितना खुशी हुआ। ऐसा लगा कि तेरे साथ खुद हम दोनों की भी जान बच गई। बाप मैं तेरी लंबी उम्र की दुआ करता है, पर वो लंबी उम्र तेरे अपने हाथ में है। तू चाहेगा तो उम्र लंबी होगी, नहीं चाहेगा तो नहीं होगी। धर्मेश ने सहमति में सिर हिलाया और फिर बोला, तुम्हारा नाम नाम भंवरलाल है या परेश गोत मारे? भंवरलाल के चेहरे पर हैरानी के भाव आए। हैरान होने की क्या बात है, धर्मेश ने कहा। हमें इस बोट के मालिकान का नाम भंवरलाल और गोत मारे बताया गया था। तुमने होटल में खुद अपनी जुबानी इसे अपनी बोट बताया था। इस लिहाज से तुम या तो भंवरलाल हो या गोत मारे हो।
ओह, मैं भंवरलाल हूं। हम करीब पहुंच रहे हैं, स्किपर कैबिन में से गोत मारे उच्च स्वर में बोला। दोनों टापुओं में से मोटर बोट को वैसे ही आगे बढ़ा जैसे उस रोज बढ़ाई थी, जबकि कोस्टल पेट्रोल की बोट हमारे पीछे लगी थी। अभी लो और वहां ले जाके रोक जहां हमने किश्ती के साथ पाटिल को उतारा था। ठीक है। मोटर बोट की रफ्तार घटने लगी। पानी में सिर निकाले खड़ी चट्टानों के बीच से गुजरते वक्त तो रफ्तार इतनी घट गई जैसे इंजन वाली मोटर बोट ना चल रही हो, हवा के रुख के साथ पाल वाली नाव चल रही हो। चांद की रोशनी भले ही भरपूर थी, लेकिन सामने कुछ दिखाई दे रहा था तो बोट की हेडलाइट की वजह से ही दिखाई दे रहा था। बोट का एक नहीं तो दूसरा पहलू कई बार चट्टानों को छूकर निकला, लेकिन बोट किसी चट्टान से टकराने नहीं पाई, जो कि सिद्ध करता था कि गोतमारे भी अपने जोड़ीदार जितना ही दक्ष ड्राइवर था। कई बार मोटर बोट किसी चट्टान से छूकर गोल घूम गई, लेकिन फिर सीधी हो गई। आखिरकार वो एक स्थान पर रुकी। यहां लंगर डाल दे, भंवरलाल बोला। गोतमारे ने खामोशी से आदेश का पालन किया। बोट पानी की लहरों के साथ हौले हौले डोलती रही। फिर गोतमारे भी स्किपर कैबिन से निकलकर अपने जोड़ीदार के करीब आ खड़ा हुआ। लैंप जला, भंवरलाल बोला। सहमति में सिर हिलाता भंवरलाल एक लॉकर के करीब गया और उसमें से मिट्टी के तेल से जलने वाला एक पेट्रोमैक्स निकालकर लाया। उसने पेट्रोमैक्स को डेक पर रखकर कुछ देर उसका पंप चलाया और फिर माचिस से उसे जलाया। एक दो बार कफ कफ करके पेट्रोमैक्स ठीक से जल उठा और डेक पर अपनी चमकीली रोशनी फैलाने लगा। फिर भंवरलाल के हाथ में एक तीखे फल वाला चाकू प्रकट हुआ। पारिक उम्र दराज आदमी था। वो चाकू के फल को अपने अंगूठे से परखता हुआ बोला। दिल भी कमजोर निकला उसका। जल्दी टैम बोल गया था, भीड़ू तू तो नौजवान है, टिकटिकी भी मजबूत होगी तेरा, मजा आएगा। धर्मेश का कंठ सूखने लगा। इधर कोई जल्दी नहीं है, अखी रात अपनी है, जब मर्जी जुबान खोलना। धर्मेश के मुंह से बोल नहीं फूटा। भंवरलाल ने अपने जोड़ीदार की तरफ देखा और बोला, पहले तू या मैं? मैं, गोतमारे खुशी से हाथ मलता हुआ बोला। ठीक है, भंवरलाल चाकू उसे थमा, थमाता हुआ बोला, तू भी क्या याद करेगा।
गोतमारे ने यूं चाकू थामा जैसे अपना कोई बहुत ही पसंदीदा खिलौना उसके हाथ में आ गया हो। आंखों में वैशी चमक लिए वो धर्मेश के सिर पर आ खड़ा हुआ। उसका चाकू वाला हाथ धर्मेश की छाती की ओर बढ़ा। खौफजदा धर्मेश ने कसकर आंखें बंद कर ली। सांस रोके वो पहले वार का इंतजार करने लगा। एक फायर हुआ, साथ ही एक तीखी चीख की आवाज स्तब्ध वातावरण में गूंजी। धर्मेश ने हड़बड़ाकर आंखें खोली और सामने देखा। गोतमारे धड़ाम की आवाज से डेक पर ढेर हुआ। उसके हाथ से चाकू छिटक कर परे जा गिरा। फिर उसे डेक से नीचे को जाती सीढ़ियों के दहाने पर शोभना दिखाई दी। उसके चेहरे पर आतंक के भाव थे और हाथ में धुआं उगलती रिवॉल्वर थी। भंवरलाल ने अविश्वास भरी निगाहों से धराशायी होते अपने जोड़ीदार को देखा। फिर तत्काल पतलून की बेल्ट में खुसी अपनी रिवॉल्वर की तरफ हाथ बढ़ाया। धर्मेश ने अपने बंधे हुए पैरों की दलत्ती उसकी तरफ चलाई। भंवरलाल भर भराकर पीछे को पलटा। रिवॉल्वर उसके हाथ से छिटक कर परे जा गिरी। खबरदार, शोभना रिवॉल्वर भंवरलाल की ओर तानती हुई बोली। भंवरलाल के कस बल ढीले पड़ गए। शोभना ने पहले उसके रिवॉल्वर काबू में की और फिर धर्मेश को बंधन मुक्त किया। कहाँ थी? धर्मेश हैरानी से बोला। नीचे। शोभना भंवरलाल पर निगाह जमाई बोली, बोट के छोटे से कार्गो होल्ड में। कैसे किया? ये तो लंबी कहानी है। बहरहाल ऐन मौके पर पहुंची, शुक्रिया। शोभना ने भंवरलाल के रिवॉल्वर उसे थमा दी। धर्मेश ने रिवॉल्वर अपनी बेल्ट में खोसी और कलाइयां मसलने लगा। अब शोभना उतावले स्वर में बोली। धर्मेश डेक पर लुढ़के पड़े गोतमारे के पास पहुंचा। उसने झुककर उसका मुआयना किया और फिर सीधा होता हुआ बोला, मर गया। सुनते ही भंवरलाल के मुंह से गालियों का तूफान फट पड़ा। क्या पहले कभी रिवॉल्वर चलाई थी? धर्मेश ने पूछा। नहीं, शोभना बोली। फिर तो कमाल कर दिया, छाती में लगी गोली ऐन दिल में से गुजरी। अच्छा, इसका क्या करें? वही जो इसने मेरा किया। धर्मेश भंवरलाल के सिर पर पहुंचा। उसने रिवॉल्वर की नाल उसके माथे से सटा दी। तत्काल भंवरलाल की जुबान को ब्रेक लगी। वो भयभीत भाव से धर्मेश की तरफ देखने लगा। कक क्या? उसके मुंह से निकला।
ये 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 धर्मेश ने रिवॉल्वर को एकाएक नाल की तरफ से थामा और उसकी मूठ का भरपूर प्रहार उसकी कनपटी पर किया। वो निशब्द डेक पर लुढ़क गया। उसकी चेतना लुप्त हो गई। धर्मेश ने उसे हिला डुलाकर तस्दीक की कि वो अचेत था। फिर उन्हीं रस्सियों से उसकी मुश्कें कस दी जिनसे थोड़ी देर पहले खुद वो बंधा हुआ था। फिर वो उसकी जेबें टटोलने लगा। इसका मुंह भी तो बांधो, शोभना बोली। क्या जरूरत है? धर्मेश लापरवाही से बोला। ये होश में आकर चिल्लाएगा। तो खुशी से चिल्लाए, कौन सुनेगा यहां? ओह, भंवरलाल की जेबों में से जो भी सामान बरामद हुआ उसने उसे भंवरलाल के ही रुमाल में डालकर रुमाल को एक गठरी की तरह बांध दिया। तब उसने नोट किया कि शोभना अपनी फैंसी पोशाक की जगह एक कई साइज बड़ी पतलून और घुटनों से नीचे तक आने वाली मर्दाना कमीज पहने थी। नीचे कैबिन में पड़े थे ये कपड़े, वो बोली, अपनी ड्रेस के ऊपर ही पहन लिए। कार्गो होल्ड में ठंड लग रही थी। ओह, अब क्या इरादा है? इरादा वही है जिस पर कल अमल करना था, लेकिन आज जबरन करना पड़ गया। क्या? हम अपने कोबरा आइलैंड के दर्शन करेंगे। कैसे? जैसे पाटिल ने किए थे। मोटरबोट की नाव पानी में उतारनी पड़ेगी। शोभना की निगाह स्वयं में भी रस्सियों के सहारे बोट के पहलू से बाहर लटकती नाव पर पड़ी। तत्काल उसके शरीर ने जोर की झुरझुरी ली। बेहतर ये नहीं होगा, वो दबे स्वर में बोली, कि हम कल लौट के आए। कल क्यों? दिन की रोशनी में आना ठीक होगा ना? रोशनी का इंतजाम है हमारे पास, पेट्रोमैक्स है। फिर भी अब जब मंजिल पर लगभग पहुंच ही गए हैं तो लौटना क्या समझदारी होगी। लेकिन फिर कल भी तो यही कुछ करना है, नहीं तो आज ही ठीक है। फिर भी फिर भी ये कि जरा आगे तो सरकते हैं, हालात काबू से बाहर दिखाई दिए तो लौट चलेंगे। और सांप, पानी भी पानी में सांप भी तो होंगे। नहीं होंगे जरूर। ब्लू कोबरा को समुद्री पानी रास नहीं आता होगा। सांप पानी में उतरते होते तो उनको पेट भरने की समस्या ही नहीं रहती, फिर तो वो मछलियां ही भर पेट खा रहे होते। ऐसा नहीं है, होता तो पोंडा की लेबोरेटरी के डॉक्टर एस्माल्डो ने जब उनकी खुराक का जिक्र किया था तो मेंढक, चूहों, कॉकरोचों, छिपकलियों वगैरह के साथ मछलियों का भी जिक्र किया होता, जो कि उसने नहीं किया था। सांप अगर पानी में उतर सकते होते तो जैसी उनके यहाँ आबादी बताई जाती है उस लिहाज से तो वो बाकी टापुओं पर भी फैल गए होते।
फिगारो आइलैंड पर भी पहुंच गए होते, समझी? शोभना खामोश रही। शोभना, धर्मेश दबे स्वर में बोला, एक बात और भी है जिसकी कि तुझे खबर नहीं, लेकिन जिसकी वजह से अब कुछ करना या ना करना हमारी मर्जी पर मुनहसर नहीं रहा। क्या मतलब? वो सक पकाकर बोली। धर्मेश ने उसे टीकाराम से हुई मुलाकात की बाबत बताया। अरे, वो बोली, इसका मतलब तो ये हुआ कि एक तरह से अब हम भी भाई के लिए ही काम कर रहे हैं। हाँ, कोई नतीजा निकाल पाए तो इनाम, अगर फेल हुए तो खल्लास। ऐसे कहीं होता है क्या? होता ही होगा। वो क्या भगवान है, लोगों की तकदीर लिखता है? उसे ऐसी कोई खुशफहमी हो सकती है। नॉनसेंस। तू बात को समझ नहीं रही है शोभना, तो उसे तरीके से समझ। देख, उसे इतनी गारंटी थी कि भाई की पचास लाख रुपए के नजराने की ऑफर नाकबूल नहीं हो सकती थी कि उसने पैकेट देखने तक की कोशिश नहीं की थी, जो कि मैं उसे सिर के बल लाके देता। वो एक गोली और चलाता तो मैं नक्शा भी प्लेट में रख के पेश करता और खुद बांच बांच के सुनाता कि उस पर बनी आड़ी तिरछी लकीरों का क्या मतलब था। उसने तो यूं भाई का हुक्म दनदना दिया जैसे भाई कोई बादशाह था और हम उसकी रियाया थे। जैसे बादशाह अपनी रियाया के किसी भी आदमी को चुनकर उसे किसी काम को अंजाम देने का हुक्म दनदना सकता है, वैसे ही उसने हमारे लिए हुक्म दनदनाया। क्या हुक्म दनदनाया? यही कि माल बरामद करके लाओ और इनाम पाओ, वरना। धर्मेश ने जानबूझकर वाक्य अधूरा छोड़ दिया। यानी कि शोभना बोली, अगर हम अपने मिशन में कामयाब नहीं हुए तो वो सच में ही हमें मरवा डालेगा। हाँ, ऐसा ही बोला वो टीकाराम। तुम्हें उसकी बात पर यकीन है? सच पूछो तो है। यानी कि अब हम पचास लाख के इनाम के फेर में हैं, ना कि पचास करोड़ के माल के। इस हम माल के ही फेर में हैं, तभी तो मैं कह रहा हूं कि हमें काम को कल पर नहीं छोड़ना चाहिए। हमें जो करना है अभी करना चाहिए। क्या मतलब? तो समझना, उसने हमें 48 घंटे का टाइम दिया है। अब जितनी जल्दी हम माल पर काबिज होंगे उतना ही ज्यादा टाइम हमारे पास माल के साथ खिसक जाने का होगा। ओ, तो ऐसा बोलना था ना। ऐसा ही बोला मैं, तो समझी जरा देर से।
तो ठीक है फिर, वो गहरी सांस लेकर बोली, ऐसे ही सही। Yes, that's like a good girl. Dharmesh ने डेक पर पड़ा गोतमारे के हाथ से निकला चाकू उठाया और उससे नाव की रस्सियां काटने लगा। तमाम रस्सियां कट गई तो नाव एक जोर की छपाक की आवाज के साथ पानी में जाकर गिरी। मैं नाव में उतरता हूं, धर्मेश जल्दी से बोला, वरना ये डोलती हुई परे निकल जाएगी। तो मुझे सामान पकड़ाना। भारी सस्पेंस के हवाले शोभना ने जल्दी से सहमति में सिर हिलाया। धर्मेश ने नाव में छलांग लगाई। नाव एक बार जोर से डगमगाई और फिर स्थिर हो गई। फिर शोभना उसके निर्देश के मुताबिक उसे सामान पकड़ाने लगी। लॉकर से निकालकर धर्मेश का बैग, उसका वहीं पड़ा कार्डबोर्ड का डिब्बा, पानी का एक कनस्तर और दो जग, भंवरलाल के सामान की रुमाल में बंधी गठरी, एक फैनी की बोतल जो कि स्किपर के कैबिन में पड़ी पाई गई थी, आखिर में जलता पेट्रोमैक्स। फिर धर्मेश ने शोभना को भी सहारा देकर नाव में उतारा। नाव में ही दो हुकों में अटकाए दो चप्पू मौजूद थे जो कि धर्मेश ने वहां से निकाल लिए। उसने एक चप्पू को बोट की बॉडी से लगाकर जोर से धक्का दिया तो वो नाव बोट से परे हटकर समुद्र में बह चली। मेरा तो इस ख्याल से दिल बैठा जा रहा है, शोभना फंसे कंठ से बोली, कि हमारे इर्द गिर्द मीलों तक कोई नहीं है। क्यों कोई नहीं है? भंवरलाल है ना? बस सैकड़ों हजारों, क्या पता लाखों सांप हैं। मोटा माल यूं ही हाथ नहीं लग जाता शोभना, जानमारी करनी ही पड़ती है उसके लिए। एक बात कहूं, यकीन कर लोगे? हाँ कहो, क्या कहना चाहती हो? मोटे माल का सम्मोहन एकाएक छू मंतर हो गया है। मेरे साथ ऐसा कुछ नहीं हुआ है। अब तो मुझे डर लग रहा है धर्मेश कि हमें चिपलन में पैकेट के बदले में दो लाख रुपए ले लेने चाहिए थे। पागल हुई है, क्यों अनाप शनाप बोल के मेरा नशा उतार रही है? नशा? हाँ, दौलत का। ओ, वो फैनी की बोतल कहाँ गई? ये पड़ी है। एक घूंट लगा ले, हिम्मत बन जाएगी। सहमति में सिर हिलाते हुए उसने वैसी कोशिश की तो तत्काल वो जोर जोर से खांसने लगी। उसकी आंखों से आंसू बहने लगे। चप्पू चलाता धर्मेश हंसा। सरासर जहर है ये तो, वो बोली। ला मुझे दे। शोभना ने बोतल उसे थमाई तो उसने उसका एक तगड़ा घूंट हलक से उतारा और बोतल उसे वापस थमा दी। कोई दस मिनट तक खामोशी से नाव चली। इधर तो कुछ भी नहीं है, शोभना उतावले स्वर में बोली।
कुछ तो जरूर होगा। बेला वाला ने तुम्हें खुद बताया था कि मोटरबोट वालों ने नाव को इधर ही छोड़ा था। अब हम जानते हैं कि उस नाव में पाटिल था, माल के साथ। जब पाटिल के लिए इधर कुछ था तो हमारे लिए क्यों नहीं होगा? लेकिन कब होगा? हौसला रखो, अभी हम मोटरबोट से कोई बहुत ज्यादा दूर नहीं चले आए हैं। इस नाव को मैं तेजी से नहीं खींच सकता। ये रात में किसी अदृश्य चट्टान से टकरा गई तो हम इसके साथ ही डूब पड़े होंगे। शोभना जोर से कांपी। इसलिए वक्त की जरूरत फूंक फूंक कर कदम रखने की है। मेरा मतलब है फूंक फूंक कर नाव चलाने की है। वो देखो, एकाएक शोभना उत्तेजित भाव से बोली। धर्मेश ने घूमकर देखा। देखो, वो बोली, नहर जैसी लंबी संकरी खाई जो टापू की खुश्की में घुसती चली जाती दिखाई दे रही है। नक्शे की पांच लकीरों में से पहली लकीर, धर्मेश के मुंह से निकला। हाँ, फिर तो हम सही राह पर हैं, वो जोश से बोली। सही राह पर हैं हम। अब जिगर थाम के बैठ शोभना, मेरा दिल गवाही दे रहा है कि कोई नतीजा बस सामने आने ही वाला है। वो पहले से ज्यादा जोश से लेकिन ज्यादा सावधानी से नाव खेने लगा। खामोशी से पांच छह मिनट और गुजरे। डब्ल्यू, शोभना फिर एकाएक बोली और नक्शे की दूसरी लकीर, धर्मेश बोला, वो लंबी नहर जैसी खाई जो टापू में सबसे ज्यादा भीतर तक जाती है। उस खाई के दहाने पर चार पेड़ यूं उगे हुए थे कि उनसे डब्ल्यू बन गया जान पड़ता था। खाई में आगे जहां तक भी निगाह जाती थी उस पर दाएं बाएं पेड़ उगे मालूम होते थे। दोनों किनारों से पेड़ यूं एक दूसरे की तरफ झुके हुए थे कि खाई पर छत पड़ गई मालूम होती थी। हमें इस रास्ते आगे बढ़ना है, धर्मेश दबे स्वर में बोला। इस रास्ते पर आगे 900 फुट पर या 900 गज पर कुछ है। 900 फुट पर ही हो, हे भगवान, 900 फुट पर ही हो। धर्मेश ने नाव का रुख बदला और उसे उस नहर सीख में दाखिल किया। नाव पानी की सड़क जैसे उस रास्ते पर धीरे धीरे आगे सरकने लगी। तभी शोभना के मुंह से एक घुटी हुई चीख निकली। क्या हुआ? धर्मेश घबराया सा बोला। शोभना ने फटी फटी आंखों से देखते हुए एक उंगली एक तरफ उठाई। उसके मुंह से बोल नहीं फूटा। धर्मेश ने इंगित दिशा में देखा। एक पेड़ की डाली से आधा लिपटा चमकीले नीले रंग का एक सांप उनके सामने लटका हुआ था और जीभ लपलपाता उनकी तरफ देख रहा था। धर्मेश ने उसकी दिशा में हवा में चप्पू घुमाया तो वो तत्काल पीछे सिमट गया और फिर वहां से गायब हो गया।
हे भोले भंडारी, शोभना होंठों में बुदबुदा रही थी। अगर आप भी आसपास कहीं हो तो हमारी रक्षा करना। रात को सांप भी सोते होंगे, धर्मेश यूं बोला, जैसे शोभना को नहीं, अपने आप को दिलासा दे रहा हो। एक जो हमें दिखाई दिया था, शोभना कांपती आवाज में बोली, वो जरूर इनकी बस्ती का चौकीदार होगा, इसीलिए जाग रहा था। मजाक मत कर शोभना। लौट चलो धर्मेश। क्या? लौट चलो, कुछ नहीं रखा यहां, जान है तो जहान है, कहना मानो, लौट चलो। अच्छा वो डिब्बा पकड़ा। इस माहौल में सांप तो मुझे क्या काटेगा, मुझे लगता है वैसे ही मेरा दम निकल जाएगा। जब तक दम नहीं निकलता तब तक तो हाथ पांव हिला, डिब्बा पिकड़ा। शोभना ने कांपते हाथों से कार्डबोर्ड का डिब्बा उठाकर उसे थमाया। धर्मेश ने डिब्बा खोलकर उसमें से लोहे का सिलेंडर निकाला। ये क्या है? उन मवालियों को मैंने कहा था कि ये ऑक्सीजन का सिलेंडर था जो कि पानी के नीचे सांस लेने में काम आता था, तभी वो इसे साथ ले आए थे, जो कि बहुत अच्छा हुआ। अच्छा, असल में क्या है ये? असल में ये एसिटिलीन गैस से भरा सिलेंडर है। ये वेल्डरों के वेल्डिंग वाले साजो सामान का जेबी संस्करण है। हमारे किस काम आएगा ये? इसे फ्लेम थ्रोअर की तरह भी इस्तेमाल किया जा सकता है। फ्लेम क्या? फ्लेम थ्रोअर, लपट फेंकने का आला। इसके कंट्रोल नॉब को थोड़ा सा घुमाकर मैं नलकी के मुंह को माचिस दिखाऊंगा तो गैस जल उठेगी। फिर जितना ज्यादा मैं नॉब को खोलूंगा उतनी ही ज्यादा तीखी लपट इसमें से पैदा होगी। मुझे उम्मीद है कि इसके होते सांपों की हमारे पास फटकने की मजाल नहीं होगी। ओ, धर्मेश ने नाल को माचिस दिखाई। एक जोर की उश की आवाज के साथ लपलपाती जीप की तरह लपट उसमें से निकली। तत्काल आगे पेड़ों में हलचल होने लगी। कोई सांप उन्हें दिखाई नहीं दिया, लेकिन लगता था कि पेड़ों में कई थे जो फुंकार रहे थे और पूंछ पटक रहे थे। चप्पू संभाल, धर्मेश बोला। धीरे धीरे नाव आगे बढ़ा। सांप तेरा कुछ नहीं बिगाड़ेंगे, ये मेरा जिम्मा। चल अब हाथ पांव हिला। आतंक से अधमरी हुई जा रही शोभना ने चप्पू संभाले। नाव आगे सरकने लगी। धर्मेश ने लपट को और तेज कर दिया और सिलेंडर को पानी के धरातल से 45 अंश के कोण पर थामे नाव के अग्रभाग में बैठा रहा।
लपट इतनी तेज थी कि पेट्रोमैक्स से ज्यादा उजाला कर रही थी और इतनी दूर तक जा रही थी कि कई सांप उसकी चपेट में आकर झुलस रहे थे और उनके सामने पके फलों की तरह पानी में गिर रहे थे। शोभना जोर जोर से हनुमान चालीसा का पाठ कर रही थी। भूत पिशाच निकट नहीं आवे, वो लगभग चिल्लाती हुई कह रही थी, महावीर जब नाम सुनावे। लगता था जैसे उस एक ही लाइन पर उसकी याददाश्त की सुई अटक गई थी। लपट से पेड़ों की पत्तियां और सूखी शाखाएं आग पकड़ रही थी, जिसकी वजह से सांप पेड़ों पर और ऊपर सरकते जा रहे थे। जो वक्त रहते ऐसा नहीं कर पा रहे थे, वो कुछ झुलस कर तो मरकर कुछ नीचे पानी में गिर रहे थे। पेड़ों पर सुलगने लगी आग अब धर्मेश को सांपों से भी ज्यादा दहशत में डाल रही थी। वो आग दावानल में तब्दील हो सकती थी और वो दोनों वहीं किश्ती समेत जलकर मर सकते थे। एक सांप नाव में ऐन शोभना के सामने आकर गिरा। शोभना जोर से चीखी। उसने चप्पू छोड़ दिए और दोनों हाथों से अपना मुंह ढक लिया। धर्मेश ने जल्दी से सांप को उठाकर पानी में फेंका। मरा हुआ था, वो तीखे स्वर में बोला, चप्पू संभाल वरना बह जाएंगे। शोभना ने आंखें खोली। सांप को सामने नहीं पाकर कांपते हाथों से फिर चप्पू संभाले। शोभना चिहुक कर एकदम खामोश हुई। उसने चप्पू चलाने बंद कर दिए। वो देख धर्मेश ने बड़े सस्पेंस भरे भाव में बाईं किनारे की तरफ उंगली उठाई। शोभना ने संकेत का अनुसरण किया तो पाया कि किनारे से कोई पंद्रह गज दूर एक टीन का ट्रंक पड़ा था। क्या यही है माल? वो भौचक्की से बोली। और क्या होगा? हम 900 फुट आए हैं या 900 गज? फुट। मुझे तो मील मालूम हो रहे हैं। होने दे, मंजिल तो मिली ना। कहां मिली, सिर्फ दिखाई दी। उसकी बात ठीक थी, क्योंकि ट्रंक के इर्द गिर्द उसके ऊपर भी सांप ही सांप दिखाई दे रहे थे। कोई भी सांप लंबाई में चार फुट से कम नहीं था। पाटिल तो वहां तक गया ही होगा, धर्मेश ने जैसे अपने आप को तसल्ली दी। वो स्नेक हंटर था, शोभना ने कहा, प्रोफेशनल स्नेक हंटर। उसको सांपों को हैंडल करने का तजुर्बा था। तो क्या करें, मैं किनारे पर उतरूं? फ्लेम थ्रोअर के साथ आगे बढ़ूं क्या?
पीछे मेरा क्या होगा? लपट के यहां से दूर होते ही ये सारे नाव सारी नाव सांपों से भरी पड़ी होगी। ओ, तो फिर नाव में ये रस्सी का लच्छा पड़ा है, क्या ये किसी काम आ सकता है? धर्मेश ने देखा कि वो खूब लंबी, खूब मजबूत नायलॉन की रस्सी थी जिसके एक सिरे पर एक लोहे का हुक लगा हुआ था। तत्काल उसके चेहरे पर रौनक आई। सिलेंडर संभाल। शोभना को सिलेंडर थमाकर उसने रस्सी को हाथों में लिया। उसने उसे खोला और घुमाकर ट्रंक की दिशा में फेंका। ट्रंक के हैंडल का रुख उनकी तरफ था और वही उसका निशाना था। हुक ट्रंक से टकराया, उसका टीन जोर से खड़खड़ाया और सांपों में भारी हलचल हुई। उसने रस्सी को वापस खींच लिया और फिर घुमाकर सामने फेंका। उस बार भी हुक हैंडल में जाकर नहीं फंसा। वैसी कई नाकाम कोशिशें उसने की। हैंडल में फंसाने की जगह शोभना व्याकुल भाव से बोली, हुक को ट्रंक के ऊपर या पार फेंको और फिर धीरे धीरे खींचो। सहमति में सिर हिलाते हुए धर्मेश ने अगली बार वैसे ही किया। हुक हैंडल में फंसा। उसने धीरे धीरे रस्सी को खींचना शुरू किया। तब नई समस्या सामने आई। कई सांप रस्सी से लिपट गए, ट्रंक पर इकट्ठा होके बैठ गए। अब क्या होगा? शोभना बोली। रस्सी धीरे धीरे तो खींच और सिलेंडर मुझे दे। और वो आदान प्रदान हुआ। ट्रंक कोई पांच गज दूर रह गया तो एकाएक धर्मेश ने लपट को और तेज किया और उसका रुख ट्रंक की तरफ कर दिया। तत्काल रस्सी सुलगने लगी और सांप इधर उधर छितराने लगे। जल्दी खींच, वो आतंकित भाव से बोला। रस्सी जल के दो टुकड़े हो गई तो सब बेड़ा गर्क हो जाएगा, फिर हुक भी उधर ही रह जाएगा। शोभना का सिर सहमति में हिला। रस्सी जलकर टूटी तो सही, लेकिन तब जबकि ट्रंक किनारे तक सरक आया हुआ था। धर्मेश छलांग मारकर किनारे पर पहुंचा और ट्रंक उठाए वापस नाव में कूदा। कोई सांप उसके पैरों के नीचे आया, किसी की फुंकार उसको दहला गई, किसी का फन उसके करीब लहराया, लेकिन वो सुरक्षित नाव में पहुंच गया। हे भगवान, वो हाफता हुआ बोला। शोभना ने उसके बिना कहे ही नाव को वापस खेना शुरू कर दिया था। अरे, नाव को आग लगाओगे क्या? एकाएक वो बोली। धर्मेश का ध्यान दूसरे हाथ में थमे सिलेंडर की तरफ गया, जिसकी लपट नाव के एक कोने को छू रही थी। उसने ट्रंक को हाथ से निकल जाने दिया और तत्काल सिलेंडर की लपट ऊंची की। नाव निर्विघ्न वापस चलने लगी। एकाएक करीब ही कहीं से मोटरबोट के इंजन की आवाज आई।
ये तो सी हॉक के इंजन की आवाज है, धर्मेश घबराकर बोला। इसकी फटी फटी फट फट को मैं अब तक खूब पहचान गया हूं। करीब ही कहीं से आ रही है, शोभना आतंकित भाव से बोली। लगता है मैं भंवरलाल की मुश्कें ठीक से नहीं कस पाया था। वो क्या करेगा? हमारा इंतजार करेगा। हम दिखाई देंगे तो मोटरबोट हमारे ऊपर चढ़ा देगा। तो फिर हम क्या करें? क्या कर सकते हैं? यहां तो रुके रह नहीं सकते। तो क्या करें? रुके रह भी सकते हो तो रोशनी की वजह से उससे हमारी पोजीशन नहीं छुपी रह सकती। तो हम पेट्रोमैक्स बुझा देते हैं। क्या फायदा होगा? लपट की रोशनी उससे कहीं ज्यादा है और लपट को बुझाने की हमारी मजाल नहीं हो सकती। धर्मेश, अब क्या हुआ? वो सामने है। वो मोटरबोट को खाई में दाखिल कराने की कोशिश कर रहा है। वो हमें यही रौंद देने का इरादा रखता है। इंजन की आवाज अब बहुत ऊंची हो गई थी। मोटरबोट खाई में दाखिल हो चुकी थी और उनकी तरफ बढ़ रही थी। वो पागल हो गया है, धर्मेश बोला। इधर पानी उथला है। इधर पानी की गहराई इतनी काफी नहीं कि मोटरबोट चल सके। उसे ये बात नहीं मालूम होगी क्या? फिर वही हुआ जिसका अंदेशा था। मोटरबोट पानी के उस रास्ते पर कोई साठ सत्तर गज भीतर घुसी और फिर दलदल में फंस गई। उसका इंजन जोर से गरजा, लेकिन कोई नतीजा सामने नहीं आया। धर्मेश ने देखा कि मोटरबोट का अगला भाग तीस के कोण पर नीचे झुक गया था और पिछला भाग किसी विशाल दानव की पूंछ की तरह हवा में उठ गया था। भंवरलाल ने मोटरबोट को घुमाने की कोशिश की, लेकिन वो अपनी जगह से टस से मस नहीं हुई। उसने रिवर्स गियर लगाकर एक्सीलेटर दिया, लेकिन फिर भी कोई नतीजा सामने नहीं आया। फिर आखिरकार जो नतीजा सामने आया वो हौलनाक था। इंजन बंद हो गया। ऐसा बंद हो गया कि दोबारा चल के नहीं दिया। चप्पू तेज चला, धर्मेश बोला, हमने मोटरबोट की बगल से गुजरना है। वहां जगह है क्या? है ना, दूर से नहीं मालूम होती लेकिन है। जान की खैर चाहती है तो तेज चला। नाव तेजी से मोटर बोट के पहलू में पहुंची। भंवरलाल तब भी इंजन को दोबारा स्टार्ट करने की कोशिश कर रहा था। तभी पेड़ों पर से सांप यूं मोटर बोट में टपकने लगे जैसे आसमान फट गया हो और सांपों की बरसात होने लगी हो। हे भगवान! आतंक के आधिक्य में धर्मेश फंसे कंठ से बोला।
बोट से नाव इतनी नीची है, आतंकित शोभना बोली, उसमें से सांप नाव में भी गिरेंगे। नहीं गिरेंगे, मैं लपट का रुख बोट की तरफ रखूंगा। तभी एकाएक वातावरण भंवरलाल की दिल दहला देने वाली चीखों से गूंजने लगा। वो हवा में हाथ पांव पटक रहा था और चीख रहा था। उसकी बाहों से, टांगों से, कमर से, छाती से, गर्दन से, हर जगह से सांप लिपटे हुए थे और बड़े इत्मीनान से उसे अपना आहार बना रहे थे। भंवरलाल चीख रहा था, चीख रहा था और बस चीख रहा था। तभी चीखों की आवाज बंद हो गई। वो क्या मर गया होगा? शोभना भौचक्की सी बोली। हाँ, बचने का कोई मतलब ही नहीं। तौबा, कैसी मौत मरा वो। उसने पांच लोगों की जान ली थी और अपने जोड़ीदार की जान जाने की वजह बना था। ऊपर वाले ने खुद उसका इंसाफ किया है, हाथों के हाथ उसे सजा दी है। लेकिन ऐसी सजा, जो जैसी सजा के काबिल होता है उसको वैसी ही सजा मिलती है। डीजल की महक आ रही है। मोटरबोट किसी चट्टान में ठुक गई होगी, फ्यूल टैंक में छेद हो गया होगा। हमारी लपट से मोटरबोट में आग लग सकती है। हो सकता है, लेकिन मैं लपट बंद नहीं कर सकता, इसे उधर से हटा भी नहीं सकता। अगर मैंने ऐसा कुछ किया तो जैसे बोट में सांपों की बरसात हुई वैसे हमारी नाव में भी होने लगेगी। ओ नो, नाव चला। जितनी जल्दी हम बोट के पहलू से पार निकलेंगे उतनी ही जल्दी ये खतरा हमारे सिर से टलेगा। वो तेजी से चप्पू चलाने लगी। नाव अब मोटर बोट की बगल से गुजर रही थी। धर्मेश लपट का रुख मोटर बोट की तरफ किए रहा। लपट के हाई टेम्परेचर से बोट का पेंट पिघल रहा था और लोहा तप रहा था। डीजल की महक तेज हो गई है, शोभना बोली। तू नाव खेने पर ध्यान रख, बाकी बातें छोड़, जो होगा देखा जाएगा। अच्छा। कभी किनारे से तो कभी बोट की बॉडी से टकराती नाव पार निकल गई। शोभना सुबकने लगी। क्यों रोती है? धर्मेश डपट कर बोला। हम बच गए। अभी नहीं बच गए, अभी हम कोबरा आइलैंड पर ही हैं। इस नहर से पार जाकर समुद्र में पहुंचेंगे तो फिर मानना कि बच गए। मेरा दिल कहता है कि अब हमें कुछ नहीं होगा। ठीक है, तो नाव चला। अब नहीं चलती, अब तो मेरे से चप्पू ही नहीं संभाले जा रहे। लगता है कि बाहें कंधों से टूटकर गिर पड़ेंगी।
चप्पू मुझे दे तो सिलेंडर संभाल। दोनों ने अदला बदली की। नहर का बाकी का रास्ता उन्होंने निर्विघ्न पार किया। नाव डब्ल्यू को पार करके नहर के दहाने पर बाहर निकली। तभी पीछे एक गगनभेदी आवाज के साथ मोटरबोट का इंजन फटा और उनकी आंखों के सामने मोटरबोट के परखच्चे उड़ गए। बाल बाल बचे, धर्मेश होंठों में बुदबुदाया। तत्काल पेड़ों ने भी आग पकड़ ली और वो धधकने लगे। आग फैलने लगी। उनके देखते ही देखते सारा कोबरा आइलैंड ही जैसे आग का गोला बन गया। बाल बाल बचे, धर्मेश के मुंह से फिर निकला। हाँ, शोभना मंत्रमुग्ध भाव से सहमति में सिर हिलाती हुई बोली, हमने सांपों की बस्ती से जीवित वापस निकल जाने का चमत्कार कर दिखाया। माल के साथ, धर्मेश बोला। माल? उसे तो मैं भूल ही गई थी। जब जान पर बनी हो तो ऐसा ही होता है। शोभना की निगाह स्वयं में भी दोनों के बीच में पड़े ट्रंक की ओर उठ गई। क्या होगा इसमें? वो उत्सुक भाव से बोली। तब तक सिलेंडर की गैस खत्म हो चुकी थी और वो खुद ही बुझ गया था। अब सिलेंडर फेंक दे, धर्मेश बोला, ये अब किसी काम का नहीं। शोभना ने सिलेंडर फेंक दिया और ट्रंक का मुआयना किया। उसने बालिश्तों से उसे नापा और मन ही मन हिसाब लगाया। उसके हिसाब के मुताबिक वो लंबाई में 20 इंच, चौड़ाई में 16 इंच और गहराई में 8 इंच के करीब था। उसने उठाकर उसके वजन का अंदाजा किया तो उसे 24-25 किलो के पेटे में पाया। उसने उसे बोट के फर्श पर रखकर आजू बाजू हिलाया तो ऐसा नहीं लगा कि भीतर कोई हिलने डुलने वाली चीज थी, यानी कि या तो भीतर का सामान पैक इतना टाइट किया गया था कि वो हिल नहीं सकता था, या फिर वो कोई वन पीस चीज थी। क्या होगा इसमें? फिर वो मंत्रमुग्ध स्वर में बोली, क्या सोने की सिल्ली? ये सपने देखने का टाइम नहीं है शोभना, जान की खैर मनाने का टाइम है। अब क्या खतरा है जान को? वाह मेरी बिब्बो, क्या कहना चाहते हो? अरे हम खुश्की से मीलों दूर हैं। जिस मोटरबोट पर हम आए थे वो स्वाहा हो चुकी है। इस नन्ही सी किश्ती पर सवार हम किनारे नहीं पहुंच सकते। हे भगवान, वो नेत्र फैलाकर बोली, अब क्या होगा? भगवान से दुआ मांगना शुरू करो कि कोई कोस्टल पेट्रोल की लॉन्च इधर से गुजरे और उनकी निगाह हमारी नाव पर पड़ जाए। लल, लेकिन लॉन्च इधर से क्यों गुजरेगी? पीछे धू धू करते सारे आइलैंड की वजह से कोई लॉन्च या बोट ये जानने के लिए इधर आ सकती है कि आखिर यहां क्या हो गया था।
और अगर ना आई तो? तो खुद सोच। नाव में सस्पेंस भरी खामोशी छा गई। सिगरेट के कश लगाता, अथाह समुद्र में दूर दूर तक निगाह दौड़ाता धर्मेश नाव में खामोश बैठा था। शोभना नाव के फर्श पर गुच्छा मुच्छा हुई सोई पड़ी थी। उसके घुटने उसकी छाती के साथ जुड़े हुए थे और उस घड़ी वो दीन दुनिया से बेखबर मालूम होती थी। उस माहौल में जबकि मौत सिर पर खड़ी थी, वो निश्चिंत होकर सो सकती थी। ये धर्मेश के लिए हैरानी की बात थी। जरूर थकान का असर था, उसने मन ही मन सोचा। आधा घंटा बीत चुका था, लेकिन अभी तक कोस्टल पेट्रोल की किसी बोट के उधर दर्शन नहीं हुए थे, जो कि भारी चिंता का विषय था। उसने सिगरेट फेंक दिया और फिर शोभना की तरफ देखा। इस बार उसकी निगाह उसके पर्स पर पड़ी, जो कि उसके करीब ही नाव में लुढ़का पड़ा था। उसने हाथ बढ़ाकर पर्स उठा लिया और यूं ही उसे उलटने पलटने लगा। यूं ही बेध्यानी में उसने उसका खटका दबाया तो वो खुल गया। उत्सुकतावश उसने उसके भीतर झांका। पूरे चांद की रोशनी में उसे भीतर दो चीजों के दर्शन हुए। एक चीज रिवॉल्वर थी जिससे कि उसने गोतमारी को शूट किया था, और दूसरी चीज, दूसरी चीज क्या थी? उसने पर्स में हाथ डालकर उस दूसरी चीज को बाहर निकाला। वो एक टू वे वायरलेस टेलीफोन निकला। वायरलेस टेलीफोन, उसका शोभना के पर्स में क्या काम? उसने एक उलझनपूर्ण निगाह शोभना की नींद के हवाले सूरत पर डाली और फिर वायरलेस टेलीफोन की तरफ आकर्षित हुआ। उसने उसको ऑन करके कान से लगाया। खड़खड़ के सिवाय उसे कुछ सुनाई नहीं दिया। उसने उसमें लगा एक बटन दबाया जो कि शायद दूसरे फोन को सिग्नल देने के लिए था। सिग्नल जैसी कोई आवाज उसे सुनाई नहीं दी। उसने उसे ऑफ किया और वापस पर्स में डाल दिया। टू वे फोन की दूसरी तरफ से कोई जवाब ना मिलने से उसने ये नतीजा निकाला कि वो फोन सीमित फासले में ही काम करने में सक्षम था। उस घड़ी वो समुद्र तट से मीलों दूर थे, इसीलिए उसका भेजा सिग्नल वो दूसरा फोन नहीं पकड़ रहा था, जो कि खुश्की पर मौजूद किसी शख्स के अधिकार में था। लेकिन कौन था वो दूसरा शख्स खुश्की पर जिससे शोभना वायरलेस टेलीफोन द्वारा संपर्क बनाई थी? और कब से बनाई थी? क्यों बनाई थी? क्या टीकाराम ने उससे भी संपर्क किया था और वो भाई का खौफ खाकर उन लोगों से मिल गई थी, या वो पुलिस की मुखबिर बन गई थी? आखिर ऐसा माल पकड़वाने पर इनाम होता था।
किसी सवाल का जवाब उसके पास नहीं था। एक सीधी सादी लड़की उस घड़ी उसे अत्यंत रहस्यमयी रमणी लगने लगी थी। क्या वो उसे जगाकर उससे सवाल करे? उसको वो बात नहीं जची। कितना अच्छा होता कि वो वायरलेस टेलीफोन समुद्र में उसकी वर्तमान स्थिति से खुश्की तक काम करने में सक्षम होता। तब वहां मदद बुला लेना कितना आसान होता। लेकिन किससे? मदद की गुहार पर कौन वहां पहुंचता? उसने फिर सोई हुई शोभना की तरफ देखा। क्या माजरा था? फिर उसने रिवॉल्वर को पर्स से निकालकर अपने हाथ में उल्टा पलटा। उसने उसका चैम्बर खोलकर देखा तो पाया कि भीतर चार खानों में गोलियां मौजूद थी। तभी शोभना कुनमुनाई। उसने जल्दी से रिवॉल्वर का चैम्बर बंद किया और रिवॉल्वर को वापस पर्स के हवाले किया। फिर उसने पर्स को वापस यथास्थान शोभना के पहलू में डाल दिया। वो कुछ क्षण अपलक शोभना को देखता रहा। जब उसके शरीर में दोबारा कोई हरकत नहीं हुई तो वो ट्रंक की तरफ आकर्षित हुआ। उसने उसे अपने करीब खींच लिया और उस पर लगे ताले का मुआयना किया। ताला मजबूत था और आसानी से खुलने वाला नहीं था। आखिर क्या था ट्रंक में? कम से कम सोने की सिल्ली नहीं थी, जो कि शोभना समझती थी कि थी। उस ट्रंक में रखी सोने की सिल्ली की कीमत पचास करोड़ रुपए नहीं हो सकती थी। पचास क्या, एक करोड़ भी नहीं हो सकती थी। तो फिर तभी उसके जहन में उस सामान का अक्स उभरा जो उसने भंवरलाल की जेबों से बरामद किया था। उसमें एक चाबियों का गुच्छा भी तो था। वो सारा सामान भंवरलाल के ही रुमाल में बंधा नाव में मौजूद था। उसने रुमाल की गठरी उठाकर अपनी गोद में रखी और उसे खोला। भीतर चाबियों का गुच्छा मौजूद था। उसने वो गुच्छा बाकी सामान से अलग किया और गुच्छे की एक एक चाबी ट्रंक के ताले में आसमानी शुरू की। एक चाबी से ताला निशब्द खुला। उसने ताले को ट्रंक के कुंडे से अलग किया और कांपते हाथों से ट्रंक का ढक्कन उठाया। धड़कते दिल से उसके भीतर झांका। तब पहले उसकी यही समझ में नहीं आया कि चांद की रोशनी में ट्रंक में उसे क्या दिखाई दिया था। फिर उसने ट्रंक में ठसाठस भरे नोटों को पहचाना। नोट, डॉलर, पांच सौ डॉलर के नोट। उसने कुछ गड्डियों को इधर उधर सरकाकर नीचे झांका। तमाम के तमाम नोट 500 डॉलर के नोटों की गड्डियों में थे। गड्डियों की कतारें कह रही थी कि कुल गड्डियां 250 थी, यानी कि सवा करोड़ डॉलर, यानी कि लगभग 50 करोड़ रुपया।
हैरानी की बात थी कि ट्रंक में कोई माल नहीं, नकद रकम थी। उसने एक गड्डी निकालकर उसे फुरहरी लगाई। निश्चय ही सब के सब नोट थे। ऐसा नहीं था कि ऊपर एक या दो नोट और नीचे कोरे कागज थे। तभी उसके कानों में एक हल्की सी आवाज पड़ी। उसने चौंक कर सिर उठाया तो उसके मुंह से एक हैरानी भरी सिसकारी निकल गई। सामने कोस्टल पेट्रोल की एक मोटरबोट मौजूद थी। नोटों के सम्मोहन में वो इस कदर जकड़ा गया था कि उसको खबर ही नहीं लगी थी कि कब वो मोटरबोट उनके सिर पर पहुंच गई थी। जरूर उन लोगों ने बीच रास्ते में उसका इंजन बंद कर दिया था और हेडलाइट ऑफ कर दी थी या जलाई ही नहीं थी। उसका हाथ जल्दी से अपनी कोट की जेब की तरफ सरका, जिसमें कि भंवरलाल वाली रिवॉल्वर पड़ी थी। खबरदार, बोट पर से कोई कड़क कर बोला। धर्मेश ठिठक गया। शोभना ने चिहुंकर आंखें खोली। अपने सामने मोटरबोट पाकर पहले उसके चेहरे पर हर्ष के और फिर आशंका के भाव आए। वो तत्काल उठकर बैठ गई। तब धर्मेश ने देखा कि बोट के डेक पर से जो शख्स उससे कड़क कर बोल रहा था वो असिस्टेंट कमिश्नर ऑफ पुलिस की यूनिफॉर्म पहने था। उसके पहलू में कोस्टल पेट्रोल के सब इंस्पेक्टर की यूनिफॉर्म पहने एक बूढ़ा थुलथुल आदमी मौजूद था, जिसकी बड़ी तरबूज जैसी तोंद उसके कोस्टल गार्ड्स का इंचार्ज हरीश बेलावाला होने की चुगली कर रहा था। उन दोनों के पीछे दो हवलदार खड़े थे। जेब में हथियार है क्या? एसीपी पूर्ववत कड़कता हुआ बोला। धर्मेश ने अपने होंठों पर जुबान फेरी और सहमति में सिर हिलाया। दो उंगलियों से पकड़कर बाहर निकालो। धर्मेश ने रिवॉल्वर निकाली। नाव में परे डालो। उसने रिवॉल्वर को एक कोने में उछाल दिया। क्या कोई और भी हथियार है? धर्मेश का सिर इंकार में हिला, जो कि सच था। उसके पास तो और हथियार नहीं था। शोभना की तरफ से उसका जवाब देना जरूरी नहीं था। उससे वो खुद सवाल कर सकते थे। ट्रंक को ताला लगाओ, धर्मेश ने लगाया। चाबियां इधर फेंको। धर्मेश ने चाबियां बोट की तरफ उछाली, जो कि एसीपी ने बड़ी दक्षता से लपक ली। तब कहीं जाकर उन लोगों ने उनके रेस्क्यू के लिए कोई कदम उठाया। ट्रंक समेत वो मोटरबोट के डेक पर पहुंच गए और मोटरबोट वापस फिगारो आइलैंड की तरफ दौड़ चली। हेलो, सब इंस्पेक्टर शोभना को देखकर मुस्कुराता हुआ बोला, सो we meet again. Shobhana खामोश रही।
मेरा नाम हरीश बेलावाला है। फिर वो धर्मेश को सुनाने के लिए बोला, मैं इस रीजन के कोस्टल गार्ड्स का इंचार्ज हूं। ये उसने एसीपी की तरफ इशारा किया। मिस्टर हेमंत कुलकर्णी है, जो कि नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो में असिस्टेंट कमिश्नर ऑफ पुलिस हैं। एसीपी साहब चिपलन से आए हैं। चिपलन के नाम पर धर्मेश की भवें उठी। हमारी तुम्हारे से कोई अदावत नहीं, एसीपी बोला, लेकिन चिपलन की पुलिस को तुम्हारी कई हरकतों से सख्त ऐतराज है। वहां के थाने के सब इंस्पेक्टर दिलीप डोलस की निगाह में तुमने वहां कई नाजायज और गैर कानूनी काम किए हैं, जिनकी वजह से वो तुमसे बहुत खफा है। तुम्हारा हुलिया, बेला वाला बोला, सारे महाराष्ट्र, गोवा और कर्नाटक में फ्लैश किया जा चुका है। हर जगह की पुलिस के पास तुम्हें देखते ही हिरासत में ले लेने का हुक्म है। मैंने कुछ नहीं किया है, धर्मेश बोला। छोटा मोटा कुछ किया भी है, एसीपी एकाएक मुस्कुराया, तो अब वो माफ हो जाएगा। जी, आखिर तुमने स्मगलिंग के माल की इतनी बड़ी खेप पकड़वाई है। तुमने पचास करोड़ का माल पकड़वाया है। मैं जाती तौर पर कोशिश करूंगा कि सब इंस्पेक्टर दिलीप डोलस तुम्हारी बेजा हरकतों को नजरअंदाज कर दे। ओ, अब बोलो thank you. Thank you sir. Sea Hawk का क्या हुआ? आग के हवाले हो गया। उसकी तेल की टंकी फट गई थी और उसमें आग लग गई थी। पीछे आइलैंड को आग उसी वजह से लगी क्या? हाँ, लेकिन तुम बच गए। हाँ, बाल बाल बच गए। और वो दोनों? कौन दोनों? भाई सी हॉक के मालिकान। वो तो मोटरबोट के साथ ही जल मरे। अच्छा हुआ, अच्छा हुआ कि खुदा ने ही इंसाफ कर दिया उनका। आप लोग कैसे पहुंचे? धर्मेश ने पूछा। धू धू करते आइलैंड की वजह से ही पहुंचे। मीलों दूर से दिखाई दे रही थी आइलैंड की आग। ऊपर से मालूम हुआ था, बेला वाला बोला, कि सी हॉक को किसी बाहर से आई मैडम ने किराए पर लिया था। वो अपने होटल में नहीं थी। सी हॉक अपने पायर पर नहीं था। हमारे लिए ये हैरानी की बात थी कि जिस ट्रिप पर उस मैडम ने उसने अपलक शोभना की तरफ देखा, कल सुबह रवाना होना था, उस पर वो आधी रात को चल दी। लिहाजा तफ्तीश के लिए हमने निकलना ही था। हम अपनी मर्जी से नहीं आए थे, शोभना बोली, हमें जबरन लाया गया था। क्या हुआ था? किस्सा सारा धर्मेश ने बयान किया। अलबत्ता उसने ये जाहिर किया कि उस अकेले को नहीं, उसके साथ शोभना को भी पकड़कर लाया गया था।
फिर तो करिश्मा हुआ समझो, बेला वाला बोला कि बाजी उलट गई, वरना तुम लोग उनके अंजाम को पहुंचे होते और वो लोग जिंदा होते। ना सिर्फ जिंदा होते, एसीपी बोला, माल भी ले उड़े होते। ओह, तब तक दूर किनारे पर जलती आइलैंड की रोशनियां दिखाई देने लगी थी। मैं टॉयलेट जाना चाहती हूं, एकाएक शोभना बोली। नीचे स्ट्रेट रूम में टॉयलेट है, बेला वाला बोला, वहां चली जाओ। Thank you, लेकिन जल्दी लौटना। जरूर। अपना पर्स झुलाती वो नीचे की सीढ़ियां उतर गई। माल अब किसके हवाले होगा? पीछे धर्मेश ने पूछा। जाहिर है कि हमारे, एसीपी बोला। आपके? नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के, जिसका कि मैं असिस्टेंट कमिश्नर हूं और इस वक्त यहां प्रतिनिधि हूं। आपके किस लिए? किस लिए का क्या मतलब? आप तो नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो से हैं, माल तो हेरोइन है जिसे कि नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की अपनी लेबोरेटरी में चेक किया जाएगा। अच्छा, तो ट्रंक में हेरोइन है? हाँ। इसकी कोई चेकिंग होने से पहले ही आपको इसकी कीमत कैसे मालूम है? मालूम है। कैसे मालूम है? हमारे अपने भेदिए होते हैं, मुखबिर होते हैं, जासूस होते हैं, जिनके जरिए एडवांस में खबर हम तक पहुंची होती है कि नारकोटिक्स की कौन सी खेप कब कहां उतरने वाली है और उसकी क्या कीमत है। क्या आपको यकीन है कि ये वही खेप है जिसकी कि आपको खबर है? हाँ। हीरोइन की? भाई बोला ना हाँ। आई सी। एसीपी साहब, पचास करोड़ में कितनी हीरोइन आती है? क्यों पूछ रहे हो? यूं ही उत्सुकतावश, नहीं बताना चाहे तो ना सही। ये कोई सीक्रेट नहीं। पचास किलो प्योर अनकट हेरोइन हो तो उसकी नारकोटिक्स के इंटरनेशनल मार्केट में पचास करोड़ रुपए कीमत होती है। यानी कि आपके ख्याल से, आपकी जानकारी के मुताबिक इस ट्रंक में पचास किलो हीरोइन है। होनी चाहिए, लेकिन ये ट्रंक तो पच्चीस किलो से ज्यादा वजन का नहीं है। क्या? ये देखिए, धर्मेश ने ट्रंक उठाया। इसका वजन पचास किलो होता। ट्रंक के अपने वजन पर भी गौर फरमाए तो इससे ज्यादा होता। तो क्या मैं इसे एक हाथ से इतना ऊंचा उठा पाया होता?
एसीपी सक पकाया सा कुछ क्षण सोचता रहा। सब इंस्पेक्टर बेलावाला असमंजसपूर्ण भाव से उसका मुंह देखता रहा। तभी शोभना वापस लौट आई। किसी ने उसकी तरफ ध्यान नहीं दिया। तब तक किनारा करीब आ चुका था। बोट की रफ्तार घट चुकी थी और अब वो पायर पर लगने के लिए उसकी तरफ बढ़ रही थी। नाउ आई अंडरस्टैंड, एकाएक एसीपी चुटकी बजाता हुआ बोला। What do you understand sir? Belawala ने पूछा। ऐसे दो ट्रंक होने चाहिए, इन लोगों ने एक ट्रंक छुपा लिया है। कहां? धर्मेश व्यंग्यपूर्ण स्वर में बोला। जेब में? नहीं, आइलैंड पर कहीं। वहां तो सब जल के स्वाहा हो गया, आपने अपनी आंखों से देखा। तुम्हें आइलैंड के यूं आग पकड़ जाने की उम्मीद नहीं होगी। तुम जरूर दूसरे ट्रंक के लिए फिर कभी लौटकर आना चाहते थे। क्यों? क्योंकि सी हॉक भी स्वाहा हो गया था और तुम्हें मालूम था कि तुम्हारी नाव में से कोई तुम्हें रेस्क्यू कर सकता था तो वो कोस्टल पुलिस की मोटर बोट ही थी। तब माल पुलिस के काबू में होता, जैसे कि इस वक्त है। आई सी। तुम कल किसी वक्त जरूर किसी दूसरी मोटर बोट पर यहां पहुंचते और वो दूसरा ट्रंक लेकर चलते बनते, लेकिन आइलैंड पर अप्रत्याशित रूप से भड़की आग ने तुम्हारा प्लान बिगाड़ दिया। कहानी अच्छी गढ़ लेते हैं जनाब। तभी बोट पायर पर लगी। उस घड़ी वहां एक और बोट मौजूद थी जिसके डेक पर अंधेरा था। अपनी जुबान को काबू में रखो मिस्टर, एसीपी क्रोधित भाव से बोला, और ट्रंक किधर करो। आपकी कहानी में एक ही नुक्स है जनाब, धर्मेश बोला, और वो ये है कि इस ट्रंक में हेरोइन नहीं है। क्या? जी हाँ, और इसलिए नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो का इससे कुछ लेना देना नहीं होना चाहिए। बकवास मत करो और इधर करो ट्रंक। तुम्हें मालूम है, बेला वाला बोला, कि इसमें क्या है? जी हाँ, मालूम है। क्या है? फॉरेन करेंसी, डॉलर्स में नकद रकम, जिसका चार्ज एक पुलिस ऑफिसर होने के नाते आप खुद भी ले सकते हैं। सर, बेला वाला एसीपी की तरफ घूमा। He is right. You don't listen to him, ACP भड़का। ये एक निहायत खुराफाती आदमी है और अब मैं समझ सकता हूं कि क्यों चिपलन का सब इंस्पेक्टर दिलीप डोलस इससे इतना कल्पा हुआ था। ऐसे शख्स की मुनासिब जगह यकीनन हवालात है।
वो सब ठीक है सर, लेकिन विद ड्यू रिस्पेक्ट सर, अगर इस ट्रंक में नारकोटिक्स नहीं है तो नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो का तो इससे कोई वास्ता नहीं होना चाहिए। ये ट्रंक तो लोकल पुलिस के हवाले होना चाहिए, सब इंस्पेक्टर जोसेफ फिगुएरा के हवाले होना चाहिए, जो कि फिगारो पुलिस चौकी का इंचार्ज है। सब इंस्पेक्टर, मुझे ये सिखाने की कोशिश ना करो कि मेरे महकमे का किस बात से वास्ता होना चाहिए और किस बात से नहीं होना चाहिए। ये ट्रंक मेरे साथ जाएगा। But sir. No buts sub inspector, मेरे हुक्म की उदूली का जानते हो क्या मतलब होगा? क्या मतलब होगा? तुम सस्पेंड हो सकते हो, तुम्हारी नौकरी जा सकती है। बेलावाला ने बेचैनी से पहलू बदला। ये मेरे महकमे का केस है, इसलिए भीतर कुछ भी हो, इस ट्रंक का चार्ज मुझे ही लेना होगा। You understand? Yes sir, Belawala दबे स्वर में बोला। I am glad that you do. समझ लो कि तुम्हारी नौकरी बच गई। बेलावाला ने जोर से थूक निकली। Now you, ACP Dharmesh की तरफ घूमा। कम ऑन, ट्रंक इधर करो। लेकिन धर्मेश बोला, लेकिन जनाब। एकाएक एसीपी के हाथ में एक रिवॉल्वर प्रकट हुई। जान देने पर तुला है क्या? वो कहर भरे स्वर में बोला। यही मरना चाहता है क्या? धर्मेश का दिल जोर से उछला। फिर उसने चुपचाप ट्रंक एसीपी की तरफ बढ़ा दिया। एकाएक बगल में खड़ी अंधेरे में डूबी मोटर बोट पर एक तीखी रोशनी जली, जिसका रुख ऐन उन लोगों की बोट की तरफ था। इसे टिरंक ना देना धर्मेश ठाकुर, साथ ही उस बोटर से कोई उच्च स्वर में बोला, क्योंकि ये एसीपी नहीं बहरूपिया है। धर्मेश ने वो आवाज साफ पहचानी। वो भाई के कथित खास आदमी टीकाराम की आवाज थी। सबने चिहुंकर उस बोट की तरफ देखा। इसका असली नाम कल्पनाथ हजारे है और इसका असल धंधा फॉरेन करेंसी की ब्लैक करना है। इसे बाखूबी मालूम है कि ट्रंक में क्या है। इसलिए मालूम है क्योंकि ये भाई का माल है और इसी माल का सौदा पाटिल इससे करने के लिए चिपलन पहुंचा था। एसीपी आवाज की दिशा में घूमा। खबरदार, टीकाराम की कहर भरी आवाज गूंजी। रिवॉल्वर गिरा दे हजारे, वरना कुत्ते की मौत मरेगा। हजारे हिचकिचाया। एक फायर हुआ। गोली हजारे के कंधे को छीलती हुई गुजरी। उसने तत्काल रिवॉल्वर को अपनी उंगलियों से फिसल जाने दिया। तब अपने दो आदमियों के साथ टीकाराम ने उस बोट के डेक पर कदम रखा। उसके दाएं बाएं मौजूद वो दोनों आदमी भी उसी की तरह हथियार बंद थे।
सब इंस्पेक्टर बेलावाला टीकाराम बोला, तुम मेरे को नहीं जानता, पर मैं तुम्हारे को जानता है। ये आदमी एसीपी बनकर तुम्हारे को उल्लू बनाया और तुम बना। ये आदमी इस टेरंग को ही हथियाने इधर आया। अभी इस भीड़ू की बातों से इसने थोड़ा दबाव महसूस किया था तो रिवॉल्वर निकाल ली थी। यही दबाव थोड़ा ज्यादती बनता तो ये इधर तुम सब लोगों को शूट करके टिरंक निकाल के ले जाता। इस लिहाज से मैं इधर आकर तुम्हारा और तुम्हारे हवलदारों का जान बचाया। बेलावाला के मुंह से बोल नहीं फूटा। हवलदारों के चेहरों पर स्पष्ट कृतज्ञता के भाव आए। बेलावाला टीकाराम बोला, ये माल इधर से मैं लेके जाएगा, क्योंकि ये माल भाई का है। मेरे काम में फच्चर नहीं फंसाने का। तुम लोगों का इनाम दिन चढ़ते ही चौकी में पहुंच जाएगा, समझा क्या? कोई कुछ नहीं बोला। ये माल भाई का है, जिस पर भाई के एक खास लेफ्टिनेंट ने नियत मैली की। इतना भरोसे का आदमी था जामवंत राव पाटिल, इतना माल ढोता था, पर इस बार बेईमान हो गया। इस बार क्यों? शोभना बोली, पहले कभी क्यों नहीं? क्योंकि पहले कभी ढोने के लिए नकद रोकड़ा नहीं होता था। पहले हेरोइन होती थी, सोना होता था, घड़ियां होती थी, हथियार होते थे, पर रोकड़ा नहीं होता था। पाटिल पहली बार रोकड़ा हैंडल किया, बेईमान हो गया। माल ऐसी जगह छुपा आया जहां उसके सिवाय कोई दूसरा नहीं पहुंच सकता था। फिर माल का सौदा करने चिपलन पहुंच गया, हजारी के पास, जो कि फॉरेन करेंसी की स्मगलिंग और ब्लैक का धंधा करता था, जो कि डॉलर के बदले में पाटिल को औनी पौनी रकम रुपयों में थमाता और खुद कड़क रोकड़ा बनाता। पाटिल के पीछे लगे हमारे आदमी इडियट, अखे इडियट, पाटिल समेत इतने भीड़ू मार डाले, खुद भी मर गए। नतीजा सिफर, अंडा गोल। अच्छा हुआ मर गए, वरना भाई के हाथों ज्यादा बुरी मौत मरते। इस बार नकद रुपया किस लिए? धर्मेश ने पूछा। तू नहीं समझेगा भीड़ू। मालूम है, तभी तो सवाल पूछा। तो जवाब सुन ले, तू भी क्या याद करेगा। आजकल इंडिया में इलेक्शन, भाई एक खास पार्टी को पावर में आना मांगता है। उस पार्टी का मदद का वास्ते भाई रोकड़े की पहली खेप भेजा। पाटिल की गद्दारी से उसी में पंगा पड़ गया।
लेकिन डॉलर में क्यों? वजन घटाने का वास्ते, नग घटाने का वास्ते। यही पचास करोड़ का रकम अगर रुपयों में होता तो पांच पांच सौ के नोटों से भरे ऐसे चालीस टिरंग जरूरी होते। ओ, पर कोई वादा नहीं, अभी टाइम है इलेक्शन में, अब ये रोकड़ा उधर पहुंच जाएगा जिधर पहुंचना चाहिए था। डॉलर इंटरनेशनल करेंसी किधर भी चलता है। अब तो टिरंग किधर मेरे को दे। जरूर अभी लो, लेकिन मेरा नजराना। नजराना क्या बोलता है? भूल भी गए होटल में क्या बोला था मेरे को? नहीं भूल गया, पर तू तो माल हजारे के हवाले करने जा रहा था। करने जा रहा था, कर दिया नहीं था। एंड वक्त पर मैं नहीं पहुंचा होता तो कर ही दिया था। वो सब कहने की बातें हैं, सुनने की बातें हैं। जो हकीकत है वो तुम्हारे सामने है, और हकीकत ये है कि माल इस घड़ी भी मेरे कब्जे में है। हकीकत ये है कि जिस माल को कोई तलाश नहीं कर सकता था उसे मैंने तलाश किया और महफूज इधर ले आया। हकीकत ये है कि माल मेरे ही सौंपे तुम्हें और आगे तुम्हारे भाई को मिलेगा। फिर ये हकीकत नुमाया क्यों नहीं कि भाई की तरफ से मेरी सारी खताएं माफ और मुझे पचास लाख का नजराना? नजराना मिल जाएगा। कब मिल जाएगा? बोला ना मिल जाएगा। जो काम अभी हो सकता है उसे आगे के लिए टालने का क्या मतलब? क्या क्या बोलता है? ट्रंक में नकद रकम है, चाबी इस नकली एसीपी इस हजारे नाम के शख्स की जेब में है। ट्रंक खोलो और अभी पचास लाख मेरे हवाले करो ताकि मुझे यकीन आए कि तुम्हारा भाई कितना ईमानदार है, कितना दयानतदार है, कितना वादे का पक्का है। ज्यादती बात बात नहीं करने का। क्यों ज्यादती बात नहीं? भाई के खास लेफ्टिनेंट, या तो रोकड़ा अभी मेरे हवाले करो या कबूल करो कि नजराने की पेशकश धोखा था। मैं सोचेगा इस बाबत। अभी सोचो। अभी नहीं हो सकता। मैं भाई से बात करेगा, जो कि अभी नहीं हो सकती। ये सब टाल मटोल की बातें हैं। अरे क्यों मेरा दिमाग चाट रहा है? एकाएक टीका राम हत्थे से उखड़ गया। टेरंग किधर लाता है या मैं तेरी पेशानी में झरोखा बनाए? अच्छी बात है। धर्मेश ट्रंक उठाए भारी कदमों से टीकाराम की तरफ बढ़ा। तभी परली बोर्ड पर रोशनी के नीचे एक साया प्रकट हुआ। धर्मेश उसकी सूरत नहीं देख सका, लेकिन उसने देखा कि उसके दोनों हाथों में रिवॉल्वरें थी।
खबरदार, साया चिल्लाया, कोई अपनी जगह से ना हिले। टीकाराम को जैसे सांप सूंघ गया, जो जैसे खड़ा है खड़ा रहे, जिधर रुख किए है किए रहे, वरना गोली। किसी के मुंह से बोल नहीं फूटा। धर्मेश ट्रंक के साथ इधर पहुंच। टीकाराम की तरफ बढ़ता धर्मेश उससे परे परे चलता परली बोट की तरफ बढ़ा। शोभना ऐसे किसी आदेश के बिना ही परली बोट की तरफ लपकी। उन दोनों के परली बोट पर पहुंचने की देर थी कि साई ने गोलियां चलानी शुरू कर दी। पलक झपकते डेक पर मौजूद टीकाराम, उसके दोनों आदमी, सब इंस्पेक्टर बेलावाला और उसके दोनों हवलदार और हजारे डेक पर लुढ़के पड़े थे। पलक झपकते उस शख्स ने सात आदमी मार गिराए थे। धर्मेश कुछ कदम और उसकी तरफ चला, फिर एकाएक वो थमक कर खड़ा हो गया। अब उसने उस साय की सूरत साफ पहचानी। वो पारिक नाम का वो शख्स था जिसका मुंबई में शोभना के फ्लैट पर शोभना के हाथों कत्ल हो गया था और जिसकी लाश ठिकाने लगाने में उसने शोभना की मदद की थी। एकाएक उसकी दाईं कनपटी पर किसी भारी चीज का भीषण प्रहार पड़ा। तत्काल उसकी आंखों के सामने अंधेरा छाने लगा और घुटने मुड़ने लगे। डेक पर ढेर होने से पहले ही उसकी चेतना लुप्त हो चुकी थी। धर्मेश को होश आया तो उसने अपने आप को डेक पर लुढ़का पाया। उसने दाएं बाएं निगाह दौड़ाई तो पाया कि उस घड़ी वो टीकाराम वाली मोटर बोट के डेक पर था और मोटर बोट तेज रफ्तार से समुद्र की छाती पर दौड़ी चली जा रही थी। लेकिन किधर? यकीनन फिगारो आइलैंड से विपरीत दिशा में कहीं। उसने उठकर खड़ा होने की कोशिश की तो लड़खड़ाकर वापस बैठ गया। उसने पाया कि उसके एक टखने के गिर्द एक मजबूत रस्सी बंधी हुई थी। रस्सी की गांठ पर लोहे की मोटी मजबूत तार कसी हुई थी, जिसको कि खाली हाथों से खोल पाना असंभव था। रस्सी का दूसरा सिरा आगे कहां बंधा हुआ था ये उसे दिखाई नहीं दिया। वो फिर उठकर खड़ा हुआ। उसने रस्सी अपने हाथों में थामी और उसे समेटता उसके साथ साथ आगे बढ़ा। रस्सी उसे बोट की साइड में ले आई तो उसे दिखाई दिया कि वो बोट के लंगर की लोहे की जंजीर से बंधी हुई थी और उसका उधर का सिरा खोल पाना तो दूर, उस तक पहुंच पाना भी असंभव था। तभी कोई जोर से हंसा। सर्च लाइट उस घड़ी ऑफ थी। कहीं रोशनी थी तो स्किपर के कैबिन में थी। हंसी की आवाज उसी तरफ से आई मालूम होती थी। उसने उधर सिर उठाया तो कैबिन से पारिक को बाहर कदम रखते पाया। बोट का कंट्रोल शोभना संभाले थी। पारिक उसके करीब पहुंचा।
मदारी का बंदर, वो पूर्ववत हंसता हुआ बोला, दस फुट इधर उधर फुदक सकता है, रस्सी से बंधा, एंड मदारी के बंदर की माफिक। तुम ज़िंदा हो? धर्मेश ने खाम खा सवाल किया। और क्या तुम्हारे सामने मेरा भूत खड़ा है? यानी कि तुम्हारी शुरू से ही शोभना से सांठ गांठ थी। ये भी कोई पूछने की बात है? कैसे जानते हो उसे? वैसे ही जैसे जाना जाता है। कैसे? वो अपनी खास है। और तुम उसके खास हो? हाँ, ज़ाहिर है। फिर खास का ही दामन क्यों नहीं थामा इसने? आम को साथ क्यों ले आई? आम, यानी कि तुम? हाँ। अच्छा सवाल है। इसका जवाब क्या है? कोई नहीं, जवाब की ज़रूरत नहीं। अब क्या इरादे हैं? ये भी कोई पूछने की बात है। माल हमारे कब्जे में है। माल की जानकारी रखने वाले सब मर खप गए। एक तुम बाकी हो, जो अभी लंगर के साथ पानी में डूब पड़े होंगे। लंगर के साथ? हाँ, लंगर की जंजीर बीस फुट नीचे तक जाती है। तुम्हारे टखने के साथ बंधी रस्सी में दस फुट का झोल है। हम बोट को बीच समुद्र में कहीं रोक कर लंगर गिराएँगे तो तुम भी लंगर के साथ खींचे नीचे समुद्र में पहुँच जाओगे और बोट और लंगर के बीच पानी में झूल रहे होगे। डूबकर मर जाओगे तो वापस खींच लिए जाओगे। फिर तुम्हारे टखने से रस्सी खोलकर तुम्हें वापस समुद्र में फेंक दिया जाएगा और लंगर समेट लिया जाएगा। कैसा लगेगा ये प्रोग्राम? सीधे ही गोली क्यों नहीं मार देते? क्योंकि मैं चाहता हूँ कि फ़िलहाल तुम गायब पाए जाओ। बाद में अव्वल तो तुम्हारी लाश मिले ही नहीं। मिले तो ऐसा लगे जैसे कि तुम डूब कर मरे। तुमने तैर कर फिगारों से दूर कहीं पहुँचने की कोशिश की, लेकिन पहुँच नहीं पाए। रास्ते में ही चुक गए और डूब कर मर गए। इससे फ़ायदा क्या होगा? मैं चाहता हूँ पीछे फिगारों के पायर पर हुए खून खराबे के लिए तुम्हें जिम्मेदार ठहराया जाए। मुझे तो कोई जानता नहीं, इसलिए सब तुम्हारी ही करतूत मानी जाएगी। और शोभना? कौन शोभना? कैसी शोभना? मिसेस एलिसा वॉकर करके एक विलायती मेम तुम्हारे साथ थी, जो पता नहीं कहाँ गायब हो गई। शायद उसे भी तुमने मार डाला।
तो तुम समझते हो जिस औरत ने मेरे साथ दगाबाजी की वो तुम्हें बख्श देगी? तुम्हारे और मेरे में फर्क है मेरे भाई। तुम तुम हो, मैं मैं हूं, मैं उसका खास हूं। तुम्हें ये इज्जत कहां हासिल है? खुशफहमी है तुम्हारी कि तुम उसके खास हो पारिक। दौलत की दीवानी उस औरत का खास कोई आदमजात नहीं हो सकता। उस औरत की नस नस में धोखा और बेवफाई बसी मालूम होती है। मैं अंधा था जो मुझे उसकी ये खूबियां दिखाई नहीं दी, और तुम मेरे से बड़े अंधे हो। Shut up. देख लेना, वो तुम्हें मेरे से कहीं ज्यादा बुरी मौत मारेगी। I said shut up. Parekh, skipper cabin में से शोभना ने आवाज लगाई। यस सनी, पारिक बोला। इधर आकर चक्का संभालो, मैं थक गई। यस सनी। पालतू कुत्ते की तरह वो कैबिन की तरफ बढ़ा। एक दुम ही नहीं हुई वरना वो उसे भी हिलाता। शोभना कैबिन से बाहर निकली और धीरे धीरे चलती धर्मेश के करीब पहुंची। तो तुम्हारे ये इरादे थे? धर्मेश बोला। मैंने कुछ नहीं किया, वो बोली। कसर भी क्या छोड़ी है तुमने? जो हुआ वो नहीं होना चाहिए था, लेकिन ये आदमी जोश खा गया, आपे से बाहर हो गया। नतीजा तुमने देखा ही था। टॉयलेट जाने का बहाना करके जब तुम कोस्टल पेट्रोल की बोट के स्टेट रूम में गई थी तो वहां से तुमने वायरलेस टेलीफोन से इससे बात की थी। शोभना ने हैरानी से उसकी तरफ देखा। तभी ये पायर पर मौजूद था, पूरी तैयारी के साथ। ओह, तुम्हें वायरलेस फोन की खबर है क्या? तो और क्या मैं अंदाजन ये सब कह रहा हूं? कब लगी खबर? चिपलन में लगी, जब हम वहां के होटल में थे। फिर भी इस बाबत अब तक खामोश रहे, मेरे से कोई सफाई नहीं मांगी। खामोश तो रहा, लेकिन साथ ही कुछ किया भी। क्या किया? मैंने मुंबई फोन करके अपने दोस्त देसाई को बुलाया। क्या? जैसे तुमने अपने खुफिया मददगार पारेख खड़ा किया, वैसे ही मैंने अपना खुफिया मददगार देसाई खड़ा किया। वो वो कहाँ है? आसपास ही कहीं होगा, न सिर्फ होगा बल्कि मेरे कत्ल का गवाह होगा। तुम झूठ बोल रहे हो, ब्लफ मार रहे हो, ऐसा कोई शख्स नहीं है। धर्मेश बड़े व्यंग्यपूर्ण भाव से हंसा। अगर है तो वो भी मारा जाएगा। चौदह आदमी पहले ही मार गिराए, अभी दो और को मार डालने के तुम इरादे रखती हो। कितनी लाशों पर कदम रखती हुई तुम दौलत के अंबार तक पहुंचना चाहती हो।
उसने कोई उत्तर नहीं दिया। और फिर तुम्हें अब कौन सा कोई फालतू माल मिल जाएगा? सौदा तो अब भी फिफ्टी फिफ्टी का ही है। फर्क सिर्फ ये है कि पहले मैं हिस्सेदार था और अब मेरी जगह पारिक होगा। पारिक हिस्सेदार नहीं है। तो क्या है? बोला ना हिस्सेदार नहीं है, यानी कि निरा ही कुत्ता है, सिर्फ हड्डी डालने से खुश हो जाएगा। वो फिर खामोश हो गई। वो पैदा क्यों कर हो गया, कम से कम इतना तो बता दो। मुझे किसी मददगार की तलाश थी, तुम मिल नहीं रहे थे। पारिक से भी मेरे अच्छे ताल्लुकात थे और मुझे उम्मीद थी कि तुम्हारी तरह वो भी मेरे काम आ सकता था। हालांकि मेरी पहली चॉइस तुम ही थे। आगे इत्तेफाक ये हुआ कि ना मिला तो कोई भी नहीं मिला, मिले तो तुम दोनों मिल गए। और तुमने कार के स्पेयर पहिए की तरह उसे भी एंगेज कर लिया। हाँ, यही समझ लो। तो फिर उसके कत्ल का ड्रामा क्यों कर रचा? ताकि तुम खुद को एक कत्ल में शरीक जानकर मेरे साथ बंधे रहते, मेरा साथ नहीं छोड़ते। जो कुछ तुमने किया उसे करने से इनकार नहीं करते। प्रोजेक्ट को आधा अधूरा छोड़कर बीच रास्ते से वापस नहीं लौट आते। मैं ऐसा करता तो तुम मुझे पारिक के कत्ल में शरीक होने की धमकी के तहत अटकाई रखती क्या? हाँ, लेकिन गनीमत है कि वैसी नौबत नहीं आई। पारिक का रोल क्या था? उसने हमारे करीब रहना था और हम पर निगाह रखनी थी। किस लिए? ताकि ताकि तुम मुझे धोखा ना दे सको, जबकि खुद तुम घर से ही ये इरादा लेके चली थी। नहीं, कैसे नहीं? पारिक का सारा रोल ही, उसका सारा वजूद ही पहले से तयशुदा धोखे की बुनियाद है। पारिक मेरी लाइफ इंश्योरेंस था धर्मेश। क्या? वो खामोश रही। तुम समझती थी कि तुम्हें मेरे से जान का खतरा था? हो सकता था माल हाथ आ जाने पर हिस्सा बंटाने की जगह तुम पूरे माल के मालिक बनने की कोशिश कर सकते थे, और ऐसा मेरी जान लिए बिना हो पाना संभव नहीं था। अरे बेवकूफ औरत, मेरा ऐसा कोई इरादा होता तो कोबरा आइलैंड पर मैं तुझे साथ लेकर गया होता क्या? वो काम तुम अकेले नहीं कर सकते थे। चलो मान लिया, अगर मेरी नीयत धोखे की थी तो तुम्हें वापस लाना क्यों जरूरी था? माल काबू में आ जाने के बाद क्यों ना मैं तुम्हें वही सांपों की खुराक बनने के लिए छोड़ आता। जाती बार एक्स्ट्रा पैसेंजर मेरे लिए जरूरी था, लौटती बार क्यों जरूरी था? उससे जवाब देते नहीं बना।
और जो कुछ अब हो रहा है वो क्यों जरूरी है? क्या मतलब? तुम मेरी जान क्यों लेना चाहती हो? पचास करोड़ कोई छोटी रकम नहीं होती। फिफ्टी फिफ्टी की जगह इसका एक तिहाई हिस्सा भी विपुल धन राशि होती है। वो इंकार में सिर हिलाने लगी। क्यों, क्या हुआ? पारिक नहीं मानेगा। क्यों नहीं मानेगा? वो तो पालतू कुत्ता है जिसके गले में बंधी जंजीर तुम्हारे हाथ में है, फिर क्यों नहीं मानेगा? नहीं मानेगा ना। ये कहो कि तुम ही नहीं मनाओगी, तुम्हें ही एक तिहाई हिस्सा कबूल नहीं होगा। वो परे देखने लगी। अगर मैं कहूं, धर्मेश ने फिर कोशिश की कि अपनी जान बख्शी के बदले में मैं अपना हिस्सा छोड़ने को तैयार हूं तो? पारिक नहीं मानेगा। बढ़िया, यानी कि मौजूदा हालात में अपनी हर बदकारी, हर बदनीयती तुम पारिक के सिर थोप सकती हो। उसके चेहरे पर अप्रसन्नता के भाव आए। फिर वो भुन भुनाती, पांव पटकती स्कीपर कैबिन की तरफ बढ़ चली। कुछ क्षण खामोशी रही। फिर एकाएक बोट की रफ्तार घटने लगी। बोट गति शून्य हुई तो नीचे कहीं एक मोटर चलने लगी। साथ ही ड्रम पर लिपटी लंगर की जंजीर उसके पाइप में नीचे समुद्र की ओर सरकने लगी। लंगर गिराया जा रहा था। लंगर के साथ ही उसे भी जल समाधि मिलने वाली थी। वो आतंकित हो उठा। वो पाइप के करीब पहुंचा। उसने जंजीर को वहां से थामकर उसे नीचे सरकने से रोकने की कोशिश की तो उसे असंभव कृत्य पाया। उस जंजीर को रोकना तभी संभव था जबकि वो उसके सिरे पर बंधे भारी लंगर का भार संभाल पाने में सक्षम होता, जो कि वो नहीं था। इससे पहले कि जंजीर से लिपटे उसके हाथ भी पाइप में घुस जाते, उसने जंजीर छोड़ दी। ड्रम घूमता रहा। उस पर से उतरकर लंगर की जंजीर खामोशी से नीचे सरकती रही। फिर उसे एक तरकीब सूझी। उसने अपने टखने के साथ बंधी रस्सी समेटी और उसे कसकर जंजीर के गिर्द लपेट दिया। जंजीर का वो हिस्सा जब पाइप में दाखिल होने लगा तो रस्सी पाइप में यूं फंस गई कि जंजीर का नीचे सरकना बंद हो गया। बढ़िया। मोटर तब भी चल रही थी, लेकिन ड्रम घूमना बंद हो चुका था। कोई गड़बड़ है, उसे शोभना की आवाज सुनाई दी। क्या गड़बड़ है? पारिख ने पूछा। इधर आके देखो ना, धर्मेश बोला कि क्या गड़बड़ है? क्या?
इधर आके देख, रस्सी पाइप में यूं फंसी हुई है कि जंजीर नहीं सरक सकती और लंगर नहीं गिर सकता। अब जंजीर को रवां करने के लिए तुझे तुझे यहां आना पड़ेगा, क्योंकि ये शोभना के किए होने वाला काम नहीं। मुझे लगता है मुझे तेरे को इधर ही शूट करना पड़ेगा धर्मेश। कैसे करेगा? अपनी दोनों रिवॉल्वरें तो तूने पीछे फिगारों में ही खाली कर दी थी। उसने जवाब नहीं दिया, जो कि इस बात का सबूत था कि उसके पास अतिरिक्त गोलियां नहीं थी। धर्मेश डेक पर इधर उधर हाथ मारने लगा, किसी ऐसी चीज की तलाश में जो कि बतौर हथियार काम आ सकती थी। एक लोहे की खुरदरी छड़ उसके हाथ लगी। तभी एकाएक सर्च लाइट जल उठी और डेक रोशनी में नहा गया। हे भगवान, सर्च लाइट को तो वो भूल ही गया था। उसने हाथ में थमी छड़ पूरी शक्ति से सर्च लाइट पर फेंक कर मारी। एक चटाक की आवाज के साथ शीशा टूटा और डेक फिर अंधेरा छा गया। उसकी जान में जान आई। इसके हाथ भी बांधने चाहिए थे। उसे शोभना की आवाज सुनाई दी। जवाब में पारख ने कुछ कहा जो कि उसे सुनाई नहीं दिया। उधर ही मर गया क्या? धर्मेश ने उसे ललकारा। अब आ भी जा। आता हूं साले, वो भड़क कर बोला, और देखता हूं कि तू और क्या पंगा कर सकता है। उसके हाथ में एक छह इंच लंबे फल वाला चाकू चमका और फिर वो डगमगाती बोट के डेक पर कदम जमाता धर्मेश की तरफ बढ़ा। ठहरी हुई बोट बुरी तरह डोल रही थी। हर कदम पर सहारे के लिए उसे दाएं बाएं कहीं हाथ मारना पड़ता था। वो सहारे के लिए रेलिंग को थामता था तो धर्मेश मन ही मन दुआ करने लगता था कि बोट एकाएक जोर से डगमगाए और वो रेलिंग पर से उलटकर नीचे समुद्र में जा गिरे। लेकिन दुआएं यूं कहां कबूल होती थी, ख्वाहिशात यूं कहां पूरी होती थी। खुद धर्मेश भी अपने आप को स्थिर रख पाने में भारी दिक्कत महसूस कर रहा था, लेकिन उसकी तो जान पर बनी थी। जान बचाने के लिए उसे तो कुछ भी करना पड़ना था। ड्रम पर से उतरकर जंजीर अब पाइप और ड्रम के बीच में फर्श पर ढेर हो रही थी। उसने जंजीर को दोनों हाथों से उठाया और हथियार की तरह उसका कोई इस्तेमाल सोचने लगा। पारिक फिर लड़खड़ाया। पारिक, शोभना चेतावनी भरे स्वर में चिल्लाई।
मालकिन पुकार रही है कुत्ते, धर्मेश बोला, और कुछ नहीं तो भौंक के तो दिखा। ठहर जा साले, बताता हूं तुझे। दांत किटकिटाता, चाकू हवा में लहराता, वो धर्मेश पर झपटा। धर्मेश ने जंजीर को उसकी तरफ फेंका। भारी जंजीर उसके घुटनों से टकराई। वो भर भराकर मुंह के बल डेक पर गिरा। धर्मेश झपट कर उसकी पीठ पर सवार हो गया। उसने अपनी बाईं बांह उसकी गर्दन के गिर्द लपेट दी और दाएं हाथ से उसका चाकू वाला हाथ थाम लिया। पारिक उसके नीचे दबा तड़पने लगा, लेकिन वो जी जान से उसे दबोचे रहा। शोभना कैबिन से बाहर निकली और लपक कर करीब पहुंची। उसने धर्मेश की टांग थामी और उसे घसीटकर पारिक से अलग करने की कोशिश करने लगी। धर्मेश ने जोर से अपनी टांग को झटका दिया और दूसरी टांग चलाई। शोभना छिटक कर परे जाकर गिरी और डगमगाती बोट के डेक पर दूर तक रपट गई। पारिक जोर से तड़पा, उसका जिस्म एक पहलू उल्टा तो उसकी गर्दन पर से धर्मेश की पकड़ छूट गई। उसने अपना यूं खाली हुआ हाथ भी उसकी चाकू वाली बांह से लिपट जाने दिया और उसे जोर से उमेठा। पारिक का चाकू वाला हाथ मुड़कर उसी के जिस्म के नीचे दब गया। उसके मुंह से एक जोर की चीख निकली और फिर एकाएक उसके हाथ पांव ढीले पड़ने लगे। धर्मेश को अपने हाथ पर चिपचिपाहट सी महसूस हुई। उसने घबराकर हाथ को अपनी आंखों के सामने किया तो चांद की रोशनी में उसे खून से रंगा पाया। तत्काल वो पारिक से अलग हुआ और आंखें फाड़कर सामने देखता ये जायजा लेने की कोशिश करने लगा कि असल में क्या हुआ था। जो हुआ था वो तत्काल उसके सामने आया। पारिक का अपना ही चाकू उसके दाएं पहलू में मूठ तक धंसा पड़ा था और वहां से बल बल करके बहता खून उसके इर्द गिर्द डेक को रंग रहा था। तभी एक फायर हुआ। धर्मेश ने घबराकर स्वयं को डेक पर गिरा दिया और पारिक के शरीर की ओट ले ली। तौबा, उस रिवॉल्वर को तो वो भूल ही गया था जो कि वायरलेस टेलीफोन के साथ शोभना के पर्स में थी। लेकिन वो जानता था कि उस रिवॉल्वर में चार ही गोलियां थीं, जिनमें से एक अब वो चला चुकी थी। पारिक की दोनों रिवॉल्वरें तो पीछे पायर ही पर खाली हो गई थी और अब वो प्रभु से प्रार्थना कर रहा था कि उसका पहला अनुमान सच हो, अतिरिक्त गोलियां उपलब्ध ना हो, अगर हो तो वो शोभना के हाथ ना लगे।
धर्मेश, धर्मेश, वो उसे पुकार रही थी, लेकिन जरूर उसकी डेक पर पोजीशन जानने के लिए, ना कि उससे कोई बात करने के लिए। लिहाजा धर्मेश खामोश रहा। धर्मेश, पारिक को क्या हुआ? धर्मेश ने पारिक के पहलू से चाकू खींच लिया और उसकी सहायता से तेजी से अपने टखने से बंधी रस्सी काटने लगा। धर्मेश, क्या वो मर गया? धर्मेश खामोशी से रस्सी पर चाकू फिराता रहा। अगर पारिक मर गया है तो हमारे में बात हो सकती है। क्या हाथ में रिवॉल्वर लेकर? धर्मेश कहे बिना नहीं रह सका। गोली चलाकर? मैं गोली नहीं चलाना चाहती थी। तो क्या अपने आप चल गई? हाँ, ऐसा ही हुआ। मैं दहशत के हवाले हूं, इसलिए घोड़ा खिंच गया। मैं तुम्हें शूट नहीं करना चाहती धर्मेश, मुझे तुम्हारी जरूरत है। तभी तो शूट नहीं करना चाहती हो, क्योंकि तुम्हें मेरी जरूरत है। तुम समझते नहीं हो धर्मेश, अब हालात बदल गए हैं। अब फिर तुम हो या मैं हूं, अब फिर हम फिफ्टी फिफ्टी के पार्टनर हैं। नहीं है, हम हंड्रेड जीरो के पार्टनर हैं। धर्मेश, अपनी नीयत तुम बहुत अच्छी तरह से उजागर कर चुकी हो, अब मैं धोखा नहीं खाने वाला। धर्मेश, मेरा एतबार करो। दूध का जला छाछ भी फूंक फूंक कर पीता है। साली तू तो उन सांपों से भी खतरनाक है जिनसे हम बच निकले थे। अब नहीं बच सकोगे। एकाएक उसका लहजा बदला और वो नागिन की तरफ फुंकारी। मैं हथियार बंद हूं, तुम निहत्थे हो। अच्छा था कि उसे इस बात का एहसास नहीं था कि पारिक का चाकू धर्मेश के कब्जे में हो सकता था। मैं तुम्हारे सिर पर पहुंचकर तुम्हें शूट कर सकती हूं। तुम्हारी मजाल नहीं हो सकती मेरे करीब आने की। क्यों? क्यों नहीं हो सकती? आओगी तो जान जाओगी। ब्लफ, कोरा ब्लफ, मैं नहीं फंसने वाली। तो आती क्यों नहीं? खामोशी छा गई। मैं इंतजार कर सकती हूं, एकाएक वो बोली। किस बात का? भोर का उजाला होने का, जो कि अब होने ही वाला है। तब तुम मेरी निगाहों से नहीं छुप सकोगे। वो ठीक कह रही थी। दिन की रोशनी में उसे शूट करने के लिए शोभना का उसके करीब आना जरूरी नहीं था। धर्मेश चिंतित हो उठा। अब उसकी खैर इसी में थी कि वो रिवॉल्वर में बाकी बची तीन गोलियां भी चला चुकती। उसे ऐसा करने के लिए जान जोखिम में डालकर ही प्रेरित किया जा सकता था। अब क्या कहते हो? वो बोली। क्या कहूं? कहूं नहीं, करो। क्या? सुलह, मेरे पास आओ और समझो कि कुछ नहीं हुआ।
ठीक है, आता हूं। वो उठकर खड़ा हुआ। आगे बढ़ने की जगह उसने एक बाजू छलांग लगाई। तत्काल एक फायर हुआ, बाकी बची दो। उसने नीचे जाती सीढ़ियों के पहलू की तरफ जुस्त की लगाई। फिर फायर हुआ। उस बार वो बाल बाल बचा। अब सिर्फ एक गोली उसके रिवॉल्वर में बाकी थी। वो कंपेनियन वे पर दौड़ा। गोली फिर चली। उस आखिरी गोली ने उसका तो कुछ नहीं बिगाड़ा, लेकिन उसने कुछ और ही बिगाड़ दिया, जो कि वातावरण में एकाएक फैली डीजल की गंध से स्पष्ट था। वो आखिरी गोली बोट के डीजल की टंकी को भेद गई थी और यूं हुए छेद में से अब डीजल बाहर बहने लगा था। शोभना को भी प्रत्यक्षतः डीजल की गंध मिली। जवाब में उसने जो कदम उठाया वो खतरनाक था, आत्मघाती था। उसने लंगर उठाना शुरू कर दिया और बोट के इंजन को चालू किया। फिर उसने तेज रफ्तार में बोट समुद्र की छाती पर दौड़ाई। ऐसा करने के पीछे उसका मंतव्य यही था कि सारा डीजल बह जाने से पहले वो कहीं किनारे पर पहुंच जाती, लेकिन वो तेज रफ्तार ही बोट में आग लगने की वजह बन सकती थी। तेज रफ्तार की वजह से एग्जॉस्ट में गैस का धुआं ज्यादा बनता था और वही बहते डीजल के आग पकड़े जाने की वजह बन सकता था। अब उस बोट से किनारा करने में ही उसे अपनी भलाई दिखाई दी। दूर क्षितिज पर उसे कहीं कृत्रिम रोशनियां दिखाई दे रही थी, जिनसे लगता था कि बोट तब किनारे से एक डेढ़ मील से ज्यादा दूर नहीं थी। वो सिर नीचा किए रेलिंग की तरफ दौड़ा। धर्मेश, शोभना चिल्लाई, पागल नहीं बनो। इतनी रफ्तार से दौड़ती बोट से छलांग लगाओगे तो वैसे ही मारे जाओगे। लेकिन बोट ने तब तक अभी पूरी रफ्तार नहीं पकड़ी थी, इसलिए वही मौका था फौरन कुछ करने का। उसने समुद्र में छलांग लगा दी। जवाब में शोभना ने जो कदम उठाया वो अप्रत्याशित था और यकीनन मूर्खतापूर्ण था। उसने बोट की स्पीड को कंट्रोल किया, उसे वापस घुमाया और पानी में हाथ पांव मारते धर्मेश की तरफ दौड़ाया। धर्मेश आतंकित हो उठा। वो बोट से उसको कुचल डालने का इरादा रखती थी। जरूर वो औरत पागल हो गई थी। जरूर वो इस हकीकत का कोई सबूत पीछे नहीं छोड़ना चाहती थी कि माल उसके कब्जे में था।
बोट उसके सिर पर आन पहुंची तो धर्मेश पानी में डुबकी लगा गया। बोट उसके सिर पर से गुजरी। वो बोट से विपरीत दिशा में तैरने लगा। बोट को जोर की ब्रेक लगी। वो वापस घूमी और फिर उसकी तरफ दौड़ी। बेहतर डीजल के लिहाज से यूं एकाएक ब्रेक लगाकर एकाएक एक्सीलेटर देना और भी खतरनाक था, जिसके किसी नतीजे से वो नावाकिफ थी। लेकिन नतीजा तत्काल सामने आया। बोट को आग लग गई। उसने आग की लपटें देखी तो बोट को और तेज रफ्तार से भगाया। जरूर अब धर्मेश को कुचल डालने से ज्यादा अहम काम उसे बोट को किनारे पर पहुंचाना लग रहा था, लेकिन वो दोनों में से एक काम भी नहीं कर सकी। एकाएक एक भीषण विस्फोट हुआ और बोट के परखच्चे उड़ गए और साथ में शोभना के भी, नोटों से भरे ट्रंक के भी, कुछ क्षणों के बादशाह पारिक के भी, जो कि पता नहीं उस घड़ी जिंदा था या मर चुका था। लेकिन धर्मेश की जान बच गई थी। न सिर्फ बच गई थी, अब सुरक्षित भी थी, क्योंकि उसकी कारगुजारियों के तमाम सबूत नष्ट हो चुके थे। अब न उसके पीछे पुलिस थी और न भाई के आदमी थे। एक चिपलन के सब इंस्पेक्टर दिलीप डोलस को उसकी तलाश थी, लेकिन वो भी उसे मौजूदा वारदात में मर खप गया समझकर उसकी तरफ से हाथ खींच सकता था। ना भी खींचता तो इतने बड़े बड़े वाकयात के बाद उन छोटी मोटी विसंगतियों की अब कोई कीमत नहीं रह गई थी, जो कि उसने उसके संदर्भ में चिपलन में नोट की थी। वस्तुतः तो उसने कुछ भी नहीं किया था, वो तो महज हालात का शिकार एक दर्शक था, जिसकी खुद अपनी जान कई बार जाते जाते बची थी। उसने क्या किया था? कुछ भी नहीं। मुंबई में शांताराम मोडक की जान उन दो मवालियों ने ली थी। चिपलन में चार कत्ल उन दो मवालियों ने किए थे। उनमें से एक को शोभना ने शूट किया था और दूसरा अपनी जहालत से जल मरा था। फिगारो में सात आदमी पारिक ने मार गिराए थे। खुद पारिक उसकी जान लेने की कोशिश में अपना चाकू अपनी पसलियों में उतार बैठा था और ऐन वैसे ही अंजाम को शोभना पहुंची थी। उसकी उस वक्त की वाहिद जिम्मेदारी वो कार थी जो कि उन्होंने पेरनम से किराए पर ली थी और जो उस घड़ी फिगारो आइलैंड पर होटल लव नेस्ट के सामने खड़ी थी। लेकिन वो कोई बड़ी समस्या नहीं थी। वो कार के मालिक को कार की खबर कर सकता था और उसको फिगारो से कलेक्ट करवाने की कोई अतिरिक्त फीस मालिक मांगता तो वो उसे भर सकता था।
भोर का उजाला फैलने लगा था। पणजी की स्काई लाइन को वह पहचानता था, इसलिए जानता था कि उस घड़ी तैरता हुआ वो पणजी की ओर ही बढ़ रहा था। उस लंबी तैराकी के लिए जो चीज उस वक्त उसे ताकत दे रही थी वो पांच पांच सौ डॉलर के नोटों की एक गड्डी थी, जो कि उसके कोट की भीतरी जेब में मौजूद थी, जो कि तब उसके हाथ में थी जबकि कोस्टल पेट्रोल की लॉन्च उनके करीब पहुंची थी और जिसे नकली एसीपी के हुक्म पर रिवॉल्वर निकालते वक्त उसने रिवॉल्वर की जगह जेब में रख लिया था। नोट भीग चुके थे, लेकिन क्या फर्क पड़ता था, वो किनारे पहुंचकर उन्हें सुखा सकता था। नोट यानी कि पचास हजार डॉलर, यानी कि लगभग बीस लाख रुपया, यानी कि मुकम्मल रकम के आधे प्रतिशत से भी कम। वो भागते भूत की लंगोटी थी, लेकिन क्या खूब लंगोटी थी। वाह! वो दुगने जोश के साथ किनारे की तरफ तैरने लगा। दोस्तों, इसी के साथ ये कहानी यहीं कंप्लीट होती है। मुझे और इस कहानी को यहाँ तक सुनने के लिए थैंक यू। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आपको कहानी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। ऐसी ही बहुत सारी दिलचस्प कहानियाँ आप मेरे चैनल पर सुन सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहें, अपना और अपनों का बहुत सारा ख्याल रखें।